Hello friends, welcome to our YouTube channel study our life. तो फ्रेंड्स, आप सब जानते हैं कि हम स्पीडी का समान हिंदी स्टार्ट किए थे और समान हिंदी में आपका जो है हम पार्ट वन अपलोड किए थे और आप लोग उसका पार्ट टू का बेसब्री से इंतज़ार कर रहे थे। तो आज हम उसे देखने वाले हैं इस वीडियो के माध्यम से। मास्टर वीडियो पार्ट टू होगा आपका समान हिंदी का। इसमें आपको जो आप जो समान हिंदी पढ़ रहे हैं वो आपके आने वाले सभी प्रतियोगिता परीक्षा में काफ़ी मदद करेगा। जैसे अभी हाल ही में आप लोगों का बीपीएससी टीचर का भी एग्जाम है, SscGd की जो लोग तैयारी करते हैं, सीआरपीएफ का हो, सीआईएसएफ का हो, या फिर और अन्य कोई एग्ज़ाम की तैयारी करते हो, बिहार पुलिस हो, बिहार दरोगा हो, या फिर अन्य कोई एग्ज़ाम की तैयारी करते हैं जैसे जेएसएससी हो गया, तो उसमें भी आपको जो है व्याकरण पूछा जाता है। तो सभी के लिए आपका स्पीडी का हिंदी बुक काफ़ी इंपॉर्टेंट है और ये कंटेंट आपके बिल्कुल एग्जाम से मिलता मिलता जुलता है। इसको करने के बाद जो है आप लोगों का 99% प्रिपरेशन जो है यहाँ से हो जाएगा हिंदी का। तो लास्ट वीडियो हमारा जो था पार्ट वन का, वो आपका हम करवा दिए थे, वचन और उसके भेद तक आपका हो चुका था। आज हम कोशिश करते हैं कि इस वीडियो में आपका जो है जहाँ तक हो सके कंप्लीट करवा दे। बाकी चलिए इसे देखते हैं। इसमें आपको जो है सारे टॉपिक को देखने को मिल जाएगा, चाहे वो आपका शुद्ध बर्तनी हो, वाक्य विचार हो। और आज सबसे पहले हम स्टार्ट करने वाले हैं उपसर्ग को, है ना फ्रेंड्स। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो ये रहा आपका उपसर्ग। और उपसर्ग की बात करें तो उपसर्ग को सबसे पहले हम बेसिक जानकारी उसका जानेंगे। और पता है इस बुक की सबसे अच्छी चीज़ ये है कि आपको अध्ययन बार तो है ही, उसके साथ पीछे में आपको एमसीक्यू हर टॉपिक का अलग अलग दे दिया है। तो ये चीज़ बहुत बेस्ट है। जब आप पढ़ लेते हैं उसके आप एमसीक्यू प्रिपरेशन जो है वो कर सकते हैं, एमसीक्यू बना सकते हैं अपने मन से, है ना। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं उपसर्ग को। उपसर्ग को देखते हैं कि उपसर्ग क्या होता है। तो सबसे पहले हम देखेंगे कि उपसर्ग होता क्या है। तो उपसर्ग जो होता है दोस्तों, वैसा जो शब्द जो शब्दार्थ किसी शब्द से पहले लगाकर उस सॉरी लगकर उसका अर्थ बदल देते हैं। जो शब्दार्थ किसी शब्द से पहले लगकर उसका अर्थ बदल देते हैं अथवा उसमें नई विशेषता उत्पन्न कर देते हैं, उसे क्या कहते हैं? उपसर्ग कहते हैं। क्या कहते हैं उसे? उपसर्ग कहते हैं। जैसे कि अयोग्य, अयोग्य शब्द में अ शब्दार्थ है, अ क्या है आपका? शब्दार्थ है। और योग्य, योग्य शब्द के मेल से बना शब्द आपका हो जाएगा। उसने जो योग्य शब्द का अर्थ को बदल डाला, क्या किया? योग्य जो शब्द था उसको, योग्य जो शब्द था इसमें अ अगर लगा दिए तो अयोग्य बन गया। अब अयोग्य क्या हो गया? एक शब्द का मतलब ही अलग हो गया। योग्य जो करने लायक हो और अयोग्य जो ना ना करने लायक हो किसी काम को, है ना। तो ये शब्द आपका शब्द का मीनिंग ही बदल दिया। तो ये वही चीज़ हुआ कि जो शब्दार्थ किसी शब्द से पहले लगकर उसका अर्थ बदल देते हैं, आत्मा उसमें नई विशेषता उत्पन्न करते हैं, उसे हम उपसर्ग कहते हैं। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं।
तो इसे ज़्यादा एक्सप्लेनेशन करने की ज़रूरत नहीं है। हिंदी भाषा के शब्दों में संस्कृत, हिंदी, उर्दू, फारसी और अरबी उपसर्ग लगे होते हैं। हिंदी भाषा के शब्द में संस्कृत का भी, हिंदी का भी, उर्दू, फारसी हो गया और अरबी, ये चार पांच जो आपका है भाषा, ये सभी का उपसर्ग लगा होता है। हिंदी, संस्कृत, उर्दू और फारसी। तो सबसे पहले हम संस्कृत के उपसर्ग को देखेंगे। संस्कृत के उपसर्ग में जो बनते हैं शब्द अति है, अधि, परा, परि, प्र, अति, अधि, प्रा, परि, इसी का है, दो दो करके बताया गया है। तो यहाँ आप लोगों को बता दिए। प्रति हो गया, वी, वी हो गया, उसके बाद शु, अ, अनु, अप, अवि, अब, नी, अन, शह, आ, उत, उप, दुस या दूर, निस या नीर, कु, ये सभी संस्कृत के उपसर्ग हैं। संस्कृत के उपसर्ग है और इसे हिंदी में अगर शब्द बनाएंगे तो देखिए अति से बन रहा है अति का अत्यंत, क्या बन रहा है? अत्यंत बन रहा है। तो अत्यंत में आपसे उपसर्ग पूछा जाए तो क्या हो जाएगा? अति उपसर्ग लगा हुआ है। अधिकार में अधि उपसर्ग है, पराजय में परा उपसर्ग है, परीक्षा, परीक्षा में आपका परि उपसर्ग है, प्रचार, प्रचार में आपका प्र उपसर्ग है, प्रतिकार में प्रति उपका, प्रति जो है आपका उपसर्ग है, विकल, विकल में आपका वी, वी जो है ये उपसर्ग है, शु, सुगम हो जाएगा, अकाल में अ है, अनुभव में अनु है, अपकार, अपकार में अप हो जाएगा, अभी में अभ्यागत है, सॉरी अभी में अभ्या है, अभी है, क्या है? अभी, अवकाश में अब हो जाएगा। नेक्स्ट नी, नी में आपका नी हो जाएगा, नी, नियम में आपका नी हो जाएगा, नी। अना, अना में आपका अनंत जैसे है, अनंत में आपका अना, अना हो जाएगा। सह, सह मतलब संकल्प, संकल्प में आपका संग, संग जो लगता है ना सह, ये हो जाएगा। आ, आकर्षण, आ हो जाएगा। उच्चारण में उत्ते हो जाएगा, उच्च। उप में उप, उप सॉरी उपकृत में उप हो जाएगा। दुराचार में दूर हो जाएगा या फिर दूस हो जाएगा, दुस्साध्य में। निसंकोच में नी, नीश हो जाएगा, नीस और या फिर नीर यहाँ पे निरादर में। कु, कुकर्म, कुकर्म में कु हो जाएगा, है ना। तो ये संस्कृत के शब्द हैं जो उपसर्ग बने। अब है हिंदी के उपसर्ग। हिंदी के उपसर्ग हैं अ, उन, ओ, अव, ओ अब, का या कु, अर्ध। देखिए आपको ये मेन याद रखना है, ठीक है। बाकी आप लोग ऐसे ही पकड़ लेंगे कि किसमें कौन सा उपसर्ग लगा हुआ है या नहीं है। अन्न, चौ, देखिए चौराहा, चौराहा में पूछा जाए कौन सा उपसर्ग है तो चौ उपसर्ग है। अनजान में पूछा जाए तो अन उपसर्ग है। अधखिला में अध उपसर्ग है। कपत में क उपसर्ग है। अगुण, अगुण में ओ है। उनतीस में उन है। अलग में अ है। ये सभी उपसर्ग लगा हुआ है। ये संस्कृत हिंदी के उपसर्ग है। किसके उपसर्ग है? हिंदी के।
तुधारू में दू है, परनाना, परनाना में पर है, बिन, भर, नी, स, ये सब आपका हिंदी के उपसर्ग है। उसके बाद है उर्दू फारसी के उपसर्ग। उर्दू फारसी के उपसर्ग, उर्दू फारसी के उपसर्ग है कम, बा, बद, गैर, खुश, दर। जैसे दरअसल, दरअसल में आपका दर हो जाएगा, खुशबू में खुश हो जाएगा, गैर कानूनी में गैर हो जाएगा, बदनाम बद हो जाएगा, बाइज्जत बा हो जाएगा, कमजोर में कम हो जाएगा, नागवार, नागवार में नाग ना हो जाएगा, बखूबी, बखूबी में ब है, हम सफ़र में हम हो जाएगा, वे वजह में वे हो जाएगा। तो ये आपके जो है उर्दू फारसी के क्या है, उपसर्ग हैं। तो उम्मीद करते हैं कि आपको उपसर्ग जो है वो क्लियर हो गया होगा, ठीक है। मैं देखिए, मैं आपको बुक का कंटेंट प्रोवाइड करवा रही हूँ और इसका मतलब ये है कि आप क्विक रिवीजन कर सकते हो। ये नहीं कि मैं यहाँ पे आप लोगों को पढ़ा रही हूँ, मुझे इतना नहीं आता कि मैं आप लोगों को पढ़ा सकूँ। मैं बुक का आप लोग को क्विक रिवीजन के लिए जो है कोई भी बुक लेके आती हूँ, ठीक है। तो ये आप लोग बिल्कुल ना समझेंगे कि मैं आपको पढ़ा रही हूँ, मैं सिखा रही हूँ। बस ये चीज़ है कि मैं रिवीजन में कोशिश करती हूँ कि हर हर स्टूडेंट का एग्ज़ाम होता है तो एक अलग प्रेशर होता है, तो वो सोचते हैं ना कि हमारे पास कोई ऐसा कंटेंट हो ना कि हम जल्दी से हम पढ़े हुए तो है उस चीज़ को हम क्विक रिवीजन करें। तो उसके लिए जो है ये हम आ, ये इसके लिए जो वीडियो होता है ना आपका बेस्ट होता है। अब ऐसा नहीं कि आप लोग बुक पढ़िएगा ही नहीं, यहीं से रिवीजन कीजिएगा, आप बोलिएगा कि हमको क्वेश्चन तो बनता ही नहीं है, तो ऐसा नहीं हो सकता है, ठीक है। चलिए यहाँ पे देखते हैं सम। सम उपसर्ग से बना है। सम उपसर्ग से कौन बना है? सहयोग, सुकर्म, स्वयंसेवक या संतान। तो ये संयोग जो है, संयोग आपका उपसर्ग से बना हुआ है। अल उपसर्ग से बना हुआ है अरबी। अरबी आपका अल उपसर्ग से बना है। अल किस भाषा का उपसर्ग है? अरबी भाषा का। अरबी भाषा का उपसर्ग है अल। नादान, नादान में ना उपसर्ग किस भाषा का है? ना, अभी ही बताए हैं नादान। नादान जो है आपका, ये आपका फारसी भाषा का है। नादान फारसी भाषा का, इसमें ना उपसर्ग है। बदबू, बदबू भी आपका जो है इसमें पूछा है कि बदबू में कौन सा उपसर्ग प्रयुक्त है, तो बदबू में जो उपसर्ग प्रयुक्त है वो है बद। उनचास, अच्छा बदबू पूछा जाए भाषा कौन सी है तो आप याद रखिएगा उर्दू का है, है ना बदबू। उनचास में कौन सा उपसर्ग है? उन है, उन। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में किस शब्द में उपसर्ग नहीं लगा है? उपसर्ग नहीं लगा है प्रत्याशा, प्रत्याशा में कोई उपसर्ग नहीं है। अधिशासी में उपसर्ग है, विनाश में है, प्रशंसा में है, प्रत्याशा में नहीं है। क्रय, क्रय शब्द में कौन सा उपसर्ग लगाने से अर्थ विपरीत हो जाएगा? तो सबसे पहले तो मुझे ये देखना होगा कि क्रय का विपरीत क्या होगा। क्रय का विपरीत क्या होता है दोस्तों? विक्रय होता है, विक्रय। इसमें बी आपका क्या हो जाएगा? We, option number D. उज्जवल में कौन सा उपसर्ग है? उज्जवल, उज्जवल में आपका उपसर्ग हो जाएगा, इधर है ऑप्शन नहीं है यहाँ पे, उत हो जाएगा, उत, है ना।
परिमाप में कौन, परिमाप में उपसर्ग बताइए, परिमाप में उपसर्ग बताइए तो परि हो जाएगा। प्रख्यात में उपसर्ग छांटिए, प्र, प्र उपसर्ग है। बेइंसाफी में प्रयुक्त उपसर्ग है, बेइंसाफी में प्रयुक्त उपसर्ग है आपका बे। निम्नांकित में से कौन सा उपसर्ग रहित शब्द कौन सा है? उपसर्ग रहित शब्द कौन सा है ये पूछा गया है, तो उपसर्ग रहित शब्द इसमें से कुलीन है। क्या है? कुलीन। कौन सा उपसर्ग शब्द से पूर्व लगने पर उसका अर्थ जुल्म हो जाता है? कौन से उपसर्ग को, सॉरी, कौन सा उपसर्ग आचार, आचार शब्द से पूर्व लगने पर उसका अर्थ जुल्म हो जाता है? तो वो उपसर्ग हो जाएगा आपका, ये उपसर्ग है आपका अति, अति उपचार, है ना। निम्नांकित में किस शब्द में उपसर्ग का प्रयोग हुआ है? विकास, विवाद, सुंदर और भारतीय। तो इसमें जो आपका उपसर्ग का प्रयोग हुआ है, विवाद में आपका वी उपसर्ग है, विवाद, वी, वी है। जो शब्दांश शब्द के आदि में जुड़कर शब्द के पहले अर्थ को परिवर्तित कर देते हैं उन्हें क्या कहते हैं? तो जो शब्दांश शब्द के आदि में जुड़कर, आदि मतलब कि पहले जुड़कर शब्द के अर्थ को परिवर्तित कर देते हैं उसे क्या कहते हैं दोस्तों? उसे कहा जाता है आपका उपसर्ग। क्या कहते हैं? उपसर्ग कहते हैं। गमन शब्द का विपरीतार्थक बनाने के लिए आप किस उपसर्ग का उपयोग करेंगे? तो गमन का क्या होता है? गमन का विपरीत देखेंगे तो क्या हो जाएगा? गमन का विपरीत क्या होगा? गमन का हो जाएगा आगमन। क्या होगा? आगमन। तो इसमें आज हो जाएगा ना, ये उपसर्ग हो जाएगा। आमिष को विपरीतार्थक बनाने के लिए आप किस उपसर्ग का प्रयोग करेंगे? आमिष को विपरीतार्थक बनाने के लिए, आमिष का अगर विपरीत विपरीतार्थक शब्द बनाना है तो इसमें जो उपसर्ग का यूज होगा वो है निह। निह क्या है? निह। मूल धातु से पूर्व जिन शब्द का प्रयोग किया जाता है उन्हें क्या कहते हैं? तो मूल धातु से पूर्व जिस शब्द का प्रयोग किया जाता है उसे कहते हैं उपसर्ग। क्या कहते हैं? उपसर्ग। अस्पृश्य शब्द को विलोमार्थक बनाने के लिए आप किस उपसर्ग का प्रयोग करेंगे? अस्प्रिय में, अस्प्रिय में आपका लग जाएगा, अस्पृश्य में हो जाएगा निश, क्या हो जाएगा? निष्पृश्य हो जाएगा, है ना, निष्पृश्य ऐसे हो जाएगा, इसमें नी लग जाएगा और इसका विलोम भी बन जाएगा। प्रत्याउन्नति शब्द में कौन सा उपसर्ग है? प्रतो उन्नति में, प्रत्य उन्नति में जो उपसर्ग लगा हुआ है वो प्रति है। अध्यादेश में उपसर्ग है अध्या, अध्या में आपका हो जाएगा अध्या, क्या हो जाएगा? अध्या, अधि, अधि हो जाएगा। अध्यादेश क्या है? अध्यादेश में अधि उपसर्ग है। कौन सा उपसर्ग है दोस्तों? अधि उपसर्ग है। चलिए 22 नंबर देखते हैं। उपहार शब्द में कौन सा उपसर्ग है? उपहार में, उपहार में उपसर्ग लगा हुआ है उप, क्या लगा हुआ है? उप। नेक्स्ट है चिरायु, चिरायु में प्रयुक्त उपसर्ग कौन सा है? तो चिरायु में चीर लगा है। संस्कार शब्द किस उपसर्ग के प्रयोग से हुआ है? संस्कार शब्द में किस उपसर्ग का प्रयोग हुआ है? संस्कार में, तो संस्कार में प्रयुक्त उपसर्ग है शम। क्या है? शम।
अनुवाद में प्रयुक्त उपसर्ग है, अनु हो जाएगा, अनुवाद में अनु है। नेक्स्ट है 26 नंबर प्रश्न की निम्नलिखित उपसर्ग रहित शब्द हैं। ओढ़ना, ओढ़ना उपसर्ग रहित शब्द है, इसमें कोई उपसर्ग नहीं है। निम्नांकित में उपसर्ग रहित शब्द है, उपसर्ग रहित शब्द हो जाएगा आपका इसमें से सुरेश, उपसर्ग रहित शब्द है। विज्ञान शब्द में कौन सा प्रयुक्त उपसर्ग है? विज्ञान में आपका उपसर्ग है वी। किस शब्द में उपसर्ग नहीं है? ओढ़ना में कोई उपसर्ग नहीं है। स्वागत शब्द में निहित उपसर्ग है स्वा, स्वा हो जाएगा, स्वा हो जाएगा या दंती स्वा हो जाएगा? जल्दी बताइएगा आंसर आप लोग इसका शु हो जाएगा। क्या हो जाएगा? शु हो जाएगा, है ना। नेक्स्ट है उनचास, उनचास शब्द में निहित उपसर्ग है। उनचास शब्द में निहित उपसर्ग जो हो जाएगा, निहित उपसर्ग वो हो जाएगा उन। क्या हो जाएगा? उन, उन हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए। नी उपसर्ग से निर्मित शब्द नहीं है, नी उपसर्ग से निर्मित शब्द नहीं है, वो है आपका निर्गुण। नीर उपसर्ग से निर्मित शब्द नहीं है, नीर से, नीर से निर्मित शब्द जो नहीं है वो है आपका इसमें से निरंजन। अब चेतन शब्द में निहित उपसर्ग है, अब चेतन में, तो अब चेतन में अब का उपयोग किया गया है। उद्घाटन में निहित उपसर्ग है उद। चलिए उपसर्ग हो गया आपका। अब आते हैं हम प्रत्यय। प्रत्यय दोस्तों इसका जस्ट अपोजिट है। प्रत्यय क्या है? उपसर्ग का जस्ट अपोजिट है प्रत्यय। उपसर्ग में हम कहते थे कि शब्द के पहले लगता है, लेकिन प्रत्यय जो है वो शब्द के बाद लग के शब्द, शब्द का मतलब बदल देता है। तो चलिए इसका सबसे पहले हम बेसिक जानकारी को देखते हैं। प्रत्यय, प्रत्यय क्या है कि वो शब्द अथवा शब्दांश जो शब्द के अंत में लगकर नए शब्द का निर्माण करते हैं अथवा शब्द के अर्थ में परिवर्तन ला देते हैं उसे प्रत्यय कहते हैं। क्या कहते हैं? प्रत्यय। जैसे पठनीय, पठनीय में क्या है कि पठ आपका जो है, पठ एक शब्द है, उसमें नीय लग के क्या कर दिया, इसका शब्दार्थ को बदल दिया। दौड़ना, दौड़ना में ना शब्द लग गया, दौड़ और ना, दौड़ना। होनहार, होन तो शब्द था लेकिन हार लग के इसमें क्या बन गया आपका, होनहार बन गया, ये नया शब्द बन गया होनहार। तो ये आपका जो लास्ट में लग जाता है ना शब्द, उसी को हम प्रत्यय कहते हैं। ठीक है, क्या कहते हैं? प्रत्यय कहते हैं। चलिए प्रत्यय के भेद को हम जानने की कोशिश करते हैं। प्रत्यय के वैसे दो भेद होते हैं, कृत्य प्रत्यय और तद्धित प्रत्यय। कृत्य पद्धति, कृत और तद्धित प्रत्यय। कृत्य की अगर हम बात करें दोस्तों, देखिए ये क्रिया के अकॉर्डिंग बटा होता है, क्रिया के अकॉर्डिंग। तो कृत प्रत्यय क्या होता है कि जो प्रत्यय धातुओं के अंत में लगते हैं वो कृत प्रत्यय कहलाते हैं। धातु के अंत में लगने वाला कृत प्रत्यय कहलाता है, या फिर इसे कृदंत भी कहते हैं। इससे जो शब्द बनता है उसको कृदंत कहते हैं। जैसे लिखना एक क्रिया है, लिखना क्या है? क्रिया है। खाना एक क्रिया है, है ना। तो खाना बनाने वाला, लिखने वाला, ये आपका जो हो जाएगा ना, क्या हो जाएगा, इसमें लास्ट में लिखने वाला लगा, खाने वाला लगा, तो ये कृत प्रत्यय का एग्जाम्पल हो जाएगा।
उसी तरीके से हिंदी के कुछ कृत प्रत्यय और उसके निर्मित होने वाले शब्द को हम देखेंगे। जैसे आपका हो जाएगा कृत्यवाचक कृदंत। कृत्यवाचक कृदंत में क्या दिया है कि जिस प्रत्यय से बने शब्द से, जिस प्रत्यय से बने शब्द से कार्य करने वाले अर्थात कर्ता का बोध हो उसे हम कृत्यवाचक कृदंत कहते हैं। क्या कहते हैं? कृत्यवाचक कृदंत कहते हैं। जैसे पढ़ना एक क्रिया है, पढ़ना एक क्रिया है और पढ़ना क्रिया के साथ वाला प्रत्यय लगता है तो बन जाता है पढ़ने वाला। उसके बाद हार, हार तो एक प्रत्यय है, इसमें अगर आपको शब्द बनाना हो तो आप क्या लगा सकते हैं? पालनहार, राखनहार, है ना। ऊ, ऊ एक प्रत्यय है, ऊ में खाऊ, चालू, उड़ाऊ, झाड़ू, ऊ, ऊ मात्रा आना चाहिए। इसी तरीके से कुछ एग्जाम्पल है, देख लीजिए। पालक, धावक, पाठक, अक जो आ रहा है ना इसमें प्रत्यय आ रहा है। पढ़ने वाला, लिखने वाला, रखवाला, वाला इसमें प्रत्यय आ रहा है। आका, आका प्रत्यय से बना शब्द लड़ाका, धमाका। आरी शब्द से बना प्रत्यय वाला शब्द अनारी, अगारी, खिलारी। आलू से झगड़ालू, दयालु, कृपालु। आक, आक से तैराक, चलाक। ईया से बढ़िया, घटिया। ईया, एया, एया से गवैया, नचैया, खेवैया। तो ये एया शब्द जो आया ना, एया शब्द जो प्रोनाउंसिएशन में आपसे आ रहा है वो शब्द आपका प्रत्यय हो जाता है, ठीक है। एक तो आपने देखा कृत्यवाचक प्रत्यय। अब देखिए कर्मवाचक कृदंत। कर्मवाचक कृदंत जो होता है, जिस प्रत्यय से बने शब्द से किसी कर्म का बोध हो, जिस शब्द से, मतलब जिस प्रत्यय से जो शब्द बनता है उसमें किसी कर्म का बोध हो, उसे हम कर्मवाचक कृदंत कहते हैं। जैसे ग में ना प्रत्यय लगने वाला शब्द गाना, क्या बना? गाना। तो यहाँ पे ना आपका प्रत्यय है, ना प्रत्यय है, गाना ओढ़ना में ना। ओढ़नी सुघनी, नी में प्रत्यय है। बिछौना, बिछौना में औना प्रत्यय है, सब प्रत्यय है। उसी तरीके से यहाँ पे आप कारण वा, करणवाचक कृदंत को देखेंगे। करणवाचक कृदंत क्या है कि जिस प्रत्यय से बने शब्द से क्रिया के साधन, क्रिया के साधन अथवा करण का बोध हो। करण क्या होता है दोस्तों? करण मैं आपको बता दूं, करण जो होता है जिसमें कर्ता ने, कर्म को, करण से, है ना, आता है ना, साइन आता है इसमें से। बने शब्द से क्रिया के साधन अर्थात करण का बोध हो, उसे हम करणवाचक कृदंत कहते हैं। जैसे झूला, झूला आपसे पूछा जाए कि झूला में कौन सा प्रत्यय है तो आप आराम से बता सकते हो झूला, आ, आ प्रत्यय आ रहा है। रेती, ई प्रत्यय है। झारू, उ प्रत्यय है। बंधन, न प्रत्यय है। धौकनी, कतरनी, नी प्रत्यय है। उसी तरीके से आप बोल सकते हो, जैसे यहाँ पे आप बता सकते हो धन धन हो गया, झरन, हाँ झरन हो गया, झरन में न प्रत्यय आ रहा है, समझ गए। ये तो आपका करण हो गया। अब है भाववाचक कृदंत। क्या है? भाववाचक कृदंत। तो जिस प्रत्यय से बने शब्द से भाव अर्थात क्रिया का व्यापार का बोध हो, उसे हम भाववाचक कृदंत कहते हैं। भाववाचक कृदंत जैसे घबरा घबर घबराना तो आप लोग जानते होंगे, सुने होंगे घबराना यानी घबरा, इसमें आहट लग गया तो क्या बन गया, घबराहट। क्या बन गया, घबराहट। तो घबराना एक भाव है, प्यार करना एक भाव है, नफरत करना एक भाव है, है ना। तो ये सब भाव है और इसमें अगर कोई कृदंत आप मतलब इसमें कोई प्रत्यय लगता है लास्ट में तो उसे हम कहते हैं आपका भाववाचक कृदंत। जैसे आहट, तो आहट तो ये प्रत्यय है, अब इसे आपको शब्द रूप बनाना है भाववाचक वाला, तो घबराहट, चिल्लाहट। आवट, आवट से सजावट, लिखावट। आव, आव से बचाव, खिंचाव। लड़ाई से आई, सॉरी आई से लड़ाई, चढ़ाई। व, व से हो गया बुलावा, चढ़ावा, है ना। ये सब आपका भाववाचक हो गया, मतलब भाव क्या कहते हैं उसको, भाववाचक कृदंत बोलते हैं। नेक्स्ट है आपका क्रियावाचक कृदंत। क्रियावाचक कृदंत वो ऐसा प्रत्यय शब्द जो क्रिया के होने का भाव प्रकट हो, जिसमें क्रिया के होने का भाव प्रकट हो उसे क्रियावाचक कृदंत कहते हैं। जैसे लिखता हुआ, भागता हुआ, तो क्या हो रहा है, लिख रहा है तो क्रिया तो कर रहा है ना, उसमें एक क्रिया के होने का बोध हो रहा है। भागता हुआ काम कर रहा है, भाग रहा है, वो काम कर रहा है, है ना। चलिए दूसरा टाइप आप देखते हैं तद्धति प्रत्यय। दूसरा क्या है, तद्धति प्रत्यय। जो प्रत्यय संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण के अंत में लगकर उनसे नए शब्द बनाते हैं। जो संग, जो शब्द, जो प्रत्यय संज्ञा, सर्वनाम और विशेषण के अंत में लगकर नए शब्द बनाते हैं उसे हम तद्धति प्रत्यय कहते हैं। जैसे मानव, मानव में मानवता, मानवता बनाना तो इसमें ता आपका प्रत्यय हो गया। अपनापन, अपनापन में पन आपका क्या हो गया, पन जो आ जाएगा ये तद्धति प्रत्यय का एग्जाम्पल हो जाएगा। अब दिया है कि हिंदी के कुछ तद्धति प्रत्यय और उनके निर्मित शब्द को हम जरा देख लें। तो सबसे पहले हम इसमें देखेंगे कृत्यवाचक तद्धति प्रत्यय को, कृत्यवाचक को। कृत्यवाचक में हम जिससे किसी कार्य के करने का बोध हो, जिससे किसी कार्य को करने का बोध हो उसे कृत्यवाचक तद्धति प्रत्यय कहते हैं। जैसे सुनार, लुहार, है ना, इसमें आर क्या आ रहा है, आर प्रत्यय आ रहा है, सुनार, लुहार, आर प्रत्यय आ रहा है। ई प्रत्यय से बना शब्द तेली, मेली। ईया से बना सुखिया, दुखिया। ची प्रत्यय से खजांजी, मसालची। गर से कारीगर, जादूगर। बाला से गारी वाला, टोपी वाला। हारा, हारा लकड़हारा, पानीहारा। उआ, उआ से मछुआ, गेरुआ। ये सब आपका क्या हो गया, कृत्यवाचक तद्धति प्रत्यय हो गया। उसी तरीके से भाववाचक तद्धति प्रत्यय क्या है, है ना, जिस भा, जिससे भाव व्यक्त हो उसे भाववाचक तद्धति प्रत्यय कहते हैं। जैसे आप प्रत्यय लगने से शराफा, बुलावा। आ, आई, आ से बना शराफा, बुलावा। आई से भलाई, बुराई, भलाई, बुराई।
आहट, आहट से बना है चिकनाहट, करवाहट। ई से बना है सर्दी, गर्मी। पा बुढ़ापा, मोटापा। ता से प्रभुता, लघुता। त से रंगत, संगत। पन से बचपन, लड़कपन। गी से जिंदगी, मर्दानगी। ये गी लगा ना, सभी क्या हो गया, प्रत्यय हो गया। उसी तरीके से संबंधवाचक तद्धित प्रत्यय देखिए, संबंधवाचक तद्धित प्रत्यय, संबंधवाचक तद्धित प्रत्यय होता है जिससे संबंध का बोध हो। क्या हो, जिससे संबंध का बोध हो उसे हम संबंधवाचक तद्धित प्रत्यय कहते हैं। जैसे कि देखिए चचेरा, ममेरा, तो अब हम पूछे कि चचेरा हो गया, ममेरा हो गया, फुफेरा हो गया, भांजा हो गया, भतीजा हो गया, तो चचेरा ममेरा में एरा शब्द जो आ रहा है ना, ये आपका प्रत्यय आ रहा है। भांजा में पूछा जाए तो जा हो जाएगा। ससुराल, आल आ रहा है ना, आल, ये आपका क्या हो गया, प्रत्यय हो गया। तो ये संबंध को यानी रिलेशन को बताया। अब आता है आपका लघुतावाचक तद्धित प्रत्यय। लघुतावाचक तद्धित प्रत्यय जिससे लघुता बोध हो, क्या हो, जिसे लघुता का बोध हो उसे लघुतावाचक तद्धित प्रत्यय कहते हैं। जैसे आप देख सकते हैं इया प्रत्यय, इसमें है लूटिया, खटिया, कोठरी, ढोलकी, लंगोटी, कछौटी, पगड़ी, टुकरी। तो इसमें आसानी से आप लोग प्रत्यय खुद से छांटिए कि क्या इसमें प्रत्यय बन रहा है, ठीक है। एक है गुणवाचक तद, क्या है गुणवाचक प्रत्यय, गुणवाचक तद्धित प्रत्यय। गुणवाचक ऑब्वियसली इसमें गुण का बोध होगा, किसका बोध होगा, गुण का। जैसे विषैला, मीठापन, है ना, तो गुशैला, ला आ रहा है ना, इसमें क्या आ रहा है, एला आ रहा है, एला, गुशैला, एला आ रहा है। ई से धनी और लोभी, ई प्रत्यय है। गुणवान, धनवान, वान प्रत्यय है। दयावंत, कलावंत, वंत प्रत्यय है। विषैला, कसेला, ऐला प्रत्यय है। रंगीला, सजीला, ईला प्रत्यय है। तो ये शब्द आपका गुणवाचक प्रत्यय है। उसी तरीके से आपका स्थानवाचक तद्धित प्रत्यय। स्थानवाचक तद्धित प्रत्यय किसी स्थान का बोध करवाएगा। क्या करवाएगा, किसी स्थान का बोध करवाएगा। जैसे ई वाला ईया, ई से आप बना सकते हैं पंजाबी, बंगाली, गुजराती, मराठी, है ना, ई प्रत्यय आ रहा है। वाला, डेरे वाला, दिल्ली वाला, है ना, बिहार वाला, वाला आ रहा है ना, ईया, कलकतिया, जबलपुरिया, ईया प्रत्यय आ रहा है। तो ये किसी स्थान के बोध, किसी के स्थान को बोध करवा रहा है, है ना। उसी तरीके से है गणनावाचक तद्धित प्रत्यय। क्या है, गणना। गणना का मतलब क्या होता है, गिनती, जिससे आपका संख्या का बोध हो उसे हम गणनावाचक तद्धित प्रत्यय कहते हैं। जैसे पांचवा, दसवां, तो पांचवा और दसवां में कौन सा प्रत्यय आ रहा है, इसमें वा प्रत्यय आ रहा है। पहला, पहला में ला प्रत्यय आ रहा है। इकहरा, दुहरा, हरा प्रत्यय आ रहा है। चौथा, था प्रत्यय है। दूसरा, तीसरा में रा प्रत्यय है। क्या है, रा प्रत्यय है।
उसी तरीके से अगला है सदृशवाचक तद्धित प्रत्यय। सदृशवाचक क्या होता है? जिससे समता का बोध हो। क्या हो? जिससे समता का बोध हो उसे सदृशवाचक तद्धित प्रत्यय कहते हैं। जैसे आपका यहाँ पे देख सकते हैं सुनहरा, इक हरा, तो हरा प्रत्यय लगाना। उसी तरीके से आप यहाँ पे देखेंगे नीलसा, नीलसा में सा प्रत्यय है, पीलसा मतलब सा प्रत्यय है, है ना। तो ये आपका जो है कुछ प्रत्यय था, आपने देख लिया कि प्रत्यय का यूज कैसे कैसे होता है। अब हम प्रत्यय के कुछ एमसीक्यू को देखने वाले हैं। तो सबसे पहले लठैत, लठैत में कौन सा प्रत्यय लगा हुआ है? ऐत प्रत्यय लगा है लठैत में। गुलाबी, गुलाबी शब्द में कौन सा प्रत्यय है? गुलाबी, ई प्रत्यय है। लिखावट में कौन सा प्रत्यय है? लिखावट में, तो लिखावट में जो प्रत्यय है लिखावट, इसमें आपका प्रत्यय लगा है आवट। कौन सा प्रत्यय है? आवट। सैनिक शब्द में कौन सा प्रत्यय है? सैनिक, इक इक प्रत्यय है। सर्प में कौन सा प्रत्यय है? सर्प में अप प्रत्यय है, अ अ सर्प अ। धूमिल में प्रत्यय बताइए, धूमिल में प्रत्यय बताइए, धूमिल में इल प्रत्यय है। मधुरिमा शब्द में प्रत्यय बताइए, मधुरिमा, मधुरिमा में आपका उपयोग है ईमा, मधुरिमा, ईमा। किस शब्द की रचना प्रत्यय से हुई है? किस शब्द की रचना प्रत्यय से हुई है? तो रचयिता की रचना प्रत्यय से हुई है, रचयिता की रचना प्रत्यय से हुई है। हिंदी में कृत प्रत्यय की संख्या कितनी है? तो हिंदी में कृत प्रत्यय की संख्या आपका है अनगिनत। क्या है? अनगिनत। वृत्त धातु में पिन्यूल प्रत्यय लगने पर पर शब्द रूप क्या होगा? आ, क्या दिया है कि वृत्त धातु में पिन्यूल प्रत्यय लगने पर शब्द रूप क्या होगा? तो शब्द रूप भ्रांत बनेगा। क्या बनेगा? भ्रांत। निम्नलिखित पद इक इक प्रत्यय लगने पर बने इनमें से कौन सा पद गलत है? इक लगने पर दैविक, पाक्षिक, सामाजिक, भौमिक। तो कौन सा हो जाएगा इसका? पाक्षिक हो जाएगा, पाक्षिक इक। जरा प्रोनाउंसिएशन पे जरा ध्यान दीजिएगा। पितृ शब्द में पितृ में इक लगने पर क्या बनेगा? पैतृक। क्या बनेगा? पैतृक, पैतृक बनेगा। निम्नांकित में से किस शब्द में प्रत्यय का प्रयोग हुआ है? अलक, विकल, धनिक, पुलक। तो इसमें जो आपका प्रत्यय का यूज हुआ है धनिक, इक प्रत्यय लगा है, धनिक इक। निम्नांकित में से कौन सा कृदंत प्रत्यय से बना है? कृदंत प्रत्यय से बना है तो विकाऊ। क्या बना है? बीकाऊ, ऊ जो बना है आपका कृदंत प्रत्यय से बना है। निम्नांकित में कौन सा शब्द प्रत्यय युक्त है? संजीव, पराजय, कुरूल, कुरूप और मलिन। इसमें जो प्रत्यय का यूज हुआ है वो प्रत्यय है आपका मलिन। प्रत्यय संबंधी अशुद्धि की दृष्टिगत रखते हुए सही शब्द को बताइए। पूजनीय, पूजनीय आपको सही देखना है तो इसमें से आपका आंसर हो जाएगा पूजनीय का पूजनीय हो जाएगा, क्योंकि आपको प्रत्यय संबंध संबंधी बताना है, संबंध बताना है वो भी शुद्ध प्रत्यय के साथ।
निर्वासित शब्द में कौन सा प्रत्यय है? निर्वासित में जो प्रत्यय का यूज हुआ है वो निर्वासित इत लगा है। निम्नांकित में कौन सा कृदंत है? कौन सा कृदंत है? तो इसमें भिडंत, भिडंत में कृदंत है। सूत शब्द का स्त्रीवाचक बनाने के लिए इसमें किसका प्रयोग किया जाएगा? तो सूत, सूत शब्द को स्त्री बनाने के लिए इसमें हम आ प्रत्यय यूज लाएंगे। क्या करेंगे? आसूत हो जाएगा। क्या बन जाएगा? आसूत, सॉरी बाद में लगेगा ना प्रत्यय, क्या बन जाएगा? सूता हो जाएगा, सूता, आ प्रत्यय लगेगा। अनुज शब्द में को स्त्रीवाचक बनाने के लिए आप किस प्रत्यय का प्रयोग करेंगे? अनुज के लिए, अनुज के लिए। तो क्वेश्चन क्या कह रहा है आपसे, कहाँ चला गया, हाँ, अनुज शब्द को स्त्रीवाचक बनाने के लिए आप किस प्रत्यय का प्रयोग करेंगे? तो अनुज शब्द के लिए जो प्रत्यय का यूज होगा वो प्रत्यय हो जाएगा आपका इसमें से आ, क्या लगेगा? आ लगेगा, अनुज, अनुजा हो जाएगा। क्या बन जाएगा? अनुजा। लेखक शब्द के अंत में कौन सा प्रत्यय लगेगा? लेखक, अक, लेखक क्या लगेगा दोस्तों? अक, लेखक। उसके बाद है कि जो धातु या शब्द के अंत में जोड़ा जाता है उसे क्या कहते हैं? तो जो धातु और शब्द के अंत में जोड़ा जाता है उसे प्रत्यय कहते हैं, और जो पहले जोड़ा जाता है उसे उपसर्ग कहते हैं। लचकीला में प्रयुक्त प्रत्यय है, लचकीला में प्रयुक्त प्रत्यय है वो है आपका आ, इला, लचकीला इला है। जो धातु या शब्द के शुरू में जोड़ा जाता है उसे क्या कहते हैं? जो धातु या शब्द के शुरू में जोड़ा जाता है उसे उपसर्ग कहते हैं। बहाव शब्द में प्रयुक्त प्रत्यय कौन सा है? वहाव, वहाव में क्या लगेगा? वहाव, आव लग रहा है ना, आव लग रहा है, ऑप्शन सी हो जाएगा। एंड नेक्स्ट है दोस्तों 26 नंबर प्रश्न, किस शब्द में आवा प्रत्यय नहीं है? चढ़ावा, दिखावा, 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 लावा, भुलावा, कर आवा प्रत्यय नहीं है। तो आवा प्रत्यय जिसमें नहीं है वो आपको बताना है, तो वो हो जाएगा इसमें से आपका सी, लावा, लावा में नहीं है आवा प्रत्यय, लावा, वा हो जाएगा सिर्फ वा। निम्नलिखित में किस शब्द में प्रत्यय लगा हुआ है? तो इसमें से जो है नगर, सागर, अगर मगर, जादूगर, जादूगर क्या लगा है? जादूगर, गर लगा है प्रत्यय। निम्न में किस शब्द में प्रत्यय का प्रयोग हुआ है? विकल, अलक, पुलक, धनिक। पीछे भी देखे थे इस प्रश्न को। तो इसमें जो प्रत्यय लगा है वो प्रत्यय धनिक है, धनिक में लगा हुआ है। हिंदी में कृत प्रत्ययों की संख्या कितनी है? तो हिंदी में कृत प्रत्यय की संख्या 28 है। कितनी? 28। कृदंत प्रत्यय किन शब्दों के साथ जुड़ते हैं? तो कृदंत प्रत्यय जिस शब्दों के साथ जुड़ते हैं वो है आपका क्रिया। धुंधला शब्द में प्रयुक्त प्रत्यय है। धुंधला में कौन सा शब्द प्रयुक्त हुआ है? सील, धुंधला, ला। सावधानी शब्द में प्रयुक्त प्रत्यय है सावधानी, सावधानी, इसमें लगा हुआ प्रत्यय है आपका ए ई। कनिष्ठ शब्द में प्रत्यय है, कनिष्ठ में कौन सा प्रत्यय है? कनिष्ठ, इष्ट प्रत्यय है। ऊंचाई शब्द में कौन सा प्रत्यय है? ऊंचाई में आई लगा हुआ है, आई। नेक्स्ट है संग्रामकता। संग्रामकता में मूल शब्द क्या है? समग्राम, समग्रामकता में जो लगा हुआ है प्रत्यय वो है आपका, इसमें प्रत्यय का यूज हो जाएगा समग्र। क्या है? समग्रात्मकता, समग्र लगा हुआ है। निम्नलिखित में से कौन सा ता प्रत्यय किसमें है? ता प्रत्यय किसमें है? तो ता प्रत्यय जो लगा है वो लगा है सुंदरता। निम्नांकित में किसमें आई प्रत्यय है? आई प्रत्यय लगा है पढ़ाई। अनुज शब्द के स्त्रीवाचक बनने में आप किस प्रत्यय का यूज करेंगे? अनुजा, अनुजा आ प्रत्यय का यूज करेंगे। किसका? आ का। नेक्स्ट, इनमें से कौन सा शब्द समूहवाचक प्रत्यय नहीं है? तो समूहवाचक प्रत्यय नहीं है वो प्रश्न वो हो जाएगा आपका, इसमें से समूहवाचक प्रत्यय नहीं है वो हो जाएगा इसमें से सी, वर्ग। खिलौना में कौन सा प्रत्यय है? खिलौना, खिलौना औना प्रत्यय है। धुंधला में कौन सा प्रत्यय है? धुंधला, धुंधला में आपका जो प्रत्यय लगा हुआ है वो है ला। कृदंत प्रत्यय जोड़े जाते हैं, तो कृदंत प्रत्यय क्रिया में जोड़े जाते हैं, किसमें? क्रिया में। चलिए प्रत्यय आपका फाइनली समाप्त हो गया। अब हम देखेंगे संधि और उसके भेद को। तो सबसे पहले हम जानेंगे कि संधि होता क्या है, संधि क्या होता है इसे हम जानेंगे। एक मिनट, संधि को, हाँ, तो सबसे पहले हम जानते हैं कि संधि किसे कहते हैं। संधि दो अक्षर के आपस में मिलने से उनके रूप उच्चारण में जो परिवर्तन होता है उसे हम क्या कहते हैं? संधि कहते हैं। तो दो अक्षर के आपस में मिलने से उनके रूप और उच्चारण में जो परिवर्तन होता है उसे संधि कहते हैं। जैसे गणेश, गणेश लिखते हैं तो उसमें कौन, उसका अगर आप संधि करेंगे तो क्या बनेगा? गण जोर ईश। क्या बनेगा? गणेश, गणेश, गण जोर ईश। इस दो शब्द को अलग अलग करके आप एक शब्द बना सकते हैं गणेश, है ना। जैसे अ में देखिए, इसमें अ की मात्रा और इसमें ई की मात्रा आया, तो इसका पहला गण का पहला, गण का पहला और ईश का पहला, प्रथम पद प्रथम पद दोनों प्रधान है इसमें। इसी दोनों प्रथम पद के प्रधान होने से जो है आपका ए बनता है। तो याद रखिएगा कि जहाँ पे प्रथम पद अ और प्रथम पद ई हो तो उसमें अ और ए ई के मिलने से बनता है ए शब्द, तो गणेश बन गया। क्या बन गया? गणेश।
यहाँ पे गण शब्द का अ अंतिम स्वर है, गण शब्द का अंतिम स्वर है। उसके बाद ई शब्द का ई शुरू वाला स्वर है, ई है ना। दोनों स्वर के मिलने से ए स्वर की उत्पत्ति होती है जिसे गणेश शब्द बना। और यह नया शब्द गणेश गण और ईश के उच्चारण के रूप में भिन्न है। यह भिन्नता या परिवर्तन संधि का कारण बन जाता है, यही संधि विच्छेद कहलाता है, है ना, मतलब संधि बन जाता है। एंड संधि विच्छेद क्या होता है? तो जिन अक्षरों के बीच संधि हुई है, जिन अक्षरों के बीच संधि हुई है उन्हें संधि पहले वाला रूप में अलग अलग करके रखा जाए तो उसे हम संधि विच्छेद कहते हैं। जिन अक्षर के बीच संधि हुई है यदि उन्हें संधि के पहले वाला रूप में अलग अलग करके रखा जाए तो उसे हम क्या कहते हैं? संधि विच्छेद कहते हैं। जैसे गणेश में गण जोर ईश, दिगंबर में दिग जोर अंबर, दिग जोर अंबर, संधि विच्छेद हो गया। संधि के कितने भेद होते हैं? संधि के तीन भेद होते हैं। संधि के तीन भेद होते हैं, स्वर संधि, व्यंजन संधि और विसर्ग संधि। स्वर, व्यंजन और विसर्ग। स्वर संधि में स्वर की बात करेंगे, व्यंजन में व्यंजन की बात करेंगे। तो स्वर संधि क्या है दोस्तों कि दो स्वर के आपस में मिलने से जो रूप में परिवर्तन होता है उसे स्वर संधि कहते हैं। क्या कहते हैं? दो स्वर के आपस में मिलने से जो रूप में परिवर्तन होता है उसे स्वर संधि कहते हैं। जैसे भावार्थ का आप कीजिए, भाव जोड़ अर्थ क्या बन गया? भाव जोड़ अर्थ मिलके क्या बना? भावार्थ बना। इसमें एक में व और एक में अ, दोनों में दोनों शब्द का पहला अक्षर अ, दोनों स्वर के मिलने से अ और अ मिलके क्या बना? आ बना, आ बन जाता है। अ और अ के जोड़ने से क्या बना? आ बना। तो इसकी उत्पत्ति जो भावार्थ हो जाती है, क्या हो जाती है? भावार्थ। यही आपका स्वर संधि हो गया। स्वर संधि के भी अलग अलग भेद होते हैं। स्वर संधि के दोस्तों पांच भेद होते हैं। स्वर संधि के कितने? पांच भेद होते हैं। सबसे पहले संधि के तीन भेद होते हैं, स्वर संधि, व्यंजन संधि और विसर्ग संधि। उसमें स्वर संधि के भी पांच भेद होते हैं, दीर्घ संधि, गुण संधि, वृद्धि संधि, यन संधि और अयादि संधि। फिर से याद कीजिए, दीर्घ संधि, गुण संधि, वृद्धि संधि, यन संधि, अयादि संधि। स्वर संधि के पांच भेद। अब हम इसको पांचों को पहले अलग अलग देखेंगे। दीर्घ संधि क्या होता है? तो दीर्घ संधि हर्ष स्वर, क्या है? हर्ष स्वर यानी कि अ, हर्षी और दुर्घु, हर्षु दुर्घु है ना, हर सॉरी हर्षी और दुर्घु, या दीर्घ में आपका आ, हर्ष दीर्घी हो जाएगा ना, सॉरी दीर्घी और दुर्घु उ के आपस में मिलने से यदि स्वर या उसी जाति के दीर्घ स्वर आ, ई, उ की उत्पत्ति हो तो उसे हम दीर्घ संधि कहते हैं। जैसे अ और आ के मिलने से आ बनता है, अ और अ के मिलने से आ बनता है, उसी तरीके से अ और आ के मिलने से भी आ बनता है, आ और अ के मिलने से भी आ बनता है और आ आ के मिलने से भी आ ही बनता है। इस चारों चीज़ को आप याद रखिएगा कि आ किस किस कंडीशन में बनेगा। जैसे आप कह सकते हैं कि एक जोड़ एक दो ही होगा, है ना।
अब इसको इस एक को यहाँ ले आइए या फिर यहाँ ले आइए, दोनों को जोड़िएगा फिर भी दो ही बनेगा, वही बात हो रहा है यहाँ पे, ठीक है। तो अ को आप किसी तरीके से जोड़िए, अ को आ के साथ चाहे आ को अ के साथ, है ना, फिर भी वो क्या बनेगा, आ ही बनेगा। तो उसी तरह से भाव जोड़ अर्थ भावार्थ बना, पुस्तक जोड़ आलय पुस्तकालय, परीक्षा जोड़ अर्थी परीक्षार्थी, प्रतीक्षा जोड़ आलय प्रतीक्षालय, कवि जोड़ इंद्र। अब यहाँ पे आपका ई वाला आ जाता है, जैसे अ आ को जोड़ के आप आ बना सकते हैं, उसी तरीके से ई ई को जोड़ के हर ई और ई को जोड़ के ई बनाइएगा, उस तरीके से ई और ई दोनों ई को जोड़ने से आपका जो है एक ही ई बनेगा, वो है आपका दीर्घ ई। कौन सा बनेगा, दीर्घ ई बनेगा, हर्षी ई बनेगा कि दीर्घ ई बनेगा, दीर्घ ई बनेगा, इसको दीर्घ ई बोलते हैं। हर्षी ये ये हो गया, दीर्घ ई ये हो गया, इसको लोग बड़ी ई बोलते हैं, छोटी ई बोलते हैं, है ना। तो इस बात को आप लोग ध्यान रखिएगा। सबसे तो इसमें आपका क्या बन जाएगा, किसी कोई भी ई को अगर आपस में जोड़िएगा तो आपका बनेगा दीर्घ ही बनेगा। जैसे कवि जोड़ इंद्र क्या बनेगा, कविंद्र, गिरी जोड़ ईश गिरीश बनेगा, मही जोड़ इंद्र महेंद्र बनेगा, नदी जोड़ ईश नदीश बनेगा, है ना। उसी तरीके से आप ऊ, अब ऊ को किसी तरीके से जोड़िए, हर्षु दुर्घु, दुर्घु हर्षु, हर्षु दुर्घु, दुर्घु हर्षु, किसी तरीके से ऐड कीजिएगा ना, दुर्घु ही बनेगा। क्या बनेगा, दुर्घु ही बनेगा। तो उसी तरीके से भानु जोड़ उदय भानुदय, अंबु जोड़ उर्मी अंबु अंबुर्मी, बधु जोड़ उत्सव बधु उत्सव, भू जोड़ ऊर्जा भू ऊर्जा, है ना। तो ये आपने जो आप देखा अभी वो कौन से संधि था, तो ये आपने जो देखा वो संधि दीर्घ संधि था। दीर्घ संधि को आपने समझ लिया। अब हम देखते हैं गुण संधि। गुण संधि क्या होता है कि यदि अ या आ के बाद, अ या आ के बाद कोई हर्षी या दीर्घी, हर्षु व दुर्घु अथवा री री स्वर आता हो तो दोनों के मिलने से क्रमशः ए, ओ और अर हो जाते हैं, इसी को गुण संधि कहते हैं। क्या समझे, अ या आ के बाद हर्षी दीर्घी, हर्षु दुर्घु अथवा री, दोनों ई में से कोई ई या फिर दोनों ऊ में से कोई ऊ, या उसके अलावे अगर री आ जाता है, री से ऋषि वाला री, तो फिर भी उस शब्द से जो शब्द बनेगा वो तो या तो ए से बनेगा या ओ से बनेगा या फिर अर होगा। क्या होगा, ए, ओ और अर। जैसे एग्जाम्पल देखिए, अ जोड़ ई ए बना, अ जोड़ दीर्घी ए बना, अ, अ को आ, अ और आ को किसी के साथ जोड़ रहा है तो क्या बन रहा है, ए ही बन रहा है, ए ही बन रहा है। उसी तरीके से देखिए, देव जोड़ इंद्र देवेंद्र बना, गण जोड़ ईश गणेश, यथा जोड़ इष्ट यथेष्ट, महाजोड़ ईश महेश, ज्ञान जोड़ उदय ज्ञानोदय, शीत जोड़ उष्म शीत, सॉरी ख पे चले गए। उसी तरीके से आप देखिएगा यहाँ पे अ और उ को जोड़ने से ओ बनता है, अ और उ को ओ, वहाँ उसी तरीके से अ जोड़ री तो अर बनता है, यानी कि सप्त जोड़ ऋषि तो सप्त ऋषि हो गया, महाजोड़ ऋषि महर्षि हो गया। अ और उ को जोड़ने से ज्ञान जोड़ उदय ज्ञानोदय, तो ये आपका जो है वो गुण संधि का एग्जाम्पल है और गुण शब्दी बनाने का तरीका है। तो गुण शब्दी को आप कैसे समझ जाएंगे और कैसे संधि विच्छेद कर लेंगे आसानी से। अगर अ और आ हो उसके बाद हर्षी दीर्घी, हर्षु दीर्घु या फिर री कोई भी स्वर आए तो उसको ध्यान रखिएगा कि ए, ओ और और में बदलना होगा, ठीक है, और मतलब री में बदलना होगा। उसी तरीके से वृद्धि संधि आता है। क्या आता है? वृद्धि संधि। वृद्धि संधि क्या होता है? अ और या, अ या फिर आ के बाद ए आई हो तो ए में, ए में और अ आ के बाद ओ औ हो तो औ में बदलना वृद्धि संधि कहलाती है। मतलब ये कहने का मतलब कि अ को अगर ए के साथ जोड़ेंगे तो आई बनेगा और आ को ए के साथ जोड़ेंगे तो भी आई बनेगा। उसी तरीके से अ को ओ के साथ जोड़ेंगे तो औ और आ को ओ के साथ जोड़ेंगे तो ये भी, तो भी आपका औ बनेगा। अब अगर इसका संधि विच्छेद कीजिएगा तो एग्जाम्पल एक एक कर समझिए। एक जोड़ एक क्या बना? एक एक, एक एक बना। तथा जोड़ एव तथैव, वन जोड़ औषधि वनौषधि, महाजोड़ औषध महाऔषध। तो ये आपका वृद्धि संधि का एग्जाम्पल हो गया। चौथा आता है यन संधि। यन संधि मतलब होता है कि यदि हर्षी दीर्घी, हर्षु दीर्घु या री इस चारों पांचों के बाद कोई भिन्न स्वर आए, क्या आए? कोई भिन्न स्वर आए तो हर्षी दीर्घी या य, य, उ, हर्षु दीर्घु या फिर का व। याद रखिएगा कि अगर हर्षी दीर्घी, हर्षु दीर्घु या री के बाद कोई भिन्न स्वर आए तो हर्षी दीर्घी का य, हर्षु दीर्घु का व, री का र हो जाना यन संधि कहलाता है। क्या समझे? यहाँ पे हर्षी और दीर्घी का य बनेगा, हर्षु दीर्घु का व बनेगा और री का र बन जाएगा, वो आपका यन संधि हो जाएगा। जैसे ई जोड़ अ, य बना, ई जोड़ अ, यानी देखिए यदि, अपि, यद्यपि, इति आदि इत्यादि, नदी आगम नद्यागम, उपरी उक्त उपयुक्त, बी जोड़ उ बिहु, प्रति जोड़ एक प्रत्येक, अनु जोड़ आय अन्वय, है ना। उसी तरीके से हर उ और अ को देखिए तो वह बन रहा है, अनु जोड़ ए अन्वय, शु जोड़ आगत स्वागत, अनु जोड़ एशन अन्वेषण, अनु जोड़ इति अनुवंती, पितृ जोड़ आदेश पित्रादेश, है ना। यहाँ पे री और आ बना तो क्या शब्द बन गया? रा बन गया, है ना, तो पित्रादेश बन गया। उसी तरीके से पांचवा आता है आयादि संधि। आयादि संधि में क्या होता है कि ए आई ओ तथा औ, ए आई ओ तथा औ के बाद यदि कोई भिन्न स्वर आए तो ए का आई हो जाता है, आई का आई हो जाता है और ओ का अब हो जाता है और औ का आव अब हो जाना आयादि संधि कहलाता है। जैसे देखिए एक एक करके, ने अन, ने जोड़ अन नयन, गै जोड़ अक गायक, नै जोड़ इक्का नायिका, पो जोड़ अन पवन, पो जोड़ इत्र पवित्र, पौ जोड़ अक पावक, नौ नौ जोड़ इक नाविक, है ना।
उसी तरीके से अब हम व्यंजन संधि को देखेंगे। व्यंजन संधि को देखेंगे। व्यंजन संधि में आपका सबसे पहले व्यंजन संधि कहते किसे हैं? तो यदि व्यंजन वर्ण के साथ, यदि व्यंजन वर्ण के साथ व्यंजन, यदि व्यंजन वर्ण के साथ व्यंजन वर्ण या स्वर्ण वर्ण की विसंधि से व्यंजन में कोई विकार उत्पन्न हो, क्या हो, व्यंजन में कोई विकार उत्पन्न हो तो उसे हम व्यंजन संधि कहते हैं। जैसे सत्य जोर गति सत्यगति, वाक्य जोर इस वाक्यिश, इसमें देखिए व्यंजन वर्ण त और व्यंजन वर्ण क है, तो व्यंजन वर्ण में ग और स्वर्ण वर्ण ई हो गया है ना। व्यंजन शब्दी में अक्षरों में परिवर्तन जो होता है वो इस प्रकार से होता है। व्यंजन सब व्यंजन संधि में अक्षर में परिवर्तन कैसे होता है देखिए, यदि क च ट त प व्यंजन के बाद कोई स्वर हो या किसी वर्ग का तीसरा, किसी वर्ग का तीसरा ग ज ड द व या चौथा वर्ण घ झ ढ ध भ हो या य र ल व वर्ण में कोई एक हो तो क का का, क का ग, क का ग, च का ज, ट का ड, त का द, प का व हो जाता है, अर्थात तीसरा वर्ण आ जाता है। क्या आता है? तीसरा वर्ण आ जाता है। ऐसे समझ में आसानी नहीं होता है जब तक एग्जाम्पल आप नहीं देखिएगा। जैसे दिग जोर अंबर, दिग अंबर, तो यहाँ पे क का का ग बन गया। क्या बन गया? यहाँ पे जो क था ना ये ग का रूप ले लिया, दिगंबर बन गया। दिग जोर गज, दिग्गज बन गया, ये क हट के यहाँ पे ग बन गया। अजंत, अचत, देखिए अज, अच जोर अंत है ना तो ये ज बन गया। जगत जोर आनंद, जगा, जग, जगदानंद बन गया। षष्ठ जो दर्शन, षष्ठ दर्शन बन गया। तो इस चीज़ को आपको जो है जरा ध्यान से याद रखना पड़ेगा, तब संधि विच्छेद आसानी से कर पाइएगा। यदि नेक्स्ट रूल है कि यदि क च ट त प, क च ट त प, क च ट त प और के बाद न या फिर म, न या फिर म, याद रखिएगा नम आए तो पहले वर्ण के स्थान पर किसी वर्ग का पंचमा अक्षर, क्या होगा? पंचमा अक्षर। जैसे कि पंचमा अक्षर यानी कि लास्ट, जैसे क ख ग का लास्ट अक्षर होता है ड, न, न, टवर्गी न, य, न, म शुद्ध रूप में आता है। जैसे वाक्य में, वाड्मय हो जाता है। क के स्थान पे ड आ गया, षष्ठ मास सन्मास हो जाता है। जगतनाथ जगन्नाथ हो जाता है। अपमय अपमय हो जाता है। तो ये जो है कुछ शब्द बदल जाते हैं। उसी तरीके से यदि द के बाद द के सॉरी यदि त के बाद द, त के बाद द के सॉरी यदि त या द के बाद, यदि त और द के बाद कोई भी व्यंजन अक्षर च ज ट ड द न ल, क्या च ज ट ड द न ल आए तो आने वाले व्यंजन के साथ वही व्यंजन उसमें हल यानी शुद्ध व्यंजन के रूप में एक और जुड़ जाता है, त या द लुप्त हो जाता है, त और द लुप्त हो जाता है। जैसे उत जोड़ चारण, तो क्या उच्चारण पढ़ते हैं? नहीं, उच्चारण पढ़ते हैं। यही त जो है ना च का रूप ले लेता है।
शरद जोड़ चंद, शरद जोड़ चंद्र, तो शरद चंद्र थोड़ी पढ़ते हैं, उसको क्या पढ़ते हैं, शरद चंद्र पढ़ते हैं। तो यहाँ पे च बन जाता है, शरद चंद्र बोलते हैं। सत्यजन सज्जन बोलते हैं। विपद जोड़ जाल विपजाल, तत्व जोड़ टीका तट्टिका, उद जोड़ डयन उड्डयन, उत जोड़ दाम उद्दाम, जगत जोड़ नाथ जगन्नाथ। यही आपका ऐसे ही बदलता है। उसके बाद नेक्स्ट है यदि त और द, यदि त और द के बाद तलावे श हो तो त या द का च और इस क्या बन जाएगा, त और द का, त या द का च और तलावे श का छ हो जाता है, तलावे श का छ हो जाता है। जैसे उत जोड़ शिष्ट, तो यहाँ पे शिष्ट में उत, उत जो है ना, ये त क्या बन जाएगा दोस्तों, ये त जो है आपका च बन जाएगा, या फिर च, च बन जाएगा, या फिर सी है, ये सी जो है, ये सी आपका छ बन जाएगा, तो उत्च्छिष्ट बन गया। उसी तरीके से ये त और ये स, ये तो आपका बदलेगा किसमें, च में, और ये स बदलेगा छ में, है ना। तो क्या बन जाएगा, सत्य जोड़ शास्त्र, तो यहाँ बन जाएगा सच, सच सात शास्त्र, सच शास्त्र छात्र, है ना। यदि त या द के बाद, यदि त या द के बाद ह या ध हो, यदि त या द के बाद ह या ध हो तो त या द के स्थान पर द और ह, द और ह के स्थान पर ध हो जाता है, लेकिन घ घ घ का घ ही रह जाता है। जैसे उद जोड़ हरण उद्धरण, तो इसका उदाहरण पढ़ते हैं, क्या पढ़ते हैं, उदाहरण। देखिए इसमें क्या कीजिएगा ना कि आप लोग जैसे ये है त या द है, है ना, तो इसके बाद, इसके बाद क्या आ जाएगा, इसके बाद इसको एग्जाम्पल में लिख लिख के आप लोग बनाइएगा, इसको कोशिश कीजिएगा ना कि बनाएं, इसको प्रैक्टिस जितना कीजिएगा उतना आप लोगों को समझ में आएगा, ठीक है। तद जोड़ हित तदहति हो जाएगा, उत जोड़ घाटन उद्घाटन हो जाएगा। लेकिन ध्यान रखिए, लेकिन त द के बाद यदि झ आ जाए, त या फिर द के बाद कोई झ आ जाता है या फिर त द के बाद ज हो जाता है, तो आपका उद जोड़ झटिका उद्झटिका ही होता है। उद के जोड़ का ज बन जाता है, <coughs> उद की जगह पे वो ज बन जाता है, ध्यान रखिएगा इस बात को। अब आता है यदि हर्ष स्वर के बाद, यदि हर्ष स्वर के बाद झ छ छ आए तो छ जो है वो चच्छ में बदल जाता है। किसमें, चच्छ में बदल जाता है। जैसे छत्र छाया तो छत्र छाया हो जाता है। परि जोड़ छेद परिच्छेद हो जाता है, इच्छे बन जाता है, इच्छे बन जाता है। उसी तरीके से यदि मूर्धन्य स के बाद, यदि मूर्धन्य स के बाद त या थ आए तो त का ट थ, देखो त का ट और थ का ढ, ढ हो जाता है। जैसे उत, उत्कृष्ट जोड़ त उत्कृष्ट हो जाता है, तो यहाँ पे त और ट बन गया, है ना। उसी तरह से पृष्ठ जोड़ था पृष्ठ बन जाता है। नेक्स्ट है यदि म के, म के बाद अंत, अंतस्थ व्यंजन, अंतस्थ व्यंजन चार होता है, य र ल व व, उसमें व्यंजन स होता है, तलावे श मूर्धन स दंत स ह।
इसको बोलते हैं उष्म व्यंजन आए तो म अनुस्वार में बदल जाता है। याद रखिएगा कि म के बाद अंतः व्यंजन और स अग और उसमें व्यंजन आए तो म जो होगा वो अनुस्वार में बदल जाएगा, यानी कि सम जोड़ योग संयोग बन जाएगा। सम जोड़ रक्षण संरक्षण, सम जोड़ लाभ सलाप संलाप, है ना। नोट में क्या दिया है देखिए, यदि म यदि म के बाद कोई स्पर्श व्यंजन आए तो म के बदले उसी वर्ग का पंचमा अक्षर लिखा जा सकता है। जैसे सम जोड़ कल्प, तो क्या लिखा जाएगा, उसका पांचवा अक्षर संकल्प लिखा जाएगा। सम जोड़ चय संचय लिखा जाएगा, है ना। समझ गए। उसी तरीके से आप यहाँ पे सेकेंड रूल्स देखिएगा, ये तो फर्स्ट रूल्स था। सेकेंड रूल में रूल में कहता है कि यदि म के बाद म, यदि म के बाद म हो तो अनुस्वार ना देकर द्वित्व का प्रयोग करेंगे। द्वित्व का मतलब कि देखिए यहाँ पे सम जोड़ मत्ती, तो यहाँ पे क्या होता है, सम्मति संपत्ति हो जाता है, सम्मति लिखना गलत हो जाएगा। सम जोड़ मान सम्मान लिखते हैं, है ना। अब आता है विसर्ग संधि। विसर्ग संधि क्या कहते हैं देखिए, विसर्ग संधि के साथ स्वर अथवा व्यंजन की संधि विसर्ग संधि कहलाती है। विसर्ग के साथ स्वर अथवा व्यंजन की जो संधि होती है उसे विसर्ग संधि कहते हैं। जैसे दुह जोड़ आत्मा, तो दुह आत्मा थोड़ी लिखते हैं, इसको क्या लिखते हैं, दुरात्मा लिखते हैं। यहाँ पे जो ये ह का बिंदु है ना आपको, ये आ में बदल जाता है, है ना। दुह जोड़ गंध, दुर्गंध हो जाता है। इसी को हम क्या कहते हैं, विसर्ग व्यंजन कहते हैं और विसर्ग स्वर्ग कहते हैं। स्वर्ग इसलिए कहेंगे कि इसमें आ की मात्रा आया है ना, ये इसमें आ की मात्रा नहीं आया, ये तो व्यंजन हो जाएगा, है ना। तो स्वर व्यंजन बन पहचानने में तो दिक्कत नहीं है आप लोगों को। नेक्स्ट है विसर्ग संधि के निम्नलिखित नियम है। विसर्ग संधि के नियम क्या है देखिए, विसर्ग के पहले कोई स्वर अ या आ को छोड़कर, विसर्ग संधि से विसर्ग के पहले कोई स्वर अ या आ को छोड़कर आए तो उसे विसर्ग के बाद कोई स्वर रहे, विसर्ग के बाद कोई स्वर रहे अथवा वर्ग के तीसरे, चौथे, पांचवें वर्ण या य, र, ल, व, ह में से कोई हो तो विसर्ग र में बदल जाता है। जैसे निह जोड़ अर्थक, तो यहाँ पे आ बदल जाएगा, क्या हो जाएगा, निरर्थक हो जाएगा, निरर्थक। दुह जोड़ गंध, दुर्गंध, है ना। नी जोड़ धन, निर्धन। आसी जोड़वाद, आशीर्वाद, आशीर्वाद। उसी तरीके से विसर्ग के पहले अ हो, विसर्ग के पहले अ हो और उसके बाद यदि कोई स्वर हो, यदि कोई स्वर हो तो उसे विसर्ग का र हो जाता है। जैसे पुनः जोड़ अवलोकन, तो क्या पढ़ते हैं, पुनरावलोकन। पुनः जोड़ इच्छा, पुनरीक्षा।
उसी तरीके से देखिए, यदि विसर्ग के पहले, यदि विसर्ग के पहले ई या उ हो तो क ख प या फ, क ख प या फ के रहने पर विसर्ग का मूर्धन्य स हो जाता है। जैसे दुह जोड़ कर्म दुष्कर्म, दुह जोड़ प्रकृति दुष्प्रकृति, निह जोड़ कपट निष्कपट, निह जोड़ फल निष्फल। देखिए जितना शब्द यहाँ पे बोला जाता है ना, सारा का एग्जाम्पल यहाँ पे दिया रहता है। इससे क्या होगा कि आपको पहचानने में आसानी होगा और इसको आप लोगों को प्रैक्टिस करना ही पड़ेगा। अपने मन से दो चार शब्द लिख लिख के प्रैक्टिस कीजिएगा, वीडियो को पॉज कर करके, ठीक है। लेकिन दुह के बाद, लेकिन दुह के बाद ख हो तो वह विसर्ग ज्यों का त्यों रह जाता है। जैसे दुख जोड़ ख तो दुख, ऐसे देखते होंगे कि दुख लिखा रहता है। बहुत लोग दुख तो ऐसे भी लिख के निकल जाते हैं, बट ये गलत होता है, है ना। तो दुख हम लोग ऐसे ही लिखते हैं, दुख जब भी लिखें ऐसे इसी तरीके से लिखें, एक साथ नहीं पड़ेगा, मैं भी गलत लिख दी। दुख जोड़ ख ऐसे लिखते हैं दुख। लेकिन अ अथवा आ के बाद कोई विसर्ग हो तो उसमें क ख प फ आए तो विसर्ग जो का तो रह जाएगा। जैसे पह जोड़ पान पह पान, प्रातः जोड़ कमल प्रातः कमल, है ना। अब कुछ नेक्स्ट है, नेक्स्ट क्या है देखिए, यदि विसर्ग के पहले, यदि विसर्ग के पहले अ हो और बाद में अ वर्गीय व्यंजन के, वर्गीय व्यंजन के तीसरे चौथे पांचवें अथवा य र ल व ह में से य र ल व ह में से कोई हो तो विसर्ग ओ में बदल जाता है। जैसे अ हो तो, तो अनुकूल, देखिए मनः जोड़ अ, अ मनुकूल आ रहा है तो मनोकूल लिखते हैं। अधः जोड़ गति, इसमें ग आया ना तो अधः अधोगति लिखते हैं। पय जोड़ धारा पयोधारा, मनः जोड़ मोहक मनोमोहक, मनः जोड़ योग मनयोग, वय जोड़ वृद्धि वयोवृद्ध, है ना। उसी तरीके से विसर्ग के बाद, विसर्ग के बाद च या छ, विसर्ग के बाद च या छ हो तो विसर्ग तलावे श में ट या ठ हो तो विसर्ग मूर्धन्य श और त या थ हो तो विसर्ग दंती श में बदल जाता है। जैसे निह जोड़ चय निश्चय, यहाँ पे च जो है दोस्तों सच में बदल गया। छ आपका देखिए निह जोड़ छल, तो यहाँ पे जो आपका निश्चल छल जो लिखा हुआ था वो सच क्या बदल गया, निश्चल में बदल गया, सच में बदल गया। उसके बाद निष्ठुर बदल गया, यहाँ पे निह जोड़ तार निस्तार हो गया, अस्ता लग गया यहाँ पे, ये नी और यहाँ पे ता मिलके जो है निस्तार बन गया। उसी तरीके से विसर्ग के बाद, विसर्ग के बाद तलावेश मूर्धन स दंती श हो तो, तलावेश मूर्धन स दंती श हो तो विसर्ग ज्वय का त्वय रह जाता है। उसके स्थान पे कोई भी उस, उस के स्थान पर विसर्ग के आने वाले वर्ण एक और हल रूप में आ जाता है। जैसे दु जोड़ शासन दुशासन, आप दुशासन ऐसे ही देखेंगे, अथवा इसको ऐसे भी लिख सकते हैं दुष्शासन, नी, नी जोड़ संतान निसंतान या फिर निसंतान ऐसे भी लिख सकते हैं।
उसी तरीके से अ अथवा आ के बाद, अ अथवा आ के बाद विसर्ग हो और उसके बाद क ख अथवा प फ, क ख और प फ आए तो विसर्ग ज्यों का त्यों रह जाता है, या कुछ शब्दों में यह विसर्ग दंती स बन जाता है। जैसे रज जोड़ कन रजकन, प जोड़ पान पय पान, पुर जोड़ कार पुरस्कार, भा जोड़ पति भाष्यपति। तो कुछ बदला कुछ नहीं भी बदला, है ना। तो क्या कहा है कि अ और आ के बाद कोई विसर्ग हो, अ और आ के बाद अगर कोई विसर्ग हो तो क ख अथवा प फ आए तो विसर्ग जो का तो रह जाता है, या कुछ शब्द में विसर्ग शु बन जाता है। उसी तरीके से दोनों का एग्जाम्पल आपको देके समझा दिया। अब आता है रेफ। यदि रेफ के बाद र हो, यदि रेफ के बाद र हो और र लोप हो रहा हो, उसके पूर्व का हर्ष, उसके पूर्व का हर्ष दीर्घ में बदल जाता है। जैसे निर्जोर रस, देखिए ये तो निर्रेफ वाला आ ही गया, इसमें एक र भी आ गया, तो ये जो ये दोनों र वाला और ये र मिलके क्या बन गया, ई कार की मात्रा बन गया, और कौन सा दीर्घ में बदल गया, दीर्घ ई की मात्रा में बदल गया, तो नीरस बन गया। निर्जोर रज नीरज बन गया, निर्जोर रोग निरोग बन गया, निर्जोर रुज निरुज। अब नोट में दिया है एक छोटा सा चीज, इसको हम जान लेते हैं कि निरह में निहित र के पहले आप विसर्ग भी दे सकते हैं। नीर में निहित र, र रेफ के पहले आप विसर्ग भी दे सकते हैं, जैसे निह जो रस नीरस, निरह, निरोग भी ऐसे भी लिख सकते हैं, इसको कोई गलत नहीं होगा, निरोग भी लिख सकते हैं विसर्ग देके। चलिए अब इसके एमसीक्यू की तरफ बढ़ते हैं। अब क्या दिया है, इत्यादि का संधि विच्छेद कीजिए, तो इत्यादि का इति जोड़ आदि बनेगा, इति जोड़ आदि। नेक्स्ट है, एक ही जाति के लघु और दीर्घ स्वर का मिलकर दीर्घ होना किस संधि का लक्षण है? एक ही जाति के लघु और दीर्घ स्वरों को मिलकर दीर्घ होना जो संधि का लक्षण है वो है दीर्घ संधि। महेंद्र में कौन सा संधि होगी? महेंद्र में आपको जो है वो गुण संधि है, महेंद्र में गुण संधि है। एक कैक में कौन सी संधि है? एक कैक में जो दिया हुआ है वो वृद्धि संधि है। कैसा वृद्धि संधि है? जगन्नाथ का संधि विच्छेद कीजिए, जगत जोड़नाथ क्या बनेगा? जगन्नाथ। उज्जवल का संधि कौन सा है? उज्जवल का संधि आपका हो जाएगा, उज्जवल का, उज्जवल का संधि विच्छेद, सॉरी, उज्जवल में कौन सी संधि है? तो उज्जवल में व्यंजन संधि है। भवन का संधि विच्छेद कीजिए, भवन का संधि तो भोज और अन भवन बनेगा, भोज और अन भवन। संधि का अर्थ है, तो संधि का अर्थ होगा दो अक्षरों के मेल से तीसरा अक्षर बनना संधि कहलाता है। दो अक्षर के मेल से तीसरा शब्द बनना। नायक में कौन सी संधि है? तो नायक में आयादि संधि है। नायक में आयादि संधि है। पवन में किस संधि का प्रयोग हुआ है? तो पवन में आयादि संधि का प्रयोग हुआ है पवन में। प्रत्येक में कौन सी संधि है? तो प्रत्येक में जो संधि का उपयोग हुआ है, एक मिनट, प्रत्येक में कौन सा संधि है? तो इसमें दिया है ऑप्शन कि प्रत्येक में जो संधि लगा है वो लगा है यन संधि। चंद्रोदय में कौन सी संधि है? चंद्रोदय गुण संधि है, चंद्रोदय में गुण संधि। ज्ञ किसके योग से बना है? ज्ञ, ज्ञ जो बना है दोस्तों वो ज और ज्ञ की चौथा ज वाला जो न होता है उसके मेल से है ना, ज और न के मदद से आपका ज्ञ बना है। निर्देश दिया है चौदह से सोलह निम्नलिखित शब्दों का संधि विच्छेद चुनिए। परिच्छेद का संधि विच्छेद क्या होगा? परिच्छेद का संधि विच्छेद परिजोड़ छेद बनेगा। दिग्दर्शन का संधि विच्छेद, दिग्दर्शन का संधि विच्छेद बनेगा दिग्जोर दर्शन, दिग्जोर दर्शन, रेफ वाला दिग लिखिएगा। निष्कपट, निष्कपट का संधि विच्छेद होगा निह जोर कपट, निह जोर कपट। नेक्स्ट है निम्नलिखित प्रश्न में शब्द का संधि विच्छेद लिखा गया है। संधि विच्छेद के पांच विकल्प में से सटीक उत्तर चुनिए। संधि विच्छेद के विकल्प में से सही सटीक उत्तर चुनना है आपको, तो वो हो जाएगा इसमें, इसमें से, इनमें से कोई नहीं, श्री अन्य नहीं होगा, नहीं होगा, इसमें से कोई नहीं होगा। हिमालय में किस संधि का प्रयोग हुआ है? तो हिमालय जो है दोस्तों ये गुण संधि को बताता है हिमालय। विजय उल्लास, विजय उल्लास शब्द में प्रयुक्त संधि का प्रकार बताइए। तो विजय उल्लास में गुण संधि का प्रयोग हुआ है, किसका? गुण संधि का प्रयोग हुआ है। 25 से 35 में दिया है कि प्रत्येक प्रश्न में एक शब्द दिया गया है, प्रत्येक प्रश्न में एक शब्द दिया है जिसका संधि विच्छेद चार प्रकार से किया गया है। इनमें से केवल एक ही सही है, सही संधि विच्छेद का चयन कीजिए, यानी कि 20 से लेके 35 तक में आपको संधि विच्छेद ही करना है। बिम्बॉट, बिम्बोस्ट, सॉरी बिम्बोस्ट है, बिम्बोस्ट का संधि विच्छेद आपका हो जाएगा बिंब जोर ओष्ठ। क्या हो जाएगा? बिंब जोर ओष्ठ। अक्षोनी, अक्षोनी का संधि विच्छेद बनेगा अक्षोनी का अच्छ जोर उहनी, अक्षोहनी। दशार्ण, दशार्ण का संधि विच्छेद बन जाएगा आपका दस, दस जोर ऋण, दशार्ण बनेगा, दस, दस जोर ऋण, दशार्ण, दशार्ण। देव जोर या देव, देव्यागम, देव्यागम का संधि विच्छेद होगा देवी जोर आगम। अभिषेक, अभिषेक का संधि विच्छेद करेंगे, जिनका नाम होगा वो अपने नाम का संधि विच्छेद कर लेंगे। अभिषेक, अभिषेक का संधि विच्छेद बनेगा अभी जोड़ शेख। पृष्ठ, पृष्ठ का संधि विच्छेद बनेगा पृष्ठ जोड़ थ, पृष्ठ जोड़ थ, और यही स और ये थ मिलकर आपका ठ बन जाएगा। क्या बन जाएगा? ठ बन जाएगा, पृष्ठ। उसके बाद है धनित, धनित्व, धनित्व शब्द का संधि विच्छेद बनेगा धनिन जोड़ तत्व, धनित धनिन जोड़ त्व। लरकपन का संधि विच्छेद हो जाएगा लड़का जोड़पन, लड़का जोड़पन, लड़कपन। बिहू का संधि विच्छेद क्या होगा? बिहू का संधि विच्छेद बनेगा बी जोड़ उ, बी जोड़ उ। नेक्स्ट नाविक, नाविक का संधि विच्छेद क्या होगा? नौ जोड़ इक, नाविक, है ना, नाव, नौ जोड़ इक, नाविक। बहुत लोग नाव जोड़ इक करेंगे, नहीं, गलत हो जाएगा, नाविक होता है। काव्योर्मी, कायो, काव्योर्मी का संधि विच्छेद बनेगा काव्य जोड़ उर्मी, काव्यर्मी। सत्याग्रह का संधि विच्छेद सत्य जोड़ आग्रह, सत्य जोड़ आग्रह। बहिष्कार, बहिष्कार का संधि विच्छेद बही जोड़ कार, बही जोड़ कार, यही जो है ह हट के आपका मूर्धन्य श हाथ बन जाएगा और कार का रूप ले लेगा बहिष्कार। यशोदा, यशोदा का संधि विच्छेद बनेगा यश जोड़दा, यशो, यश जोड़दा। नाविक, नाविक का संधि विच्छेद फिर से न जोड़ इक है। इत्यादि का संधि विच्छेद क्या हो जाएगा? इति जोड़ आदि, इति जोड़ आदि। निर्विकार में कौन सी संधि है? निर्विकार में कौन सी संधि है? तो इसमें आपका विसर्ग संधि है, निर्विकार में निसर्ग संधि। निम्नलिखित शब्द में किसमें स्वर संधि है? तो महा महोदधि, महोदधि में जो है वो स्वर संधि है। सज्जन, वांगजाल, अधोसुख सभी में आपका जो है व्यंजन संधि है और इसमें आपका स्वर संधि है। प्रति जोड़ छवि मेल से बने शब्द का चयन कीजिए। प्रति जोड़ छवि से बना शब्द हो जाएगा प्रतिछवि। शक जोड़ ई, क जोड़ मूर्धन, स जोड़ आ के मेल से बने शब्द का चयन कीजिए। स ई क स आ से बने शब्द क्या होगा? तो इसमें से हो जाएगा शिक्षा। क्या हो जाएगा? शिक्षा। शम जोड़ सार, सम जोड़ सार शब्द से क्या हो जाएगा? सम जोड़ सार में कौन सी संधि निर्देश कीजिए। सम जोड़ सार में जो संधि है वो संधि है व्यंजन संधि। अब है कि 41 से 45 निम्नलिखित शब्दों का संधि विच्छेद चुनिए। मुनिंद्र का संधि विच्छेद क्या होगा? मुनिंद्र का संधि विच्छेद मुनि जोड़ इंद्र हो जाएगा। निरालंब, निरालंब का संधि विच्छेद निरह निह जोड़ आलंब हो जाएगा, निह जोड़ आलंब। सप्त ऋषि का संधि विच्छेद होगा सप्त जोड़ ऋषि। संजीव का संधि विच्छेद हो जाएगा सम जोड़ जीव, संजीव। निश्चल, निश्चल का संधि विच्छेद हो जाएगा निह जोड़ चल, ऑप्शन ए निह जोड़ सल। निम्नांकित में से कौन सा उदाहरण आयादि संधि का नहीं है? आयादि संधि का उदाहरण नहीं है तो इसमें से आपका हो जाएगा गंगोदक। गंगोदक आपका आयादि संधि का उदाहरण उदाहरण नहीं है। कबोयर्मी, कबोयर्मी शब्द में कौन सी संधि विग्रह है? कबो कबोर्मी शब्द में जो दिया हुआ है काव्य जोर उर्मी है, काव्य जोर उर्मी, पीछे भी इसका हम देखे थे। नेक्स्ट है अड़तालीस नंबर प्रश्न, आत्मोसत शब्द में, आत्मोसर्त शब्द में कौन सा शब्द विच्छेद है? तो इसमें आपका हो जाएगा आत्मो जो उत्सर्ग, आत्मोसर्ग क्या बन जाएगा? आत्मो, उसका उसमें ऊ क्या हो जाता है? साइलेंट हो जाता है। इनमें कौन स्वर संधि का उदाहरण है? तो स्वर संधि का उदाहरण पवन आपका स्वर संधि का उदाहरण है पवन। सन्मति शब्द का संधि विच्छेद कीजिए। सन्मति शब्द का संधि विच्छेद, तो सन्मति का संधि विच्छेद बनेगा आपका सन्य जो सत्य जोर मति। इति जोर इब में कौन सी संधि है? इति जोर इब में आपका दीर्घ संधि है। निम्नांकित में कौन सा शब्द वृद्ध संधि का उदाहरण नहीं है? तो वृद्ध संधि का उदाहरण गुरुपदेश नहीं है। निराशा शब्द का संधि विच्छेद है, तो निराशा शब्द का संधि विच्छेद हो जाएगा, निराशा शब्द का संधि विच्छेद निह जोर आशा। आशीर्वाद शब्द का संधि विच्छेद है, आशीर्वाद का आशीष जोरवाद, क्या हो जाएगा? आशी जोरवाद। गण जोर ईशा में कौन सी संधि है? गण जोर ईशा में जो संधि है वो है गुण जो गुण संधि, क्या है? गुण संधि। महौषधम, महौषधम में जो संधि विच्छेद है, महशौ महौषधम में संधि वो हो जाएगा आपका महाजोर औषधम, क्या है? महाजोर औषधम। व्यंजन के आगे स्वर या व्यंजन आने से जो संधि बनती है उसे क्या कहते हैं? तो व्यंजन के आगे स्वर या व्यंजन आने से जो संधि बनती है उसे कहते हैं आपका, उसे कहा जाता है, उसे क्या कहते हैं? उसे कहते हैं व्यंजन संधि। क्या कहते हैं? व्यंजन संधि। निम्न में से दीर्घ संधि युक्त पद कौन सा है? दीर्घ युक्त, दीर्घ दैत्यारी, दैत्यारी आपका दीर्घ युक्त संधि है। निकटवर्ती दो वर्णों के मेल से जो विकार उत्पन्न होता है उसे क्या कहते हैं? तो उसे संधि कहते हैं। निकटवर्ती दो वर्ण के मेल से जो विकार उत्पन्न होते हैं उसको संधि कहते हैं। महेश्वर शब्द का संधि विच्छेद है, तो महेश्वर शब्द का संधि विच्छेद महाजोर ईश्वर हो जाएगा, महेश्वर। सैदव शब्द में कौन सी संधि है? सैदव में जो संधि है वो है वृद्धि संधि। कौन सी वृद्धि? विसर्ग संबंधी अशुद्धि को ध्यान में रखते हुए शुद्ध शब्द को बताइए। तो अधोजोर पतन, अधोपतन जो है विसर्ग संबंधी अशुद्धि को ध्यान में रखते हुए शुद्ध शब्द है आपका अधोजोर पतन, अधोपतन। नेक्स्ट है अंत, अंत जो राष्ट्रीय शब्द की संधि निर्देश कीजिए। अंत जो राष्ट्रीय शब्द में संधि निर्देश कीजिए, तो अंतरराष्ट्रीय इसका बनेगा, लेकिन इसमें जो पूछा गया है कि संधि कौन सी है, तो ये संधि आपका बन जाएगा विसर्ग संधि, क्योंकि इसमें विसर्ग लगा हुआ है। निम्न में से दीर्घ संधि युक्त पद कौन सा है? दीर्घ संधि युक्त पद इसमें से दैत्यारी है, पीछे भी देखे हैं, रिपीटेड प्रश्न है। व्यर्थ शब्द में किन वर्ण की संधि हुई है? व्यर्थ में, व्यर्थ में जो है वो ई जोर अ की हुई है, ई जोर अर्थ। इनमें कौन स्वर संधि का उदाहरण है? तो पवन आपका स्वर संधि का उदाहरण है। रजनीश का संधि विच्छेद कीजिए, तो रजनीश का संधि विच्छेद हो जाएगा रजनी जोरीस, क्या बनेगा? रजनी जोरीस। नमस्ते का संधि विच्छेद, नमस्ते का हो जाएगा नमः जो रस्ते, नमः जो रस्ते, नमस्ते।
अनुच्छेद का संधि विच्छेद करे। अनुच्छेद का संधि विच्छेद अनुजोड़ छेद बनेगा, अनुच्छेद। आगे आता है इधर उदाहरण का संधि विच्छेद करे। उदाहरण का संधि विच्छेद उत जोड़ धरन, उदाहरण। सजितानंद का विच्छेद, सजितानंद का हो जाएगा सत्य जोड़ चित्त जोड़ आनंद, सजितानंद। सत्य जोड़ चित्त जोड़ आनंद, सचितानंद हो जाएगा, सचितानंद, सचितानंद। गुण संधि का उदाहरण है, तो गुण संधि का उदाहरण महर्षि जो है आपका गुण संधि का उदाहरण है महर्षि। कौन से शब्द व्यंजन संधि है? तो वागीश जो है दोस्तों, ये वागीश आपका व्यंजन संधि है, वागीश। कविश्वर शब्द का सही संधि विच्छेद बताइए। कविश्वर का कवि जोर ईश्वर, कविश्वर। व्यंजन संधि उदाहरण है, व्यंजन संधि के उदाहरण है, इसमें है उल्लास संगम तथास्तु, संभावना सद्भावना बहिष्कार, वातावरण उल्लास संस्कृत, उल्लास संगम संभावना। व्यंजन शब्द का उदाहरण उल्लास संगम और संभावना है, उल्लास संगम संभावना व्यंजन शब्द संधि का उदाहरण है। व्यंजन संधि का उदाहरण फिर से आपको बताना है, तो व्यंजन शब्द का उदाहरण इसमें से हो जाएगा 76 में उद्धत। उद्धत आपका व्यंजन शब्द का उदाहरण है। नेक्स्ट है अनिवेशन का संधि विच्छेद करे। अनिवेशन का संधि विच्छेद हो जाएगा अनुजोरेशन। विसर्ग संधि का उदाहरण है, तो विसर्ग संधि का उदाहरण हरिश्चंद्र है, विसर्ग संधि का उदाहरण। गुण संधि का उदाहरण है, गुण संधि का महर्षि गुण संधि का उदाहरण है। सजितानंद का विच्छेद क्या होगा? सत्यजोर चित्तजोर आनंद, सचितानंद, सचितानंद। उच्छिष्ट, उच्छिष्ट शब्द का विच्छेद करे। उच्छिष्ट शब्द का विच्छेद तो हो जाएगा उत्तजोर शिष्ट, उत्तजोर शिष्ट। पवन का संधि विच्छेद कौन सा है? तो पवन का संधि विच्छेद बनेगा पो जोर अन, पवन। क्या बनेगा? पोवन, पवन बनेगा। चलिए तिरासी देखिएगा। तिरासी कह रहा है कि निह जोर कलंक का संधि कौन सा शब्द है? निह जोर कलंक का बन जाएगा आपका निष्फल, निस, सॉरी, निस, निसलंक, क्या बन जाएगा इसका? निस, निष्कलंक बनेगा, निष्कलंक, है ना। उसके बाद है सच शास्त्र, क्या है? सच शास्त्र, शास्त्र बोलते हैं इसको ना, का उचित विच्छेद कीजिए। तो इसमें हो जाएगा आपका सच जोड़ शास्त्र, क्या बन जाएगा? सच्चा, सच शास्त्र, सच शास्त्र, सच शास्त्र। देखिए हिंदी वर्ड ऐसा टफ होता है ना कि थोड़ा सा कभी कभी कोई वो शब्द प्रोनाउंसिएशन ढंग से हो ही नहीं पाता है, तो इसका मतलब आप लोग गलत नहीं कमेंट कीजिएगा प्लीज़। अत्युत्तम का संधि विच्छेद सही विकल्प चुनिए। अति उत्तम का संधि विच्छेद तो अति जोर उत्तम बनेगा, अति उत्तम। व्याख्यान में कौन सी संधि है? व्याख्यान में कौन सी संधि है? तो व्याख्यान में यन संधि है, कौन सी है? यान। हिमांशु शब्द का संधि विच्छेद करें। हिम जोर अंशु, हिमांशु। अति जोर चार, अत्याचार हो जाएगा, क्या बनेगा? अत्याचार बनेगा, अति जोर चार अत्याचार। भानु उदय में प्रयुक्त संधि है, भानु उदय में प्रयुक्त संधि है भानु दीर्घ संधि, भानु जोर उदय।
दो वर्ण के मेल से होने वाले विकार को क्या कहते हैं? तो दो वर्ण के मेल से होने वाले विकार को संधि कहते हैं। क्या कहते हैं? संधि। राकेश का सही संधि विच्छेद है। राकेश का संधि विच्छेद होगा रा का जोड़ी, क्या बनेगा? राकेश। संधि के प्रकार होते हैं, तो संधि के तीन प्रकार होते हैं। संधि के स्वर्ग संधि, विसर्ग संधि, सॉरी स्वर्ग सॉरी स्वर संधि, व्यंजन संधि और दीर्घ संधि। प्रत्युत्तर का सही संधि विच्छेद है। प्रति उत्तर का संधि विच्छेद प्रति जोड़ उत्तर बनेगा, प्रति उत्तर। तो ये इसमें 93 प्रश्न था, संधि विच्छेद का समाप्त होता है। अब आता है अगला टॉपिक आपका समास और उसके भेद। समास और उसके भेद को देखिएगा। समास किसे कहते हैं? समास जो है देखिए सबसे पहले क्या कहते हैं समास, दो या दो से अधिक पद जब अपने विभक्ति यानी कि चिन्ह, विभक्ति मतलब होता है चिन्ह, या फिर अन्य शब्दों, अन्य शब्दों को छोड़कर एक पद हो जाते हैं तो समास कहते हैं। क्या कहते हैं? समास कहते हैं। जैसे कि देखिए राज की कन्या, अब इसमें ये क्या हो गया, ये ये आपका पद चिन्ह हो गया, राज की कन्या पद चिन्ह हो गया। इतना बड़ा शब्द का एक शब्द आप लिख सकते हैं राजकन्या। भाई और बहन, यहाँ पर से और हटा के आप इसको जो है यहाँ पे साइन लगा के और जो इसमें शब्द को लुप्त कर सकते हैं, और शब्द को लुप्त कर सकते हैं, भाई बहन बोल सकते हैं, है ना। तो यही आपका समास होता है। तो क्या होता है कि दो या दो से अधिक पद को जब अपने विभक्ति चिन्ह या फिर शब्द अन्य शब्दों को छोड़कर एक पद हो जा, एक पद बन जाता है, उसको समास कहते हैं। एक होता है समास विग्रह। समास विग्रह क्या होता है? यदि समासिक शब्दों को, यदि समासिक शब्दों को तोड़कर उनका पूर्व रूप दिखलाया जाए तो समास विग्रह कहलाता है। जैसे राजमहल, अब इसको तोड़िए, राज का, राजा का महल है ना, राजा का महल, ये क्या हो गया, यही समास विग्रह हो गया। अब इसको एक शब्द में हम राजा लिखे, ये आपका समस्त पद हो गया, राजा का महल समास विग्रह हो गया। समझ गए? अब है समास के भेद। समास के सात भेद होते हैं। समास के सात भेद होते हैं। तत्पुरुष समास, कर्मधारय समास, बहुव्रीहि समास, अव्ययी समास, द्वंद्व समास, द्विगु समास और नव समास। क्या क्या होता है? तत्पुरुष समास, कर्मधारय समास, बहुव्रीहि समास, अव्ययीभाव समास, द्वंद्व समास, द्विगु समास और नव समास। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है और यहाँ से प्रश्न काफ़ी एग्जाम में आते हैं, तो इसे ध्यान से देखिएगा। तत्पुरुष समास क्या होता है? जिस समास में अंतिम शब्द यानी कि अंतिम शब्द या फिर उत्तर पद प्रधान हो उसे हम तत्पुरुष समास कहते हैं। जैसे विषधर, इसमें आप क, क कर्म क में देखिएगा पहला रूल क्या है, इसमें को का चिन्ह लोप होता है। तत्पुरुष समास में को का चिन्ह क्या होता है, लोप होता है। को का चिन्ह, जैसे विष को धारने वा, विष को धारण करने वाला, विष को धारण करने वाला को विषधर, सिर को तोड़ने वाला सिर तोड़, पॉकेट को मारने वाला पॉकेट मार, यही को का जो चिन्ह होता है ना वो लोप होता है, उसको हम तत्पुरुष समास कहते हैं और इसका उत्तर पद प्रधान होता है। विष, सिर, पॉकेट, ये उत्तर पद हुआ, यही पद इसका प्रधान होता है। विष हटा दीजिएगा तो धर का मतलब क्या, धर, तोड़, मार, क्या हो जाएगा, कुछ नहीं बन पाएगा, है ना।
उसी सेकेंड है आपका करण तत्पुरुष। करण तत्पुरुष में क्या होता है? करण तत्पुरुष में से चिन्ह का लोप होता है। करण तत्पुरुष में से चिन्ह का लोप होता है, जैसे शोकग्रस्त, तो शोक से ग्रस्त, ये शोक हो गया ना, से से शोकग्रस्त, तो शोक से ग्रस्त, यहाँ पे क्या हो गया करण तत्पुरुष में आपका रस से भरा, रस से भरा तो रस भरा, काम चोर, काम से चोर, काम से चोर, काम चोर, मुंह से चोर, मुंह चोर, रोग से प्रेरित, रोग प्रेरित, ये आपका करण तत्पुरुष का हो गया। तो इसमें याद रखिएगा कि तत्पुरुष समास में वैसा समास जिसका अंतिम शब्द यानी कि उत्तर पद प्रधान हो, तत्पुरुष समास कहलाते हैं। क्या होता? तत्पुरुष समास कहलाते हैं, जिसमें कि पद चिन्ह का लुप्त, सॉरी इसमें जो मतलब क्या बोलते हैं उसको, कारक चिन्ह जो होता है वो लोप होता है, कारक चिन्ह लोप होता है। कारक चिन्ह में एक आपने देखा को को लोप किया जाता है, फिर से लोप होता है, और फिर के लिए, के लिए संप्रदान में, संप्रदान के लिए लगता है ना, के लिए क्रिया में जो क्रिया करता ने कर्म को करण से संप्रदान का के लिए है ना, तो इसमें के लिए जो है ये चिन्ह भी आपका जो है वो लोप होता है। जैसे देव के लिए आलय तो देवालय, किताब के लिए घर किताब घर, न्याय न्याय के लिए आलय न्यायालय, रसोई के लिए घर रसोई घर, तो इसमें के लिए पद चिन्ह का लोप हो गया, तो ये संप्रदान तत्पुरुष में आ गया है ना। नेक्स्ट है अप्रदान तत्पुरुष में से, तो अप्रदान तत्पुरुष में अन्नहीन, अन्न से हीन, नेत्र से हीन, नेत्र से हीन, धन से हीन। ये देखिए आपका अप्रदान और कर्ता कर्म करण संप्रदान सम, उसमें भी से का यूज होता है, इसलिए यहाँ पे अप्रदान एक दूसरे चीज को अलग करता है। क्या करता है? अलग करने की कोशिश करता है। पेड़ से टहनी टूट रही है तो यहाँ पे से जो हो जाएगा वो अप्रदान हो जाएगा, है ना। ऋण से मुक्त, ऋण से मुक्त, बलहीन, बल से हीन, तो यहाँ पे भी से चिन्ह का लोप हो गया। उसी तरीके से संबंध तत्पुरुष, संबंध तत्पुरुष का चिन्ह होता है का की, का की का लोप होगा। जैसे राजकन्या, राजा की कन्या, श्रम दान, श्रम का दान, तो इसमें की और इसमें का का लोप हो गया, तो ये आपका संबंध तत्पुरुष समास हो गया। तो संबंध तत्पुरुष समास से का की का चिन्ह लोप होता है। अधिकरण तत्पुरुष समास में मे का चिन्ह होता है, अधिकरण तत्पुरुष में मे चिन्ह होता है कारक चिन्ह, और वो मे चिन्ह जो होता है यही लोप होता है। जैसे नरोत्तम, नरों में उत्तम, रन में वीर, रणवीर, मुनि जोड़ श्रेष्ठ, मुनि मुनि में श्रेष्ठ, कुल श्रेष्ठ, कुल में श्रेष्ठ, पुरुषोत्तम, पुरुषों में उत्तम। तो ये मे शब्द जो है आपका अधिकरण का, इसमें क्या होता है, मे शब्द का लोप होता है। तो ये आपका जो है जिसमें से क्या हो गया कि जो कारक चिन्ह था वो लोप होता है। सिंपल सा बात याद रखिएगा कि कर्मधारय समास में यहाँ आपने पढ़ा था तत्पुरुष समास, क्या पढ़ा था आपने? तत्पुरुष समास में क्या होता है, कर्म चिन्ह का, सॉरी हाँ, कारक चिन्ह का लोप होता है। क्या होता है? कारक चिन्ह का लोप होता है।
चलिए आपने समझ लिया। अगला आपका है सेकेंड, सेकेंड है कर्मधारय समास। कर्मधारय समास क्या होता है कि कर्ता तत्पुरुष को ही, कर्ता तत्पुरुष को ही कर्मधारय समास कहते हैं। इसमें प्रथम पद विशेषण और दूसरा पद विशेष होता है। प्रथम पद विशेषण और दूसरा पद विशेष होता है। विशेषण और विशेष, विशेषण और विशेष क्या होता है इसे जरा देखिए। महाकाव्य, महान काव्य। अब बोलिए कि महान क्या है, महान क्या है और काव्य क्या है। काव्य एक विशेष है, क्या है? काव्य एक विशेष है। विशेषण जो विशेषता को बतलाता है, तो महान काव्य क्या है? विशेष है, महान है वो, काव्य महान है। महात्मा गांधी महान है, है ना, वो बहुत सुंदर है। तो ये बहुत सुंदर क्या, सुंदरता उसकी विशेषता को बता रहा है। तो इसमें दो चीज आपका हो जाएगा, एक तो विशेषण और दूसरा विशेष। तो विशेषण और दूसरा विशेष होता है जिसे हम कर्मधारय समास कहते हैं। वीर वाला, वीर मतलब वीर मतलब होता है क्या? बहादुर। और वाला, वाला वीर जो मतलब जो वीर हो, वीर वाला। नील कमल, नीला कमल, महावीर, महान जोरवीर, है ना। तो ये आपका कर्मधारय समास हो गया। यानी कि कर्मधारय समास में क्या होता है कि इसका प्रथम पद विशेषण और दूसरा पद विशेष होता है। तीसरा है बहुव्रीहि समास। तीसरा है बहुव्रीहि समास। बहुव्रीहि समास में कोई भी पद प्रधान नहीं होता है, बल्कि इसमें जितने भी पद होते हैं समस्त पदों में से किसी शब्द अन्य शब्द का बोध होता है। जैसे नीलकंठ, नीला है कंठ जिसका, वो कौन है? भगवान शिव का बोध करवा रहा है। बीना वाणी, बीना पानी, बीना पानी मतलब होता है बीना है पानी, यानी कि पानी मतलब हाथ होता है, तो जिनके हाथ में बीना है वो कौन है? सरस्वती, अलग ही बोध हो रहा है। तो ये बहुव्रीहि समास हो गया। क्या हो गया? बहुव्रीहि समास हो गया। नीलकंठ, बीना पानी, ब्रज दे, चतुरानन, दसानन, लंबोदर। अच्छा, ये तो बहुव्रीहि में भी आ गया। और एक और में समास में आपका जो है इसी तरीके का शब्द आएगा, लेकिन उसको पहचानने का तरीका थोड़ा सा डिफरेंट है। तो बहुव्रीहि समास को पहचानने का तरीका है कि इसका कोई भी पद प्रधान नहीं होता है, इसका समस्त पद जो होता है वो अलग ही शब्द का बोध करवाता है। चौथा है अव्ययीभाव समास। अव्ययीभाव समास जो है वो पहला पद अव्यय होता है, इसका पहला पद अव्यय होता है और यह क्रिया विशेषण के रूप में प्रयुक्त होता है, क्रिया विशेषण के रूप में। जैसे वह प्रतिदिन आ रहा है तो प्रतिदिन एक क्रिया विशेषण है। यथाशीघ्र, यथा जितना शीघ्र हो, प्रतिदिन, हर दिन, बेरहम, बिना रहम के, यथासंभव जितना संभव हो, वह खूबी, खूबी के साथ, अकारण बिना कारण के, यथाशक्ति शक्ति भर, प्रति मास हर मास। तो यहाँ पहला पद अव्यय होता है और क्रिया विशेषण के रूप में कार्य किया जाता है, तो ये क्या हो जाता है? अव्ययीभाव समास कहलाता है।
अब आता है आपका द्वंद्व समास। क्या होता है? द्वंद्व समास पांचवा है। द्वंद्व समास क्या होता है? इसके सभी पद प्रधान होते हैं, जैसे लोटा डोरी। लेकिन इसमें एक चीज याद रखिएगा कि इसमें इसमें ये चिन्ह जो है ना आपका, इस चिन्ह को क्या बोलते हैं, मुझे याद ही नहीं आ रहा है, युक्ति चिन्ह बोलते हैं शायद, युक्ति, हाँ युक्ति शायद बोलते हैं इसको। ये चिन्ह आपका लगा होता है, लोटा डोरी, माता पिता, सीता राम, राजा रानी, राधा कृष्ण, है ना। या इस चिन्ह का मतलब होता है या या फिर और, क्या होता है? या और, या और, ये होता है। इस चीज को, इस चीज का जो होता है आपका ये चिन्ह लगा होता है, द्वंद्व समास होगा। क्या होगा? द्वंद्व समास होगा, इसको जरा ध्यान रखिएगा। और एक आपका होता है द्विगु समास। छठा क्या होता है? द्विगु समास। द्विगु समास में जो होता है इसका पूर्व पद संख्यावाचक विशेषण होता है। संख्यावाचक यानी संख्या को बताता है। दस, अब मैं बताई थी ना आपको कि दसानन किसमें बताई थी कि दसानन को पहचानने का, यहाँ मैं आपको बताई थी ना, ये दसानन बहुव्रीहि समास में दस आनन, तो इसमें दस जो है ना क्या कर रहा है, संख्या को बता रहा है। तो ये बहुव्रीहि समास में भी आ गया। तो बहुव्रीहि समास में वो इसलिए आया गया कि इसमें कोई भी इसका कोई भी पद प्रधान नहीं हुआ है ना, सभी शब्द जो है इस अलग ही शब्द का बोध करवा रहा है। लेकिन ये द्विगु समास में क्या हो रहा है कि ये जो है संख्या को बता रहा है। द्विगु समास में ये संख्या को बता रहा है। छह माह यानी छह महीना, दो पहर यानी कि दिन का आधा पहर बीत गया, चौराहा चार रास्ता वाला, नवग्रह नौ ग्रह, त्रिकाल तीन तीनों काल, त्रिफला तीन फल का समाहार, पंचमुख पांच मुख वाला। तो ये क्या हुआ? द्विगु समास आपको क्या बताया? संख्या को बताता है। उसी तरीके से होता है न समास। न समास जो होता है दोस्तों, जिस समास के पूर्व पद में निषेध सूचक या फिर नकारात्मक शब्द हो, निषेध सूचक या फिर नकारात्मक शब्द हो यानी निगेटिव, जैसे अनावश्यक, गैर वाजिब, अचल, अन्याय, अनिष्ट, नापसंद, अगोचर, अजन्मा, अनुचित। इसमें देखिए ना लगा हुआ है, क्या लगा? ना, ना लगा नहीं तो निगेटिव शब्द है ये, क्या है? निगेटिव शब्द। इसी को हम न न समास बोलते हैं। क्या बोलते हैं? न समास बोलते हैं। तो ये आपका समास था जो कि एग्जाम के दृष्टिकोण से काफ़ी इंपॉर्टेंट था और ये आपका समास भी क्लियर हो गया। अब हम देखने वाले हैं समास का जो भी एमसीक्यू है, इसको आज हम देखने वाले हैं। तो चलिए इसे देखते हैं, एक मिनट। विशेषण और संज्ञा के संबंध वाले शब्द में कौन सा समास होता है? तो विशेषण और संज्ञा के शब्द संबंध वाले संबंध वाले शब्द में जो समास होता है उसे हम कर्मधारय समास कहते हैं। क्या कहते हैं? कर्मधारय समास कहते हैं। नेक्स्ट है कि किस समास से बने शब्द, किस समास से बने शब्द का रूप लिंग या वचन के कारण परिवर्तित नहीं होता है? तो वो अव्ययीभाव समास। अव्ययीभाव समास एक ऐसा समास है जिससे बने शब्द का रूप लिंग या वचन के कारण परिवर्तन नहीं होता है अव्ययीभाव समास में।
रसोई, रसोई घर में कौन सा समास है? तो रसोई का घर, मैं आपको क्या बताई थी कि रसोई का घर, इसमें कारक चिन्ह लोप होना चाहिए। रसोई घर, रसोई का घर, कारक चिन्ह क्या होना चाहिए? लोप होना चाहिए, उसे हम कहते हैं तत्पुरुष समास। क्या कहते हैं? तत्पुरुष समास। प्रतिदिन में कौन सा समास है? प्रति जो प्रतिदिन, प्रतिदिन में आपका समास आ जाएगा, जो लगेगा वो समास हो जाएगा आपका इसमें से अव्ययीभाव समास। अव्ययीभाव समास क्या बता रहा है? प्रतिदिन। राम लक्ष्मण, देखिए मैं आपको युक्ति चिन्ह के बारे में बताई थी कि युक्ति चिन्ह जो होगा वो या या फिर और को बताएगा, और ऐसे में जो युक्ति चिन्ह जहाँ पे लगा होता है इसको देख के आप पहचान जाइएगा कि ये द्वंद्व समास है। कौन सा समास है? द्वंद्व समास है। चंद्रशेखर में कौन सा समास है? चंद्रशेखर, चंद, चांद जिसके सर पे चंद्र हो, है ना, तो वो एक अलग ही शब्द बना रहा है आपका। क्या कर रहा है? चंद्रशेखर एक अलग ही शब्द बना रहा है ना, इसका कोई भी पद प्रधान नहीं होता है, एक अलग ही शब्द का रूप ले लेता है, तो ये आपका बहुव्रीहि समास आ गया। उसी तरीके से हानि, हानि और लाभ, हानि और लाभ क्या हो जाएगा आपका? द्वंद्व समास का उदाहरण है। किस समास में अंतिम पद प्रधान होता है? तो अभी बताए थे कि अंतिम पद जो होता है वो तत्पुरुष में प्रधान होता है। अंतिम पद, पद जो होता है वो तत्पुरुष में प्रधान होता है। 9 से 16 तक में आपको समास बताना है। प्रतिदिन में कौन सा समास लगा है? तो प्रतिदिन में अव्ययीभाव समास है। गुणहीन, गुण है हीन जिसका, गुण, गुणहीन, गुणहीन कौन सा समास होगा? तो इसमें से गुणहीन समास हो जाएगा तत्पुरुष, तत्पुरुष हो जाएगा। आकंठ, आकंठ में कौन सा समास है? आकंठ में आपका हो जाएगा तत्पुरुष समास। आकंठ में सॉरी गलत बोल दी, अव्ययीभाव है आकंठ में। कंठ हो जाएगा इसका, आ का कोई मतलब नहीं है, कंठ इसका अंतिम पद प्रधान है। श्याम सुंदर, श्याम सुंदर का अव्ययीभाव समास है। श्याम सुंदर में क्या है? अव्ययीभाव समास है। आजन्म, आजन्म में जो समास लग गया है वो नज समास, नज तत्पुरुष है। क्या है? नज तत्पुरुष। क्योंकि क्या बताए थे कि जो निगेटिव होगा उसको आप समझ आएगा कि नज समास समास है। महापुरुष, महान पुरुष, अब ये क्या विशेषण और विशेष्य को बताता है, है ना। पहला पद क्या है? महान, उसकी विशेषण को बताता है, और पुरुष उसका विशेष है। तो ऐसे को कौन सा समास बताए थे? ऐसे को बताए थे बहुव्रीहि समास। क्या बताए थे? बहुव्रीहि समास। यथाशक्ति, यथाशक्ति में युक्ति चिन्ह लोप है, युक्ति चिन्ह लोप है, तो इसमें आप बोल सकते हैं ये इसमें जो कौन सा समास हो जाएगा, तो इसमें समास लगा है अव्ययीभाव। तुलसीकृत, तुलसीकृत कौन सी समास है? तो तुलसीकृत जो समास है आपका तत्पुरुष समास है तुलसीकृत। इनमें से द्विगु समास का उदाहरण है, द्विगु समास का उदाहरण है नेत्रहीन, रुपया पैसा, चौराहा और पीताम्बर। तो आंसर हो जाएगा चौराहा। चौराहा द्विगु समास क्या बताता है? संख्या को बताता है। चौराहा, चार राह वाला।
नीचे दिए गए सामासिक शब्दों में कौन सा नज समास का उदाहरण है? कुरगंगनयन, शीतोष्ण, मुखचंद्र, अनिष्ट। अनिष्ट जो है आपका ये हमको लगता है हो जाएगा, हाँ अनिष्ट शब्द जो है वो सामसिक शब्द है जो नज समास का उदाहरण है, अनिष्ट। जब दो या दो से अधिक पद मिलकर एक नवीन शब्द की रचना करते हैं तो उसे क्या कहते हैं? तो उसे कहा जाता है आपका समास। जब दो या दो से अधिक पद मिलकर एक नवीन शब्द की रचना करते हैं उसे हम समास कहते हैं। बीस नंबर है कि जिस समास के दोनों शब्द को समानाधिक क्या है समानाधिकरण होने पर कर्माधार समास होता है वो उसे क्या कहते हैं? तो उसे कहते हैं तत्पुरुष समास। आगे है, निम्नलिखित पदों में से किस पद में समास नहीं है? हाथों हाथ, राजाध्यक्ष, सौभाग्य और पर्वतारोही। तो इसमें से समास जो नहीं है, हाथों हाथ में आपका क्या है, पदों में किस पद में समास नहीं है? किसी पद में नहीं है। अब है कि 22 से लेकर 24 तक में समास बताना है। पीताम्बर, पीताम्बर में कौन सा समास है? तो पीताम्बर में कर्माधार समास है। अमृत धारा में कौन सा समास है? अमृत धारा में अमृत की धारा, अमृत की धारा समास है, अमृत की धारा की इसमें है ना, और पहला ही समास होगा, समास हो जाएगा आपका अमृत धारा। घर आंगन, घर आंगन कौन सी समास को बता रहा है? तो घर आंगन जो है दोस्तों ये समास आपको बता रहा है द्वंद्व समास। सॉरी एक मिनट, मैं डाउट लग, एक मिनट, घर आंगन 24 का घर आंगन, एक मिनट, ये तो मेरे को गलत दे रहा है आंसर भाई, ये आंसर गलत दिया हुआ है। घर आंगन में आपका जो समास है वो है द्वंद्व समास। क्या है? द्वंद्व समास है ना, आंसर भी हो जाएगा इसका, तत्पुरुष समास दे रहा था, मैं सोच रही थी क्या हो गया, है ना। नेक्स्ट आता है 25 नंबर प्रश्न, और 25 नंबर प्रश्न में है, देखिए जो भी आंसर मिस्टेक लगे ना आप लोगों को कमेंट करके बता दीजिएगा, हम आंसर पिन कर देंगे। थोड़ा सा होता है आंसर मिस्टेक इसमें रहता है। ऑब्जेक्टिव कोई भी चीज़ आप पढ़िएगा ना तो उसमें थोड़ा सा मिस्टेक आपको मिलेगा ही, तो इसके लिए मेरे को निगेटिव कमेंट कीजिएगा तो क्या क्या बता सकते हैं हम आप लोगों को। अब सामने जो आता है मुझे दिख जाता है, उस चीज़ को मैं सुधार कर लेती हूँ, और फ्लो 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 में क्या होता है नहीं पता चल पाता है, है ना, क्योंकि वो चीज़ आप आंसर पढ़ते हो डायरेक्ट निकल जाते हो बताते हुए, उस बीच में एक दो मिस्टेक हो ही जाता है, छूट ही जाता है। नेक्स्ट प्रश्न है पच्चीस नंबर, निम्नलिखित में कौन सा शब्द तत्पुरुष समास का उदाहरण है? तत्पुरुष समास का उदाहरण है, तो तत्पुरुष समास का उदाहरण हो जाएगा इसमें से, एक मिनट सही बता रहे ना, हाँ, तत्पुरुष समास का उदाहरण हो जाएगा आपका इसमें से जगन्नाथ। कथिए क्या है? जन्म जन्ममांत, जन्ममांत जो है तत्पुरुष समास है। निम्नलिखित पदों में से किस पद में समास नहीं है? तो ये पीछे भी देखे थे, इसमें से समास नहीं था, वो था आपका पर्वतारोही में समास नहीं है। देवासुर में समास है, देवासुर, देवासुर में जो समास है वो है द्वंद्व समास, द्वंद्व समास है आपका देवासुर में। निम्न में से द्विगु समास चुनिए, कपड़े लत्ते, दशानन, पंचांग, ज्ञान सागर। तो द्विगु समास इसमें से हो जाएगा आपका क्या है? पंचान आपका है पंचांग।
एक मिनट, हाँ, तो ये द्विगु समास का उदाहरण पंचांग हो जाएगा। दशानन भी हो सकता था, लेकिन दशानन जब पंचांग हमारे पास नहीं होता तो हम दशानन लगाते, ठीक है ना, क्योंकि ये संख्या को बताता है द्विगु समास। तो यहाँ पे जब ये ऑप्शन है, क्योंकि ये आपका जो है दो में आता है, है ना, बहुब्री में भी आता है और इसमें भी आता है, तो इस ये आपके लिए यहाँ पे परफेक्ट आंसर नहीं बनता, तो परफेक्ट आंसर था इसलिए यहाँ पे यही लग जाएगा, ठीक है, तो इस बात को ध्यान रखिएगा। चलिए आगे देखते हैं। अगला प्रश्न आता है आपका कि जिस समास के दोनों पद, दानों नहीं, दोनों पद अप्रधान होते हैं वहां पर कौन सा समास होता है? तो वहां पे जिस समास का प्रयोग किया जाता है वो समास होता है आपका बहुव्रीहि समास। निम्नलिखित में बताइए कि द्विगु समास किस पद में है? द्विगु समास किस पद में है? आजन, पंचवटी, वनगमन, संदर्भ। तो पंचवटी में है द्विगु समास, क्योंकि ये संख्या को बता रहा है। जिस समास में उत्तर पद प्रधान होने के साथ ही पूर्व और उत्तर पद में विशेषण विशेष्य का संबंध भी होता है उसे कौन सा समास कहते हैं? तो उसे कहा जाता है आपका कर्मधारय समास। क्या कहते हैं? कर्मधारय समास। नेक्स्ट है शशि शेखर में बहुव्रीहि समास का कौन सा भेद है? शशि शेखर में, शशि शेखर में आपका जो है यूज हुआ है व्याधिकरण। क्या हुआ? व्याधिकरण। शरणागत शब्द में कौन सा समास है? शरणागत में तत्पुरुष समास है, शरणागत में। निम्न में कर्मधारय समास किसमें है? कर्मधारय समास जो हो जाएगा वो नीलो क्या है? नीलो उत्पलम में आपका कर्मधारय समास हो जाएगा। जितेंद्रिय शब्द में कौन सा समास है? जितेंद्रिय शब्द में बहुव्रीहि समास है। कौन सा बहुव्रीहि समास है? निम्नांकित में से किस शब्द में द्विगु समास है? राम श्याम द्विगु समास है, चरण कमल द्विगु समास है, हिमालय नहीं, पंचानन में होगा। क्या होगा? पंचानन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी, क्योंकि संख्या को बताएगा द्विगु समास। निम्नांकित में कौन सा पद अव्ययीभाव है? ये आपका द्विगु समास नहीं, द्वंद्व समास हो जाएगा, इस बात को ध्यान रखिएगा। निम्नांकित में से कौन सा पद अव्ययीभाव समास है? तो अव्ययीभाव समास का उदाहरण है प्रतिदिन। प्रतिदिन आपका अव्ययीभाव का समास है, क्योंकि ये इसका जो है प्रतिदिन है ना। नेक्स्ट है देशांतर शब्द में कौन सा समास है? देशांतर में जो समास है वो है कर्मधार। अष्टाध्यायी शब्द में कौन सा समास है? अष्टाध्यायी आठ को बता रहा है, जल्दी बताइए, द्विगु समास होगा। चालीस नंबर है कि जिस समास के दोनों पद अप्रधान होते हैं पर कौन सा समास होता है? तो जिसका दोनों पद अप्रधान होता है वो समास आपका द्विगु, जिसका दोनों पद प्रधान होता है, अप्रधान होता है, बहुव्रीहि हो जाएगा। बहुव्रीहि में क्या होता है कि बहुव्रीहि में कोई भी समास, कोई भी पद जो होता है वो प्रधान नहीं होता है। क्या होता है? कोई भी शब्द इसमें प्रधान नहीं होता है, बल्कि समस्त पदों में किसी अन्य शब्द का बोध हो जाता है, उसे क्या कहते हैं, है ना, अप्रधान कहा गया, मतलब प्रधान नहीं हो, तो आपका बहुव्रीहि हो जाएगा। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर आपका विशेषण और विशेष के योग से कौन सा समास बनता है? तो विशेषण और विशेष के योग से जो बनता है समास वो कौन सा समास है? वो कर्मधारय समास हो जाएगा। कौन सा समास है? कर्मधारय समास हो जाएगा। फिर से मैं बता दूं कि विशेषण और विशेष को जो समास को बताता है वो आपका हो जाएगा कर्मधारय समास। क्या हो जाएगा? कर्मधारय समास। जैसे महाकाव्य तो महान काव्य है ना, उसी तरीके से सप्त सिंधु का विग्रह होगा। सप्त सिंधु, सात सिंधुओं का समूह है ना, तो सात सिंधुओं का समूह, तो इसका आंसर आप देखेंगे तो बन जाएगा इसका करेक्ट आंसर। कितना क्वेश्चन है? 42 है ना, इसका आंसर ए हो जाएगा, सात सिंधुओं का समूह। दहीवारा शब्द में किस समास का उदाहरण हुआ है? दहीवारा में तत्पुरुष समास है, दहीवारा में। हाथों हाथ शब्द किस समास का उदाहरण है? हाथों हाथ शब्द किस समास का उदाहरण है? तो तत्पुरुष का उदाहरण है हाथों हाथ। घुड़सवार में समास है, तो घुड़सवार में तत्पुरुष समास है। अव्ययीभाव समास का उदाहरण है, अव्ययीभाव समास का उदाहरण इसमें से हो जाएगा भरपेट। वर नर वानर शब्द किस समास का उदाहरण है? नर वानर, नर वानर द्वंद्व समास है, क्योंकि इसमें कौन सा युक्ति चिन्ह लगा हुआ है? युक्ति चिन्ह। स्वर्ण घट का विग्रह है, स्वर्ण घट का विग्रह हो जाएगा आपका सोना, स्वर्ण घट, स्वर्ण सोना का घाट है ना, स्वर्ण घट हो जाएगा, तो ये इसका करेक्ट आंसर बन जाएगा सी, स्वर्ण घट। अकाल प्रेरित किस समास का उदाहरण है? अकाल प्रेरित, तो ये हो जाएगा आपका तत्पुरुष समास का, तत्पुरुष समास का हो जाएगा अकाल प्रेरित। पुत्र शोक किस समास का उदाहरण है? पुत्र शोक, पुत्र शोक हो जाएगा तत्पुरुष का। महाविद्यालय किस समास का उदाहरण है? महाविद्यालय कर्मधारय। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से एक शब्द में द्विगु समास है, उस शब्द का चयन करें। द्विगु समास जिसमें है आजीवन, भूदान, सप्ताह, पुरुष, पुरुषिंग, तो द्विगु समास जिसमें लगा है वो हो जाएगा आपका सप्ताह। अव्ययीभाव समास का उदाहरण है, अव्ययीभाव समास का उदाहरण है परोक्ष। क्या है? परोक्ष। निम्नलिखित में बताइए कि द्विगु समास किस पद में है? वनगमन, संदर्भ, आजन्म, पंचवटी। पंचवटी में द्विगु समास है। किसमें समासिक पद है? समासिक पद जो है वो उसमें आपका दिया हुआ है दिव, दिवरात्रि में समासिक है, दिवरात्रि में। जब प्रथम शब्द संख्यावाची और दूसरा शब्द संज्ञा हो तो कौन सा शब्द होगा? तो प्रथम अगर संख्यावाची दूसरा शब्द संख्या संख्या हो, सॉरी संज्ञा हो, तो उसमें आपका हो जाएगा, उसमें ही हो जाएगा आपका द्विगु समास। संधि और समास में क्या समानता है? तो संधि और समास में बस यही समानता है कि दोनों ही शब्दों को संक्षिप्त करते हैं। क्या करते हैं? दोनों ही शब्दों को संक्षिप्त करते हैं। इनमें से द्वंद्व समास का उदाहरण है, द्वंद्व समास का उदाहरण रुपया पैसा है। क्या है? रुपया पैसा।
द्विगु समास का उदाहरण है अन्नयन, चतुरानन। चतुरानन जो है चतुरानन और त्रिभुवन ये भी तो हो सकता है, लेकिन चतुरा आनन, चतुरा आनन से बेटर त्रिभुवन होगा, है ना, तो ये भी हो सकता है, लेकिन आप याद कीजिए किसके बारे में हम बहुव्रीहि के बारे में भी बोले थे। तो आंसर अगर इसका सही हो जाएगा तो वो हो जाएगा 59 का डी हो जाएगा, त्रिभुवन बेस्ट आंसर होगा, क्योंकि चतुरानन आपका उसमें भी आ जाएगा। चार हाथों वाला कौन सा शब्द बहुव्रीहि समास का सही उदाहरण है? त्रिभुवन, ज्ञानगंगा, पंचानन, निश्चित निश्चिदिन। तो बहुव्रीहि समास का जो सही उदाहरण बन जाता है वो बन जाता है आपका इसमें से पंचानन, पंचानन। जिस समास में उत्तर पद प्रधान होने के साथ साथ पूर्व और उत्तर पद में विशेषण विशेष का संबंध भी होता है उसमें कौन सा समास होता है? तो उसमें जो समास होता है वो समास आपका कर्मधारय समास होता है। निम्नलिखित शब्द में द्वंद्व समास किस में है? तो पाप और पुण्य में द्वंद्व समास है, पाप और पुण्य में। समास शब्द का अर्थ है समास शब्द का अर्थ है संक्षेप है। क्या होता है? संक्षेप। चौसठ नंबर प्रश्न देखते हैं, योगदान में कौन सा समास है? योगदान में कौन सा समास है? तो योगदान में समास है आपका कर्मधार। देव जो महान है, देव जो महान है कर्मधार है। गंगा जल शब्द का समास भेद बताइए। गंगा जल शब्द का समास भेद हो जाएगा तत्पुरुष। सतसई में शब्द समास के भेद बताइए। सतसई, सतसई में समास के भेद हो जाएगा सतसई, तो ये हो जाएगा आपका द्विगु। पंचानन में कौन सा है? पंचानन में भी आपका बहुव्रीहि भी होगा और द्विगु भी होगा, लेकिन पंचानन में आपको पहले ही बताई हूँ कि पांच आनन वाला, तो बहुव्रीहि हो जाएगा या फिर द्विगु हो जाएगा। एक मिनट, थोड़ा सा कंफ्यूज हूँ यहाँ पे मैं। यहाँ पे हाँ द्विगु ही हो जाएगा क्योंकि पांच आनन वाला को बता रहा है, संख्या को बता रहा है। भाई बहन में द्विगु समास नहीं, द्वंद्व द्वंद्व समास है। भाई बहन द्वंद्व समास है 69 का। 70 है चौराहा, चौराहा द्विगु समास है, चौराहा द्विगु सॉरी चौराहा द्विगु समास, चौराहा द्विगु समास हो जाएगा क्या? हाँ द्विगु। कौन सा शब्द बहुव्रीहि समास का उदाहरण है? त्रिभुवन, पुरुषिक, पंचानन, निश्चितीन। बहुत कंफ्यूज करेगा बहुव्रीहि समास और द्वंद्व समास, द्वंगु समास, तो इस बात को जरा ध्यान रखिएगा, है ना। द्विगु समास जो है ये आपको द्विगु समास आपको संख्या को बताएगा, लेकिन बहुव्रीहि समास क्या बताएगा? बहुव्रीहि समास कुछ अलग ही शब्द बनाएगा, है ना। तो बहुव्रीहि समास में आपका पूछा है कि बहुव्रीहि समास निश्चित है, पंचानन है, पुरुष सिंह है, त्रिभुवन है और पंचानन है। तो इसका करेक्ट आंसर बन के आएगा वो है पंचानन। पंचामृत में कौन सा समास है? पंचामृत में समास लगा हुआ है आपका द्विगु।
पांच अमृत। त्रिवेणी, त्रिवेणी, त्रिवेणी में आपका हो जाएगा, त्रिवेणी में आपका जो उपयुक्त समास है वो हो जाएगा द्विगु। निम्नलिखित में किस शब्द में समास और संधि दोनों हैं? समास और संधि दोनों हैं जलोष्मा में, जलोष्मा में। रसगुल्ला में कौन सा समास है? रसगुल्ला में आपका जो समास का उपयोग किया गया वो तत्पुरुष है। गर्भ शून्य शब्द में समास है। गर्भ शून्य शब्द में समास जो उपयोग हुआ है वो है करण तत्पुरुष। हाथों हाथ शब्द में प्रयुक्त समास क्या है? हाथों हाथ में अव्ययीभाव है। वाचस्पति किस समास का समस्त पद है? वाचस्पति, वाचस्पति है संबंध तत्पुरुष का। अव्ययीभाव समास का उदाहरण है तो अव्ययीभाव समास का उदाहरण भरपेट है। स्वर्ण घाट का विग्रह है, स्वर्ण घाट का विग्रह स्वर्ण, स्वर्ण का घट है। चतुरानन में समास है, चतुरानन में बहुव्रीहि समास है। निम्नलिखित में कर्मधारय समास किसमें है? तो कर्मधारय समास नीलोत्पल में कर्मधारय समास है, कर्मधारय समास नीलोत्पल में है। राजपुत्र में कौन सा समास है? तो राजपुत्र में तत्पुरुष समास है, राजा का पुत्र राजपुत्र। अधिकरण तत्पुरुष में, अधिकरण तत्पुरुष जो है वो दूसरा पद प्रधान होता है, अधिकरण तत्पुरुष में दूसरा पद। चौमासा में समास है द्विगु, चौमासा में समास है द्विगु। आगे आइए, देशांतर में कौन सा समास है? तो देशांतर में आपका कर्मधारय समास है। अनुरूप शब्द में कौन सा समास है? अनुरूप, अनुरूप में आपका अव्ययीभाव समास है। तत्पुरुष समास है, तत्पुरुष समास है आपका पद, पद प्राप्त। पीताम्बर में समास है, पीताम्बर में बहुव्रीहि समास है, पीताम्बर, पिता जोर आंबर, पिता आंबर। शताब्दी में समास है, शताब्दी, शताब्दी किसके लिए होगा? द्विगु समास हो जाएगा। देशभक्ति में कौन सा समास है? तत्पुरुष समास है देशभक्ति में। बैलगाड़ी में समास है तो बैलगाड़ी में तत्पुरुष समास है। पंचवटी में कौन सा समास है? पांच, पांच, तो पंचवटी में आपका हो जाएगा द्विगु समास पंचवटी में। मुंबई में गगनचुंबी इमारत बहुत है, रेखांकित शब्द में कौन सा समास समाहित है? गगनचुंबी में, तो गगनचुंबी में जो है कौन सा समास समाहित है? तो इसमें से तत्पुरुष समास गगनचुंबी। चलिए ये भी हो गया। अब आता है वाक्य एवं वाक्य के विचार, देख लेते हैं।
तो नेक्स्ट टॉपिक है आपका वाक्य एवं वाक्य विचार। तो सबसे पहले हम वाक्य को देखेंगे कि वाक्य क्या होता है। वाक्य क्या होता है? तो वाक्य क्या होता है कि सामान्य तौर पर वाक्य सार्थक शब्द का समूह होता है। वाक्य क्या होता है? सार्थक शब्द का समूह होता है जिसमें कर्ता और क्रिया दोनों होते हैं। इसमें क्या होता है? कर्ता और क्रिया दोनों होते हैं। मोहन, सोहन, बाग, घर, मैदान, ये इसके एग्जाम्पल हो गए हैं वाक्य के।
यहाँ एक शब्द समूह है। एक शब्द क्या है? ये अपने आप में एक समूह है, पर क्रियापद एक भी नहीं है, इसमें क्रियापद नहीं है, अतएव इसे हम वाक्य नहीं कह सकते, इसे क्या वाक्य नहीं कह सकते। इसी प्रकार खाता है, रोता है, पढ़ता है, नाचता है, ये सभी क्रियापदों का समूह है। और ये सब जो क्रियापद का समूह हो, क्रियापद का समूह है, इसे हम वाक्य नहीं कह सकते हैं। वाक्य उसी सम, शब्द समूह को कहेंगे जब उसमें क्रिया यानी कि क्रिया को विधेय भी यहाँ माना जाता है, विधेय और कर्ता यानी उसका उद्देश्य दोनों होगा। इसमें क्रिया भी होगा और उसका उद्देश्य भी होगा। जैसे मोहन खेलता है, तो ये आपका एक वाक्य हो गया। यह एक क्या हो गया? वाक्य हो गया। इसमें मोहन जो है, मोहन कर्ता के रूप में है और खेलता है वो उसका क्रिया हो रहा है। इस वाक्य से पूरा अर्थबोध होता है और अतः यह एक क्या है? वाक्य है। तो इसी तरीके से आपका वाक्य क्लियर होता है। अब आता है वाक्य के अंग। वाक्य के दो अंग होते हैं। वाक्य के दो अंग होते हैं, एक होता है उद्देश्य और दूसरा होता है विधेय, जो आप अभी आपने देखा। उद्देश्य क्या होता है? उद्देश्य जिसके बारे में कुछ कहा जाए उसे हम उद्देश्य कहते हैं। जैसे सुरेश पुस्तक पढ़ता है, तो पुस्तक पढ़ने का काम सुरेश कर रहा है, तो ये सुरेश के बारे में न कहा जा रहा है, सुरेश जो है वो पुस्तक पढ़ता है। तो इस वाक्य में सुरेश के बारे में कहा गया है, अतः यहाँ पे सुरे, सुरेश जो है यह एक उद्देश्य है। ठीक है, उद्देश्य के रूप में वाक्यों में उद्देश्य भिन्न भिन्न रूपों में होता है। जैसे कि यहाँ पे संज्ञा में देखिए, संज्ञा में गणेश गाता है, संज्ञा में पूछा जाए तो गणेश गाता है तो इसमें गणेश हो जाएगा। सर्वनाम में मैं पढ़ता हूँ तो मैं हो जाएगा। विशेषण में गरीब को कौन पूछता है, तो इसका विशेषण गरीब एक क्या है, विशेषता है इंसान का, तो ये विशेषण को बताता है। घ में दिया है कि क्रियार्थक यानी कि कृदंत संज्ञा, कृदंत संज्ञा मतलब हंसना जरूरी है, तो ये हंसना यहाँ पे क्रियार्थक शब्द हो गया। क्या हो गया? क्रियार्थक संज्ञा हो गया। तो इस तरीके से आपका उद्देश्य यहाँ पे क्लियर होता है। अब आता है सेकेंड विधेय। सेकेंड है विधेय। विधेय क्या है कि उद्देश्य के बारे में जो कुछ कहा गया, उद्देश्य के बारे में जो कुछ कहा जाए उसे हम विधेय कहते हैं। जैसे सुरेश पुस्तक पढ़ता है, इस वाक्य में सुरेश तो उद्देश्य था, लेकिन उसके बारे में कहा जा रहा है कि वह पुस्तक पढ़ता है, तो पुस्तक पढ़ता है ये चीज़ क्या हो जाता है, उसका विधेय हो जाता है। क्या होता है? विधेय होता है। अब है आपकी वाक्य का संरचना। वाक्य संरचना में आप देखेंगे कि सच संरचना या फिर स्वरूप, संरचना या स्वरूप की दृष्टि से वाक्य तीन प्रकार के होते हैं। एक होता है साधारण या सरल वाक्य, दूसरा होता है मिश्र वाक्य, तीसरा होता है संयुक्त वाक्य, तीसरा होता है संयुक्त वाक्य। इसी में से सबसे पहले हम साधारण या सरल वाक्य को देखेंगे।
साधारण या सरल वाक्य, इसमें क्या होता है कि जिस वाक्य में एक ही क्रिया रहती है उसे हम साधारण या सरल वाक्य कहते हैं। इसमें एक उद्देश्य और एक विधेय होगा। साधारण वाक्य में या फिर सरल वाक्य में क्या होगा, एक उद्देश्य होगा और एक विधेय होगा। जैसे बिजली चमकती है तो बिजली आपका उद्देश्य हो गया और चमकता इसका क्या हो गया, विधेय हो गया। पानी बरसता है तो ये इसमें भी आपका क्या है, विधेय भी एक है और उद्देश्य भी एक है। तो ये आपके साधारण या फिर सरल वाक्य का एग्जाम्पल हो गया। सेकेंड है मिश्र वाक्य। मिश्र वाक्य ऐसा वाक्य होता है जिसमें एक से अधिक साधारण या सरल वाक्य हो और उनमें एक मुख्य वाक्य हो, एक मुख्य वाक्य हो और शेष उसके उस पे आश्रित हो, उसे हम मिश्र वाक्य कहते हैं। जैसे देखिए यहाँ पे एग्जाम्पल में दिया है कि मैं यह जानता हूँ कि यह काम आपसे नहीं होगा, मैं यह जानता हूँ कि यह काम आपसे नहीं होगा, तो ये मिश्र वाक्य है। तीसरा है संयुक्त वाक्य। संयुक्त वाक्य क्या होगा कि जिस वाक्य में साधारण साधारण अथवा मिश्र वाक्यों का मेल यानी योजक, जैसे अथवा है ना, अथवा अव्यय द्वारा होता है, उसे हम संयुक्त संयुक्त वाक्य कहते हैं। जैसे एग्जाम्पल से समझ में ज़्यादा आता है कि उसकी आंखें हंसती है, उसकी आंखें हंसती है किंतु उसका हृदय रोता है। मैं आया और वह गया, तो ये आपका एक संयुक्त वाक्य हो गया है ना। अब है अर्थ की दृष्टि से वाक्य के आठ भेद होते हैं। अर्थ की दृष्टि से वाक्य के आठ भेद होते हैं। एक होता है विधिवाचक वाक्य, एक होता है विधिवाचक वाक्य। विधिवाचक वाक्य का एग्जाम्पल है मैं खा चुका हूँ, विधिवाचक वाक्य। दूसरा है निषेधवाचक वाक्य। निषेध वाक्य में हो जाएगा एग्जाम्पल मैं आज नहीं पढ़ूंगा। आज्ञावाचक वाक्य, तुम आओ, तुम पढ़ो, ये आज्ञावाचक वाक्य है। उसी तरीके से चौथा है आपका प्रश्नवाचक वाक्य। प्रश्नवाचक में क्या है कि तुम, क्या तुम पढ़ रहे हो। विस्मयवाचक वाक्य, विस्मयवाचक वाक्य, इसमें क्या है, ओह यह पिट ही गया। इसमें जो आपका एक्सप्लेनेशन का मार्क्स है, ये जो आपका यहाँ पे दिया हुआ, इसी को हम कहते हैं विस्मयवाचक वाक्य। छठा है संदेहवाचक वाक्य। संदेहवाचक वाक्य में उसने कहा होगा। इच्छावाचक वाक्य, तुम अपने काम में सफल रहो, ये उसकी इच्छा है। संकेतवाचक वाक्य, यदि तुम चले तो मैं भी चलूं, ये संकेतवाचक वाक्य है। अब एक एक करके हम सारे को जानते हैं शॉर्टकट में कि सबसे पहले विधिवाचक वाक्य क्या होता है। जिससे किसी बात के होने का बोध हो, जिससे किसी बात का होने का बोध हो, उसे स... जैसे सरल वाक्य हम खा चुके हैं, मिश्र वाक्य में मैं खाना खा चुका हूँ तब वह आया, संयुक्त वाक्य में मैं खाना खाया और मेरी भूख मिट गई। तो ये विधिवाचक वाक्य का एग्जाम्पल हो गया है सरल, मिश्र और संयुक्त में।
दूसरा है निषेधवाचक वाक्य। निषेधवाचक वाक्य में जिससे किसी बात, जिससे किसी बात के न होने का बोध हो, जैसे हमने खाना नहीं खाया, मैंने खाना नहीं खाया इसीलिए मैंने फल नहीं खाया, संयुक्त में मैंने भोजन नहीं किया और इसीलिए मेरी भूख नहीं मिटी, तो ये आपका निषेधवाचक वाक्य हो गया। आज्ञावाचक वाक्य में हो जाएगा जिससे किसी तरह की आज्ञा का बोध हो, जिससे किसी तरीके की आज्ञा का बोध हो, तुम पढ़ो, तुम खाओ, तुम सो जाओ, ये आज्ञावाचक क्या हो गया? आज्ञावाचक आपका वाक्य हो गया। चौथा है प्रश्नवाचक वाक्य। प्रश्नवाचक वाक्य जिससे किसी प्रकार के प्रश्न किए जाने का बोध हो, जैसे तुम क्या खा रहे हो, तुम्हारा नाम क्या है, ये प्रश्नवाचक वाक्य है। विस्मयवाचक, विस्मयवाचक में होता है कि जिससे आश्चर्य, दुख या सुख का बोध हो उसे हम कहते हैं। जैसे उफ, मेरा सिर फटा जा रहा है, यहाँ पे आश्चर्य वाली बात है, उफो। संदेहवाचक वाक्य, जिस बात में कोई संदेह हो, जिससे किसी बात के संदेह होने का प्रकट हो, जैसे उसने खा लिया होगा, मैंने कहा होगा, ये संदेह है, कंफर्म नहीं है। इच्छावाचक वाक्य, जिससे किसी प्रकार की इच्छा या शुभकामना का बोध हो, जिससे किसी इच्छा या शुभकामना का बोध हो, तुम अपने कार्य में सफल रहो, ये क्या है? उसकी इच्छा है, ये उसकी शुभकामना भी है। एट नंबर है संकेतवाचक वाक्य। संकेतवाचक वाक्य में जहाँ एक वाक्य दूसरे की संभावना पर निर्भर हो, जैसे पानी न बरसता तो धान सूख जाता, यदि तुम खाओ तो मैं भी खाऊं, ये आपका संकेतवाचक वाक्य का एग्जाम्पल हो गया। अब वाक्य तो हो गया, अब आपका आता है नेक्स्ट वाच्य। क्या आता है? वाच्य। वाच्य क्या होता है कि क्रिया में उस रूपांतर, क्रिया के उस रूपांतर को कहते हैं वाच्य, जिससे जाना जाता है कि वाक्य में कर्ता के विषय में, वाक्य में कर्ता के विषय में विधान किया गया है या कर्म के विषय में अथवा भाव के विषय में, इस तीनों में से क्या चीज़ का जो है रूपांतरण हो सकता है, ये आपको वाच्य कहते हैं। जैसे हिंदी में वाच्य तीन प्रकार के होते हैं। हिंदी में वाच्य के तीन प्रकार होते हैं। पहला होता है कृत्यवाचक, दूसरा होता है कर्मवाच्य, तीसरा होता है भाववाच्य। तो कृत्यवाच्य क्या होता है कि क्रिया के जिस रूपांतरण से वाक्यगत कर्ता की प्रधानता का बोध हो, वाक्यगत कर्ता की प्रधानता हो, उसे कृत्यवाचक कहते हैं। जैसे बच्चा दौड़ता है, सीता जाती है, मैं पढ़ता हूँ, तुम पढ़ते हो, ये क्या हो गया? कृत्यवाच्य हो गया। उसी तरीके से दूसरा है कर्मवाच्य। कर्मवाच्य मतलब कि क्रिया के जिस रूपांतरण से वाक्यगत कर्म का बोध हो उसे कर्मवाच्य कहते हैं। जैसे बच्चे, बच्चा मैदान में दौड़, दौड़ता जाता है, तुम्हारे द्वारा खाना खाया जाता है, मोहन द्वारा पुस्तक पढ़ा जाता है, ये कर्मवाचक हो गया। थर्ड है आपका भाववाच्य। भाववाच्य क्या होता है कि क्रिया के जिस रूपांतरण में क्रिया अथवा भाव की प्रधानता हो उसे भाववाच्य कहते हैं। जैसे एग्जाम्पल में मुझसे खाया नहीं जाता, राम से बैठा नहीं जाता, सीता से गाया नहीं जाता, ये आपका भाववाच्य हो गया। आगे है, अब आप इसके सारे जो एमसीक्यू हैं उसे हम देखने वाले हैं, ठीक है, सारे एमसीक्यू को देखते हैं। चलिए, सबसे पहला प्रश्न आपका आता है कि प्रत्येक वाक्य की समाप्ति पर लगता है। तो प्रत्येक वाक्य का जब समाप्ति हो जाता है तो हम इस तरीके से एक चिन्ह देते हैं या फिर ये देते हैं, तो ये पूर्ण विराम कहते हैं। ये तो फुल स्टॉप होता है और ये पूर्ण विराम होता है, ना, पूर्ण विराम देते हैं। गुरु ही शिष्य को ज्ञान देता है, किस कारक का वाक्य है? गुरु ही शिष्य को ज्ञान देता है, यह जो है आपका संप्रदान है। क्या है? संप्रदान है। उसने टेढ़ी चाल चली, वाक्य में कारक है। एक मिनट, हाँ सही है। उसने टेढ़ी चाल चली, उसमें क्या है, उसमें कौन सा कारक है? तो उसने टेढ़ी चाल चली, इसमें जो कारक यूज हुआ वो कर्ता कारक है। मुझसे यह काम नहीं हो सकेगा, किस कारक का वाक्य है? मुझसे यह काम न हो सकेगा, यह जो कारक है आपका, यह कारक करण कारक है। क्या है? करण कारक है। भगवान करे तुम्हारी नौकरी लग जाए, यह किस प्रकार का वाक्य है? इच्छावाचक वाक्य है। क्या है? इच्छावाचक। भगवान करे, एक इसमें क्या हो रहा है कि इसमें आप शुभकामना के साथ साथ इच्छा भी जता रहे हैं। यदि हम गवाही दे दे तो काम न का, काम न जाए, सॉरी, यदि हम गवाही दे दे तो काम न जाए, किस प्रकार का वाक्य है? तो ये इच्छावाचक वाक्य है। गुरुजन का सम्मान करना सीखो, किस प्रकार का वाक्य है? तो ये किसी को आज्ञा दिया जा रहा है कि आज्ञार्थ हो गया कि गुरु का गुरु का सम्मान करना सीखो। सामान्य सामान्य वर्तमान काल का उदाहरण है, तो सामान्य वर्तमान काल का उदाहरण क्या हो जाएगा? वह कोलकाता जाता है, है ना। निम्नलिखित किस वाक्य में अकर्मक क्रिया है? अकर्मक क्रिया है, तो अकर्मक क्रिया आपका हो जाएगा गेहूं पिस रहा है, ये एक अकर्मक क्रिया है। निम्न वाक्य की विश्लेषण कीजिए। तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा, तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा, ये इसमें आपका है, इनमें से कोई विश्लेषण नहीं होगा, ना कि आज्ञावाचक होगा। आगे है कि किस वाक्य में क्रिया का भाववाच्य प्रयोग है? तो क्रिया का भाववाच्य प्रयोग है लड़कियों ने माँ को माँ को देखा, इसमें जो है क्रिया का भाववाच्य प्रयोग किया गया है। मैं खाना खा चुका हूँ, इस वाक्य में भूतकालिक भेद इंगित कीजिए। मैं खाना खा चुका हूँ, इसमें भूतकालीन भेद को इंगित करना है, तो इसका आंसर हो जाएगा आसन्न भूत। कौन सा भूत है? आसन्न भूत है।
जिन वाक्य में सामान्य रूप से किसी कार्य के होने या करने का बोध होता है उसे क्या कहते हैं? तो उसे कहते हैं विधानार्थक वाक्य। कहते हैं विधानार्थक वाक्य। नेक्स्ट है कि कृष्ण ने गाना गाया वाक्य में कारक है। कृष्ण ने गाना गाया, इसमें जो आपका कारक यूज हुआ है वो कारक लगा है इसमें कर्ता कारक। झूठ मत बोलो, यह किस प्रकार का वाक्य है? तो ये निषेधवाचक वाक्य है, झूठ मत बोलो। निम्नलिखित वाक्य में मिश्र वाक्य कौन सा है? मिश्र वाक्य परिश्रमी छात्र परीक्षा में सफल होता है, ये मिश्र वाक्य है। मजदूर मेहनत करता है किंतु उसके लाभ से वंचित रहता है, यह कैसा वाक्य है? तो मजदूर मेहनत करता है किंतु उसके लाभ से वंचित रहता है, यह वाक्य जो है, यह वाक्य आपका एक प्रकार का संयुक्त वाक्य है। राजनीति अब एक व्यवसाय बनती जा रही है जो गुंडागिरी के बल पर चलती है, यह कैसा वाक्य है? तो ये मिश्र वाक्य है। कैसा है? मिश्र वाक्य। आज बहुत पानी गिरा, यह कैसा वाक्य है? आज बहुत पानी गिरा, यह साधारण वाक्य है। उससे अब अकेले नहीं रहा जाता, यह कैसा वाक्य है? तो उससे अब अकेले नहीं रहा जाता, यह एक भाववाच्य है। वहाँ जाओ, यह कैसा वाक्य है? आज्ञावाचक वाक्य है, वहाँ जाओ। उसने कहा मैं घर जाऊंगा, यह कैसा वाक्य है? उसने कहा मैं घर जाऊंगा, तो यह एक वाक्य है आपका मिश्र वाक्य। तुम यह काम मत करो, यह कैसा वाक्य है? तुम यह काम मत करो, यह एक वाक्य है निषेधवाचक। हो सकता है राम का काम बन जाए, यह कैसा वाक्य है? तो राम का काम बन जाए, यह एक आपका संदेहवाचक वाक्य है। इसमें गारंटी नहीं है कि हो जाए, बस संदेह है कि हो सकता है। अरे उसने तो कमाल कर दिया, यह कैसा वाक्य है? तो अरे आपका विश्व विस्मयवाचक हो जाएगा, है ना। जैसे कि सरप्राइज हो गया, सैड हो गया, खुशी हो गया, इसमें आपका अरे शब्द में जो होता है लगता है अरे वाह, है ना, इस तरीके का, तो विस्मयवाचक होता है। राम क्रिकेट खेलता है पर इच्छा नहीं है, यह कैसा वाक्य है? तो यह वाक्य आपका है संयुक्त वाक्य। राम क्रिकेट खेलता है लेकिन इच्छा नहीं है। ज्यों ही मैंने दरवाज़ा खोला कि वह आ गया, यह कैसा वाक्य है? तो ये मिश्र वाक्य है। वह आए तो काम बन जाता, बन जा सकता था, यह कैसा वाक्य है? यह इच्छा बोधक वाक्य है कि वो काम अगर वो आता तो हो सकता था। सर इसे इच्छा वाक्य नहीं होगा, इसमें संकेतार्थक है, ये संकेतार्थक है। मुझे विश्वास है कि वह अवश्य आएगा, यह किस प्रकार का वाक्य है? तो यह एक मिस, मुझे विश्वास है कि वह अवश्य आएगा, तो यह जो है आपका वाक्य, इसमें से मुझे विश्वास है कि वह अवश्य आएगा, यह एक प्रकार का मिश्र वाक्य है। ईश्वर करे तुम्हारा जीवन सुखमय हो, ये आपका संकेतवाचक इच्छावाचक हो जाएगा। क्या है?
इकतीस नंबर प्रश्न है, इकतीस नंबर प्रश्न कह रहा है कि चाहे रात बीत जाए मुझे यह काम पूरा करना है, यह कैसा वाक्य है? तो यह एक वाक्य आपका है मिश्र वाक्य, चाहे रात बीत जाए मुझे यह काम पूरा करना है। आज्ञावाचक वाक्य को चिन्हित कीजिए। दिया है कि उसने दरवाज़ा खोला, जल्दी दरवाज़ा खोलो, उसके द्वारा दरवाज़ा खोला गया, क्या वह दरवाज़ा खोल पाएगा? तो आंसर आपका आज्ञावाचक जल्दी दरवाज़ा खोलो, ऑप्शन सी हो जाएगा। तैंतीस नंबर प्रश्न कह रहा है कि विस्मयवाचक वाक्य का चयन कीजिए, विस्मयवाचक का चयन करें। तो यहाँ पे छी कितनी गंदी बात है, आंसर सी हो जाएगा। जो गरीबों की सहायता करते हैं वो धर्मात्मा होते हैं, वाक्य है। तो जो गरीबों की सहायता करते हैं वो धर्मात्मा होते हैं, यह वाक्य एक तरह का आपका मिश्र वाक्य है। संकेतवाचक वाक्य चुनिए। ईश्वर सर्वशक्तिमान है, ईश्वर का वास प्रत्येक हृदय में है, ईश्वर करे आप जल्दी स्वस्थ हो जाएं, ईश्वर की मा, माया कहीं धूप कहीं छाया। आंसर डी हो जाएगा, ईश्वर की माया कहीं धूप कहीं छाया, संकेतवाचक वाक्य है। मिश्र वाक्य को चिन्हित कीजिए। मिश्र वाक्य, उसने कहा आज छुट्टी हो जाएगी, मिश्र वाक्य है, मिश्र वाक्य है। इनसे इन इनमें से विधानवाचक वाक्य कौन सा है? इनमें से विधानवाचक, यह बात सभी को स्वीकार है। संयुक्त वाक्य पहचानिए। संयुक्त वाक्य को पहचानना है, दवा लो और बुखार कम, दवा लो और बुखार कम हो जाएगा, यह एक संयुक्त वाक्य है। इनमें से मिश्र वाक्य कौन सा है? तो दिया है कि यौवन चरित्र निर्माण का समय है, गलत गलत है। जो लोग स्वस्थ रहते हैं उन्हें वैद्य के पास नहीं जाना पड़ता, यह एक मिश्र वाक्य है। सरल वाक्य है। तो उस उसके आने का समय निश्चित नहीं है, यह एक सरल वाक्य है। उसके आने का समय निश्चित नहीं है। निम्न में से कौन सा वाक्य मिश्र वाक्य नहीं है? तो दिया है कि वह परिश्रमी ही नहीं वरन ईमानदार भी है, यह एक मिश्र वाक्य है, सॉरी मिश्र वाक्य नहीं है। बयालीस से निन्यानवे निम्नलिखित प्रश्न में दिए गए वाक्य का उचित प्रकार चुनिए। मैं नहीं जानता कि रात में वह कब भाग निकला, यह एक वाक्य है आपका मिश्र वाक्य। मैं नहीं जानता कि कब वो रात में भाग निकला। नीचे सॉरी नीच व्यक्ति को पशु कहना पशुता का अपमान है, यह हो जाएगा सरल वाक्य। माँ लड़के को हंसाती है, माँ लड़के को हंसाती है, ये प्रेरणार्थक हो जाएगा। बुराई और बुरे व्यक्ति दोनों से बचो, बुराई और बुरे व्यक्ति दोनों से बचो, यह इच्छावाचक है। या तो तुम सुधर जाओ या विद्यालय से निकाले जाने के लिए तैयार रहो, यह एक संयुक्त वाक्य है।
वह जाए, वह जाए चाहे ना जाए, मुझे जाना है। यह एक वाक्य है मिश्र वाक्य। ऐसा कर्म करो कि लोग तुम्हें याद करें। यह एक इच्छावाचक वाक्य है कि ऐसा कर्म करो लोग तुम्हें याद करें। उस मोहल्ले में वह सबसे ईमानदार था। यह आपका जो वाक्य है एक मिश्र वाक्य है। राजनीति अब एक व्यवसाय बनती जा रही है जो गुंडागिरी के बल पर चलती है। पीछे ये रिपीटेड प्रश्न है, मिश्र वाक्य का एग्जाम्पल है। जो करे सो भरे, यह एक मिश्र वाक्य है। मैं किसी का बुरा क्यों चाहूँ, मैं किसी का बुरा क्यों चाहूँ प्रश्नवाचक वाक्य है। निषेधवाचक, संदेहवाचक, विधिवाचक। प्रश्नवाचक यहाँ चाहे प्रश्नवाचक ही होगा। संजय के आते ही उसका भला चल, उसका भाई चला जाता है। संजय के आते ही उसका भाई चला जाता है, ये सरल वाक्य है। क्या तुम यह कार्य पूरा कर सकते हो, ये हो जाएगा कृत्यवाच्य। शिकारियों ने दो हिरन मार गिराए, यह एक कृत्यवाच्य का उदाहरण है। शिकारी ने दो हिरन मार गिराए। जब तक वह घर पहुंचा तब वह उसके पिता जा चुके थे। तो यह आपका मिश्र वाक्य का एग्जाम्पल है कि जब वह घर पहुंचता है उसके पिता जा चुके थे। जो व्यक्ति महान हो चुके हैं उनके जीवन की दिनचर्या और रहन सहन से पता चलता है कि उनका जीवन सादगी से व्यतीत होता था। इसका आंसर हो जाएगा मिश्र वाक्य। क्या है मिश्र वाक्य? दुष्ट व्यक्ति की मित्रता स्थायी नहीं होती। दुष्ट व्यक्ति की मित्रता स्थायी नहीं होती, ये सरल वाक्य है। नीति कहती है कि तुम गलत के साथ गलत मत करो। नीति कहती है, यह स्टेटमेंट मिश्र वाक्य का है एग्जाम्पल। अल्पज्ञानी व्यक्ति बुद्धिमान की कद्र करना क्या जाने, तो ये हो जाएगा सरल वाक्य। उस भाई के प्रति कृतज्ञ रहो जिसने जिन्हें जिन्हें अपना पेट काटकर तुम्हें पढ़ाया लिखाया। यह एक आपका आज्ञावाचक वाक्य है। मैंने उसकी कोई सहायता नहीं की, यह एक निषेधवाचक वाक्य है। मैंने उसकी कोई सहायता नहीं की। वह तुम्हारा साथ दे या न दे, मैं दूंगा। यह एक वाक्य है आपका संयुक्त वाक्य। रमेश और नरेश के लालन पालन में समानता होते हुए भी दोनों में बड़ा अंतर है। ये सरल वाक्य है। संसार में हर तरह के लोग होते हैं। संसार में हर तरह के लोग होते हैं, यह एक विधिवाचक है। मैंने ऐसी दुर्घटना कदाचित इससे पहले कभी न देखी होगी। यह एक आपका यह एक वाक्य है संदेहवाचक। वर्ष 1965 के युद्ध में पाकिस्तानी सेना को भारतीय सेना के सामने मुंह की खानी पड़ी थी। इसका मतलब, इसका आंसर हो जाएगा सरल वाक्य है। जिधर धुआं दिखाई दिया सब लोग उधर ही दौड़ पड़े। यह भी एक मिश्र वाक्य है। जिधर धुआं दिखाई दिया उधर सब लोग दौड़ पड़े। हम अपने इतिहास के बारे में कितना जानते हैं, यह एक प्रश्नवाचक है।
आपसी बातचीत से विवाद का समाधान निकल जाए तो व्यर्थ की मुकदमेबाजी से बचा जा सकता है। यह एक आपका संकेतवाचक है। ईश्वर करे तुम्हारा जीवन सुखमय हो, यह एक इच्छावाचक है, इच्छावाचक। बिरासी नंबर प्रश्न है कि जो धन कमाते हो उसमें से थोड़ा जरूर बचाओ, यह एक आपका आज्ञावाचक हो जाएगा। भारत के पूर्वोत्तर में अनेक जनजाति के लोग रहते हैं, तो ये वाक्य है आपका, ये वाक्य है सरल वाक्य। चाहे रात बीत जाए मुझे यह कार्य पूरा करनी है, ये भी रिपीटेड प्रश्न है, मिश्र वाक्य। तुलसीदास ने कहा कि विनाश काल में मनुष्य की बुद्धि भ्रष्ट हो जाती है, तो ये जो है आपका यह एक वाक्य है मिश्र वाक्य। विनाश काल विपरीत बुद्धि, आप लोगों ने एक कथा ये सुना होगा कहावत। मान ना मान मैं तेरा मामान, ये भी आपने सुना होगा गांव वगैरह में, संयुक्त वाक्य है। दान करना अच्छी चीज है, दान लेना एक मजबूरी है, यह हो जाएगा आपका संयुक्त वाक्य। समर्थ के आगे अकिंचन की क्या विषात है, समर्थ के आगे अकिंचन की क्या विषात है, यह एक सरल वाक्य है। क्या समझ आ गया कि छोटे बड़ों का आदर करना ही भूल गए, यह आपका संकेतवाचक है। जब समझ आ गया तो छोटे बड़े की कदर करना भूल गए। धिक्कार है उस व्यक्ति को जो दूसरे को धोखा देकर धन कमाए, यह एक आपका इनमें से कोई नहीं वाक्य है, न सरल वाक्य मिश्रित वाक्य का एग्जाम्पल लग रहा है। धिक्कार है उस व्यक्ति को जो दूसरे को धोखा देकर धन कमाए। मैंने किराएदार नहीं रखे, मुसीबत मोल ले ली, यह एक आपका संयुक्त वाक्य है। अमर के रहते विद्यालय के किसी छात्र को सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी की पदवी नहीं मिल सकती, यह भी एक सरल वाक्य का उदाहरण है। कहते हैं कि शक्ति का नाम औरत है, शक्ति का नाम औरत है, यह एक मिश्र वाक्य का उदाहरण है। भगवान का हल भूत जोतता है, तो ये हो जाएगा आपका कृत्यवाच्य। मेरे पास एक क्रिकेट का बल्ला है और उसके पास क्रिकेट के गेंद, तो यह एक आपका संयुक्त वाक्य है। संतोष से बढ़कर सुख नहीं, संतोष से बढ़कर सुख नहीं सरल वाक्य है। बुराई सदैव अच्छाई से पराजित होती आई है, यह एक आपका कर्मवाच्य है। हिंदू विश्वविद्यालय की स्थापना मदद मदन मोहन मदन मदद नहीं होगा मदन मोहन मदन मोहन मालवीय ने की थी, तो ये हो जाएगा आपका कृत्यवाच्य। उसने कठिन परिश्रम किया किंतु अच्छे अंक ना पा सका, ये भी संयुक्त वाक्य है। यद्यपि मोहनलाल धनी है तथापि बहुत दुखी भी है, तो ये आंसर आपका इसमें से हो जाएगा, मिश्र वाक्य का ये उदाहरण है। क्या उसे मालूम है कि कल तुम मेरे घर आ रहे हो, यह एक जो है आपका प्रश्न, इसमें आपका हो जाएगा प्रश्नवाचक है, तो आंसर इसमें से कोई नहीं होगा, है ना।
लेकिन उस क्या उसे मालूम है कि कल तुम मेरे घर आ रहे हो। यहाँ ये मिश्र वाक्य का भी उदाहरण हो सकता है अगर प्रश्नवाचक नहीं दिया हुआ है तो, ठीक है। हवा के तीव्र झोंके सब कुछ उड़ा ले गए, हवा के झोंके सब कुछ उड़ा ले गए, यह आपका सरल वाक्य है। ना उसने हाँ भरी ना उसके भाई ने हाँ भरी, यह एक संयुक्त वाक्य है। समय पर पश्चाताप करना ही बुद्धिमानी की बात है, यह एक सरल वाक्य है। ना कोई अपने साथ कुछ लाता है ना मरते हुए साथ ले जाता है, ये विधेयवाचक वाक्य है। कैसा वाक्य है? विधेयवाचक। अपना काम समय पर करना चाहिए, अपना काम समय पर करना चाहिए, ये भी एक विधि विधिवाचक वाक्य है। हजारों लोगों को मौत के घाट उतार कर वह तूफान थमा तूफान थमा था, यह एक वाक्य है, कौन सा? तो ये सरल वाक्य है। तुम जिसे चाहो चुन लो, तुम जिसे चाहो चुन लो, ये मिश्र वाक्य है। जो परिवार कभी संपन्न और वैभवशाली था उसके लोग आज दर दर की ठोकरें खा रहे हैं, यह भी मिश्र वाक्य का उदाहरण है। इस तरीके से आपका ये कंप्लीट होता है। नेक्स्ट आता है शुद्ध वर्तनी। अब शुद्ध वर्तनी में सबसे पहले हम देखेंगे कि शब्दों के शुद्ध शुद्ध लिखने की रीति को क्या कहते हैं, वर्तनी कहते हैं। वर्तनी किसे कहते हैं? शब्द को शुद्ध शुद्ध लिखने की तरीके को। अंग्रेजी में उसे स्पेलिंग भी कहते हैं, उर्दू में हिज्जे कहते हैं, बंगला में बनान कहते हैं, है ना। हिज्जे, स्पेलिंग, बनान बंगला में कहते हैं। वर्तनी संबंधी अशुद्धियाँ समस्याएं के मुख्य दो कारण हैं। एक तो कारण है कि किसी शब्द का अशुद्ध उच्चारण करना या सुनना। दूसरा, मत भिन्नता के कारण विभिन्न समस्याएं। जैसे एग्जाम्पल देखिए, यदि हम तलावे श का उच्चारण श की तरह करते हैं या सुनते हैं तो निश्चित रूप से अशोक, अशोक शब्द को लिखते समय अशोक लिखेंगे। यह समस्या अशुद्धि गलत उच्चारण करने या सुनने के कारण होता है, जिसमें क्या अशोक होता है, अशोक होता है, शो, शो होता है, ये शो, और ये स होता है, श, है ना। कोई गए गई लिखता है तो कोई गए गई, पक्का शब्द को कोई पक्का लिखता है तो कोई पक्का, इस प्रकार से कई समस्याएं उत्पन्न होती है, है ना। तो ये मत की भिन्नता है। अब है कि बर्तनी संबंधित प्रमुख नियम। सबसे पहले टवर्गी नौ और तथा वाला नौ की अशुद्धि को हम देखते हैं। ये दोनों नौ है, है ना, ये दोनों नौ है के प्रयोग सावधानी बरतने की आवश्यकता है। ये जो नौ है टवर्गी नौ, अधिकतर संस्कृत वाले शब्द में आपको आता है। जिन तत्सम शब्दों में न होता है उसे हम तद्भव के रूप में न के स्थान पे न प्रयुक्त होते हैं, न न के रूप में। जैसे रन, हिंदी में रन, फन फन, कन कन, विष्णु विष्णु। न का प्रयोग करते समय निम्नांकित नियमों को ध्यान रखना चाहिए। वो नियम क्या है देखिए।
क में दिया है कि संस्कृत की जिन धातुओं में न होता है उससे बने शब्दों में भी न रहता है, जैसे छन, प्रन, वरुण, निपुण, गण, गुण। ये क्या है? संस्कृत के जिन धातु में न होता है उससे बने शब्दों में भी न रहता है। उसी तरीके से दूसरा है कि किसी एक ही पद में यदि री या फिर र मूर्धन्य श के बाद न हो तो न के स्थान पे न हो जाता है, भले ही इनके बीच कोई स्वर य, व, ह, कवर्ग, पवर्ग या वर्ण तथा अनुस्वार आया हो। एग्जाम्पल देखिएगा, ऋण, कृष्ण, विष्णु, भूषण, उष्ण, रामायण, श्रवण, ये सभी आपके एग्जाम्पल है। ये तो पहला रूल था। दूसरा रूल है कि तलावेशो, दंतिशो, सॉरी तलावेशो, मूर्धन्य और दंतिशो की अशुद्धियाँ। इसकी अशुद्धि ऐसे होती है कि जो तीनों श होता है ये भिन्न भिन्न अक्षर हैं, इन तीनों का उच्चारण प्रक्रिया भी अलग अलग है। तो इसमें क्या है, इन तीनों का उच्चारण प्रक्रिया भी अलग अलग है। उच्चारण दोष के कारण ही वर्तनी संबंधी अशुद्धियाँ होती है और इसके उच्चारण में निम्नांकित बातों की सावधानी रखनी चाहिए। जैसे कि मूर्धन्य श केवल संस्कृत शब्द में आता है, जैसे कश, संतोष, भाषा, गवेषणा, गवेषणा, द्वेष, मुशक, कसाय, पौष, चषक, पीयूष, पुरुष, शुश्रूषा, भाषा, षष्ठ, ये सभी क्या है आपका, ये सभी संस्कृत के शब्द में आते हैं, केवल जो आपका मूर्धन्य श है सो। और जिन संस्कृत शब्दों की मूल धातु में, जिन संस्कृत शब्दों की मूल धातु में मूर्धन्य श होता है उनसे बने शब्द में भी मूर्धन्य श रहता है। जैसे आपका शिष्य, धातु के शिष्य, शिष्ट, शेष, ये सभी आपका हो जाएगा। उसी तरीके से संधि में, संधि करने में क, ख, ट, ढ, प, फ के पूर्व आया हुआ विसर्ग हमेशा मूर्धन्य स हो जाता है। यदि किसी शब्द में दंती श हो, उसके पूर्व अ या फिर आ की सिवा कोई भिन्न स्वर हो तो दंती श के स्थान पर हम मूर्धन्य श का यूज करते हैं, है ना। दंती श की जगह पे मूर्धन्य श। टवर्ग के पूर्व, टवर्ग के पूर्व अगर मूर्धन्य श आता है, जैसे सोडा, षोडश, षडनानन, कष्ट, नष्ट, ये टवर्ग से पूर्व का है। उसके बाद है री, री के बाद अगर मूर्धन्य श आता है, जैसे ऋषि, कृषि, वृष्टि, तृषा, ये री के बाद आपका क्या आता है, मूर्धन्य श। संस्कृत शब्द में च, छ के पूर्व तलावे श ही रहता है, जैसे निश्चल, निश्चल। जहाँ तलावे श, दंती श एक साथ प्रयुक्त होते हैं वहाँ तलावे श पहले आता है, जैसे शासन, शासक, प्रशंसा, निरसंक, निरसंक, सॉरी निरसंस है, निरसंस।
उसी तरीके से यहाँ जहाँ तलावे शौ और मूर्धन सौ एक साथ आते हैं वहाँ तलावे शौ के बाद मूर्धन सौ आता है, जैसे शोषण, शीर्षक, शेष, विशेष, ये सभी एग्जाम्पल है। अगला है उपसर्ग के रूप में निह, वी आदि आने पर मूल शब्द दंती सौ पूर्ववत बना रहता है, जैसे निश्चय, निसंदेह, विस्तृत, विस्तारा। इसमें उपसर्ग में निह, वी आने पर मूल शब्द क्या हो गया? दंती सौ पूर्ववत बना रहा। उसी तरीके से यदि तत्सम में तलावे शौ हो तो उसके तत्व में दंती शौ होता है, जैसे शूली सूली, साग साग, शुकर सुअर, ससुर ससुर, ससुर ससुर, श्यामल श्यामला। देखिए इसमें प्रोनाउंसिएशन में भी फर्क आ रहा है। नेक्स्ट तीसरा दिया है कि जहाँ पंचमा अक्षर के बाद पंचमा अक्षर पंचमा पंचमा अक्षर के बाद उसी के वर्ग के शेष चार वर्ण से कोई वर्ण हो तो वहाँ अनुस्वार का प्रयोग किया जाता है, जैसे वंदना, नंद, नंदन, अंत, गंगा, संपादक। ठीक है। चौथा है कि जहाँ तत्सम शब्द में पंचम वर्ण या अनुस्वार रहता है उस शब्द के तद्भव रूप में चंद्रबिंदु लगता है। जहाँ तत्सम शब्द में पंचम वर्ण या अनुस्वार रहता है उस शब्द के तत् तद्भव रूप में चंद्रबिंदु लगता है, जैसे चंद्र चांद, कंगन कंगना, पंख पांख, अंग पांख, उसके बाद पंख बन गया अंगना आंगन, है ना। उसी तरीके से पांचवा रूल कहता है कि यदि कर्ता स्त्रीलिंग बहुवचन है, यदि कर्ता स्त्रीलिंग बहुवचन है तो अंतिम वर्ण में चंद्रबिंदु लगता है, जैसे खिड़की खिड़कियां, बेटी बेटियां, लड़की लड़कियां, नदी नदियां। ठीक है। अब है कि वर्तनी की समान अशुद्धि तथा शब्दों के शुद्ध रूप। अनुकूल, अनुकूल जो है ये इसका आपका गलत लिखा हुआ है, क्योंकि इसमें जो है हर्षु उकार दोनों में नहीं होगा, क में जो है दुर्गु उकार लगेगा तो अनुकूल हो जाएगा। अध्ययन का अ अध्ययन हो जाएगा। स्थान अद्वितीय। आप लोग सिर्फ सही शब्द को देखिएगा, गलत को मत देखिए, सही को देखिएगा, है ना। वहाँ पे क्या होता है थोड़ा बहुत कंफ्यूजन हो जाता है तो आप गलत टिक कर देते हैं, और ये अशुद्धि और शुद्धि शब्द आपको दे दिया जाता है। स्थान, अद्वितीय, अमरुद, आशीर्वाद, ईर्ष्या, ऊंचाई, छीछी, ऊपर, उज्जवल, उत्कृष्ट, कलश, कल्याण, गणित, गृहस्थ, गृहस्थ। उसके बाद है उन्नति, चिन्ह, नमस्कार, चांद, नवाब, क्षमा, नक्षत्र, ज्येष्ठ, नारी, यथेष्ट, राजमहल, रुगन रुगन, निरोग, शत्रुघ्न, पुष्टि, रसायन, परंत, रामायण, पुण्य, लक्ष्मण लक्ष्मण। उसके बाद है लिखा, एकत्र, सकुशल, उपयुक्त, उपलिखित, परंतु, पुण्य, पुष्प, लक्षण, वनवास, अंधिकार, पृष्ठ, प्राप्ति। प्राप्ति के बाद है पत्नी और संन्यास, नीरस, ये सभी आपका शुद्ध शुद्ध शब्द है। उसी तरीके से यहाँ पे है प्रशंसा। प्रशंसा में तलावे श होगा, ना कि दंती स। मंत्रिमंडल, हर्षी इकार लगेगा मंत्री में। प्रणाम, प में र लगेगा, टवर्गी नौ आकार अम्म, प्रणाम। योगी राज, हर्षी इकार लगेगा। परमेश्वर, भाग्यवान, परीक्षा, विद्वान, पूज्य, व्यवहार, पुरस्कार, धनवान, प्रसाद, बैठाया, प्रतिकूल, पहले, प्राण, वीणा, परिस्थिति, वाणी, पिचास, फिर है बाष्प, ब्रह्मा, साप्ताहिक, बूढ़ा समान, ब्राह्मण, सिंदूर, भस्म, मिट्टी, मुनिगण, मैथिली शरण, श्रीयुत, सूर्य, समुद्रिक, सुपर्ण सुपर्ण सुपर्णखा सुपर्णखा है, सॉरी सुपर्णखा है, और शासन है। उसके बाद सृष्टि, सृष्टि है, बहुत लोग सृष्टि ऐसे भी लिखते हैं, है ना, जो गलत हो जाता है, सृष्टि ये गलत हो जाता है, सृष्टि में दंती सौ होता है, ठीक है। उसके बाद हो जाएगा दांत, हिंदू, हंसना, हिंदुस्तान, मित्रता या फिर मैत्री, एकता या फिर ऐक्य, धैर्य, धीरता, मधुर्य, मधुरता, पैतृक, शमशान, साम्राज्य, संसारिक, समिति, सूचीपत्र, स्वास्थ्य, स्मरण, श्रृंगार, शक्ति, शीघ्र। षष्ठ, षष्ठ है बुद्धिमान, भगवान, घनिष्ठ, आँख, बांस, अंगना, शक्ति, शीघ्र, गुंगा, गुंगा, पहुंचा, गांधी जी, सूंड, बांसुरी, महंगा, मुंह। उसके बाद है आपका कंगना, कंगना के बाद है ऊंचा, जाऊंगा, दूंगा, छटाक या फिर छटाक। पांचवा आकाश, अतिथि, आपराधिक और समय, उंगली, जहां, डॉट, डांट, कांच, भेजवाया, पछताना, अवनति, अर्थात अधिकार। अधिकार के बाद है आवाज़, असमय, अत्युक्ति, आविष्कार, आविष्कार, ये अक्सर आता है एग्जाम में, अधोगति, अनाधिकार, आर्यावर्त और अशोक, आर्यावर्त और अशोक। देखिए आर्यावर्त में थोड़ा सा का डिफरेंसेस है, यहाँ पे देख सकते हैं आर्यावर्त, ये दोनों सही लिखा हुआ है, आर्यावर्त सही लिखा हुआ है, आर्यावर्त।
उसके बाद इधर है आपका अनुकूल, अनुकूल, अनिष्ट, अध्ययन, अभ्यस्त, स्थान, आमिष, आगामी, अमावस्या, आकांक्षा, अभिषेक, आविष्कार, अंतर्यामी, असहाय, अत्यधिक, अहोरात्र, अष्टावक्र, आक्रोश, आपत्ति। उसके बाद है प्रहलाद, प्रहलाद, आह, सॉरी, यहाँ पे है आह्लाद, अंत्याक्ष, अंत्याक्षरी, आशा, अखीर, आशीष, आर्द्र, आहान, आजीविका, अमरूद, अद्वितीय, आशीर्वाद, आक्रामक, कला कौशल, कवित्री, कार्यक्रम, कालिदास, कृपा, केंद्रीकरण, कौशल, कंगन, कंकन, कंकन है, अद्वितीय, आलस्य, भागीरथी, ईख, ईसाई, ईश्वर, इकट्ठा, ईर्ष्या, ईर्ष्या मतलब जलन, ईद, इष्ट, क्यारी, कियारी, कैतुहल, कनिष्ठ, कुशासन, कुटिया, कृतकृत्य, कृपादृष्टि, किवार, कांपना, क्या है कांपना, इष्ट, इतिहास, खरगोश, इशारा, खरबूजा, उंगली, खिलाड़ी, उम्मीदवार, गणित, उपयुक्त, गर्म, उत्पाद, उन्नति, साम्राज्य, गरिष्ठ गृहस्थी, गरिष्ठ गृहस्थी। उसके बाद है साम्राज्य, गत्यवरोध, उपलक्ष्य, गंधर्व। नेक्स्ट है उषा या फिर उषा, उषा उषा, गृहिणी, गांधी, गोदावरी, गोपनीय, गंगा, गुंगा, गुंज, उंघना, ऐतिहासिक, एकत्र, इकलौता, इकतारा, हिंदू, गुनी, गुनी है, उसके बाद हिंदू है, कलश, कार्यपालिका, चार दीवारी, चार दीवारी, चरमोत्सकर, चांद, दुर्जन, दुख। ठीक है, तो ये आपका कुछ शुद्ध वर्तनी था, शुद्ध और अशुद्ध यहाँ पे थोड़ा सा इसे देख लेते हैं। च्युत, च्युत, छ, छ होगा, दंड, दीपिका। ठीक है, अब आपका एमसीक्यू है, इसे देख लीजिएगा। निम्नलिखित प्रश्न में शुद्ध वर्तनी वाले शब्द का चयन कीजिए। इस चार ऑप्शन में आपका ऐश्वर्य का सही बताना है, ऐश्वर्य कौन सा लिखा है, तो ऐश्वर्य जो है आपका ये सही लिखा है, आई हो जाएगा इसमें। उसके बाद दंत तलावे शो आधा हो जाएगा वो, और रॉ यो पे रॉ की मात्रा हो जाएगा ऐश्वर्य। ठीक है, उसके बाद दूसरा में ऐसा, ऐसा कौन सा सही लिखा हुआ है, तो ऐसा सही लिखा हुआ है आपका ए। स्वास्थ्य, स्वास्थ्य सही कैसे लिखा आएगा, तो स्वास्थ्य आपका सही लिखा आएगा दंती सौ आधा वो आकार दंती सौ थ य, स्वास्थ्य हो जाएगा। तो आंसर इसका सही हो, सॉरी इसका आंसर इसमें सॉरी ये गलत है, ये गलत लिखा हुआ है, ये सही बनेगा स्वास्थ्य। प्रदूषण, प्रदूषण सही कैसे लिखा आएगा, प्रदू, प्रदू,
सन, है ना, तो इसमें से प्रदूषण आपका ए हो जाएगा। नेक्स्ट है चौथा नंबर के बाद पांचवा, अशोधि, अशोधि सही लिखा हुआ है यहाँ पे बी, अशोधि सही है। छठा में दिया है श्रृंगार का सही, छठा में श्रृंगार, श्रृंगार होता है। प्रतीक्षा, प्रतीक्षा का सही, प्रतीक्षा, उज्जवल, विस्मय और निशाचर में जो सही लिखा हुआ है वो आपका प्रतीक्षा सही लिखा हुआ है। ज्योति, समुदाय, बुनियादी और मुसीबत में सही लिखा हुआ है बुनियाद, बुनियाद सही लिखा हुआ है। हर्ष, हर्ष तिरेक, मिथ्याचार, कृत्य कृत्य, प्रियतमा, इसमें जो सही लिखा है वो लिखा है आपका प्रियतमा, बिल्कुल सही है। निरक्षर, निरक्षर जो सही लिखा हुआ है वो बी है, निरक्षर। सन्यासी, सन्यासी लिखेंगे हम, ऑप्शन ए सही है सन्यासी का। पूर्वाहन, पूर्वाहन का सही लिखा हुआ जो है वो है पूर्वाहन। सूक्ष्म, सूक्ष्म लिखा आएगा आपका, सूक्ष्म जो है ये बिल्कुल बी आंसर सही है सूक्ष्म का। अनुग्रहित, अनुग्रहित आपका सही लिखा हुआ है, अनुग्रहित डी नंबर। पंद्रह में है दिया हुआ स्पष्ट, अस्पष्ट, सूक्ष्म, वाय और सात, सात्विक, सात्विक सही लिखा है। पत्नी, संकीर्ण, नियमित, उत्पत्ति, उत्पत्ति सही लिखा हुआ है। पुनरुक्ति, पुनरुक्ति, पुनरुक्त, पुनरुक्ति, ये होगा आंसर डी हो जाएगा। अमावस्या, अमावस्या सही लिखा हुआ है इसमें से अमावस्या। निरीक्षण, निरीक्षण सही लिखा हुआ है निरीक्षण। अध्यता, अध्येता, अध्य, अध्यता, अध्येता, इसमें सही लिखा हुआ है अध्यता आपका अध्यता। अपसगुन, अपसगुन, अपस, अपसगुन, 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 कौन अपसगुन सही लिखा हुआ है? तो इसमें अपसगुन बी जो है वो बिल्कुल सही लिखा हुआ है। हंसमुख, हंसमुख सही लिखा हुआ है आपका बी हंसमुख। कृति, कृति लिखा हुआ है सही, कृति ए नंबर। परिवर्तन, परिवर्तन का सही रूप इसमें है आपका सी परिवर्तन। अनुत्तीर्ण सही लिखा है ऑप्शन ए अनुत्तीर्ण। नक्षत्र बी सही है। सांस्कृतिक, सांस्कृतिक का शुद्ध रूप यहाँ पे आपको दिख जाएगा बी में, संस सॉरी बी लिखा हुआ है सांस्कृतिक। अहिल्या, अहिल्या सही लिखा हुआ है ए। अंतर्ध्यान, अंतर्ध्यान में आपका सही नीचे लिखा हुआ है अंतर्ध्यान। तीस में है शुद्धिकरण, शुद्धिकरण सही लिखा है ऑप्शन ए, ए शुद्धिकरण सही है। दृष्टि, दृष्टि कौन सा सही है? तो दृष्टि आपका बी सही है। महंगा, महंगा आपका सी लिखा हुआ, जो सी में जो ऑप्शन महंगा लिखा है सही है। स्वाभाविक, स्वाभाविक का सही रूप इसमें है सी, ऑप्शन सी स्वाभाविक। छत्र छाया, छत्र छाया आपका लिखा हुआ है बी में छत्र छाया। प्रज्वलित, प्रज्वलित लिखा हुआ है ऑप्शन बी में प्रज्वलित। सुपर्णेखा, सुपर्णेखा सही लिखा हुआ है डी में सुपर्णेखा। घवल धवल घवल धवल, तो धवल जो आपका सही लिखा है वो हो जाएगा धवल, धवल।
सर्वासर, सर्वासर, सर्वासर जो सही है वो होगा आपका आंसर सी, सर्वासर। वेच्छन, वेच्छन का सही रूप इसमें है आपका डी, वेच्छन। अपकीर्ति, अपकीर्ति लिखा है बी सही। तहसीलदार, ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है, तहसीलदार सही आंसर तहसीलदार इसमें डी हो जाएगा, तहसीलदारी, तहसीलदारी। आगे है बयालीस में तरुण, तरुण सही शुद्ध रूप कौन सा है तरुण का? तो तरुण आपका ए में जो लिखा है तरुण टवर्गी नौ के साथ बिल्कुल सही है। धनाकी, धनाकी का सही रूप इसमें से आपका हो जाएगा धन की होगा, ना कि धनाकी होगा, धन की होता है। दूध पान, दूध पान सही लिखा हुआ है, ये आपका है पैपान, पै सॉरी एक मिनट, पैपान लिखा सकता है इसका, दूध, दूध पान, दूध पीना नहीं, पैपान सही है, पैपान सही लिखा हुआ है। उसके बाद आपका आता है इधर वर्तन, वर्तन का सही रूप आंसर डी में हो जाएगा वर्तन, है ना, डी नहीं ये गलत है, डी वर्तन ऐसे लिखा है, वर्तन ये सही रूप है। प्रतिष्ठा, लेकिन वर्तन आपको यहाँ ऐसे भी लिखा मिलेगा तो एग्जाम में जो है बहुत सारे कंफ्यूजन भी आ जाएगा, अभी मुझे भी आ गया था, तो ये गलत लिखा हुआ, वर्तन आप ऐसे ही लिखेंगे। 46, 46 में आपसे पूछा जा रहा है प्रतिष्ठा, प्रतिष्ठा भी सही है। दवाई, गुरु, नीति और मयंक, इसमें से सही आपका जो लिखा हुआ है वो आपका दवाइयाँ लिखा हुआ सही है। युधिष्ठिर, युधिष्ठिर जो सही लिखा हुआ है युधिष्ठिर वो सही है आपका ए, युधिष्ठिर सही लिखा है। मार्गदर्शक, मार्गदर्शक ऐसे होता है मार्गदर्शक, तो आंसर मेरे अकॉर्डिंग इसमें हो जाएगा मार्गदर्शक का डी। बुद्धिमान क्या होता है? बुद्धिमान, बुद्धिमान विद्वान श्रीयुत सुपर्ण सुपर सॉरी सुपर्णेखा, तो इसमें से जो शुद्ध रूप है आपका वो है बी, विद्वान सही लिखा हुआ है। उज्जवल, उज्जवल कौन सा सही लिखा हुआ है? तो उज्जवल का सही रूप है आपका उ आधा ज ज व ल, उज्जवल। अनुग्रहित, अनुगृहित सही लिखा है, इसमें से अनुगृहित सही होता है ना कि अनुग्राहित होता है, अनुगृहित होता है। कवित्री क्या होता है? कवित्री, ऑप्शन सी कवित्री। नेक्स्ट है कृपन, कृपन कौन सा सही लिखा होगा? तो कृपन आप सही ऐसे लिखेंगे, कृपन, आंसर बी हो जाएगा कृपन का। फाल्गुन, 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 फाल्गुन सभी फाल्गुन ही प्रोनाउंसिएशन है, बट शुद्ध कौन सा लिखा हुआ है? तो फाल्गुन आपका ए जो है वो बिल्कुल सही है। दवाई, दवाइयाँ, गुरु, नीति और मयंक, इसमें से सही रूप आपका गुरु लिखा हुआ है। जानवी, कौन सी जानवी सही लिखी हुई है? तो इसमें जानवी जो लिखा गया है सही वो है 58 में जानवी सही है, सी जानवी। 59 का दिया है श्रृंखला, श्रृंखला आपका बी सही है।
अन्वेषण, अन्वेषण आपका ए नंबर सही है, अन्वेषण। अन्यथा, अन्यथा होता है 61 में अन्यथा हो जाएगा, अन्यथा। महामहिम, महामहिम जो है वो आपका महामहिम लिखाता है, महामहिम। अंत्योदय, अंत्योदय कैसे लिखते हैं, तो अंत्योदय का लिखने का सही ढंग यहाँ पे आप देखेंगे तो हो जाएगा बी, अंत्योदय, अंत्योदय। उन्नति, उन्नति सही लिखा हुआ है, उन्नति ए में। कुआं, कुआं जो है वो सही है, ए कुआं सही है। अस्थाई, अस्थाई बी में सही लिखा है, अस्थाई। अमृत, अमृत हो जाता है आपका, अमर्थ होता है, अमृत नहीं होता है, अमर्थ होता है, क्या होता है, अमर्थ। तो आंसर हो जाएगा इस सॉरी, अमृत भी नहीं, अमृत होता है, एक अमृत भी होता है, बट यहाँ पे अमृत पूछा, अमृत सही हो जाएगा, अमृत बिल्कुल सही लिखा हुआ है, है ना। अब उसके बाद 68 में आप देखेंगे तो युधिष्ठिर, फिर से युधिष्ठिर का ही सही दे दिया है, जो कि आप पीछे भी देखे हैं, युधिष्ठिर ए में सही लिखा हुआ है। श्री, श्रीयुत, श्रीयुत कौन सा सही लिखा हुआ है, तो श्रीयुत सही लिखा है, सही ए सी में। कवित्री सही लिखा हुआ है बी में, कवित्री। इकट्ठा, इकट्ठा कौन सा सही है, इकट्ठा इसमें आपका इकट्ठा सही है। सिंगार, सिंगार आप देखेंगे तो ये हो जाएगा सिंगार, इसमें डी, डी श्रृंगार सही है। भिखारी, भिखारी आपका सही रूप लिखा हुआ है बी में, भिखारी। प्रदर्शनी का सही रूप लिखा है बी में, प्रदर्शनी। 75 है अनुसर, क्या है, अनुसरण होता है, अनुसरण, तो अनुसरण का सही रूप डी में लिखा हुआ है, अनुसरण। रचयिता क्या होता है, रचयिता सी हो जाएगा। महामत, महा, महामत, महत्व, महामहत्व कोई नहीं, तो इसमें से महत्व होता है, क्या होता है, महत्व होता है, महत्व। कवित्री, कितना बार कवित्री आ चुका है, बी आंसर है इसका। उज्जवल, ये भी रिपीटेड है, ये उज्जवल का ए सही है। मानवीकरण, मानवीकरण, मानवीकरण में आपका सही रूप है ए का, मानवीकरण। उच, क्या है, उच्च, उच्छिष्ट, उच्छिष्ट हो जाएगा, उच्छिष्ट होता है, क्या होता है, उच्छिष्ट होता है, उच्छिष्ट, आंसर ए हो जाएगा, उच्छिष्ट, उच्छिष्ट। आशीर्वाद, आशीर्वाद डी में सही लिखा हुआ है। पूजनीय क्या होता है, पूजनीय, ए में सही लिखा है, पूजनीय, पूजनीय होता है ना कि पूजनीय होता है, पूजनीय होता है। उसके बाद है ये पूजनीय जो आधा वाला बनता है उसे वो संस्कृत में यूज किया जाता है, है ना। सिंगार, सिंगार आप सही देखेंगे तो श्रृंगार होता है, श्रृंगार और एक होता है सिंगार, तो इसमें आपका श्रृंगार जो है वो बिल्कुल सही है। फिर से युधिष्ठिर ही आ गया, ये सही है। चलिए ये वर्तनी भी आपका कंप्लीट हो गया। अब आता है वाक्य रचना की वसुद्धि। अब वाक्य रचना की वसुद्धि को पकड़ेंगे।
वाक्य रचना की अशुद्धि को देखेंगे तो सबसे पहले ये क्या होता है, इसे हम थोड़ा सा बेसिक जानकारी प्राप्त करते हैं। वाक्य भाषा की अत्यंत महत्वपूर्ण इकाई होता है, आप लोग भी जानते हैं, और परिष्कृत भाषा के लिए वाक्य शुद्धि का ज्ञान आवश्यक है। कभी आपके एग्जाम में वाक्य शुद्धि भी दिया जाता है, पूछा जाता है कौन सा वाक्य सही है। वाक्य जो है वो रचना में संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण, क्रिया, अव्यय से संबंधित अन्य प्रकार की अशुद्धि हो सकती है और इन्हीं को आधार बनाकर परीक्षा में जो है वो प्रश्न भी पूछे जाते हैं, यहाँ पे बताया ये गया है। सबसे पहले वाक्य रचना के कुछ नियम होते हैं। क्या होता है? कुछ नियम होते हैं जो सामान्य नियम आप देखेंगे। पहला है कि हिंदी वाक्य में पहले उद्देश्य यानी उद्देश्य मतलब कर्ता और अंत में विधेय यानी क्रिया आता है। जैसे चांद चमकता है तो चांद आपका उद्देश्य यानी कर्ता हो गया और चमकना इसका विधेय यानी क्रिया हो गया। तो समझ रहे हैं, पहले उद्देश्य फिर विधेय आएगा सामान्य वाक्य में। ये आप वाक्य में पढ़े थे। और यदि वाक्य में कर्ता का विभक्ति चिन्ह नहीं है, अगर वाक्य में कर्ता विभक्ति चिन्ह नहीं है तो उसकी क्रिया के लिंग, वचन, पुरुष, कर्ता के लिंग किसके? कर्ता के लिंग, वचन और पुरुष के अनुसार होंगे। जैसे मैं रोटी खाता हूँ, मैं रोटी खाता हूँ, तो इसमें आपको कुछ लिंग नहीं पता चल रहा है, लेकिन खाता हूँ ये तो पता है ना कि पुरुष के लिए होता है। लड़की भजन गाती है, गाती ती देख के आप समझ सकते हैं कि ये पुरुष है और महिला। यदि भूतकालिक क्रिया के वाक्य में कर्ता का ने चिन्ह आए, यदि भूतकालिक क्रिया के वाक्य में ने चिन्ह आए और कर्म भी प्रकट रहे पर कर्म को को चिन्ह प्रत्यक्ष न हो तो क्रिया के लिंग, वचन और पुरुष कम के लिए लिंग, वचन, पुरुष के अनुसार होंगे। जैसे मैंने रोटी खाई, मैंने भात खाया, तो ये क्या हो रहा है, मैंने, मैंने यहाँ पे ने चिन्ह आए तो कर्म भी प्रकट रहे, है ना, कर्म भी तो प्रकट है, रोटी खाई। चौथा है कि भूतकालिक क्रिया के वाक्य में कर्ता का ने चिन्ह हो और कर्म की विभक्ति को को, को प्रकट को भी प्रकट हो तो क्रिया के लिंग, वचन, पुरुष कर्म के अनुसार नहीं होंगे। क्रिया पुल्लिंग एक वचन होगी। ध्यान रखिएगा कि क्रिया पुल्लिंग और एक वचन कब होगी। यदि भूतकालिक क्रिया के वाक्य में कर्ता का ने चिन्ह हो, कर्ता का ने चिन्ह हो, कर्म की विभक्ति को भी प्रकट हो तो लिंग, वचन, पुरुष कर्म नहीं बल्कि आपका पुल्लिंग और एक वचन होगा। जैसे मैंने उनकी कन्या को देखा, तो यहाँ पे आपका पुल्लिंग के साथ साथ एक वचन भी आ रहा है। मैंने उनके पुत्र को देखा, यहाँ पे पुल्लिंग के साथ साथ एक वचन क्रिया हो रही है, है ना। यदि एक ही लिंग के अनेक कर्म, यदि एक ही लिंग, यदि एक ही लिंग के अनेक कर्म एक वचन में आए तो क्रिया एक वचन में होगी। जैसे हरि ने एक पुस्तक, एक कॉपी और एक पेंसिल खरीदी, है ना। उसी तरीके से छठा रूल्स कहता है कि यदि भिन्न भिन्न लिंगों के कर्म, यदि भिन्न भिन्न लिंगों के कर्म आए तो क्रिया अंतिम कर्म के लिंग और वचन के अनुसार होगी। जैसे उसने दही, चीनी और पापड़ खाए, तुमने पराठा, साग और मिठाई खाई।
सातवां में है, यदि वाक्य में कर्ता दो भिन्न लिंगों में आए और दोनों दोनों को और जोड़े और जोड़े तो क्रिया बहुवचन और पुल्लिंग में होगी। जैसे बाघ और बकरी एक घाट पर पानी पीते हैं, तो और जोड़ दिया ना दोनों को। राजा और रानी, लड़का और लड़की, यही आपका जो है कर्ता के दो भिन्न भिन्न लिंगों में आए तो दोनों के बीच और जोड़कर क्रिया बहुवचन और पुल्लिंग में भी होगी। आठवां रूल्स है कि वाक्य में यदि वाक्य में यदि पहले मध्यम पुरुष, वाक्य में यदि पहले मध्यम पुरुष तब अन्य पुरुष और अंत में उत्तम पुरुष का प्रयोग हो तो कर्ता तीनों पुरुष में विभक्ति रहित हो तो क्रिया उत्तम पुरुष के अनुसार होगी। जैसे तुम, वह और वो जाओ, तुम, वह और मैं जाऊंगा। हर हालात में क्रिया अंतिम पुरुषवाचक कर्ता के अनुसार होगी। जैसे वह और तुम खाओगे, तुम और मैं खाऊंगा, है ना। ईश्वर के लिए एक वचन की क्रिया का प्रयोग होता है। ईश्वर के लिए एक वचन क्रिया का प्रयोग होता है। जैसे ईश्वर तेरी मर्जी, ईश्वर तेरी जैसी मर्जी, तू ही हमारा सब कुछ है। तो इसमें एक वचन क्रिया का प्रयोग हो रहा है, है ना। दसवां है कि क्रियार्थक कर्ता की क्रिया, क्रियार्थक कर्ता की क्रिया सदा एक वचन, पुल्लिंग और अन्य पुरुष में आती है। जैसे टहलना अच्छा है, हर समय का रोना ठीक नहीं है। ये क्रियार्थक कर्ता की क्रिया सदा एक वचन, पुल्लिंग और अन्य पुरुष में आती है। ग्यारहवां रूल्स क्या कह रहा है, यदि वाक्य में एक ही लिंग और वचन, सॉरी, यदि वाक्य में एक ही लिंग और एक वचन के अनेक अप्राणीवाचक विभक्ति रहित कर्म आए तो क्रिया एक वचन में होगी। क्रिया एक वचन में, जैसे उसने सुई और कंघी खरीदी। बारहवां रूल्स कहता है कि यदि वाक्य में भिन्न भिन्न लिंग के अनेक विभक्ति रहित कर्म एक वचन में रहे तो क्रिया पुल्लिंग और बहुवचन में होगी। जैसे मैंने गाय और घोड़े खरीदे, है ना। अब यहाँ पे आपका वस्तुनिष्ठ प्रश्न है टाइप वन का, इसे हम देख लेते हैं टाइप वन का वस्तुनिष्ठ प्रश्न को, जो लमसम आपका लगता है इसमें हंड्रेड क्रॉस कर जाएगा, हंड्रेड है शायद, एक मिनट देख लेते हैं। हाँ वही नाइन्टी नाइन हंड्रेड ही समझ लीजिए है दिया हुआ। तो इस एक सौ प्रश्न काफ़ी है इसमें करने के लिए। एक से निन्यानवे तक में देखे दिया है कि नीचे दिए गए वाक्य में त्रुटि वाले वाक्य के जिस भाग में त्रुटि है उसका चुनाव कीजिए। सबसे पहले गुरुजी ने कक्षा में कहा कि हमें प्रतिरोज स्नान करना चाहिए। यहाँ पे कौन सी त्रुटि है? तो गुरुजी ने कक्षा में कहा हमें प्रतिरोज प्रतिरोज स्नान करना चाहिए। ये प्रतिरोज गलत है, प्रतिदिन होगा ना कि प्रतिरोज होगा यहाँ पे, तो ये सी जो है आपका त्रुटि है, ठीक है। सेकेंड में कह रहा है कि वह खाना खा कर के जाएगा, कोई त्रुटि नहीं है, तो इसका आंसर हो जाएगा कि वह खाना खा कर खा कर के जाएगा। तो इसमें आपका जो त्रुटि निकल के आ रहा है वो सी में आ रहा है, खाना खा कर के जाएगा, खाना खा कर जाएगा ना, ऐसा के नहीं होना चाहिए यहाँ पे, ये भी त्रुटि है। अगला है, नहीं यहाँ पे आपका एक मिनट मेरे को तो लगता है इसमें कोई त्रुटि नहीं है। और पहला में स्नान करना चाहिए, कह रहा, एक मिनट रुकिए, हाँ तो ये हो गया। अब तीसरा कह रहा है कि राम ने ये सारी पुस्तकें पढ़ दी, कोई त्रुटि नहीं, तो इसमें से आंसर आपका हो जाएगा राम ने सारी पुस्तकें पढ़ दी। यहाँ पे आपको ये जो है त्रुटि मिला है सी में, पढ़ दी यहाँ पे नहीं होगा। वो चार घंटे से आपकी प्रतीक्षा देख रहे थे, तो वो चार घंटे से आपकी प्रतीक्षा कर रहे थे, देखना या नहीं होता यहाँ पे कर रहे थे ये होता है, तो डी आपका जो है वो गलत हो जाएगा। तुष्टिकरण करने की नीति का अनुसरण करना ठीक नहीं, तुष्टिकरण की नीति का, तो इसमें आंसर तुष्टिकरण गलत दिया हुआ है, तुष्टि करने की नीति ये गलत है। मुख्य अतिथि आए और एक फूल का माला पहनाकर उनका स्वागत किया। मुख्य अतिथि आए, जब आप अतिथि बोल ही रहे हैं तो फिर इसमें मुख्य अतिथि आए और एक एक फूल का माला पहनाकर, बी में आपका गलत दिया हुआ है, बी गलत दिया हुआ है, ठीक है, बी में ही गलत है। सातवां है जब वह मेरे घर आई तो आठ बजा था, कोई त्रुटि नहीं है, तो इसमें आंसर आपका त्रुटि सी में है, किसमें है, सी में है। नरेश को एक और लड़की हुई, कोई त्रुटि नहीं है, तो इसमें आंसर होगा नरेश को, नरेश को थोड़ी ना हुई है ना, तो ये आपका जो है यहाँ पे गलत हो जाएगा। यथार्थ मनुष्य वही है जो मानवता का आदर करना जानता है और कर सकता है, तो इसमें आपका त्रुटि देखने को मिलेगा यथार्थ, यथार्थ गलत लिखा हुआ है। नीचे दिए गए वाक्य में अशुद्धि भाग का चयन करें। दसवां में तो दिया है कि आ, उनका परिचय कराते हुए मैंने कहा कि वो मेरे बहुत ही निकट के आत्मीय रिश्तेदार हैं। आत्मीय रिश्तेदार क्या होता है, जब आप निकट के बोल ही दिए तो आत्मीय रिश्तेदार नहीं होगा, यहाँ पे गलत दिया हुआ है। जो नारी अपने कामकाज को अपने बच्चों से अधिक महत्वाकांक्षी मानती है उससे विवाह करना नहीं चाहिए, सभी उचित है, तो इसमें आंसर आपका बी हो जाएगा। जो नारी अपने कामकाज को अपने बच्चों से अधिक महत्वाकांक्षी नहीं होगा, यहाँ पे गलत हो जाएगा। कार्यालय के समय कुछ कार्यालय के समय में मुझे अवधि नहीं मिलेगा, सभी उचित हैं, इसमें आंसर है, इसमें गलत दिया हुआ है आपका बी के समय मुझे अवधि नहीं मिलेगा। ये क्या अवधि, समय अवधि का मतलब तो एक ही हो जाता है, है ना। तेरह नंबर है पिता के पत्र को पढ़कर मेरी आंखों से टप-टप आंसू बरसने लगे। तेरह नंबर में अशुद्धि ढूंढना है तो सी में इसमें अशुद्धि है, सी में। इसका आप लोग प्रैक्टिस कीजिएगा, इसका बाकी और कोई ऑप्शन नहीं है। इस समय उसकी आयु लगभग तीस वर्ष है, सभी उचित है, तो इसमें आंसर हो जाएगा डी। क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा, डी हो जाएगा इसमें।
बी हो जाएगा, बी में गलत है, लगभग तीस वर्ष। जब तीस वर्ष आप बोल ही रहे हैं तो लगभग किस बात की आ रही है। इस समय उसकी आयु लगभग तीस वर्ष है, ये लगभग इसमें गलत दिया हुआ है। दोनों युवक रेलवे स्टेशन में से लौट आए थे, रेलवे स्टेशन में से लौट आए थे, रेलवे स्टेशन से लौट आए थे। फिफ्टीन में आपका बी गलत है। गांधी के निधन से देश में दुख छा गया, कोई गलती नहीं है, तो इसमें जो आपका गलती है सी में गलती है, सी में छा गया। लड़का लड़की बन गई, कोई गलती नहीं है, लड़का लड़की बन गई, ये गलती इसमें डी है, डी में कोई गलती नहीं, आंसर सी, मतलब पूरा स्टेटमेंट सही है। मेरे से मित्रता रखने से तुम्हें पर्याप्त लाभ होगा, तो इसमें जो आपका सही हो जाएगा वो ए हो जाएगा, मतलब गलत सुनना है ना, मेरे से मित्रता, ये गलत है। मीठे वचन उत्तम गुण बोलना है, कोई गलती नहीं है, तो इसमें जो गलती है ई, इसमें से आंसर ई हो जाएगा, कोई गलती नहीं। उसकी आंखों से आंसू बहते हैं, उसकी आंखों से आंसू बहते हैं, इसमें भी कोई गलती नहीं है। अरुणाचल प्रदेश में प्रातः काल के समय का दृश्य अत्यंत मन, मनोरम मनोरम होता है, त्रुटि रहित है, तो इसमें आपका त्रुटि हो जाएगा सी में, किसमें, सी में, है ना। यह ऐसी पहेली है जिसे सुलझाना संभव नहीं हो सकता, तो इसमें आपका त्रुटि है डी में, संभव नहीं हो सकता, ये गलत है। अंधेरी रात में उसे सड़क नहीं लौटाता, अंधेरी रात में उसे सड़क नहीं लौटाता, ये कथन गलत है आपका, गलत कहाँ पे है, डी में। सीता राम की आज्ञाकारी पत्नी थी, तो ये आपका इसमें जो गलत स्टेटमेंट है आज्ञाकारी। दो दिन दो दिन की बदली के बाद आज सूरज निकला है, इसमें आपका गलत है डी, त्रुटि रहित। व्यक्ति के हर प्रकार के कष्टों को वह पल भर में दूर करती है, इसमें आपका गलत स्टेटमेंट जो है वो ए हो जाएगा, ए, व्यक्ति के हर प्रकार के कष्टों को। देखिए इसमें सौ क्वेश्चन है, इतना नीड नहीं है, ये तो प्रैक्टिस का चीज़ है, बाकी आप लोग डिफिनीशन इसका समझ ही गए हैं, तो तीस क्वेश्चन के बाद इसे स्किप कर देते हैं, ठीक है। व्यक्ति के हर प्रकार के कष्टों को ये देख लिए, इनके गैर वर्ण होने की दो कहानी प्रचलित है, कोई त्रुटि नहीं है, तो इसमें आंसर आपका हो जाए <clears throat> बी हो जाएगा, दो कहानी। हिंदी लिपि के वर्ण बड़े शुद्ध तथा स्पष्ट होते हैं, तो इसमें जो त्रुटि दिया हुआ है वो बी में तथा स्पष्ट होते हैं, ये आपका गलत है। सेठ जी बड़े सज्जन पुरुष हैं, कोई त्रुटि नहीं है, तो सेठ जी बड़े सज्जन पुरुष हैं, इसमें आपका त्रुटिपूर्ण शब्द जो है वो हो जाएगा उनतीस नंबर का, वो बी में सही त्रुटि है, बी में है ना, सज्जन पुरुष। उसके बाद है कारगिल युद्ध में सेना वीरता के साथ लड़े, कोई त्रुटि नहीं है, तो इसमें जो त्रुटि है वो त्रुटि सी में है, वीरता के साथ लड़े।
तो तीस तक ही स्किप कर देते हैं इसे, क्योंकि सौ प्रश्न है और ये इतना करना इम्पोर्टेंट नहीं है, ये तो आपकी प्रैक्टिस का चीज़ है। टाइप टू में तीस प्रश्न को देख लेते हैं। टाइप टू में क्या कह रहा है, टाइप टू में क्या है, देखिए आप किधर को जा रहे हो, इसमें आपको इस टाइप के विकल्प में जो है आपको शुद्ध वाक्य का चयन करना है, शुद्ध वाक्य का चयन करना है। तो आप किधर जा रहे हो, आप कहाँ जा रहे हो, आप किधर को जा रहे हो, आप कहाँ को जा रहे हो, तो इसमें सही वाक्य है आप कहाँ जा रहे हो। तीन नगरों का नाम बताइए, तो इसमें आपका शुद्ध रूप जो है तीन नगरों का नाम बताइए, तीन नगरों का नाम बताइए, तीन नगरों का नहीं होगा, के हो जाएगा यहाँ पे, ठीक है। तीन नगरों के नाम बताइए, नगरों में के लगेगा। भारत में अनेक जाति है, भारत में अनेकों जाति है, भारत में अनेक जातियां हैं, भारत में अनेक जातियां हैं, अनेकों जातियां हैं, तो इसमें भारत में अनेक जातियां हैं, ये सही है। सीटी की आवाज़ जिधर से आ रही थी बस में, बस में मैं उधर ही दौड़ पड़ा, तो इसमें जो सही आपका दिख रहा है वो डी दिख रहा है कि सी जिधर से सीटी की आवाज़ आ रही थी मैं उधर को दौड़ पड़ा, डी हो जाएगा। पांचवा में जो दिया है सही रूप, पांचवा में डी दिया है सही रूप, अधिकारियों ने कागजात का अन्वेषण किया। भारत में अनेक जातियां, ये सेम प्रश्न है, इसका आंसर बी कर लीजिएगा। भारत में अनेक भारत में अनेक जातियां हैं। कृपया आज का अवकाश देने की कृपा करें, आज का अवकाश कृपा देने की कृपा करें, आज का अवकाश देने की कृपा करें, आज कृपा अवकाश देने की कृपा करें। तो इसमें सही स्टेटमेंट है आज का अवकाश देने की कृपा करें, आज का अवकाश। आठ में आपका दिया है कि वन में प्रातःकाल का दृश्य बहुत ही सुहावना होता है, ये सही है। बाघ और बकरी एक घाट पानी पीते हैं, ये भी सही है, बाघ और बकरी एक घाट पानी पीते हैं। लड़की ने मधुर संगीत बनाया, ये भी सही स्टेटमेंट है दस का। आप असफल हो गए तो क्या करोगे, ये स्टेटमेंट भी सही है। बारह में है मैंने तो गलत काम करना ही, मैंने तो गलत काम करना ही नहीं है, मैंने तो, ये गलत स्टेटमेंट है, ये सही दिया हुआ है, मैंने तो गलत काम करना है ही नहीं। आगे देखते हैं, मैं आज प्रातःकाल के समय घूमने गया था, ये गलत है। उसे एक मोतिया की माला दे दो, खरगोश को काट कर गाजर खिलाओ, मैं रात भर जागता रहा, ये स्टेटमेंट आपका सही है। मैंने तो गलत काम करना ही नहीं, ये आंसर आपका ए ही सही है, सेम रिपीटेड प्रश्न है। प्रयोगवाद की कविता में समाज की अपेक्षा शिल्प को और कथ्य की अपेक्षा व्यक्ति को अधिक महत्व दिया जाता है, कथन गलत है। प्रयोगवाद की कविता में समाज की अपेक्षा क्या होगा कि प्रयोगवाद की कविता में समाज की अपेक्षा व्यक्ति को और कथ्य की अपेक्षा शिल्प को अधिक महत्व दिया जाता है, जो बात आपके डी में लिखा है वो सही है। तुलसी और सूर ब्रज भाषा और अवधि के श्रेष्ठ कवि हैं। तो इस इस लाइन को अगर आपको लिखना होगा तो इसे आप लिखेंगे कि तुलसी और सूर क्रमशः अवधि और ब्रज भाषा के श्रेष्ठ कवि हैं। आंसर बी में दिया हुआ है।
नेक्स्ट है, भाषावार राजवन जाने से उपभाषाएं विकास नहीं हो पाई। ये कथन आपका जो है गलत दिया है, इसे आप लिख सकते हैं कि भाषावार राज्य बन जाने से उपभाषाएं विकसित नहीं हो पाई, सी हो जाएगा। नेताओं का हित इसमें है कि लोग आपस में लड़ते रहें। इसमें जो आपका सही कथन लिख सकते हैं इस लाइन को कि नेताओं का हित इसी में है कि लोग आपस में लड़ते रहें, ये कथन इसमें सही है। नेक्स्ट है कि आप किधर को जा रहे हो, ये कथन गलत है। यहाँ पे लिख सकते हैं आप कि आप कहाँ जा रहे हैं, आंसर बी में। वाह कितना घृणित दृश्य है, तो ऐसा थोड़ी होता है, वाह यहाँ पे यूज नहीं होगा। इसको आप लिखोगे कि छी कितना घृणित दृश्य है। चाकू से राम को काटकर आम खिला दो, ये कथन गलत है। आप इसे लिखेंगे चाकू से आम काटकर राम को खिला दो या फिर राम को ही काटकर खिला दो। नेक्स्ट यहाँ पे हो जाएगा कि आकाश बहुत विशाल है, तो आकाश बहुत विशाल है, इसके लिए आप ये सही लाइन लिखा हुआ है। आगे है,
शत्रु को वीर वीर व्यक्ति ही मार सकता है, तो इसमें आप सही इसको लिख सकते हो, बिल्कुल सही लिखा है। शत्रु को कौन मार सकता है? जो वीर व्यक्ति होगा वही मार सकता है। श्याम का आचरण अच्छा है, तो श्याम का आचरण अच्छा है, बिल्कुल स्टेटमेंट सही लिखा हुआ है। कबीरदास पढ़े लिखे नहीं थे, तो आप इसे लिख सकते हो कबीरदास पढ़े लिखे नहीं थे, सही है। उसने आवाज़ देकर अपनी बेटी बुलाई, तो ये इसमें आपका गलत ये लिखा हुआ है, ऐसे नहीं लिख सकते हैं इसको, इसे ऐसे लिख सकते हैं कि उसने आवाज़ देकर अपनी बेटी को बुलाया, सी हो जाएगा। अध्यापक ने हमसे लेख लिखवाया, ये स्टेटमेंट सही है। पिछले सोमवार को स्कूल बंद है, ये स्टेटमेंट आपका क्या होगा, ये स्टेटमेंट आपका सी हो जाएगा कि पिछले सोमवार को स्कूल बंद होना है। यहाँ पे पिछले पिछले सोमवार को स्कूल बंद रहेगा, पिछले सोमवार को स्कूल बंद होना है, पिछले सोमवार को स्कूल बंद था, ये आंसर डी हो जाएगा क्योंकि पिछले की बात कर रहा है, बीता हुआ है, ये तीनों स्टेटमेंट आपका गलत है, आंसर डी हो जाएगा। बिल्कुल सही। तुमको खीर बनाना नहीं आ, तुमको खीर बनाना नहीं आती, ये गलत लिखा हुआ है। तुम्हें खीर बनाना नहीं आता, ये सही लिखा है। तीसरी प्रश्न इसमें भी करेंगे फ्रेंड्स, यही नहीं बल्कि वो वहाँ से चले भी गए, तो इसमें आपका हो जाएगा कि यही नहीं वो वहाँ से चले भी गए, ये सही लिखा हुआ है तीस का, तो इसमें तीस ही रहने देते हैं, बाकी इसको ज़्यादा करना क्या फ़ायदा, आप लोग तो प्रैक्टिस ही कीजिएगा इसे, है ना, इसे प्रैक्टिस करके ही कर लीजिएगा। बाकी हम इसको प्रैक्टिस के लिए आप लोगों को पीडीएफ दे देंगे, आप लोग खुद बना के इसे कॉपी पे टाइम मिले अगर तो चेक कीजिएगा कितना आप लोग सही बनाते हैं। अब है वाक्य का क्रम, वाक्य का क्रम।
ये क्या दिया है कि वाक्य का क्रम, वाक्य का क्रम क्या होता है इसे हम देखते हैं। इसमें दिया है कि इस तर, इस तरह के प्रश्नों में अव्यवस्थित वाक्य वाक्यांश से एक ही सही क्रमबद्ध वाक्य बनाना होता है। ठीक है, तो ये आपको जो है बहुत इंपॉर्टेंट होता है और एग्जाम के दृष्टिकोण से काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है। तो इसमें आप देख सकते हैं, सबसे पहले दिया है एक से लेके बारह तक में कि नीचे नीचे गए अनु, नीचे दिए गए अनुच्छेदों के पहले और अंतिम वाक्य में क्रमशः एक से छः की संज्ञा दी गई है। इनके मध्यवर्ती वाक्य को चार भागों में बांटकर य, र, ल, व की संज्ञा दी गई है। ये चारों वाक्य व्यवस्थित क्रम में नहीं है। इन्हें ध्यान से पढ़कर दिए गए विकल्प में से उचित क्रम चुनिए जिससे सही अनुच्छेद का निर्माण हो सके। अब समझ गए होंगे कि हम क्या बात कर रहे हैं। तो सबसे पहले आपका यहाँ पे दिया हुआ है, ये सिर्फ एमसीक्यू है, इसमें एमसीक्यू आपको बताना है इसका सही क्या हो जाएगा। इसमें भी हम तीस ही प्रश्न करेंगे, ज़्यादा नहीं करेंगे। इसमें भी आपका लमसम जो है साठ सत्तर प्रश्न दिया हुआ है, तो इतना करके वीडियो लंबा करने से कोई फ़ायदा नहीं, क्योंकि ये प्रैक्टिस की चीज़ है। बाकी हम आप लोगों को जैसे पर्यायवाची वगैरह उसका पूरा करवाएंगे, है ना। यहाँ दिया है कि आकाश में जिस प्रकार कोमल स्निग्ध किरणों से प्रकाशित होता है, उसी प्रकार ज्योतिष पुंज का आविर्भाव होना मानव चित्त में भी किसी सुरभ सुरभ उज्ज्वल प्रसन्न षोडश कला से पूर्ण चंद्रमा अपनी सुधा सिक्त। तो इसमें आपका सहज स्वाभाविक है। इसमें आपको कैसे व्यवस्थित करना होगा ये देखिए। तो सबसे पहले आपका व शब्द का व का उपयोग किया जाएगा। सबसे पहले षोडश कला से पूर्ण चंद्रमा अपनी सुधा सिक्त, ये हो जाएगा। फिर आपका हो जाएगा य, कोमल स्निग्ध किरणों से प्रकाशित होता है, उसी प्रकार उसी प्रकार मानव चित्त में भी किसी शुभ्रोज्ज्वल शुभ्रोज्ज्वल प्रसन्न और ज्योतिष पुंज का आविर्भाव होना। तो ये आपका बी जो है वो बिल्कुल सही दिया हुआ है। बोलचाल की भाषा को, बोलचाल की भाषा को यहाँ पे दिया है अपने शब्दों के आधार पर अपने भाव वाच्यार्थ में सरस और संजीव बनाने के लिए कतिपय ऐसे प्रकट नहीं करे करते, वरन उनके लक्ष्यार्थ में ही वाक्यांशों का प्रयोग किए जाते हैं जो तो उनका सारा भाव गर्भित रहता है। तो इसे आप लिख सकते हैं, इसे आप लिख सकते हैं पहले रॉ को सरस और संजीव बनने के लिए कतिपय ऐसे, सरस और संजीव बनने के लिए कतिपय ऐसे वाक्यांश का प्रयोग किए जाते हैं जो अपने शब्द के आधार पर अपने भाव को वाच्यार्थ में प्रकट नहीं करते, वरन उनके लाभार्थ में ही। तो यह आंसर सी बिल्कुल सही हो जाएगा।
तीसरा है आपका प्रसाद भी औपचारिक, प्रसाद जी औपचारिक शिक्षक अधिक प्राप्त नहीं कर सकेंगे, सके। इसे आपको व्यवस्थित करना है तो आप सबसे पहले इसमें यूज़ करेंगे र का। आठवीं कक्षा के बाद ही उन्हें पढ़ाई छोड़नी पड़ी। आठवीं कक्षा के बाद ही उन्हें पढ़ाई छोड़नी पड़ी, लेकिन उन्होंने औपचारिक शिक्षा की कमी को स्वाध्याय से पूरा किया और स्वाध्याय से उन्होंने हिंदी, संस्कृत, पाली, उर्दू और फारसी की भाषाएं सीखी। उसके बाद इन भाषाओं में सुलभ साहित्य, दर्शन और आदि का गंभीर ज्ञान प्राप्त किया। तो आंसर आपका सी हो जाएगा, य, र, व, ल। इस तरीके के प्रश्न आपको मिलते हैं एग्जाम में सजाने के लिए, है ना। नेक्स्ट है कि जिस प्रकार दहकना है उसी प्रकार उसके स्वभाव का मनुष्य का धर्म अग्नि का धर्म पर्याय होना चाहिए। तो इसे आप लिख सकते हैं सबसे पहले व, अग्नि का धर्म, अग्नि का धर्म दहकना है उसी प्रकार, अग्नि का धर्म दहकना है उसी प्रकार जय मनुष्य का धर्म उसके स्वभाव का, है ना। तो आंसर ए हो जाएगा। पांचवा में है कि यह निजी प्रशासन की अपेक्षा सरकारी प्रशासन पर अधिक ध्यान देने के लिए स्पष्ट अनुरोध है। इसमें आपका जो स्टेटमेंट दिया है इसके अकॉर्डिंग आप सजाइए डायरेक्ट यहाँ पे। छठा में दूसरे ओर निजी प्रशासन इस प्रकार के दबावों से मुक्त होता है। तो इसके लिए आप यूज़ कर सकते हैं यह पहले, सबसे पहले यह का, यह में क्या लिखा है जरा पढ़िए इसको। इस प्रकार की समझदारी से सरकार के लिए यह आवश्यक हो जाता है कि उसके द्वारा लिए गए या फिर लिए जाने वाले सभी निर्णय के रिकॉर्ड को तैयार स्थिति में रखे, या फिर यह रिकॉर्ड रखने तथा बढ़े हुए काज, बढ़े हुए कागज कार्य के विषय में सरकारी निर्णय की देरी से स्पष्ट करता है। य के बाद ल होगा, ल के बाद आप व को यूज़ करेंगे, जैसे सरकार को आवश्यक रूप से अनेक कार्य के औचित्य को औचित्य को संसदीय समिति के समक्ष सिद्ध करना होता है। यह सरकारी कार्यकर्ताओं को लक्ष्य प्राप्ति के स्थान पर नियमबद्धता को अधिक ध्यान में रखने पर जोर देता है। ल के बाद आप यूज़ करेंगे, सॉरी व के बाद यूज़ करेंगे र का। यह एक सरकारी प्रशासन और राजनीतिक वातावरण से उत्पन्न विशेषता है। आंसर हो जाएगा ए, पाँच का ए। छठा में हो जाएगा कि भारत की भुगतान समतुल्यता अच्छी हो गई। तो ये अच्छी हो गई है किसके लिए, तो इसमें आपको उपयोग करना है सबसे पहले लॉ का। सबसे पहले इन असमतुलाओं को सुधारने का कार्य उस सरकार का था जिसके पास कार्य को हाथ में लेने के लिए सहमति नहीं है। सबसे पहले ये स्टेटमेंट होगा, उसके बाद आपका यूज होगा व का। व में है कि इसने बजटीय खाद पहला, दूसरा उसने बजटीय खाद को घटाने के लिए कहा जो आवश्यक सामग्री में वृद्धि तथा अनावश्यक आयात पर रोक लगाने का आश्वासन प्रदान कर सके।
उसके अलावे आप स्टेटमेंट का यूज़ करेंगे वो हो जाएगा य का। मूल रूप में ऐसा लगा कि सरकार इन अस्तव्यस्तता अस्त अस्त व्यवस्थाओं सॉरी हाँ व्यस्तताओं अस्त व्यस्तताओं में सुधार करने के लिए विधि विविध घातकी व्यूह का सहारा लेगी। उसके बाद इसका यूज करेंगे र का, चौथा में र होगा। वास्तव में यह अनेक इनके अंतिम के साथ सर्वाधिक उल्टे सीधे यानी उबर खाबर मार्ग से गुजरता है। भारत की भुगतान समतुला अच्छी हो गई, ये स्टेटमेंट आपका जो है बिल्कुल सही है, बी नंबर। नेक्स्ट है, धनिया ने नाक सिकोड़ कर कहा मेरी देह में आग लग जाती है। इसे आप कैसे सुमेलित करेंगे देखिए, सबसे पहले आप यूज़ करेंगे मैंने तुमसे सौ बार, मैंने तुमसे सौ बार, मैंने तुमसे सौ बार हजार बार कह दिया कि मेरे मुंह पर भैया का बखान ना किया करो, उसका नाम सुनकर मेरी देह में आग लग जाती है, धनिया के नाक सिकोड़ कर कहा। तो ये स्टेटमेंट आपका सही हो जाएगा सी। सामाजिक जीवन में, सामाजिक जीवन में उपाय ही नहीं कर सके, इससे आपको इसके बीच में इतना क्या होगा, कैसे व्यवस्थित कीजिएगा ये देखिए। तो सबसे पहले आप यूज़ करेंगे य का। सामाजिक जीवन में क्रोध की ज़रूरत बराबर पड़ती है, क्रोध की ज़रूरत बराबर पड़ती है। यदि क्रोध न हो तो मनुष्य के दूसरे मनुष्य दूसरों के द्वारा पहुंचाए जाने वाले बहुत से कष्टों की चीर निवृत्ति का चीर निवृत्ति का उपाय ही नहीं कर सकेगा, है ना। तो ये बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। वह भाषा जो सार्वजनिक हो, ऐसे भाषा को हम राष्ट्रभाषा कहेंगे। इसमें क्या होगा देखिए, वह भाषा जो सार्वजनिक हो अर्थात सारे राष्ट्र के निवासी द्वारा बोली और समझी जा सके और राजनीतिक कार्य में जिसका प्रयोग किया जाए, साथ ही साथ उसे संविधान द्वारा स्वीकृत प्राप्त हो, ऐसी भाषा को हम राष्ट्रभाषा कहेंगे। डी होगा। मरुभूमि राजस्थान के प्रत्येक स्थली पर, मरुभूमि राजस्थान के प्रत्येक स्थली पर वहाँ के वीरों का रक्त प्रवाहित हुआ और यहाँ के देवियों ने अपने अस्तित्व की, अपने अस्तित्व की रक्षा के लिए अपने प्राण अग्निदेव को समर्पित कर दिया, अग्निदेव को समर्पित कर दिया। जहाँ पद्मिनी लक्ष्मीबाई ने देश के हथियार तलवार धारण की और शत्रुओं का मान दर्शन किया। तो ये आंसर आपका ए हो जाएगा दस का। दस ही रहने देते हैं, आप लोग कर लीजिएगा इसे। एक बार हम छोटा छोटा यहाँ पे आपको स्क्रॉल कर देते हैं, है ना। इसे आप लोग पीडीएफ के माध्यम से क्या कीजिएगा कि प्रैक्टिस कीजिएगा इस एमसीक्यू का, क्योंकि इसका आंसर ये रटने की चीज़ नहीं है, ये स्टेटमेंट आपका वहाँ पे चेंज रहेगा, है ना। सेम क्वेश्चन आपको यहाँ पे नहीं मिलेगा। तो इतना वीडियो को लंबा देखने से कोई फ़ायदा नहीं, कुछ आप एग्जाम्पल के तौर पर जो है उसे समझने की कोशिश किए। यहाँ पे कुछ रिक्त स्थान दिया हुआ है, इसको पूर्ति कर लेते हैं, बाकी देखेंगे, है ना। यहाँ पे दिया है कि निम्नलिखित प्रश्न में दिए गए वाक्य में रिक्त स्थान की पूर्ति के लिए सबसे उपयुक्त विकल्प चुनिए। हाँ, ये भी इंपॉर्टेंट है और आपके एग्जाम में ये भी पूर्ति करने के लिए आता है फिल इन the blanks, तो इसे हम पूरा देखेंगे, है ना, इसे हम पूरा देखेंगे।
चलिए देखते हैं, एक मिनट वेट कर लीजिएगा। इसे भी पूरा नहीं देखेंगे क्योंकि 200 प्रश्न है इसमें, टाइप वन टाइप टू करके, तो टाइप वन से 30 और टाइप टू से 30 देख लेंगे, बाकी क्लियर हो जाएगा आपका, ठीक है। देखिए, ना मैं किसी की उपेक्षा करता हूँ ना किसी प्रकार की अपेक्षा, ठीक है, ये आपका सही हो जाएगा। ब्रह्म सत्यचित डैश स्वरूप हैं, ब्रह्म सत्यचित आनंद स्वरूप हैं, क्या है ब्रह्मा। उसके बाद है वेद आर्यों के डैश ग्रंथ हैं, तो वेद जो वेद जो हैं वो आर्यों के आदि ग्रंथ हैं। युवकों को युवकों को स्वावलंबी बनना शिक्षा का मुख्य उद्देश्य है। आज भी भार आज भी भारत की सांस्कृतिक संपदा अनेक विदेशियों को आकर्षित करती है। कलाकार में जन्मजात रुचि अनिवार्य है, कलाकार में नहीं, कनिक ये गलत हो जाएगा, कलाकार में जन्मजात प्रतिभा अनिवार्य है, डी हो जाएगा। राम ने अपने पुत्र के नाम बैंक में 10 वर्ष के लिए डैश जमा खाता खुलवाया। तो राम ने अपने पुत्र के लिए पुत्र के नाम बैंक में 10 वर्ष के लिए 10 वर्ष के लिए आवृत्ति जमा खाता खुलवाया। वर्तमान वर्तमान संदर्भ में भी महात्मा गांधी के विचारों का महत्व कम नहीं होता है, ये हो जाएगा। कोई व्यक्ति किसी का मार्गदर्शन कैसे कर सकता है जब वह स्वयं ही मार्ग से क्या हो, स्वयं ही मार्ग से अनभिज्ञ हो, है ना, अनभिज्ञ मतलब भटका हुआ हो। मैंने इस कार्य के लिए अधिकारियों से डैश स्वीकृति प्राप्त की प्राप्त कर ली ताकि हमें बाद में कोई अड़चन न हो। तो यहाँ पे आपका स्टेटमेंट बनेगा कि मैंने इस कार्य के लिए अधिकारियों से क्या कर लिया, अधिकारियों से वांछित स्वीकृति प्राप्त कर ली ताकि हमें बाद में कोई अड़चन न हो। तुम मेरा अपमान मत करो, मुझे स्वयं अपने कर्मों पर परिताप है, क्या है, परिताप है मतलब भरोसा है। संविधान में हिंदी को संविधान में हिंदी को राजभाषा कहा गया है, राजभाषा। अष्टछाप के सर्वश्रेष्ठ भक्ति कवि के रूप में डैश के नाम जाने जाते हैं। तो अष्टछाप में सूरदास, अष्टछाप के सर्वश्रेष्ठ भक्ति कवि के रूप में सूरदास का नाम जाना जाता है। भारत एक स्वतंत्र डैश देश है, तो भारत एक स्वतंत्र प्रिय देश है। संगीत का प्रभाव व्यक्ति के व्यक्ति के मस्तिष्क पर पड़ता है। सारनाथ की गौतम बुद्ध की मूर्ति के चारों ओर एक डैश मूर्ति के चारों ओर एक मूर्ति के चारों ओर एक डैश आभा नृत्य करती दिखाई देती है। लैंगिक, अलैंगिक, लैंगिक, इसमें से कोई नहीं होगा, ठीक है। हिंदी साहित्य के प्रारंभिक काल को आचार्य शुक्ल ने आचार्य शुक्ल ने वीरगाथा का काल कहा है। हिंदी साहित्य के प्रारंभिक काल को डैश को उग्र कहते हैं, उग्र कहते हैं बेचन शर्मा, बेचन शर्मा को उग्र कहते हैं। पर्वत की चोटी पर पहुंचने में असफल रमेश ने अपनी ओर से यथासंभव प्रयास किया। हरिजन बस्ती में भीषण भी, भा, सॉरी हरिजन बस्ती में भाषण करते हुए गांधी जी ने बताया कि मानव गुणों में मानव गुणों में उदारता एक महान गुण है। उदारता मानव में। इक्कीस नंबर है कि कार चलाने से पूर्व सौरभ के पिताजी ने उसे सावधानी बरतने का डैश दिया, क्या दिया? तो साधारण मतलब आ, सावधानी बरतने के लिए उसके पिताजी ने उसे जो है प्रशिक्षण दिया। क्या दिया? प्रशिक्षण। या फिर ये भी तो हो सकता है यहाँ पे परामर्श भी, तो परामर्श हो जाता है, है ना, ट्रेनिंग थोड़ी दिया जाएगा। जो लोग सेवारत हैं उन्हें अपना आवेदन पत्र आवेदन पत्र उचित उचित कहाँ भेजना चाहिए? उचित माध्यम से भेजना होगा। मानसी के पांचवें जन्मदिन पर उसके बाबा ने उसे उसके बाबा ने उसे आशीर्वाद दिया। योग साधना में योग साधना में योग साधना में दर्पण दर्प योग साधना में दर्पण और साक सॉरी दर्पण कहते हैं। योग साधना में मिताहार मिताहार और शाक शाकाहार का विशेष महत्व होता है। पच्चीस नंबर प्रश्न आपसे पूछा जा रहा है कि कलाकार की कलाकृतियां में जनता की आकांक्षाओं का जनता की आकांक्षाओं का प्रतिफलन होना चाहिए प्रतिफलन होना चाहिए। इस मूर्ति में मानो स्वयं ईश्वर ही साकार हो गए। सभ्यता की दौर में संवेदनशीलता जैसे मानव वेगों के साथ मानव वेगों के साथ स्वतः छूट जाता है, ये होगा। उसके बाद है आपसे सादर डैश है कि आप हमारे यहाँ मुख्य अतिथि बनकर पधारे। तो आपसे सादर आपसे सादर अनुरोध है कि आप हमारे यहाँ मुख्य अतिथि बनकर पधारे। महात्मा बुद्ध ने लोगों को अहिंसा का डैश दिया। तो महात्मा बुद्ध ने लोगों को अहिंसा का क्या दिया? उपदेश दिया। निर्धनता से पीड़ित बेचारे मोहन के प्राण निकल गए, क्या हो गया? गए। आंसर ए हो जाएगा। तो तीस ही रहने देते हैं, बाकी छोड़ देते हैं। बाकी आप टाइप टू देखते हैं, टाइप टू में किस टाइप के प्रश्न हैं, ये आपको बनाना है खुद से। मैं पीडीएफ दूंगी, आप लोग खुद बनाइएगा, ठीक है। उसके बाद चलिए टाइप टू में हम देखते हैं, दिया है कि निम्नलिखित प्रश्नों के वाक्य में रिक्त स्थान की पूर्ति के लिए सबसे उपयुक्त विकल्प चुनिए। तो यहाँ पे दिया है कि समाचार वाचन में समाचार वाचन में डैश प्राप्त करने के लिए छात्रों को रेडियो और दूरदर्शन से प्रसारित समाचारों को ध्यानपूर्वक सुनना चाहिए। तो समा, समाचार वाचन में दक्षता प्राप्त करने के लिए छात्रों को रेडियो दूरदर्शन से प्रसारित समाचारों को ध्यानपूर्वक सुनना चाहिए। आर्थिक सुधार की सफलता की सबसे बड़ी कसौटी जनता की सबसे बड़ी कसौटी जनता की खुशहाली है।
तुम्हारे विषय में मैंने तुम्हारे संरक्षक से संपर्क किया। सारनाथ, सारनाथ की गौतम बुद्ध की मूर्ति के चारों ओर एक डैश डैश अलौकिक नृत्य करती दिखाई देती है। वहाँ पे अलौकिक हो सकता था, है ना, अलौकिक हो जाएगा। वहाँ पे चौथा का आंसर वहाँ पे गलत दिया हुआ था शायद। अलौकिक, अलौकिक अगर होगा तो आंसर सही होगा, आप लोग टिक कर लीजिएगा। वैसे रिपीट हो जाता है तो सही ही दे देते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है पाँच नंबर, अपने जीवन के उद्देश्य की पूर्ति के लिए तुम्हें अथक प्रयास करना होगा। निराला की कवियों में, निराला की कवियों में विद्रोह और क्रांति का स्वर तेज है। नेक्स्ट है सात नंबर कि संपन्न शीतल समीर मद गति से प्रकृति के कोने कोनों में उन्माद भर देता है। सौरभ संपन्न शीतल समीर मंद सॉरी सौरभ संपन्न शीतल समीर मंद गति से प्रकृति के कोने कोने में उन्माद भर देता है। आठवां है बंसी कुसग चाहत कुशल यह रहीम अफसोस डैश घटना समुद्र की रावण बसो परोस। तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा आपका बी, महिमा। बसी कुशंग चाहत कुशल यह रहीम अफसोस महिमा घटना समुद्र की पावन सॉरी रावण बस्यो परोस, बी हो जाएगा यहाँ पे, महिमा हो जाएगा। वेद आर्यों के डैश ग्रंथ हैं, तो वेद जो है वो आर्य के, वेद जो है वो आर्य के आदि ग्रंथ है। चलचित्र समाज को, चलचित्र समाज को गुमराह करते हैं। आज मैं हमने अपने मित्र के आने की, आज मैं सॉरी आज मैं यहाँ पे होगा, मैं मैं नहीं, आज मैं अपने मित्र के आने की प्रतीक्षा होगा, क्या होगा, प्रतीक्षा कर रहा हूँ। मेरी समझ में नहीं आता कि यह बात तुम्हें जानना क्यों आवश्यक है, है ना, आवश्यक है, सी हो जाएगा। प्रकृति में वायु प्रदूषण को कम करने वाली डैश स्वतः होती रहती है। तो प्रकृति में वायु प्रदूषण को कम करने वाली आ, कम करने वाली जो प्रक्रिया होती है वह स्वतः होती रहती है। मैं रवि के प्रस्ताव का मैं रवि के प्रस्ताव का अनुमोदन करता हूं और चाहता हूं कि इसे सदन में विचारार्थ प्रस्तुत किया जाए। पंद्रह नंबर प्रश्न है कि इस घटना में किसी इस घटना में किसी भावी उपद्रव के बीच निहित है। मेरी डैश से उसे गहरा मानसिक आघात पहुंचा, तो मेरी मेरी जो यहाँ पे मेरी उपेक्षा से उसे गहरा मानसिक आघात पहुंचा। गंगा नदी सबसे गंगा नदी सबसे क्या है, गंगा नदी सबसे पवित्र नदी है। डैश में रहने से मनुष्य का चरित्र गिरने लगता है, तो मनुष्य का चरित्र दुविधा में रहने से गिरने लगता है। वैज्ञानिक केवल सत्य की खोज के उद्देश्य से ही अपने विषय की डैश करते हैं, तो विवेचना करते हैं। वैज्ञानिक केवल सत्य की खोज के उद्देश्य से ही अपने विषय की विवेचना करते हैं। बीस नंबर है उत्साह वास्तव में कर्म और फल की मिली जुली क्या है, कर्म और फल की मिली जुली अनुभूति है जिसकी प्रेरणा से तत्परता आती है। डैश इक्कीस नंबर प्रश्न है नाग, नाग जो है नाग आपका क्या होगा? तो नाग आपका फुफ फुफकारता है। क्या है? नाग फुफकारता है। सीमा, सीमा निर्वाक दृष्टि से अनीता के मुख ताक रही थी, निर्वाक। अगला है चरण कमल बंदो हरिराई, जाकी कृपा डैसगिरी लांघे, अंधे को सब कुछ दर्शाई। तो इसमें आपका सही आंसर होगा पंगु। पंगु मतलब पैर लगे। चरण कमल बंदो हरिराई, जाकी कृपा पंगु गिरी लांघे, अंधे को सब कुछ दर्शाई। तो बीसी आंसर हो जाएगा यहाँ पे। जर्मन विद्वानों ने अध्यावशेष के साथ संस्कृत भाषा का अध्ययन विधिवत किया था। 25 नंबर प्रश्न है कि हिंदी के प्रथम समाचार पत्र पत्र का श्रेय उदंत मार्तंड को दिया जाता है, सही है। रामचरितमानस के रामचरितमानस के रचयिता महात्मा तुलसीदास के समान व्यक्तिगत वाला मध्ययुग में अन्य कोई पुरुष नहीं हुआ। गंभीर साहित्य में भी हास्य की गंभीर साहित्य में भी हर्ष की अवधारणा से आकर्षण पैदा हो सकता है, ये होगा अवतारणा से, अवधारणा नहीं अवतारणा से। नेक्स्ट होगा श्रेष्ठ निबंध में जहां तहां, श्रेष्ठ निबंध में जहां तहां डैश भी पुष्ट रहता है। तो इसमें आप लिख सकेंगे व्यंग। श्रेष्ठ निबंध में जहां तहां व्यंग भी प्रकट पुट रहता है, पुट रहता है। जन चेतना का अर्थ जनतंत्र को डैश आधार देना है। तो जन चेतना का आधार क्या होगा? जन चेतना का आधार है व्यापक, व्यापक आधार देना। तीस नंबर प्रश्न है कि उसने डैश किया इसी कारण पुलिस द्वारा पकड़ा गया। तो उसने, उसने क्या किया? उसने जो है अपराध किया, इसी कारण पुलिस द्वारा पकड़ा गया। तो चलिए इसे भी स्किप करते हैं। बाकी देखते हैं आगे क्या है आपका अगला टॉपिक। अब आता है सबसे इम्पोर्टेंट चीज, पर्यायवाची।
पर्यायवाची शब्द को देखेंगे तो पर्यायवाची पहले होता क्या है, इसकी बेसिक जानकारी को देखते हैं। समान अर्थ, एक ही अर्थ अथवा विकल्प, किंतु ध्यान रखना चाहिए कि पर्यायवाची शब्द कभी भी समानार्थक अथवा एक दूसरे के पूर्णतः विकल्प नहीं होते। अपने सूक्ष्म अर्थ भेद सदैव बना रहता है, क्योंकि बिल्कुल समानार्थी शब्द तो समानार्थी शब्द तो हो ही नहीं सकते। जैसे कि कमल, कमल का पर्यायवाची पंकर हो, पंकज होगा। इदिवर, अरविंद, नलीन, पुंडरीक, है ना। कंज, कंज का नील कमल, कंज नील कमल के लिए प्रयुक्त होने वाला शब्द है। और इंदिवर भी, इंदिवर, इंदिवर भी नील कमल के लिए प्रयुक्त होता है। तो नलीन भी नील कमल के लिए होता है, इसीलिए पुंडरीक श्वेत कमल के लिए प्रयुक्त होता है पुंडरीक। अरविंद, अरुण, आभा श्वेत कमल के लिए आता है। और जल, अंबु, नीर, सलील, वरी में भी, बरी में भी जो है, बरी में भी यहाँ पे देखेंगे, वरी में भी अर्थगत अंतर है वरी में भी। जल, जल सामान्य पानी नहीं है, पवित्र और पीने योग्य साफ पानी को हम जल कहते हैं। जल नाली में बहने वाला गंदा पानी नहीं है। अम्बु मीठा पानी, अम्बु मतलब पीठा, मीठा पानी। नीर निर्मल और पारदर्शक। वरी ऊपर से नीचे की ओर बहने वाली नदी, नदी पानी को कहते हैं वरी, ऊपर से नीचे की ओर जो बहती है उसे। पुष्प सफ़ेद फूल है और कुसुम पीले रंग का फूल है। प्रसून खिला हुआ फूल, मकुल अध खिला फूल। महिला, नारी, स्त्री, रमणी, ललना, भामिनी आदि स्त्री के पर्यायवाची शब्द में भी भेद है। महिला किसी असभ्य और असंस्कृत स्त्री के लिए प्रयुक्त होने वाला शब्द न होकर सभ्य संस्कृत और संभ्रांत स्त्री के लिए प्रयुक्त होने वाला शब्द है, है ना, समझ गए। उसके बाद आप देख सकते हैं कि हम किसी लड़की को नारी नहीं कह सकेंगे। रमणी सुंदर और आकृष्ट करने वाली स्त्री है तथा ललना पालन लालन पालन करने वाली, भामिनी वह स्त्री जो क्रोध करने पर भी अच्छी लगती हो। इस प्रकार पर्यायवाची पढ़ते समय हमें हर पर्यायवाची के सूक्ष्म अंतर पर विचार करना चाहिए, समझ गए। तो आगे हम देखते हैं पर्यायवाची। तो अग्नि का पर्यायवाची क्या क्या होता है? अग्नि का पर्यायवाची होता है आग, अनल, पावक, दाहक, हुतासान, कृषाणु, कृषाणु। आग, अनल, पावक सभी लोग जानते होंगे, दाहक भी जानते हैं। दो इसमें जो लग रहा है जो बहुत लोग नहीं जानते होंगे, हुतासान और कृषाणु। अग्नि का। तलवार का होगा खड़क, असी, करवाल, शमशीर, चंद्रहास। खड़ग, असी, करवाल, शमशीर और चंद्रहास तलवार का पर्यायवाची है। तालाब, तालाब का पर्यायवाची है सरोवर, सर, तराग, जलाशय, पुष्कर, पद्माकर, हिंद। क्या है? सरोवर, सर, तराग, जलाशय, पुष्कर, पद्माकर और हिंद। दुख, दुख का आपका पर्यायवाची होगा पीड़ा, व्यथा, कष्ट, शोक, क्लेश, वेदना, खेद। पीड़ा का क्या होगा? पीड़ा का व्यथा, कष्ट, शोक, क्लेश, वेदना और खेद। देवता, देवता का पर्यायवाची होगा सुर, देव, अचर, अमर, विबुध, निर्जर, गीवार्ण। क्या है? गीवार्ण। देवता का पर्यायवाची है सुर, देव, अचर, अमर, विबुध, निर्जर और गीवार्ण। नदी, नदी का पर्यायवाची सरिता, तारणी, अपग, अपंगा, निम्नगा, निझरनी, तरंगनी, है ना, तरंगिनी, ये सभी नदी का पर्यायवाची है। नौका का पर्यायवाची नाव, तरनी, तरी, बेरा, डेंगी और पतंग। नौका का क्या है? नाव, तरनी, तरी, बेरा, डेंगी और पतंग। पति, पति का पर्यायवाची होता है स्वामी, नाथ, भ्राता, भ्राता, सॉरी भ्राता ने लिखा है, इसमें इसे बोलते हैं भरता होता है, भरता, कांत, बर और बल्लभ। क्या? पति का स्वामी, नाथ, भरता, कांत, बर और वल्लभ। पत्नी का पर्यायवाची भार्या, दारा, सहधामिनी, अर्धांगिनी, प्राणप्रिय और बहू। पक्षी का हो जाएगा पर्यायवाची विगह, पतंग, द्विंग। देखिए पतंग नौका का भी था और इसका पक्षी का भी है। पतंग, द्विंग, अंडज, खग, नवचर और पखेरु पखेरु। पर्वत का हो जाएगा अचल, धूधर, भूधर भूधर, पहाड़, महिधर, नग, शैल, गिरी। पुत्र का तनय, सूत, आत्मज आत्मज, उसके बाद हो जाएगा तनुज, बेटा और पुज। वायु का हवा, अनिल, समीर, मारुति, बात और श्वसन। पृथ्वी का है भू, भूमि, धारा, धरती, धारा, धरती, धरनी, वसुधा और वसुंधरा। ये पृथ्वी का पर्यायवाची है। पुष्प पुष्प का पर्यायवाची फूल, सुमन, कुसुम, प्रसून और पुष्प है। वृक्ष का वृक्ष का पर्यायवाची होगा तरु, पेर, द्रुम, बिटप, पादप, बिटप और पादप। समुद्र का पर्यायवाची सागर, जलाधि, पयोधि, रत्नाकर, अर्णव, सिंधु। समुद्र का सागर, जलाधि, पयोधि, रत्नाकर, अर्णव और सिंधु। सूर्य का पर्यायवाची है रवि, भास्कर, दिनकर, प्रभाकर, दिवाकर, भानु और आदित्य। नेक्स्ट है सरस्वती का। सरस्वती का होगा ब्राह्मणी, भारती, भाषा, वाक, शारदा, बीना पाणिनि, बानिशी। क्या होगा? बानिशा, सॉरी बानिशा। सर्प सर्प का होगा अहि, भुजंग, विषधर, व्याल, नाग और सांप। अहि, भुजंग, विषधर, ब्याल, नाग और सांप। मुनि मुनि का पर्यायवाची होगा साधु, संत, वैरागी, अवधु, संन्यासी, महात्मा। यमुना का सूर्यसुता, सूर्यपुत्री, सूर्यतनया, सूर्यतनया सूर्यतनया, कालिंदी, कृष्णा, अर्कजा। और रात का होगा रात्रि, निशा, रजनी, दामिनी, विभावरी, शर्वरी, त्रियामा। रात्रि, निशा, रजनी, दामिनी, विभावरी, शर्वरी, त्रियामा। नेक्स्ट आता है आपका राजा। राजा का पर्यायवाची नृप, भूप, महीप, महीपति, नरेश, भूपति और सम्राट। नृप, भूप, महीप, महीपति, नरेश, भूपति, सम्राट हो जाएगा। असुर असुर का है दनुज, दानव, राक्षस, दैत्य, निशिचर, निशाचर और तमीचर। असुर का दानुज, दानव, राक्षस, दैत्य, निशिचर, निशाचर और तमीसर हो जाएगा। अनुपम अनुपम का हो जाएगा अनुपम का अतुल, अद्वितीय, अनूठा और अनोखा। अमृत का हो जाएगा सुधा, पीयूष, अमी, जीवनोदक और सोम अमृत का। अश्व का है घोटक, घोड़ा, तुरंग, वजी है, सैंधव अश्व का। उसके बाद आंख, आंख का पर्यायवाची आपका होगा नेत्र, नयन, चक्षु, लोचन, विलोचन, दृग, अच्छी, अंबक। क्या होगा आंख का? नेत्र, नयन, चक्षु, लोचन, विलोचन, दृग, अच्छी, अंबक। आकाश का पर्यायवाची होता है गगन, व्योम, अंबर, शून्य आसमान, अंतरिक्ष, अभ्र। गगन, व्योम, अंबर, शून्य आसमान, अंतरिक्ष, अभ्र। आम, आम का पर्यायवाची है आम्र, रसाल, सहकार, अमृत फल, अतिशौरभ। आनंद का होगा मोद, प्रमोद, आमोद, हर्ष, अह प्रहलाद, प्रसन्नता। आह्लाद हो जाएगा, अह प्रहलाद नहीं, आह्लाद, प्रसन्नता, आनंद का हो जाएगा। आश्रम, आश्रम का पर्यायवाची है मोद, प्रमोद, अमोद, हर्ष, सॉरी आश्रम का मठ, विहार, कुटी, अस्तर, अखाड़ा और संघ। क्या होगा आश्रम का? मठ, विहार, विहार, कुटी, शस्त्र, अखाड़ा और संघ। इच्छा, इच्छा का पर्यायवाची होगा आकांक्षा, इप्सा, अभिलाषा, चाह, कामना, मनोरथ, स्पृहा। इंद्र, इंद्र का होगा देवेश, देवेंद्र, सुरपति, सुरेंक, सुरेंच, सुरेंच, सुरेश, देवराज, सचीपति। और समूह, समूह का पर्यायवाची होगा समुदाय, वृंद, गण, संघ, दल, झुंड और टोली। समुदाय, वृंद, गण, संघ, दल, झुंड और टोली। सुंदर, सुंदर का पर्यायवाची रुचिर, मनोहर, रमणीक, ललित और रम्य होगा। सुंदर का रुचिर, रुचिर, मनोहर, रमणीक, ललित और रम्य। सिंह, सिंह का आपका पर्यायवाची होगा सरदुल, व्याघ्र, पंचमुख, पंचा, पंचानन, मृगराज, उसके बाद मृगेंद्र और केसरी सिंह का होगा। स्त्री का पर्यायवाची है नारी, महिला, औरत, कांता, वामा, कामनी, अबला, रमनी। क्या क्या होगा? नारी, महिला, औरत, कांता, वामा, कामनी, अबला और रमनी। उसके बाद सेना, सेना का पर्यायवाची है अनी, कटक, दल, चमू, वाहिनी और फौज। सोना का हो जाएगा सोना का स्वर्ण, हेम, कंचन, कनक, हिरण्य, सुवर्ण, घटक, जात रूप, सोना का। उसके बाद है ब्रह्मा, ब्रह्मा का होगा आत्मो, आत्ममु, स्वयंभू, स्वयंभू, चतुरानन, लोकेश, पितामह, विधि और विधाता। ब्रह्मा का क्या होगा? आत्ममु, स्वयंभू, चतुरानन, लोकेश, पितामह, विधि और विधाता। नेक्स्ट है बिजली, बिजली का पर्यायवाची होगा चंचला, चपला, विद्युत, दामिनी, तरित, बिजुरी। चंचला, चपला, विद्युत, दामिनी, तरित और बिजुरी। बान, बान का होगा तीर, सर, विशिख, इशु, नराज। भौरा, भौरा का भ्रमर, मधुप, मधुकर, षष्ठपद।
विष्णु, विष्णु का पर्यायवाची नारायण है, गोविंद, माधव, चक्रपाणि, केशव और दामोदर माधव का। उसके बाद है महादेव, महादेव का शिव, शंभु, शंकर, महेश, त्रिलोचन, त्रिनेत्र और चंद्रशेखर सभी महादेव का है। शिव, शंभु, शंकर, महेश, त्रिलोचन, त्रिनेत्र, चंद्रशेखर। मेघ, मेघ का होगा बादल, नीरद, अबुंद, जलद, वारिद, घन और जलधर। बादल, नीरद, अम्बुद, जलद, वरीद, घन, जलधर। ईश्वर का होगा भगवान, ईश, परमात्मा, परमेश्वर, जगदीश, जगन्नाथ, प्रभु, ये सभी आपका ईश्वर का पर्यायवाची है। कपड़ा, कपड़ा का पर्यायवाची है वस्त्र, अंबर, पट, वयन और चिर। कपड़ा का वस्त्र, अंबर, पट, वयन और चिर। कमल, कमल का पर्यायवाची है जलज, पंकज, नीर, वरीज, पदम, राजीव, पुंडरीक। कामदेव, कामदेव का होगा अनंग, मदन, मनोज, काम, मनसीज, रतिपति। कामदेव का अनग, मदन, मनोज, काम, मनसीज और रतिपति। किरण, किरण का होगा अंशु, कर, रसीम, मरीचि, मयूख, प्रभा। किरण का क्या होगा? अंशु, कर, रसीम, मरीचि, मयूर, मयूरक, मयूख, मयूख होगा, मयूख, प्रभा। किरण का पर्यायवाची। कृष्ण का पर्यायवाची मोहन, केशव, माधव, वासुदेव, गोपाल, गिरधर, मुरारी। मोहन का के, मोहन, केशव, माधव, वासुदेव, गोपाल, गिरधर, मुरारी। कुबेर का पर्यायवाची है किन्न नरेश, यक्षराज, धनद, धनाधिप, राजराज। गणेश, गणेश का है गजानन, गणपति, लंबोदर, गजवदन, विनायक, भवानी नंदन। ये गणेश का पर्यायवाची है। गंगा का पर्यायवाची है जानवी, देवनदी, सुरपति, सुर, सुरसरिता, भागीरथी, मंदाकिनी। जानवी, देवनदी, सुरपति, सुर, सुरसरिता, भागीरथी और मंदाकिनी। गधा, गधा का हो जाएगा खर, गंधर्व, धूसर, चक्रीवान, वैशाख नंदन। गधा का। घर, घर का गृह, आलय, सदन, निकेतन, भवन, धाम, अगार, गेह। गृह, आलय, सदन, निकेतन, भवन, धाम, अगार, अगार, गेह सब ग्रह घर का पर्यायवाची है। चंद्र का पर्यायवाची होगा चांद, चंद्रमा, शशि, हिमांशु, सुधांशु, सुधाकर, सुधाधर। चंद्र का चांद, चंद्रमा, चंद्रमा होगा चंद्रमा, शशि, हिमांशु, सुधांशु, सुधाकर और सुधाधर। चोर का तस्कर, दस्यु, रचनी, रज, रजनीचर, रजनीचर, कुमील, साहसिक। जल का पानी, अंबु, नीर, वरी, सलील, तोय, पय। पानी का क्या होगा? अंबु, नीर, वरी, सलील, तोय, पय, जल। कसम, कसम का होगा शपथ, शपथ, सपन, शपथ, सपन, सौगंध, प्रतिज्ञा और प्रण।
कोमल, कोमल का पर्यायवाची होता है मृदु, मसृण, मृदु, मसृण, नरम, मुलायम, रुक्ष, कठोर, अकठोर, अपरुष। गरुड़, गरुड़ का पर्यायवाची होगा तच्छर्य, वैनते, खगेश्वर, नाग, नाग, नागदंतक, विष्णुरथ, सुपर्ण, पन्नगासन। क्या है? पन्नगासन। गरुड़ का क्या होगा? तच्छर, वैनते, खगेश्वर, नागंतक, विष्णुरथ, सुपर्ण, पन्नगासन। गे, गे का होगा गृह, सदन, भवन, निकेतन, अगार, निलय, आलय, वेशम। गणेश का विनायक, द्वैमातुर, गणाधिप, लंबोदर, एकदंत, गजानन। कोयल, कोयल का काकलिक, कोकिल, काकली, पिक, वनप्रिय, भर, परभृत, परभृत। चतुर का हो जाएगा विज्ञ योग नागर, विज्ञ योग नागर, दक्ष होशियार, प्रवीण निपुण सयाना। नरक, नरक का आपका बनेगा निरय, दुर्गति, यमलोक, यमपुर, जहन्नुम, नरक और नरक। ये सभी नरक का पर्यायवाची है। अब आपका आता है वस्तुनिष्ठ प्रश्न, इसे हम देखते हैं। कृष्णा का पर्यायवाची द्रौपदी, कृष्णा का पर्यायवाची क्या होगा? द्रौपदी हो जाएगा। सलेजा, सलेजा का पर्यायवाची आपका पार्वती होगा, सलेजा का। पार्थ, पार्थ का पर्यायवाची अर्जुन होगा। प्रपात का, प्रपात का पर्यायवाची होगा झरना। आंख का पर्यायवाची, आंख का पर्यायवाची है दृग। तस्कर का पर्यायवाची होगा तस्कर का चोर। इंद्र का पर्यायवाची, इंद्र का पर्यायवाची हो जाएगा देवेश। नगर, नगर का पर्यायवाची होगा चतुर, नगर का पर्यायवाची चतुर हो जाएगा। इंद्र का पर्यायवाची क्या होगा? तो इंद्र का पर्यायवाची आपसे पूछा गया है तो हो जाएगा देवेश, ठीक है। नागर, नागर का पर्यायवाची क्या होगा? नागर का हो जाएगा चतुर, नागर का क्या होगा? चतुर हो जाएगा, ठीक है। आगे देखते हैं। उसके बाद है आपका सूर्य। सूर्य का पर्यायवाची कौन नहीं है? ये पूछा गया है कि सूर्य का पर्यायवाची कौन नहीं है, तो महेंद्र सूर्य का पर्यायवाची नहीं है। नग का पर्यायवाची कौन नहीं है? तो नग का तरी जो है ये पर्यायवाची नग का नहीं है। <coughs> नेक्स्ट है आ, रात्रि का पर्यायवाची कौन नहीं है? तो रात्रि का पर्यायवाची इसमें से जो है वो आपका सजनी नहीं है, सजनी नहीं है। अच्छा, यहाँ पे आपको यामिनी लिखा है, दामिनी होगा ना कि यामिनी होगा। फूल का पर्यायवाची कौन नहीं है? तो फूल का पर्यायवाची इसमें से नहीं है आपका तनुजा, फूल का पर्यायवाची नहीं है तनुजा। होस्ट का, होठ का पर्यायवाची कौन नहीं है? तो होठ का पर्यायवाची इसमें से सजनी नहीं है, सॉरी सजनी कहते हैं। बारह का ना, एक मिनट, ओ सॉरी, फूल का पर्यायवाची कौन नहीं है? बारह में पूछ रहा है कि फूल का पर्यायवाची कौन नहीं है, तो तनुजा नहीं है। तेरह में दिया है कि होठ का पर्यायवाची कौन नहीं है, तो होठ का पर्यायवाची अष्ट नहीं है, अष्ट। नेक्स्ट है आपका कि अनुचर, अनुचर का पर्यायवाची कौन नहीं है? अनुचर का पर्यायवाची निज्झर नहीं है। बीना पाणिनि का पर्यायवाची कौन है? तो है सरस्वती बीना पाणिनि को कहा जाता है जिसके हाथ में बीना हो। कंचन का पर्यायवाची कौन है? तो कंचन का पर्यायवाची कनक है। निसाकार, निशाकार का पर्यायवाची कौन है? तो निशाकार का पर्यायवाची चंद्रमा है। कामदेव क्या है? नेक्स्ट है आपका कामदेव का पर्यायवाची कौन है? तो कामदेव का पर्यायवाची अनंग है। तुरंग का पर्यायवाची कौन है? तो घोड़ा तुरंग का पर्यायवाची है तुरंग घोड़ा। उसके बाद केसरी, केसरी का पर्यायवाची कौन है? तो केसरी का पर्यायवाची सिंह हो जाएगा। रमा का पर्यायवाची कौन है? रमा का, रमा का होगा इंदिरा। मेष का पर्यायवाची कौन नहीं है? मेष का पर्यायवाची कौन नहीं है ये पूछा गया है, तो मेष का पयोद नहीं होगा। क्या पयोद? केदार का पर्यायवाची कौन नहीं है? केदार का पर्यायवाची इसमें से होगा महेश नहीं होगा। स्वर्ण का पर्यायवाची कौन नहीं है? स्वर्ण का पर्यायवाची कौन नहीं है चौबीस में? तो किंकिन नहीं होगा स्वर्ण का पर्यायवाची। नेसर का पर्यायवाची कौन है? नेसर का पर्यायवाची आपका गधा है, गधा। परममृत क्या है? परमृत, परमृत का पर्यायवाची कौन होगा? तो परमृत का पर्यायवाची आपसे हो जाएगा कोयल। कुशु, कुशुमेबु का पर्यायवाची कौन है? कुशुमेबु का पर्यायवाची कामदेव है। आगे देखते हैं सांभवी, सांभवी का पर्यायवाची कौन है? तो दुर्गा सांभवी का नाम है। मरकट का पर्यायवाची कौन है? बंदर, मरकट को कहा जाता है बंदर। पृथ्वी का पर्यायवाची कौन है? पृथ्वी का वसुंधरा होगा। घोड़ा का पर्यायवाची कौन है? तो घोड़ा का पर्यायवाची होगा वजी, वजी घोड़ा का पर्यायवाची है। उसके बाद है पवन का पर्यायवाची कौन है? पवन, पवन का पर्यायवाची अनिल होगा। निरंकुशता का पर्यायवाची कौन है? तो निरंकुशता का पर्यायवाची होगा इसमें से स्वच्छचारिता। क्या है? स्वच्छचरिता आपका निरंकुशता का पर्यायवाची होगा। सेना का पर्यायवाची कौन है? सेना का पर्यायवाची कौन है? तो सेना का पर्यायवाची आपका अनी हो जाएगा। मृगेंद्र, मृगेंद्र का पर्यायवाची कौन है? मृगेंद्र का हो जाएगा सदुर्ल। क्या होगा? सदुर्ल। अनिल का पर्यायवाची क्या है? कौन है? अनिल का पर्यायवाची, तो अनिल का पर्यायवाची बनेगा इसमें से पवन। अग्नि का पर्यायवाची कौन है? अग्नि का हो जाएगा अनल। पृथ्वी का पर्यायवाची कौन है? पृथ्वी का पर्यायवाची कौन है? तो इसमें से पृथ्वी का है मेदिनी, पृथ्वी का पर्यायवाची है। हवा का पर्यायवाची कौन नहीं है? तो हवा का इसमें से अनल नहीं है, अनल हवा का नहीं है। उसके बाद है कबूतर, कबूतर का पर्यायवाची कौन है? तो कबूतर का पर्यायवाची परावत है, परावत। आग, आग का पर्यायवाची कौन है? आग का पर्यायवाची होगा अनल।
उसके बाद है निर्देश में दिया है कि बयालीस से लेकर छियालीस प्रत्येक समूह में तीन पर्यायवाची एक ही शब्द के हैं, ठीक है, और एक भिन्न अर्थ वाला शब्द है, तो भिन्न अर्थ वाला शब्द आपको चुनना है। व्योम, अंबक, नभ और अनंत। <clears throat> तो इसमें से अंबक आपका अलग हो जाएगा। भास्कर, रवि, दिवाकर और सुधाकर, इसमें से जो विषम है वो है आपका सुधाकर, सुधाकर अलग है, ठीक है। नेक्स्ट है उस दिन प्रभात सवेरा, उस दिन और प्रभात सवेरा, इसमें से जो विषम शब्द है आपका सवेरा, सवेरा आपका सवेरा कहते हैं, सॉरी, इसमें से आपका हो जाएगा दिन, दिन सबसे अलग होगा। परलोक, स्वर्गीय, अन्य लोक, अन्य आदमी, इसमें से जो आपका विषम है वो है अन्य आदमी। कंदर्प, हलवाहा, अनंग और मंचिस, इसमें से अलग आपका हलवाहा है, हलवाहा। नीरस का पर्यायवाची शब्द है, तो नीरस का पर्यायवाची पूछा गया है, तो नीरस का पर्यायवाची सरस होगा। जर, जर शब्द का पर्यायवाची आपका चेतन होगा। अरुण का पर्यायवाची शब्द है, अरुण का पर्यायवाची प्रातःकाल होगा। नाग का पर्यायवाची व्याल होगा, क्या व्याल। उसके बाद है नीर, नीर का पर्यायवाची शब्द क्या है? नीर का पर्यायवाची होगा जल, नीर का पर्यायवाची जल है। अंबर का पर्यायवाची शब्द है आकाश, अंबर का। ज्येष्ठ का पर्यायवाची शब्द क्या होगा? ज्येष्ठ का पर्यायवाची शब्द, तो ज्येष्ठ का पर्यायवाची बड़ा होगा। जलाधि का पर्यायवाची शब्द, जलाधि का सागर हो जाएगा। आगे है छप्पन नंबर, पार्वती का पर्यायवाची शब्द, पार्वती का पर्यायवाची शब्द आप देखेंगे तो इसमें से हो जाएगा बी, पर्वत कन्या। प्रसून का पर्यायवाची शब्द क्या है? प्रसून का पर्यायवाची पुष्प हो जाएगा प्रसून का। चंद्र का पर्यायवाची शब्द क्या है? चंद्र का पर्यायवाची शब्द क्या है? मयंक। दीन का पर्यायवाची शब्द क्या है? दीन का पर्यायवाची बासर हो जाएगा। अगला है रति, रति का पर्यायवाची हो जाएगा प्रेम। खग, खग का पर्यायवाची है विहग। उसके बाद है अवनत, अवनत का पर्यायवाची बनेगा इसमें से उन्नत, क्या बनेगा? उन्नत, ऑप्शन सी। अब है कि निम्नलिखित शब्दों का पर्यायवाची शब्द बताइए। चंद्रमा का पर्यायवाची क्या होगा? शशि हो जाएगा चंद्रमा का पर्यायवाची। आगे है जागृत, जागृत का पर्यायवाची बनेगा चौसठ में, जागृत का सुवर्ण हो जाएगा। नेक्स्ट है जागरूक का भतस, एक मिनट, भूतेश लिखा हुआ है, भूतेश का पर्यायवाची क्या है? तो भूतेश का पर्यायवाची आपसे पूछा गया है तो ये हो जाएगा महादेव, भूतेश का पर्यायवाची है। उसके बाद है घर, घर का पर्यायवाची हो जाएगा, घर का पर्यायवाची निकेतन। आत्मज का पर्यायवाची होगा तनुज, आत्मज का पर्यायवाची तनुज होगा। सेना का पर्यायवाची क्या होगा? सेना का पर्यायवाची अनिक बनेगा। कामुर्क, कामुर्क का पर्यायवाची धनुष है, कामुर्क धनुष का पर्यायवाची है। आगे देखते हैं, बिहग, बिहग किसका पर्यायवाची है? तो बिहग होगा आपका अंडज का पर्यायवाची। अनंत, अनंत का हो जाएगा शेषनाग। क्या हो जाएगा? शेषनाग। तनय, तनय का पर्यायवाची होगा पुत्र। कमल का पर्यायवाची क्या है? कमल का जलज होगा। आगार, आगार का पर्यायवाची बनेगा आगार का भंडार। अंब का पर्यायवाची है माता, अंब का माता। कुल का पर्यायवाची होगा किनारा, कुल का किनारा। काम, प्रेरित वाला काम, इसके जो पर्यायवाची होगा वो मदन होगा। भ्रांति, भ्रांति कहते हैं दो वस्तु के सदृश के कारण भ्रांति, भ्रांति जिसको बोलते हैं भ्रांति, इसका पर्यायवाची बनेगा संदेह। बादल, गर्जन वाला बादल का पर्यायवाची बनेगा मेघ। वृक्ष, जो लताओं से अलंकित हो उसे कहते हैं वृक्ष, और ये वृक्ष का पर्यायवाची बनेगा गुल्म। किनारा नदी का, नदी के किनारा का पर्यायवाची होगा तीर। क्या होगा? तीर। ईर्ष्या, जिसको जलन बोलते हैं, ईर्ष्या का पर्यायवाची हो जाएगा, ईर्ष्या का पर्यायवाची स्पर्धा हो जाएगा। कमल, कमल का पर्यायवाची सरसीज होगा। क्या होगा? सरसीज। वायु का पर्यायवाची क्या है? वायु का पर्यायवाची अनिल, वायु का पर्यायवाची अनिल होगा। विपिन का पर्यायवाची आपका हो जाएगा वन, विपिन का वन हो जाएगा। घोड़ा का पर्यायवाची हो जाएगा वजी। मृगेंद्र, मृगेंद्र का पर्यायवाची बनेगा आपका शार्दुल। खनक, खनक का पर्यायवाची क्या है? खनक का हो जाएगा चोर। धरती का पर्यायवाची अचला होगा, अचला धरती का पर्यायवाची है। अम्बक लोचन हो जाएगा, अम्बक का लोचन। विद्युत का हो जाएगा विद्युत का, विद्युत का पर्यायवाची दामिनी है। कगार, कगार का पर्यायवाची क्या होगा? कगार का हो जाएगा कुल। गजवदन, गजवदन का पर्यायवाची है गणपति। जानवी, जानवी का पर्यायवाची है सुरसरी। वृंग, वृंग का पर्यायवाची पूछा गया है मधुप हो जाएगा। अंज का पर्यायवाची क्या होगा? अंज का, अंज का पर्यायवाची आपका हो जाएगा आ, काजल। और हाटक का पर्यायवाची होगा सोना, काज हाटक का। आगे देख, धाता, धाता का क्या हो जाएगा? तो धाता का पर्यायवाची बनेगा विष्णु। और सिंह, सिंह का पर्यायवाची हो जाएगा पंचानन। ठीक है, तो टाइप वन का हो गया। आप टाइप टू में देखिए, टाइप टू में दिया है, टाइप टू में कि निम्नलिखित प्रश्न में दिए गए शब्द के पर्यायवाची स्वरूप चार शब्द दिए गए हैं, इनमें से वह शब्द चुनिए जो दिए गए पर्यायवाची नहीं है। पर्यायवाची नहीं है ये ढूंढना है। बिजली का <coughs> पर्यायवाची सिंधुजा नहीं होगा। तीर का तार नहीं होगा, तीर का तार नहीं होगा। कपीश्वर का पर्यायवाची इसमें से जो नहीं है वो है केशव। क्षण प्रभा का पर्यायवाची आपका सुता नहीं होगा। नौका का पर्यायवाची इसमें से निम्नगा नहीं होगा, निम्नगा नौका का नहीं है। रसाल, रसाल का पर्यायवाची इसमें से नहीं है वो है अम्बक। यमुना का पर्यायवाची आपका जानवी नहीं होगा। संपदा, संपदा का पर्यायवाची इसमें से कौन नहीं है? तो अद्री जो है, अद्री ये संपदा का नहीं है। घोड़ा का पर्यायवाची कटक नहीं होगा।
अश्व, हाय और घोटक होगा। उसके बाद है अन्य, अन्य का पर्यायवाची इसमें से नहीं है, वो है आपका सस्य। अन्य का पर्यायवाची नहीं है सस्य। आँख, आँख का पर्यायवाची दृष्टि नहीं होगा। कुबेर का पर्यायवाची गोविंद नहीं होगा कुबेर का। अटवी का पर्यायवाची आपका जो है उद्यान नहीं होगा, विपिन होगा, कांतर होगा, कानून होगा। कलाधर, कलाधर का पर्यायवाची इसमें से आपका कलाकार नहीं होगा। मुनि का पर्यायवाची नहीं होगा, वो है महीप, मुनि का पर्यायवाची नहीं है। विपिन का पर्यायवाची उद्यान नहीं होगा, विपिन का उद्यान नहीं होगा। पक्षी का पर्यायवाची शकुंत नहीं है, अंडज, द्विज और विहग होगा, शकुंत नहीं होगा। नृप, नृप का पर्यायवाची दिया है इसमें से नृप भूपति होगा, नरपति, महीपति, भूतेश नहीं होगा, आंसर सी। हृदय, हृदय का जो पर्यायवाची नहीं है वो हो जाएगा इसमें से बी, मन आपका हृदय का पर्यायवाची नहीं है। सरस्वती का पर्यायवाची नहीं है, शारदा है, बानी है, बीना बानी, कमला है, बानी नहीं होगा, बानी नहीं होगा शारदा सरस्वती का। सेना का पर्यायवाची इसमें से नहीं है, हाटक सेना का नहीं है। जगत का पर्यायवाची अवनी नहीं होगा, अवनी जगत का पर्यायवाची नहीं है। कमल का पर्यायवाची इसमें से नहीं है, वरीद कमल का। भौरा का पर्यायवाची नहीं है, अली भौरा का पर्यायवाची नहीं है। आगे देखते हैं, चांदी का पर्यायवाची नहीं है ये पूछा गया है, तो चांदी का हेम नहीं होगा। ब्रह्मा का आपका मुक्त पुरुष नहीं होगा, ब्रह्मा का मुक्त पुरुष नहीं होगा। पवन का इसमें से नहीं है, पवन का पवन का वात, अनल, समीर, वायु, इसमें से जो है पवन का वात अनल नहीं होगा, अनल नहीं होगा। दीन, दीन किसका पर्यायवाची नहीं है, सॉरी दीन का पर्यायवाची इसमें से पूछा गया नहीं है, वो दीन नहीं होगा, ये गलत लिखा है। ईश्वर का पर्यायवाची नहीं है, देवमा, देवात्मा ईश्वर का नहीं है। पर्वत का पर्यायवाची नहीं है, पयोधर पर्वत का नहीं है। दूध, दूध का पर्यायवाची नीर नहीं है। कांता, कांता का पर्यायवाची कृष्णा नहीं है। ठीक है, ये पर्यायवाची था, फिनिश हो गया। अब हम देखेंगे विलोम शब्द को। विलोम शब्द क्या होता है, जिस विलोम मतलब होता है उल्टा, विलोम मतलब क्या होता है, उल्टा शब्द को हम देखेंगे। तो सबसे पहले अपोजिट शब्द देख लेते हैं। विलोम अथवा विपरीतार्थक शब्द अर्थ की दृष्टि से एक दूसरे के क्या होते हैं, विपरीत होते हैं। इसके लिए यह बात सदैव ध्यान में रखनी चाहिए कि तत्सम शब्द, कौन सा शब्द, तत्सम, तत्, तत्सम शब्द का विलोम सदैव तत्सम, तद्भव का विलोम तद्भव और अंधकार का विलोम प्रकाश, रोशनी नहीं है, है ना। कुछ लोग राजा का विलोम रानी, भाई का विलोम बहन कर देते हैं, ये विलोम शब्द नहीं है। राजा का विलोम रंक होगा, भाई का विलोम, भाई का विलोम शब्द नहीं है, भाई का विलोम शब्द नहीं है। ठीक है, तो ये आपका होता है विलोम शब्द।
उसके बाद है विलोम शब्द बनाने की विधियाँ। सबसे पहला विधि क्या है कि लिंग परिवर्तन के द्वारा, जैसे भाई बहन, राजा रानी, वर वधु, लड़का लड़की, गाय बैल, कुत्ता कुतिया इत्यादि। पहला लिंग परिवर्तन के विधि से कर सकते हैं। दूसरा उसके जाति के अकॉर्डिंग, जैसे कि अधम उधम, अधिकतम न्यूनतम, अनुराग विराग, आजाद गुलाब, आगे पीछे, करवा मीठा इत्यादि। तो ये उसका भिन्न जातीय शब्द के द्वारा हो गया। उपसर्ग की सहायता से, उपसर्ग की सहायता से जैसे ईश्वर अनिश्वर, आस्था अनास्था, स्वस्थ अस्वस्थ, मान अपमान, अल्पायु दीर्घायु, अंतर्द्वंद और बहिर्द्वंद, अंतर्मुखी बहिर्मुखी इत्यादि, ये उपसर्ग की सहायता से हो गया। उसी तरीके से चौथा रूल्स है कि उपसर्ग के समान प्रयुक्त होने वाले शब्दों के परिवर्तन से, उपसर्ग के समान प्रयुक्त होने वाले परिवर्तन से, जैसे गणतंत्र राजतंत्र, अल्पसंख्यक बहुसंख्यक, उत्तरायण दक्षिणायन, एकत्र बहुतंत्र सॉरी एकंत एकतंत्र बहुतंत्र, उदयांचल अस्तांचल, विशालकाय लघुकाय, ये आपका उपसर्ग के समान प्रयुक्त होने वाले शब्दों के परिवर्तन है। और एक है नव समास के पद बनाकर, जैसे नश्वर अनश्वर, आदि अनादि, संभव असंभव, आस्तिक नास्तिक, अनाथ सनाथ, सार्थक निरर्थक। तो ये पांच रूल है आपको विलोम शब्द बनाने का या फिर विपर्यार्थक शब्द बनाने का। अब हम कुछ विलोम शब्द के जो मतलब कुछ विलोम शब्द को हम देखने वाले हैं, फिर इसके एमसीक्यू को देखेंगे। इसमें भी आपको हंड्रेड जो है लमसम एमसीक्यू देखने को मिलेगा। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं अंधकार। अंधकार का विलोम हो जाएगा प्रकाश, ऊंचा का विलोम नीचा होगा, अंधकार का प्रकाश, ऊंचा का नीचा, अच्छा का बुरा, अच्छा का बुरा, एकता का अनेकता, आधुनिक का प्राचीन, एड़ी का चोटी, एड़ी का चोटी, आयात का निर्यात, आयात का निर्यात, कठुआ का मीठा, कर सॉरी कड़वा है, कठुआ नहीं लिखा हुआ, मुझे ये देख के लगा करवा, करवा का मीठा, आकाश का पताल, कठोर का क्या होगा कोमल, कठोर का कोमल, आगे का पीछे, कठिन का सरल, आत्मा अनात्मा, कृतंग कृदंत, कृतज्ञ क्या कृदंत, अग्रज अनुज, अग्रज का अनुज, उपसर्ग का प्रत्यय, उपसर्ग का प्रत्यय, अनुकूल का प्रतिकूल, अनुराग का विराग, अनुराग का विराग, अर्थ का अनर्थ, अमावस्या पूर्णिमा, अमावस्या पूर्णिमा, अपना पराया, अग्नि जल, अधिक कम। उसी तरीके से कठिन का सरल हो जाएगा, कृतज्ञ का कृधन कृतधन्य हो जाएगा, उपसर्ग का प्रत्यय, उदय, उदय का अस्त, उजला का काला, उन्नति का अवनति, उदार अनुदार, उचित अनुचित, उत्तम निम्न या फिर अधम, और एक है उत्थान, उत्थान का हो जाएगा पतन।
अपमान का सम्मान, अपमान का सम्मान, अमृत का विष या फिर गरल, आदर का अनादर, आसान का मुश्किल, आसान मुश्किल, आदि अंत, आशा निराशा, आस्तिक नास्तिक, आज़ादी गुलामी, उधार का नगद, उजाला अंधेरा, कटु मधु, कटु का मधु, कृपण दानी या फिर उदार, कृपण का हो जाएगा दानी या उदार, कायर का निडर, कुटिल का सरल, कुसुम का ब्रज और कंटक, कोप, कोप का कृपा। आगे देखते हैं। आय, आय का हो जाएगा व्यय, आवश्यक या अनावश्यक, इहलोक का परलोक, इच्छा अनिच्छा, झूठ सच, झोपड़ी महल, झोपड़ी का महल, तरुण वृद्ध, तीव्र मंद, क्रोध का अक्रोध, खरीद का बिक्री, गहरा का छिछला या फिर समतल, गहरा का छिछला या समतल, गरम का ठंडा, भारी का हो जाएगा हल्का, भारी का हल्का, भूत का भविष्य या फिर वर्तमान, भोगी का योगी, महान का साधारण या फिर क्षुद्र, महान का साधारण या क्षुद्र। फिर है तुच्छ, तुच्छ का हो जाएगा महान, तेज, तेज का सुस्त या फिर मंद, थोक मतलब थोक का हो जाएगा खुदरा या फिर फूटकर, थोड़ा का बहुत, थोड़ा का बहुत, दूर नज़दीक, धनी का निर्धन, गरीब अमीर, गरीब अमीर, गरल सुधा या फिर अमृत, गिला का सूखा, गिला का सूखा, मालिक नौकर, मानव दानव, माता पिता, माता पिता, मिलन विरह, राम रावण, राजा रंक प्रजा, नवीन का प्राचीन हो जाएगा, न्याय अन्याय, नित्य अनित्य। गुप्त, गुप्त का हो जाएगा, गुप्त का हो जाएगा प्रकट, गुप्त का प्रकट, गुण का अवगुण या फिर दोष, गैर, गैर का श्याम, घर का बाहर, चढ़ाव उतरा उतार, चटकीला फीका, चटकीला का फीका, चोर का साधु, चोर साधु, छा, छा का धूप हो जाएगा, नित्य का अनित्य, निर्दयी सदयी, नुकसान का फायदा, पंडित का मूर्ख, पंडित मूर्ख, प्रशंसा निंदा, प्रसन्न खीन, पाप पुण्य, पाप का पुण्य, प्रेम प्रेम का घृणा, पुरस्कार का दंड, पुरस्कार का दंड, जन्म का मृत्यु या फिर मरण, जय का पराजय, जड़ का चेतन, जड़ चेतन, जल स्थल, ज्येष्ठ कनिष्ठ, ज्येष्ठ का अपोजिट कनिष्ठ है, जारा गर्मी, जीत हार, जीवन मरण, जोर घटाव, पुरुष नारी, प्रारंभ अंत, प्रातः साय, पक्ष विपक्ष, बढ़िया घटिया, बहादुर डरपोक, बाढ़ सूखा, भय का निर्भय, भय का निर्भय, भला का क्या हो जाएगा? बुरा हो जाएगा, भला का बुरा, नया का पुराना, नर का नारी, नर का नारी, नख शिख, नगर ग्राम, नगर का ग्राम, नकली असली, विस्तार संक्षेप, विस्तार तो संक्षेप, विजय का पराजय, विष का अमृत, विधवा साधवा, विशाल लघु, विशाल का लघु हो जाएगा। फिर लघु का गुरु, लाभ हानि, भींगा, भींगा का सूखा, वृद्ध का बालक, वसंत पतझर, वसंत पतझर, स्वामी सेवक, स्वतंत्र परतंत्र, समर्थन विरोध, सपूत कपूत, सब्बल का हो जाएगा दुर्लभ या फिर निर्बल, सब्बल का दुर्लभ या निर्बल। उसके बाद है समर्थन का विरोध, सॉरी सब्बल का दुर्लभ निर्बल हो जाएगा, सच्चा का झूठा, सम्मान का अपमान, अनुरक्ति का विरक्ति। उससे विष, विष का अमृत, विधवा का साधवा, विशाल का लघु, वृष्टि का अनावृष्टि, वृष्टि का अनावृष्टि, शत्रु का मित्र, अच्छा का बुरा। आगे देखते हैं, आगे, आगे का हो जाएगा विज्ञ और प्रज्ञ, अनुलोम का विलोम या फिर प्रतिलोम, अनुलोम का विलोम या प्रतिलोम, अग्नि का जल, अग्नि का जल, अंगीकार का इनकार हो जाएगा, अंगीकार का मतलब होता है स्वीकारना, अंग का अनंग, अचल चल। उसके बाद अर्चन का हो जाएगा वर्जन, अतल का वितल, अति का अल्प, अति का अल्प, अनुराग विराग, दिवा रात्रि, दिवा का उल्टा रात्रि होगा, आकर्षण का विकर्षण, अमर का मार्त्य, अमर का मार्त्य, गुप्त का प्रकट, अमृत का विष, एरी का चोटी, अल्पसंख्यक का बहुसंख्यक। उसके बाद है अर्थ का अनर्थ, अर्थ का अनर्थ, अल्प का बहु। और एक देखिए ये अल्प है ना, अति का भी अल्प भी होता है और अल्प का बहु होता है। अलभ्य, अलभ्य का लभ्य होगा, सृष्टि का प्रलय, संधि का विग्रह, सार्थक निरर्थक, सुबह शाम, सुविधा असुविधा, सुगंध, सुगंध का उल्टा हो जाएगा दुर्गंध, हिंसा का अहिंसा हो जाएगा, शांत, शांत का चंचल होगा, शांति, शांति अशांति या फिर क्रांति, शीतल का उष्ण, सुलभ का दुर्लभ, सौभाग्य का दुर्भाग्य, सर्दी गर्मी, सुख दुख, सुख दुख। उसी तरीके से यहाँ पे लाभ है हानि, हानि लाभ, हानि लाभ, सुंदर असुंदर, सजीव निर्जीव, सस्ता महंगा, सनाथ अनाथ, सफाई गंदगी, स्वर्ग नर्क, स्वर्ग नर्क, स्वदेश प्रदेश या फिर विदेश, स्तुति निंदा, अनेक एक, हानि का लाभ, चिरंतन, चिरंतन का नश्वर, हार का जीत, हर्ष, हर्ष का विषाद, क्षमा का दंड, क्षम्य का अक्षम्य, क्षर का अक्षर, क्षणिक का शाश्वत, क्या होगा शाश्वत, आवक, आवक का जावक, आगत का हो जाएगा अनागत, आतप, आतप का हो जाएगा छाया फिर अनाप, अनातप, अदृत, आदित्य का अनादित्य हो जाएगा, अकेला का साथ हो जाएगा, अगला, अगला का पिछला,
उसके बाद हो जाएगा अनिर्त, अनिर्त का ऋतु या फिर तथ्य हो जाएगा। अनुरक्त, अनुरक्त का होगा विरक्त, अपकार का उपकार, अपकार का उपकार। उसके बाद अनेक, अनेक का एक होगा, अपचय का उपचय, अंडज का पिंडज, असंतुष्ट का संतुष्ट, असंतुष्ट का संतुष्ट, असंतोष का संतोष, आधार, आधार का गिराधार या फिर अनाधार, आधुनिक का प्राचीन, रचना, रचना का ध्वंस, आगामी का वित्त, आगामी का वित्त, आचार का अनाचार। उसके बाद है आत्मा का अनात्मा या फिर परमात्मा, अनात्मा या फिर परमात्मा, आदान का प्रदान, आयात का निर्यात, आकाश का पाताल, आकाश का पाताल, एकत्र का, एकत्र का विकीर्ण हो जाएगा, अंतर्मुखी बहिर्मुखी, अतरंग बहिरंग, अंधकार प्रकाश, अंदर बाहर, अबला सबला, अच्छा अभिमुख का विमुख हो जाएगा, अचेत सचेत, अत्र तत्र, अकाम सकाम, अकाम का सकाम, अतिवृष्टि का अनावृष्टि, अत्यधिक का स्वलम स्वल्प या फिर अत्यल्प हो जाएगा, अथ का इति, अधिकतम का न्यूनतम, अधिकतम का न्यूनतम, अधम, अधम का उत्तम होगा, अंदरूनी का बाहरी हो जाएगा, अंदर का बाहर, रुगन का निरोग, अच्छम का सक्षम, अक्षम का सक्षम, अकाम का सुकाम, अगला का पिछला। उसके बाद है अनभिज्ञ, अनभिज्ञ का अभिज्ञ हो जाएगा, ज्योति का तम और गमन का आगमन हो जाएगा, आगमन। छाया का धूप, प्रारंभिक का अंतिम, आर्थी प्रत्यार्थी, अग्नि का जल, अग्नि का जल, अदोष सदोष, आग पानी, अंध अथ उपारी, अधिकांश अल्पांश, अधिक अल्प, अधिक का अल्प, अपराहन पूर्वाहन, अधिकारी अनाधिकारी, अखाद्य खाद्य, अखाद्य का खाद्य। उसके बाद हो जाएगा अधिकारी का अना अनाधिकारी, अनुनात अनुनातन पुरातन, अचर का चर, अध्य व्यवसाय अनध्य व्यवसाय, अज्ञ का अज्ञ, अज्ञ का जय, अध्याय का अनाध्याय, अध्याय का अनाध्याय, महात्मा का दुरात्मा, तरल का ठोस, उसके तरल का ठोस, रिक्त का पूर्ण, अनय का नय। उसके बाद अंत, अंत का आदि हो जाएगा, अज्ञान का ज्ञान, अज्ञानी का ज्ञानी, अकर्मण्य का कर्मण्य हो जाएगा, अयस का सुयस या फिर यश, अपकीर्ति का सुकृति, अनित्य, अनित्य का नित्य हो जाएगा, अनित्य का नित्य हो जाएगा, अंत, अंत का आदि, अंत का आदि, हस्त का पाद, अपमान का सम्मान, अर्पण का ग्रहण, अर्पण का क्या होगा, ग्रहण होगा, अपेक्षा का उपेक्षा, अपेक्षित उपेक्षित, अकर्मण्य का कर्मण्य, अरुचि का रुचि, अल्पज्ञ का बहुयज्ञ, अलौकिक का लौकिक, अप्रिय का प्रिय, असाधारण साधारण हो जाएगा, असभ्य का सब होगा, अमंगल का मंगल, अशिव का शिव, अशुभ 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 का शुभ हो जाएगा, अमोघ का मोघ होगा।
अल्पायु का दीर्घायु या फिर चिरायु जिसको बोलते हैं, अल्प दीर्घायु या चिरायु भी बोलते हैं। अनिच्छा का इच्छा, अवकाश का अनवकाश, अवकाश का अनवकाश, पूर्ववर्ती का उत्तरवर्ती, अवनी का अंबर, अवरोध का अनवरोध, अश्रु का हर्ष, अस्त का उदय, अस्त का उदय, अवशिष्ट, अविष्ट का अनविष्ट, अनुपस्थित का उपस्थित, अनिच्छा का इच्छा, अनुचित उचित, अनुचित उचित, असमय सुसमय, अवसर का सुअवसर, अनावरण का आवरण, अशिष्ट का शिष्ट, अशिष्टता का शिष्टता, आज्ञा अवाज्ञा, अतिरिक्त अनरिक्त। उसके बाद आ जाता है इधर आकीर्ण, आकीर्ण का विकीर्ण होगा, आकीर्ण का विकीर्ण, अर्जन का अर्चन का वर्जन, अर्पित का गृहीत, अकर्तव्य का कर्तव्य हो जाएगा, अधुनातन का पुरातन, अधुनातन का पुरातन, अपराधी का निर्दोष या फिर निरपराध, अभिमान का निर्भिमान, अप्रत्यक्ष का अप्रत्यक्ष होगा, अपकर्ष, अपकर्ष का प्रकर्ष या फिर उत्कर्ष होगा, अप्रसन्न का प्रसन्न हो जाएगा, आसक्त का अनासक्त हो जाएगा, अभ्यंतर का बाह्य, अभ्यंतर का बाह्य, शोषक का पोषक, आरोह का अवरोह, आर्य, आर्य का अनार्य, आरोही का अवरोही, आगमन का गमन। फिर आगे है आवश्यक या अनावश्यक, आवश्यक का अनावश्यक, आवाहन का विसर्जन, आवृत अनावृत, आध्यात्मिक का अधिभौतिक, आध्यात्मिक का अधिभौतिक, सुख का दुख, मान अपमान, आदर निरादर, अमीर गरीब, मोटा पतला, अपव्यय मितव्यय, अनुर्वरा उर्वरा, अनुर्वरा उर्वरा, अपूर्ण पूर्ण, अधर्म धर्म, आशा निराशा, आज्ञा अवाज्ञा, उचित अनुचित, धर्म अधर्म, न्याय अन्याय। आगे है साफ, साफ का हो जाएगा मैला, साफ का मैला, दैव का दैत्य, पास का दूर, पास का दूर, वीर का कायर, वीर कायर, धनी निर्धन, प्रमुख का समान या फिर गौण होगा, गुरु का चेला, खट्टा का मीठा, क्षणिक का शाश्वत, आस्तिक का नास्तिक, क्रय का विक्रय, हंसना का रोना, हंसना रोना, उठना बैठना, लेन देन, जागना सोना, उचित अनुचित, उचित का अनुचित, उपस्थित अनुपस्थित, विद्वान मूर्ख। आरंभ का हो जाएगा समाप्त, आरंभ का समाप्त, आम का खास, आकुचन परासरण, आकुचन का परासरण, आलस्य का स्फूर्ति, आराम का काम या फिर परिश्रम, विधवा का सधवा, इंसाफ का गैर इंसाफ, इकहरा का दोहरा, ईद ईद का मुहर्रम, हानि का लाभ, नवीन का प्राचीन, आलोक अंधकार, आय आय का व्यय, आमिष का निरामिष हो जाएगा, आस्तिक का नास्तिक, उपयुक्त का अनुपयुक्त, उग्र का सौम्य, उपयोगी अनुपयोगी। बहुत सारा शब्द है जो आप लोग इसमें से जानते होंगे, जो नहीं जानते होंगे ना उसी को आप लोग ध्यान से देखिएगा, रिपीट कीजिएगा, ठीक है।
ईश का अनिशा हो जाएगा, ईश्वर का अनिश्वर या फिर जीव होगा। ईमानदार का बेईमान, उचित का अनुचित, उच्च निम्न, उच्च निम्न, स्वामी सेवक, उत्तीर्ण अनुत्तीर्ण, उत्कृष्ट निकृष्ट, उत्थान पतन। उष्ण का हो जाएगा शीत या फिर शीतल, उगना का डूबना, उगना का डूबना, उदास का प्रसन्न या फिर प्रफुल्ल, उदित, उदित का अस्त, उषा का संध्या, उपजीव्य का उपजीवी, उपकारक का अपकारक, उपकारक अपकारक, उतार चढ़ाव, उदीची प्रतीची। उसके बाद नेक्स्ट आता है उत्साह, उत्साह, उत्साह का निरुत्साह या फिर अनुत्साह हो जाएगा। हर्ष, हर्ष का शोक, उदयांचल का अस्तांचल हो जाएगा, उदयांचल का अस्तांचल, उदात का अनुदात, उदार का अनुदार या फिर संकीर्ण, उदार का अनुदार या फिर संकीर्ण, उद्यम का निरुद्यम, उधार का नगद, उद्दत का विनीत, त्रासदी का कामदी, उपजाऊ का बज्जर, उत्थान का पतन, एकाधिकार का सर्वाधिकार, एकाधिकार का सर्वाधिकार, खेद की प्रसन्नता, ऊंच का हो जाएगा नीच, दंड, दंड का पुरस्कार, उसर का उपजाऊ, उधरमुख का अधोमुख हो जाएगा, तुच्छ का महान, तुच्छ का महान, उन्मीलन का निमीलन होगा, उन्मुख का विमुख, उन्मुख का विन्मुख, उन्मूलन का मूलन, उपकार का अपकार होगा, उपकार का अपकार, उपयोग का दुरुपयोग, उपसर्ग का प्रत्यय, अच्छा बुरा, ऊपर नीचे, प्रशंसा निंदा, दायां सॉरी बायां दायां। ऋण का हो जाएगा उऋण, उऋण, ऋणात्मक धनात्मक, एक का अनेक, एकता अनेकता, एरी चोटी, एमुखी बहुमुखी, ऋण उऋण, क्रय विक्रय, अभिमान नम्रता, अभिमान का क्या हो जाएगा? नम्रता हो जाएगा। रात का दिन, आदत का प्रदत्त, आरूढ़ का अनारूढ़, आरूढ़ का अनारूढ़, आय का व्यय, आयात का निर्यात, असली नकली, असल नकल, आस्था का अनास्था, इष्ट अनिष्ट, आस्था अनास्था, इष्ट और अनिष्ट, इधर उधर, दूषित स्वच्छ, दूषित स्वच्छ, इकट्ठा अलग, इच्छा का हो जाएगा अनिच्छा, इति का अथ हो जाएगा। उसी तरह से उत्तरायण, उत्तरायण का दक्षिणायन होगा, उत्तम का अधम, उपचार का अपचार, उर्वर का उषर और उन्नयन का अवनयन हो जाएगा। ठीक है, चलिए अब एमसीक्यू को देखते हैं एक से संतानवे तक। एक से संतानवे तक आपका जो प्रश्न है इसमें क्या करना है ये देख लीजिए। इसमें आपको क्या करना है, सबका जो है विलोम शब्द चुनना है। यथार्थ का विलोम क्या होगा, यथार्थ का कृत्रिम हो जाएगा, है ना। सटीक विपरीत शब्द का चयन कीजिए। शाश्वत, शाश्वत का विपरीत हो जाएगा क्षणिक। अग्र का विपरीत क्या होगा, अग्र का विपरीत पूछा गया है पार्श्व हो जाएगा। उत्कृष्ट का विपरीत निकृष्ट होगा। आशा का विपरीत निराशा, आशा का निराशा। आरोही का हो जाएगा आपका आरोही का अवरोही। उत्तम का हो जाएगा उत्तम का निकृष्ट, उत्तम का निकृष्ट हो जाएगा।
उसके बाद है सृष्टि, सृष्टि का प्रलय हो जाएगा, सृष्टि का प्रलय। मधुर, मधुर का हो जाएगा आपका कटु। अल्पज्ञ, अल्पज्ञ का होगा सर्वज्ञ। भीषण, भीषण का विलोम शब्द होगा भीषण का हो जाएगा आपका सौम्य। कोप का हो जाएगा कृपा, कोप का कृपा। मानव, मानव का विलोम शब्द होगा, मानव का विलोम शब्द दानव। उत्कर्ष का विलोम होगा अपकर्ष। रंगीन, रंगीन का विलोम शब्द ढूंढना है, रंगीन का विलोम हो जाएगा रंगहीन। तिमिर, तिमिर का विलोम शब्द होगा प्रकाश। अर्चन का हो जाएगा, अर्चन का, अर्चन का विलोम हो जाएगा, अर्चन का विलोम व्यय होगा। उसके बाद है कृतज्ञ, कृतज्ञ का विलोम हो जाएगा कृधंत, क्या होगा? कृत, कृधन्य, ऑप्शन डी। चलिए आग्रह, आग्रह का विलोम क्या होगा? आग्रह का विलोम हो जाएगा आपका दुराग्रह। विरक्त, विरक्त का हो जाएगा अनुरक्त। सज्जन का विलोम हो जाएगा इसमें से दुर्जन। जरा, जरा का विलोम होगा, जरा का विलोम यौवन। स्थूल, स्थूल का विलोम हो जाएगा कृश। छाया का विलोम शब्द होगा छाया का धूल। जर, जर का विलोम शब्द होगा चेतन, जर का चेतन। आधुनिक, आधुनिक का विलोम शब्द हो जाएगा प्राचीन। आगे देखते हैं कृपण, कृपण का विलोम शब्द क्या है? तो वो हो जाएगा स्वार्थी, कृपण का स्वार्थी हो जाएगा। लघिमा, लघिमा का विलोम शब्द होगा गुरुत्व, लघिमा का गुरुत्व हो जाएगा। परोक्ष का हो जाएगा परोक्ष का प्रत्यक्ष। निकृष्ट का उत्कृष्ट, निकृष्ट का उत्कृष्ट। गुप्त का हो जाएगा, गुप्त का आपका हो जाएगा ज्ञात। जंगम का हो जाएगा स्थावर। कल्पना, कल्पना का होगा यथार्थ। उद्धत, उद्धत का होगा नम्र, उद्धत का नम्र। एक देशीय, एक देशीय का सर्वदेशीय हो जाएगा, सर्वदेशीय, एक देशीय का सर्वदेशीय हो जाएगा। पैंतीस का। छत्तीस में है शाश्वत, शाश्वत का हो जाएगा क्षणिक। मौखिक, मौखिक का हो जाएगा पठित। आलोक का विलोम होगा, आलोक का विलोम अंधकार, आलोक का अंधकार होगा। उसके बाद आइए आस्तिक, आस्तिक का हो जाएगा नास्तिक, क्या होगा? आस्तिक का नास्तिक हो जाएगा। आयात का हो जाएगा निर्यात। विस्तार, विस्तार का विलोम बनेगा इसमें से, विस्तार का हो जाएगा सूक्ष्म। विस्तार का संक्षेप होना चाहिए, विस्तार का संक्षेप होना चाहिए, संक्षेप है ना, सी होगा इसका आंसर, सूक्ष्म नहीं होगा। गरिमा, गरिमा का विलोम हो जाएगा लघिमा, क्या होगा? लघिमा। उसके बाद इधर देखिए अनुकूल, अनुकूल का क्या होगा? तो अनुकूल का हो जाएगा प्रतिकूल। उन्नति का हो जाएगा अवनति। साकार का क्या होगा? तो साकार का हो जाएगा आपका निराकार। जर, जर का विलोम बनेगा इसमें से, जर का विलोम है चेतन, जर का चेतन।
उन्मीलन का हो जाएगा, उन्मीलन का हो जाएगा आपका विमीलन। अस्थावर का क्या होगा? अस्थावर का होगा जंगम। अवनति का, अवनति का विलोम शब्द बनेगा उन्नति। सी। सुबोध का विलोम बनेगा कुबोध। गमन, गमन का विलोम है आगमन। भग्न, भग्न का विलोम बनेगा, भग्न का विलोम है नष्ट। शांत, शांत का विलोम क्या होगा? शांत का हो जाएगा आपका विलोम शब्द उद्विग्न, उद्विग्न होगा शांत का। दिवस का विलोम हो जाएगा विभावरी, क्या होगा? विभावरी। निर्मल, नेक्स्ट क्या है पचपन में निर्मल, निर्मल का होगा मलिन, मलिन सी हो जाएगा। नैसर्गिक, नैसर्गिक का हो जाएगा कृत्रिम। रंग, रंग का हो जाएगा आपका धनवान, क्या होगा? धनवान। अंठावन नंबर प्रश्न कह रहा है आपसे कि निकट का क्या होगा? तो निकट का आपका हो जाएगा दूर। शुष्क, शुष्क का आपका विलोम पूछा जा रहा है तो शुष्क का विलोम हो जाएगा सरस, सरस हो जाएगा। साठ में है संक्षेपण, संक्षेपण का विलोम बनेगा विस्तारण। सच का हो जाएगा झूठ। उद्यम का विलोम बनेगा आलस्य। उसके बाद महान, महान का विलोम है इसमें से क्षुद्र, महान का क्षुद्र। धृति, धृति का विलोम क्या बनेगा? तो धृति का विलोम बनेगा अंधकार। सामीस का विलोम, सामीस का हो जाएगा निरामिष। वयम, वयम का विलोम होगा आय। संयोग, संयोग का विलोम हो जाएगा वियोग। रुक्ष, रुक्ष का आपका होगा रुक्ष का विलोम स्निग्ध। राग, राग का विलोम हो जाएगा द्वेष, क्या हो जाएगा? द्वेष। शबल, शबल का विलोम होगा निबल। क्षणिक का हो जाएगा शाश्वत, क्षणिक का शाश्वत। शिष्ट, शिष्ट का विलोम हो जाएगा अशिष्ट, क्या हो जाएगा? अशिष्ट। आगे है अपयस, अपयस का विलोम बनेगा, अपयस का विलोम विरद। अभिमान का विलोम क्या होगा? अभिमान का अभिमान। उसके बाद है श्रेष्ठ, श्रेष्ठ का विलोम बनेगा, श्रेष्ठ का विलोम निकृष्ट। आलोक का अंधकार हो जाएगा, आलोक का अंधकार। प्रशंसनीय, प्रशंसनीय का होगा निंदा, क्या होगा? निंदा। शीघ्रता का हो जाएगा, शीघ्रता का विलोम विलंब। सम्मान का हो जाएगा, सम्मान का विलोम बनेगा अव अपमान। वर्धव्य, वर्धव्य का हो जाएगा, वर्धव्य का आपका यौवन। ज्ञानी, ज्ञानी का हो जाएगा मूर्ख, ज्ञानी का क्या हो जाएगा? मूर्ख हो जाएगा। शांत, शांत का हो जाएगा उद्गिन। प्रधान, प्रधान का होगा गौण। प्रतिक्रिया का होगा प्रक्रिया। इहलोक, इहलोक का विलोम बनेगा इहलोक का प्रलोक। आध्यात्मिक का विलोम बनेगा भौतिक, आध्यात्मिक का भौतिक। अतरंग का हो जाएगा, अतरंग का बहिरंग, डी हो जाएगा।
एंड नेक्स्ट है आपका सहचर। साहचर्य का विलोम क्या होगा? तो साहचर्य का विलोम आप देखेंगे तो हो जाएगा वैमनस्य। आकाश का विलोम होगा पाताल, आकाश का पताल। शुक्ल, शुक्ल पक्ष का विलोम होगा कृष्ण पक्ष। निवृत्ति का होगा आवृत्ति, निवृत्ति का आवृत्ति। शकुन, शकुन का हो जाएगा इसमें से 92 का अपशकुन। रद्द, रंद, रद्द का हो जाएगा आपका स्वीकार। ऋषि का क्या होगा? ऋषि को हो जाएगा संसारी, ऋषि का संसारी। उसके बाद गृहित का हो जाएगा अर्पित, गृह का अर्पित। और नेक्स्ट है आपका बुद्धिमान, बुद्धिमान का क्या होगा? तो बुद्धिमान का हो जाएगा निर्बुद्धि। और सौद्धांतिक, सौद्धांतिक का बनेगा व्यावहारिक। ये एमसीक्यू आपका कंप्लीट हो गया। अब आता है अनेक शब्द के एक शब्द। अनेक शब्द के एक शब्द क्या होता है? देखिए, कम से कम, कम से कम शब्दों में अधिक से अधिक भावों को व्यक्त करना भाषा या फिर वाणी का सर्वश्रेष्ठ गुण माना जाता है, क्योंकि ऐसी भाषा प्रभावशाली होती है और भाषा के सुगठित और संयत रूप का अपना आकर्षण होता है। इसके विपरीत विस्तृत कथन के अंतर्गत भाषा में ढीलापन और बिखराव सा रहता है, जो पाठक या श्रोता के लिए उपाव उबाऊ होता है। जबकि संक्षिप्त, चुस्त और सरगर्भवती भाषा पाठक या श्रोता, पाठक मतलब पढ़ने वाला और श्रोता मतलब सुनने वाला को आकर्षित किया करती है। अतएव कम शब्दों से अधिक अभिव्यक्ति प्रतिभा को प्रतीक मानी जाती है। मतलब कि छोटे से शब्द में बहुत बड़ी बात कह देना, मतलब बहुत सारी चीज़ें कह देना, तो उसे हम कहते हैं कि एक शब्द, मतलब उसे कहते हैं अनेक शब्द के एक शब्द। तो चलिए देखते हैं अनेक शब्द के एक शब्द। जैसे जो पर्दा में रहे, जो पर्दा में रहे उसको क्या कहते हैं? पर्दानसीन। क्या कहते हैं? पर्दानसीन। जो उदार करता, जो उदार करता है, जो उदार करता है उसको उधारक बोलते हैं, उधार करता है उसको उधारक बोलते हैं। जो युग का निर्माता, जो युग का निर्माण करता है, युग निर्माता। जीने की इच्छा रखने वाला, जीने की इच्छा रखने वाला जिजी, जिजीविष कहलाता है। जो युद्ध करने की इच्छा रहता है युयुत्सु कहलाता है, युयुत्सु। नीली है आभा जिसकी, नीलाभ, नीली है आभा जिसकी उसको नीलाभ कहते हैं। बढ़ा चढ़ाकर कही गई बात उसे कहते हैं अत्यति या फिर अत्योक्ति। क्या कहते हैं? अतिशयोक्ति, बढ़ा चढ़ाकर कही गई बात को कहते हैं। जिसका अर्थ न हो उसे निरर्थक कहते हैं, जिसका अर्थ न हो उसे क्या कहते हैं? निरर्थक कहते हैं। जिसमें खूब उपज होती हो, उर्वरक या फिर उपजाऊ। जो कथन पुस्तक के आरंभ में लिखा गया हो उसको प्राक्य कथन कहते हैं। क्या कहते हैं? प्राक्य कथन। जो यान जल में चलता हो, जो यान जल में चलता हो उसको जलायन बोलते हैं, जलयान। जो यान वायु में चलता है उसको वायुयान बोलते हैं। जो सब कुछ जानता हो सर्वज्ञ, जो सब कुछ जानता हो सर्वज्ञ। जो बहुत जानता हो बहुज्ञ।
बीता हुआ अतीत, बीता हुआ अतीत। जो किए गए उपकारों को जानता या फिर मानता हो उसे कृतज्ञ बोलते हैं। क्या कहते हैं? कृतज्ञ। जो किए गए उपकारों को नहीं मानता है उसको कृदंत बोलते हैं। जो नहीं मानेगा कृदंत। नहीं मरने वाला अमर, नहीं मरने वाला अमर। जो किसी की ओर से है प्रतिनिधि, जो किसी की ओर से है वो प्रतिनिधि। गिरा हुआ पतित। जो बहुत बोलता हो वचाल, जो बहुत बोलता हो वचाल। जिसे चार भुजाएं हैं चतुर्भुज, जिसे चार भुजाएं उसे चतुर्भुज कहते हैं। जिसे दस आनन यानी मुख्य है उसे दस आनन, ये जो रावण है। जिसके समान द्वितीय नौ मतलब दूसरा नौ उसे अद्वितीय कहते हैं। जिसके हृदय में दया न हो निर्दय, जिसके हृदय में दया न हो उसे निर्दय। जिसके दो पद यानी पैर हो उसे द्विपद बोलते हैं। जिसका कोई नाथ न हो अनाथ। जिसे ईश्वर या वेद में विश्वास न हो नास्तिक, जिसे ईश्वर और वेद में विश्वास हो उसे आस्तिक बोलते हैं। जिस स्त्री का धव मर गया हो यानी पति मर गया हो विधवा। जिसका जन्म अनु हुआ हो, अनु मतलब पीछे हुआ हो अनुज। यश वाला यशस्वी होगा, तेज वाला तेजस्वी हो जाएगा। कठिनाई से समझने योग्य दुर्बोध, क्या है? कठिनाई से समझने योग्य दुर्बोध। आगे होने वाला भावी और सब कुछ भक्षण करने वाला सर्वभक्षी, सब कुछ भक्षण करने वाला सर्वभक्षी। उसके बाद है जिसकी उपमा न हो उसे अनुपम कहते हैं, जिसकी उपमा न हो अनुपम। जो नहीं हो सकता हो असंभव, जो नहीं हो सकता हो असंभव। जो आमिष यानी मांस नहीं खाता हो निरामिष। जो स्त्री कविता लिखती हो उसे कवित्री कहते हैं। जो शत्रु की हत्या करता हो उसे शत्रु शत्रुधन कहते हैं, शत्रुधन। जो मांस का आहार करता हो मांसाहारी, जो मांस खाता हो मांसाहारी। जो शाक का आहार करता हो शाकाहारी। जो फल खाता हो फलाहारी, क्या कहते हैं? फलाहारी। गृह यानी घर बसाकर रहने वाला गृहस्थ, घर बसाकर रहने वाला को गृहस्थ कहते हैं। जो विज्ञान जानता हो वैज्ञानिक, जो व्याकरण जानता हो व्याकरण व्याकरण। जो अक्षर जानता है साक्षर। जो पहरा देता है प्रहरी, जो पहरा देता है वो प्रहरी। जो स्वार्थ यानी अपनी भलाई चाहता हो स्वार्थी। जो परमार्थ यानी दूसरों की भलाई चाहता हो परमार्थी। आशा से अधिक आशातीत, क्या हो जाएगा? आशातीत। जो जो पर यानी दूसरे के अधीन है उसे पराधीन कहते हैं। जो देखने में प्रिय लगता हो प्रियदर्शनी, जो देखने में प्रिय लगे उसे प्रियदर्शी। बेचने वाला विक्रेता, आकाश को चूमने वाला आकाशचुंबी। वह स्थान जहाँ मुर्दे जलाए जाते हो शमशान कहते हैं। जो लोग में संभव न हो अलौकिक। जो मन को हार ले मनोहर, जो मन को हर ले उसे मनोहर कहते हैं, जो मन को हर ले उसे मनोहर कहते हैं। ग्राम का रहने वाला ग्रामीण, ग्राम में रहने वाला ग्रामीण होगा। नगर का रहने वाला नागरिक या फिर नगर।
नया जन्मा हो नवजात, पुत्र की वधु पुत्र वधु, पुत्र का पुत्र पौत्र। जो धर्म करता हो धर्मात्मा, जो धर्म करता हो धर्मात्मा, जो जन्म से अंधा हो जन्मांध, क्या कहते हैं उसे? जन्मदा जन्मांध। जो नष्ट होने वाला हो नास्वर, जो आसानी से उपलब्ध हो उसे सुलभ कहते हैं। आंखों के सामने प्रत्यक्ष, आंखों से परे परे परोक्ष। अपने परिवार के साथ, अपने परिवार के साथ तो सब परिवार। जो सांप पकड़ता हो सपेरा, यात्रा करने वाला यात्री, जहाँ लोगों का मिलन हो सम्मेलन, जहाँ नदियों का मिला हो संगम। सुख देने वाला सुखद, दुख देने वाला दुखद, जिसका उदर लंबा हो लंबोदर, उदर मतलब पेट होता है। और जिस पुरुष की स्त्री मर गई हो उसे विधुर कहते हैं, और जिसका पति मर गया उसे विधवा। जो पीने योग्य हो पेय, मरण तक आमरण, जन्म भर आजन्म। समान उदर से जन्म लेने वाला सदो सहोदर, क्या बोलते हैं? समान मतलब कि समान पेट से जन्म लेने वाला को कहते हैं सहोदर। कम बोलने वाला मितभाषी, जो अल्प जानता हो अल्पज्ञ, जो बहुत जानता हो बहुज्ञ, जो कुछ नहीं जानता हो अज्ञ, जो शास्त्र जानता हो शास्त्रज्ञ, जो जानने योग्य हो ज्ञातव्य, जो जानने योग्य हो उसे ज्ञातव्य कहते हैं, जो पूछने योग्य हो पृष्ठव्य कहते हैं पृष्ठव्य, जो देखने योग्य हो वो दृष्टव्य या फिर दर्शनीय होता है दर्शनीय, जो सुनने योग्य हो श्रवणीय या फिर श्रोतव्य, जो कहने योग्य हो कथ्य या फिर कथनीय, जो राजनीति जानता हो राजनीतिज्ञ, जो व्याकरण जानता हो व्याकरण, जो संगीत जानता हो संगीतज्ञ, जो विज्ञान जानता हो वैज्ञानिक कहलाता है, जो कला जानता हो कलाविद या फिर कलाकार कहलाता है, जो वेद जानता हो वेदज्ञ या फिर वैदिक, जो बहुत भाषा जानता हो उसे बहुभाषावादी कहते हैं। क्या कहते हैं? बहुभाषाविद, सॉरी बहुभाषीविद भी बोलते हैं, भाषा भी कहीं कहीं लिखा रहता है। उसके बाद है जो भू के गर्भ यानी अंदर की बात को जानता हो उसे भूगर्भ वेत्ता या फिर भूगर्भ शास्त्री भी कहते हैं। जो ईश्वर में विश्वास रखता हो आस्तिक, जो ईश्वर में विश्वास नहीं रखता वो नास्तिक, जो नाचता हो नर्तक या फिर नृत्यकार, जो अभिनय करता हो अभिनेता, पढ़ने योग पठनीय, दर्शन योग दर्शनीय, स्मरण रखने योग यानी याद करने के लिए स्मरणीय हो जाएगा, जो देने योग्य हो दे, जो मोक्ष चाहता हो मुमुक्षु, जिसकी ग्रीवा सुंदर हो सुग्रीव, जो उपकार करता हो उपकारी, जो जानना चाहता हो जानने को इच्छुक हो जिज्ञासु, जो स्त्री के वंशीभूत या स्त्री जैसे स्वभाव का हो सत्रन कहते हैं सत्रन, जो धीरज धारण करता है धीर या फिर धैर्यवान कहलाता है, जो भेदा ना जा सके, जो भेदा ना जा सके उसे अभेद कहते हैं। शिव का उपासक को शैव कहते हैं। अनुचित बात के लिए आग्रह दुराग्रह होता है। जो सब कुछ जानता हो सर्वज्ञ, जो सब कुछ जानता हो सर्वज्ञ, जो पहले कभी नहीं हुआ होगा अभूतपूर्व, जो पहले कभी नहीं सुना गया अश्रुतपूर्व, क्या होगा? अश्रुतपूर्व। जो पहले कभी नहीं देखा गया उसे अदृष्टपूर्व कहते हैं। जो देखा नहीं जा सकता अदृश्य, जो देखा नहीं जा सकता अदृश्य। जो स्मरण करने योग्य स्मरणीय। जो किए हुए उपकार को मानता हो कृतज्ञ। जो मधुर बोलता हो मधुरभाषी। जो अल्प बोलता हो अल्पभाषी। जो नहीं आया हो अनागत। जो कल्पना करे, जो कल्पना से परे हो कल्प, कल्पनातीत। जो प्रवास में रहता हो वो प्रवासी, प्रवास मतलब दूसरे देश। जो आसानी से उपलब्ध हो जाए, जिसे पाना आसान हो उसे सुलभ कहते हैं। जो आसानी से उपलब्ध न हो उसे दुर्लभ कहते हैं, दुर्लभ। जो दूसरे का श्री सौभाग्य देखकर दुखी होता हो उसे परश्रित कातर बोलते हैं, प्रश्री कातर। जो दूसरे की सौभाग्य को देखकर दुखी हो। जो अपने ही अलम्ब यानी सहारे पर रहता हो स्वावलंबी। जो जो द्वारा जो द्वार की रक्षा करता हो द्वारपाल। जो बिना वेतन का काम करता हो अवैतनिक, क्या होगा? अवैतनिक। जो स्त्री अभिनय करती हो अभिनेत्री। जो पुरुष अभिनय करता हो अभिनेता। जो पुरुष अभिनय करता हो अभिनेता। जो वंशावर्त बनाना हो यानी बस में करना कठिन हो दूर, उसको बोलते हैं दुर्धर्ष्य। जो कानों को सुनने में मधुर लगे श्रुति मधुर, क्या होगा? श्रुति मधुर। जो कानों को सुनने में कटु लगे कर्ण कटु। जो इतिहास के पहले का है प्रागैतिहासिक। जो नापा तुला व्यय यानी कि कम खर्च करता हो उसे मितव्ययी मितव्ययी कहते हैं। जो स्त्री प्रिय बोलती हो प्रियबदा प्रियंबदा प्रियंबदा। जो बहुत और व्यर्थ बोलता हो वचाल। जो मित यानी कम बोलता हो मितभाषी। जो जो बार जन्म लेने वाला दो सॉरी दो बार जन्म लेने वाला द्वित, क्या होगा? द्वित। जो मापा न जा सके अप अप अपरिमित। जो मापा न जा सके अपरिमित। जो युक्ति पुनः पुनः कही जाए पुनरुक्त। जो शीघ्र समझ में न आए दुर्बोध। जो इच्छा के अधीन हो इच्छाधीन। जो तीनों गुणों से परे हो अतीत यानी निर्गुण और त्रिगुणातीत। जो पीने योग्य हो पेय, जो पीने योग्य हो पेय। जो खाने योग्य हो खाद्य। जो खाने योग्य नहीं हो उसे अखाद्य बोलते हैं। जो खाने योग्य हो उसे गेय बोलते हैं, गेय। जो एक स्थान से दूसरे स्थान पर बदला गया हो स्थानांतरित। जो सर्वसाधारण जन के लिए हो सार्वजनिक। जो जन जो सर्वसाधारण के लिए हो सर्व सार्वजनिक। जो आया हो आगत। जो लौट गया हो प्रत्यागत। जो सर्वत्र व्याप्त हो यानी कि सर्वव्यापक, सर्वव्यापी और सर्वव्याप्त। जो परिवार के साथ हो सब परिवार। जो भू पर चलने वाला यानी पृथ्वी पर चलने वाला भूचर कहलाता है। जो जल में चलने फिरने वाला है उसे जलचर कहते हैं। जो आकाश में विचरण करता हो नवचर, खेचर या फिर खग कहलाएगा। जो आकाश में विचरण करेगा नवचर, खेचर या खग। जो अपना है आत्मीय, जो अपना है वो आत्मीय। उसके बाद जो किसी के बदल में, जी, जो किसी के बदले होगा, यहाँ पे बदले में बोलता हो या कुछ करता हो वो प्रतिनिधि कहलाता है। जो मरना चाहता है मुमूर्षु, जो पीना चाहता है पिपासु, जो जीना चाहता है जिजुषु, जिजीविषु, जिजीविषु। जो जन्म नहीं लेता हो अजन्मा या फिर अज। जो जन्म नहीं लेती अजा। जो हो सकता है संभव। जो होकर रहेगा या होने वाला है भावी या फिर होनहार, भावी या होनहार। जो अवश्य होने वाला है असंभ, अवश्य भावी। जो नया, जो नया आया हुआ हो नवागत या फिर नवागंतुक। जो इंद्रियों के ज्ञान से परे है उसे गोतीत या फिर इंद्रियाजीत कहते हैं, जो इंद्रियों के ज्ञान से परे हो। जो सब में व्याप्त हो सर्वव्याप्त या फिर सर्वव्यापी। जो सब कुछ में भक्षण करने वाला हो सर्वभक्षी कहलाता है। जो कर्तव्य से च्युत हो गया हो कर्तव्य व्याप्त। जो सब कुछ भक्षण करने वाला हो सर्वभक्षी। जो कर्तव्य से च्युत हो गया हो तो रिपीट हो गया। जो कठिनाई से बचता हो दशापाच, क्या होगा? जो कठिनाई से बचता हो उसे दशापाच्य कहते हैं। जो शोक करने योग्य नहीं हो अशोग्य। जो विष, जो विषयों में आसक्त है विषायक्त। जो वर्णन से परे है वर्णन, वर्णनातीत, क्या हो जाएगा? वर्णनातीत। जो स्त्री सूर्य को भी न देख सके असूर्य स्पर्शा, क्या हो जाएगा? असूर्य मपशा। उसके बाद जो बड़े कष्ट से निवारित किया जा सके दुर्निवार, दुर्निवार। जो दिन में एक बार भोजन करता हो एक आहारी। जो वचन से परे हो उसे वचनातीत कहते हैं, जो वचन से परे हो। जो मुकदमा लड़ता हो मुकदमेबाज। जो अक्षर पढ़ता लिखता हो साक्षर कहलाएगा। जो साक्षर पढ़ना लिखना नहीं जानते हो निरक्षर हो जाएगा। जो सब कुछ सह लेता हो सर्व, सर्व विष्णु, सर्वसह विष्णु हो जाएगा। जो पहले हुआ हो भूतपूर्व। नदी से खींचा जाने वाला प्रदेश नदी मातृक। जो विश्व का हित चाहता हो विश्व हितैषी। जिसकी बहुएं लंबी हो, बहु, बहुएं लंबी हो प्रलम्ब बहु या फिर दीर्घ बहु कहलाएगा। जो आग्रह सत्य के साथ किया जाए सत्याग्रह। निद्रा पर विजय पाने वाला निद्राजयी। जो अंडा से जन्म लेता हो अंडज। जो एक के अतिरिक्त किसी, किसी अन्य का नहीं है अन्नयन। जो दवा के साथ है, जो दवा के साथ है वो सदैव या फिर दयालु होगा। दया, दवा होगा यहाँ पे दया हो जाएगा, दया होगा, दयालु, दवा गलत लिखा हुआ है। जो पुरुष की पत्नी मर चुकी हो विधुर। जो साधा न जा सके या ठीक नहीं किया जा सके असाध्य होगा। जो तुरंत जान जन्मा हो उसे नवजात बोलते हैं। जो रंग या फिर नाटक या अभिमन्य का मंच पे हो रंगमंच कहलाता है। जो वचन से प्रकट करने योग्य न हो उसे कहते हैं अनिर्वचनीय।
जो भू को धारण करता हो भूधर। जो सर्वशक्तिमान हो उसे सर्वशक्तिमान कहते हैं। जो यश से मुक्त हो यशस्वी। जो हमेशा रहने वाला हो शाश्वत। जो बिल्कुल बहरा हो ब्रज बधिर। जो बिल्कुल बहरा हो उसे ब्रज बधिर कहते हैं। जो दूसरे के अधीन हो उसे पराधीन कहते हैं। जो देखने में प्रिय लगता हो सुदर्शन या प्रियदर्शी हो जाएगा। जो देखने में प्रिय लगती है सुदर्शन या प्रियदर्शनी। जो हाथ से मुक्त है मुक्त हस्त। जो हमेशा खड़क हाथ में लिए है खड़क हस्त। जो जन्म से ही अंधा है जन्मांध। जो रथ पर सवार है रथी। जो नष्ट होने वाला है नाश्वर। जो पिंड से जन्म ले हो पिंडज। जो धरती फोड़ कर जन्मता हो उद्भीज हो जाएगा उद्भीज। जो सफ़ेद सॉरी जो श्वेद यानी श्वेद मतलब पसीना से जन्मता हो उसे स्वदेज कहते हैं। जो जरायु यानी कि गर्भ की थैली से जन्म लिया उसे जरायुज कहते हैं। जो स्वयं उत्पन्न हुआ हो उसे कहते हैं स्वयभू स्वयभू। जो चलता नहीं अचल। जो केवल स्वयं का हित चाहता हो उसे स्वार्थी कहते हैं स्वार्थी। जो पराये यानी दूसरे के हित चाहता हो उसे परार्थी या फिर परमार्थी भी कहते हैं। जो इतिहास से संबंध रखता हो ऐतिहासिक कहलाता है। जो बाएं हाथ से हथियार चलाने में दक्ष हो उसे सव्यसाची कहते हैं, सभ्य सव्यसाची। जो जीता न जा सके अजय। जो विलंब से काम करे दीर्घसूत्री। जो युद्ध में स्थिर रहता हो युधिष्ठिर। जो पूरे विश्व का वधु हो विश्ववधु। जो बहुत छोटा नहीं हो नति लघु, क्या कहते हैं नदी लघु। जो बहुत बड़ा नहीं है उसे नति दीर्घ कहते हैं, जो बहुत बड़ा नहीं है। जो नाटक का सूत्र धारण करता हो उसे सूत्रधार कहते हैं। जो पुरुष कविता लिखता है उसे कवि कहते हैं। जो स्त्री कविता लिखती है वो कवित्री कहलाती है। जो कष्ट सहन कर सके कष्ट सहिष्णु, कष्ट सहिष्णु। जो अपनी हत्या करता हो आत्महत्या। जो दूसरे की हत्या करता हो हथियारा। जो उद्धार करता है उद्धारक हो जाएगा। दौड़ने वाला धावक, बोलने वाला वक्ता, बोलने वाला वक्ता कहलाता है। खाली करने वाला रेचक, खाली करने वाला रेचक। पूजा करने वाला पुजारी या फिर पूजक होगा। जो केवल दूध पीता हो दुग्धारी। जो किसी पर अभियोग लाता हो वादी, जो किसी पर अभियोग लाता हो वादी। जो अभियोग का विरोध करता है प्रतिवादी। जो याचना करता हो याचक, जो याचना करता हो याचक। जो समय के अनुकूल न हो और सामयिकी। जो देखने वाला है उसे दर्शक कहते हैं, देखने वाला को दर्शक। जो कभी च्युत न हुआ हो अच्युत। जो स्मृति को मानता हो स्मार्त हो जाएगा, जो स्मृति को मानता हो स्मार्त। जो सहने का शील रखता है सहनशील। जो एक जगह से दूसरे जगह आता जाता हो यायावर या फिर धुमक्कर कहते हैं उसको।
जो एक ही का, जो एक ही का भक्त हो उसे अन्यन भक्त कहते हैं, अन्यन भक्त। जो शरीर से दुर्लभ है छिन्नकाय हो जाएगा, छिन्नकाय। जो शरीर से स्थूल है यानी भारी है, स्थूलकाय। जो पुरुष कायर का कुत्सित है वो का, कापुरुष कहलाता है। जो कायर का कुत्सित है उसे कापुरुष कहते हैं। जो स्त्री अपने पति द्वारा त्यागी गई हो उसे परित्यागी, पति त्यागिता कहते हैं, पति त्यागिता। जो कोई सामान ले जाता हो उसे वाहक कहते हैं। जो सामान ले जाता है उसे वाहक कहते हैं। जो तर्क शास्त्र जानता हो, तर्क शास्त्र, तार्किक या फिर तर्कशास्त्री। जो शिक्षा प्रदान करता है शिक्षक। जो शिक्षा प्राप्त करता है शिक्षार्थी। और जो सबको मान्य है सर्वमान्य। जिसके पास कुछ भी नहीं हो, जिसके पास कुछ भी नहीं हो अकिंचन। जिसके हृदय में दया नहीं है निर्दय। जिसके लोचन यानी आंख सुंदर हो सिलोचना। जिसके कुल का पता न हो अज्ञात कुल। जिसके हाथ में शूल हो शिल पानी या फिर शिव, शिव शिल शूल पानी हो जाएगा, शूल पानी या फिर शिव जिसके हाथ में शूल है। जिसके आने की तिथि मालूम न हो अतिथि। जिसमें शक्ति नहीं है अशक्त। जिसमें सामर्थ्य नहीं है असमर्थ। जिसमें तेज, जिससे में तेज नहीं है वो है निस्तेज। क्या है? निस्तेज। नेक्स्ट है जिसमें प्रतिभा है, प्रतिभा भान हो जाएगा, प्रतिभा प्रतिभावान। जिसमें मल यानी मैल गंदगी न हो निर्मल। जिसमें पाप नहीं है निष्पाप। जिसका जन्म पहले यानी हुआ हो उसे अग्रज कहते हैं और जो बाद में जन्म लिया उसे अनुज कहते हैं। जो सदा अशुभदायक रहता हो सदाशिव कहलाता है। जो मरण की ओर उन्मुख हो मरणोन्मुख, क्या कहलाता है? मरणोन्मुख। जो विकल्प में हो जिसका कोई विकल्प हो, जो विकल्प में हो जिसका कोई विकल्प हो उसे वैकल्पिक कहते हैं। जो इच्छा के अधीन हो ऐच्छिक या फिर इच्छाधीन। जो नृत्य करता हो यानी नाचता हो उसे नर्तक कहते हैं। जो विधि के विरुद्ध हो अवैध या फिर गैरकानूनी। जो इस लोक में संभव नहीं है अलौकिक। जो अनुकरण करने योग्य है अनुकरणीय। जो सबसे सबसे आगे गिन, गिनाने योग्य हो उसे अग्रगण्य कहते हैं। जो धर्माचरण करता हो उसे धर्मात्मा कहते हैं। जहाँ खाना सदैव मुफ्त में दिया जाता है उसे सदावर्त या फिर लंगर कहते हैं, लंगर। जो पंचाल देश की रहने वाला हो उसे पंचाली। जो पुरुष लोहे जैसा मजबूत यानी बलिष्ठ हो उसे लौह पुरुष कहते हैं। जो विषय विचार में आ सकता हो विचारज्ञ में हो जाएगा, विचारगम्य। जो प्रमाण द्वारा सिद्ध न हो सके अप्रमेय होगा। जो प्रमाण द्वारा सिद्ध न हो सके अप्रमेय। जिसके पानी यानी हाथ में बीना हो बीना पानी। जिसके बानी, जिसके पानी में चक्र हो चक्रपाणि। चक्र को धारण करने वाला चक्रधारी। गांडीव यानी धनुष को धारण करने वाला गांडीवधारी। सुदर्शन यानी सुदर्शन का मतलब चक्र धारण करने वाला सुदर्शनधारी। जिसके पार देखा जा सके पारदर्शक। जिसके पार ना देखा जा सके अपारदर्शक। जिसके नख सूप के समान हो शूर्पणखा। जिसके सिर के सिर पर चंद्रमा हो चंद्रशेखर। जिसके दस आनन हो दशानन रावण। जिसके चार पद हो चतुष्पद। जिसके समान दूसरा नहीं हो अद्वितीय या फिर अन्यन हो जाएगा।
अब है एमसीक्यू इसे देख लेते हैं। एमसीक्यू भी 100 प्रश्न है यहाँ पे। दिया है कि जो बात परंपरा से कही सुनी नहीं जा, सॉरी, जो बात परंपरा से कही सुनी जा रही हो के लिए सही शब्द चुने। तो जो बात परंपरा से कही सुनी जा रही है उसके लिए हो जाएगा किदवंती। विदेश से देश में सामान क्रय करना के लिए सही शब्द क्या हो जाएगा? इसके लिए सही शब्द हो जाएगा आयात। देखिए हम बीसी करेंगे, इसमें से ज़्यादा नहीं करेंगे क्योंकि ये प्रैक्टिस वाला है, आप सभी जानते हैं। प्रारंभ से लेकर अंत तक के लिए सभी सही शब्द क्या होगा? तो प्रारंभ से लेकर अंत तक के लिए जो सही शब्द हो जाएगा वो होगा आपका आ, इसमें से अधोपंथ। जिस जमीन में कुछ पैदा न होता हो के लिए सही क्या होगा? जिस जमीन में कुछ पैदा न हो उसे कहते हैं ऊसर। क्या कहते हैं? ऊसर। बाकी पीडीएफ देंगे तो आप लोग बना लीजिएगा वहाँ से, ठीक ना। रंगमंच पर पर्दे के पीछे का स्थान के लिए सही शब्द क्या होगा? तो इसके लिए सही शब्द नेपथ्य हो जाएगा। फेंक कर चलाया जाने वाला हथियार, इसे कहते हैं आपका अस्त्र। क्या कहते हैं? अस्त्र। जिसका मन कहीं और लगा हो, जिसका मन कहीं और लगा हो उसे अन्न, उसे कहते हैं अन्नमनस्क। क्या कहते हैं? अन्नमनस्क। जो आंखों के सामने हो प्रत्यक्ष, जो आंखें के सामने हो प्रत्यक्ष। जिसकी आशा न की गई हो, जिसकी आशा न की गई हो अप्रत्याशित हो जाएगा। जो किए गए उपकारों को मानता हो, जो किए गए उपकार को मानता हो उसे कृतज्ञ कहते हैं। जो अधिक बोलता हो, जो अधिक बोलता है उसे वचाल कहते हैं, वचाल। पुरुष एवं स्त्री का जोड़ा, पुरुष और स्त्री का जोड़ा को कहते हैं दंपत्ति। थोड़ा जानने वाला, थोड़ा जानने वाला अल्पज्ञ। वह स्थान जो पृथ्वी, चंद्रमा, सूर्य आदि लोकों के मध्य हो उसे कहते हैं आपका अंतरिक्ष। क्या कहते हैं? अंतरिक्ष। जिसके पास कुछ न हो, जिसके पास कुछ न हो वो हो जाएगा आपका अकिंचन। मोक्ष की इच्छा रखने वाला, मोक्ष की इच्छा रखने वाला मुमुक्षु। परस्पर एक दूसरे पर आश्रित, परस्पर एक दूसरे पर आश्रित आपका हो जाएगा अन्याश्रित। प्रतीक्षा युक्त प्राप्ति की तीव्र इच्छा, प्रतीक्षा युक्त प्राप्ति की तीव्र इच्छा उसे कहा जाता है उत्कंठा। क्या कहते हैं? उत्कंठा। ये सारे शब्द आपको मिल जाएंगे, अभी हम करवाए हैं उसमें, इसलिए हम बीसी करवाएंगे क्योंकि बार बार वही रिपीट होगा और वीडियो काफ़ी लंबा नहीं करना है क्योंकि परसों जो है आप लोगों का एग्जाम है व्याकरण का, बहुत सारे स्टूडेंट का परसों एग्जाम है तो उनके लिए ये बेस्ट है, ठीक है। बाकी हम वाईटीसी का भी आप लोगों को करवाने वाले हैं, किरण का भी कराने वाले हैं व्याकरण। अपनी बात को विनम्रतापूर्वक कहना, अपनी बात को विनम्रतापूर्वक कहना उसको निवेदन कहते हैं। क्षणिक एवं तीव्र आनंद, क्षणिक एवं तीव्र आनंद के लिए शब्द उपयोग किया गया है आहाद। क्या होगा? आहाद। आगे देख, अब है आपका मुहावरा। क्या आता है? मुहावरा। देखते हैं इसे भी। तो अब हम देखने वाले हैं मुहावरा को। जितने भी मुहावरा है, मुहावरा तो आप लोग जानते ही होंगे, उसे हम देखेंगे। तो सबसे पहले हम मुहावरा में उसकी बेसिक जानकारी को पता करेंगे कि मुहावरा होता क्या है, ठीक है। उसके बाद कुछ इसके एमसीक्यू को देखेंगे।
तो चलिए स्टार्ट करते हैं, ठीक है। पहले स्टार्ट करेंगे, सबसे पहले हम जानते हैं बेसिक। कह रहा है कि मुहावरा, मुहावरा एक ऐसा वाक्यांश है जो अपने समान अर्थ का बोध न कराकर किसी विलक्षण अर्थ को प्रतीत कराता है। क्या करता है? विलक्षण अर्थ को प्रतीत करता है। वाक्यांश शब्द से स्पष्ट है कि मुहावरा संक्षिप्त होता है। मुहावरा क्या होता है? संक्षिप्त होता है, छोटा होता है, परंतु अपने इस संक्षिप्त रूप में ही बड़े विचार या भाव को क्या करता है? प्रभावशाली ढंग से व्यक्त करता है। जैसे आप किसी को कहेंगे कि वो तुम यहाँ से भाग जाओ या फिर तुम भाग जाओ, तो ये थोड़ा सा बड़ा हो जाएगा। नौ दो ग्यारह होना क्या होगा? भाग निकलना, भाग जाना, है ना। दो शब्दों के यहाँ पे इतना छोटा सा मतलब बनता है इसका। अर्थ व्यंजन द्वारा ही जाना जा सकता है, क्योंकि वाक्यांश, क्योंकि इस वाक्यांश का वाच्यार्थ होता है नौ और दो मिलकर ग्यारह होते हैं। यहाँ वाच्यार्थ नहीं ग्रहण किया जाएगा। यहाँ यह भी जान लेना आवश्यक है कि न तो मुहावरे के शब्द स्थान परिवर्तित किया जा सकता है और न ही उसकी किसी शब्द विशेष के स्थान पर उसकी पर्यायवाची शब्द रखा जा सकता है, ठीक है। जैसे आग बबूला होना क्या होता है? गुस्सा होना, है ना, गुस्सा होना। तो उसी तरह से आप कह सकते हैं, देखिए पावक बबला होना, पावक बबला होना कहने से मुहावरा अशुद्ध हो जाएगा, उसकी सौ उसकी सौम्यता नष्ट हो जाएगी। अरबी भाषा, अरबी भाषा का मुहावरा शब्द हिंदी में, अरबी भाषा का मुहावरा हिंदी में और उर्दू का मुहावरा नाम से भी अभिहित किया जा सकता है। इसका अर्थ है अभ्यास या फिर बातचीत। कुछ लोग मुहावरा को राज रा, रोजमर्रा होगा यहाँ पे, रोजमर्रा या फिर वाक्य धारा भी कहते हैं। क्या कहते हैं? वाक्य धारा, राजमर्रा या फिर वाक्य धारा भी कहते हैं। मुहावरे के प्रयोग से भाषा में संजीविता, गतिशीलता, सौंदर्य और ललित्य आ जाता है, ठीक है। <clears throat> अब कुछ मुहावरे की सूची है, इसे जरा देख लीजिए। ठोकर लगना, ठोकर लगना का मतलब होता है हानि उठाना। डकार जाना, डकार जाना का मतलब होता है हड़प लेना। डोरे डालना, प्रेम में फंसना, डोरे डालना, प्रेम में फंसना। अंगूठा दिखाना, मना कर देना। अकल का दुश्मन होना, मूर्ख होना, अकल का दुश्मन, मूर्ख होना। अक्ल सठियाना, बुद्धि भ्रष्ट होना, अकल सठियाना, बुद्धि भ्रष्ट होना। अंगूठे पर रखना, परवाह ना करना। टेढ़ी खीर होना, टेढ़ी खीर होना, कठिन कार्य, है ना, टेढ़ी खीर होना मतलब कठिन कार्य। टांग अड़ाना, दखल देना। टे बोल जाना, टे बोल जाना मतलब मर जाना। टोपी उछालना, बेइज्जती करना। टस से मस ना होना, विचलित ना होना या फिर धृष्ट रहना। ठाकुर सुहाती कहना, क्या है? ठाकुर सुहाती कहना, खुशामद कराना। अंधे की लकड़ी होना, एकमात्र सहारा होना। अंग कहते हैं ना, जिसके घर में एक बेटा होता है तो कहते हैं अंधे की लकड़ी है ये। अंगारे बरसाना यानी कि तीव्र गर्मी पड़ना।
आंखें बिछाना, स्वागत करना या फिर प्रतीक्षा करना। आंखों में धूल झोंकना, धोखा देना। अकल पर पत्थर पड़ना, बुद्धि का कम, बुद्धि का काम न करना, मूर्ख बनना जिसको कहते हैं, वही होता है अकल पर पत्थर पड़ना। आग बबूला होना, अत्यधिक क्रोध करना। आस्तीना का सांप, कपटी मित्र। आरे हाथों लेना, खरी खोटी सुनाना। हाथ पांव फूलना, घबरा जाना। आंखें दिखाना, धमकाना। आटा दाल का भाव मालूम करना, कठिनाई का अनुभव करना। उसके बाद आग में घी डालना, क्रोध को भड़का देना। आसमान टूट पड़ना, अचानक मुसीबत आ जाना। आसमान पर दिमाग होना, अहंकारी होना। आसमान पर दिमाग थोड़ी जाएगा, अहंकारी होना होगा। ईंट का जवाब पत्थर से देना, ईंट का जवाब पत्थर से देना मतलब करारा जवाब देना। ईद का चांद होना, बहुत कम दिखाई देना। ईंट से ईंट बजाना, ध्वस्त कर देना। कलेजे पर पत्थर रखना, दिल मजबूत करना। कलेजे पर सांप लोटना, अंतर्दाह का होना। कलेजा मुंह को आना, घबरा जाना। काठ का उल्लू होना, मूर्ख होना। कान काटना, चतुर होना। कान काटना मतलब चतुर होना। कान खड़े होना मतलब सावधान और सतर्क हो जाना। कान में तेल डालकर बैठना यानी कि सुनी अनसुनी कर देना। कान का कच्चा होना, सुनी बात पर तुरंत विश्वास कर लेना, कान का कच्चा होना कहते हैं। काम तमाम करना, मार डालना। काला अक्षर भैंस बराबर, निरक्षर होना। कुएं में बांस डालना, बहुत खोजबीन करना। कलई खुलना, पोल खोलना। कलेजा फटना, दुख होना। उंगली पर नाचना, पूरी तरह नियंत्रण में रखना। उल्लू सीधा करना, अपना काम बनाना। उल्लू उल्ले छुरे से मुढ़ना, क्या है? उल्ले छुरे से मुढ़ना, ठग लेना। उड़ती चिड़िया के पंख गिनना, अत्यंत चतुर होना। ऊंट के मुंह में जीरा होना, अधिक खुराक वाले को कम देना। एक और एक ग्यारह होना, संगठन से शक्ति बढ़ जाना। एक और एक ग्यारह होना, संगठन से शक्ति बढ़ जाना। एड़ी चोटी का जोर लगाना, बहुत प्रयास करना। एक थैली के चट्टे बट्टे होना। एक थैली के यानी थैली नहीं, थै, थै, यहाँ पे बोला जाता है, हम लोग बोलते हैं थाली, है ना, थैली नहीं बोलते हैं। समान प्रवृत्ति का होना। ओखली में सिर देना, जानबूझकर मुसीबत लेना, मोल लेना। ओखली में सिर देना मतलब जानबूझकर मुसीबत लेना। औधी खोपड़ी का होना, बेवकूफ़ होना। औधी खोपड़ी का होना मतलब बेवकूफ़ होना। कलेजा ठंडा होना, संतुष्ट और शांत होना। कीचड़ उछालना, बदनाम करना। खून खौलाना, क्रोध आना। खून का प्यासा होना, प्राण लेने का तात्पर्य। खाक छानना, भटकाना। खून का घूट घूट पीना, क्रोध को दबाना।
खटाई में पड़ना, व्याधान हो जाना, अपना उल्लू सीधा करना, अपना काम निकाल लेना, अपने पैरों पर खड़ा होना, खुद कमाने लगना या फिर स्वावलंबी होना जिसको बोलते हैं, अपने मियाँ अपने मुँह मियाँ मिट्ठू बनना, अत्यंत प्रशंसा खुद का करना, है ना, खुद की प्रशंसा खुद ही करना, अपने पाँव पर कुल्हाड़ी मारना, अपने ही अहित करना, अपनी खिचड़ी अलग पकाना, सबसे अलग रहना, अपना सा मुँह लेकर रह जाना, लज्जित होना, आँखों का तारा होना, अत्यधिक प्रिय होना, आंखें चुराना, संकोच के कारण सामना करने से हिचकाना हिचकाना, उसके बाद आंखें लाल पीली करना, क्रोध करना, गाल बजाना, डींग हाँकना, गरे मुर्दे उखाड़ना, पुरा पुरानी एवं अप्रिय बातों का स्मरण करना, गूलर का फूल होना, दुर्लभ होना, गांठ बांधना, याद करना। ठीक है, आगे देखते हैं। गले पड़ना मतलब जबरदस्ती संबंध का इच्छु होना, गले पड़ना। गुड़ गोबर कर देना, काम बिगाड़ देना, घाट घाट का पानी पीना, अनुभवी होना, घी के दिए जलाना, प्रसन्न होना, नमक हराम होना, कृधन्य होना, नौ दो ग्यारह होना, भाग जाना, नाक में नकेल पड़ना, उत्तरदायित्व का अनुभव होना, नाक में नकेल पड़ना का अर्थ है। नाक भौं सिकुड़ाना, अप्रसन्नता व्यक्त करना, नाक कटाना, प्रतिष्ठा को धूल में मिला देना, पत्थर की लकीरें होना, अमीट होना मतलब अपने बात पर टिका रहना, पांचों उंगली घी में होना, लाभ ही लाभ होना, पीठ दिखाना, हार जाना, पेट में दाढ़ी का होना, कम उम्र में अधिक जानना, छप्पर फाड़ देना, अन्यास लाभ होना, छठी का दूध याद दिलाना, याद आना, अत्यधिक कठिन या कष्टप्रद होना, छाती पर मूंग दलना, पास रहकर दिल दुखाना, छूमंतर होना, गायब हो जाना, छाती पर सांप लोटना, ईर्ष्या करना, जवान को लगाम देना, सोच समझकर बोलना, जान के लाले पड़ना, प्राण संकट में पड़ना, जी खट्टा होना, मन भीड़ जाना, मन भर जाना, यहाँ पे होगा मन भर जाना, मन फिर सॉरी मन फिर भी मर मन फिर जाना होगा, मन फिर जाना, जी खट्टा होना मतलब मन फिर जाना, जमीन पर पैर न रखना, अहंकार होना, जहर उगलना, बुराई करना, जान पर खेलना, प्राणों की बाजी लगाना, प्राणों की बाजी लगाना, जी का गुबार निकालना, मन के असंतोष को व्यक्त करना, डंके की चोट पर रहना, खुले आम रहना, ढोल की पोल होना, खोखला होना, ढिंढोरा पीटना, सबको बता देना, तलवे चाटना, खुशामद करना, तीन तेरह होना, बिखर जाना, तीन पाँच करना, टाल मटोल करना, मुट्ठी गर्म करना, रिश्वत होना होता है, रिश्वत देना, म्यान से बाहर होना, अत्यधिक क्रोध करना, रंग में भंग पड़ना, आनंद में व्यवधान करना, रंग सियार का होना, कपटी मनुष्य, हाथ का मैल होना, अत्यंत तुच्छ होना, हवाइयाँ उड़ाना, घबरा जाना, तलवार की धार पर चलना, कठिन कार्य करना, तिल का तार करना, छोटी बात को बढ़ा देना, तलवार के घाट उतरना, मार डालना, दांतों तले उंगली दबाना, आश्चर्य करना, दांतों तले उंगली दबाना मतलब आश्चर्य करना, दाल में काला होना, आशंका होना, दाल में काला होना मतलब आशंका होना, दो दो हाथ करना, युद्ध करना या फिर लड़ना, दिन में तारे दिखाना, बुद्धि चकरा जाना, धूप में बाल सफ़ेद होना, अनुभव न होना। उसके बाद है धूल में मिला देना, नष्ट कर देना, धाक जमाना, प्रभावित करना, नाक रगड़ना, विनती करना, नाक रगड़ना, विनती करना, नाक में दम करना, परेशान करना, पानी पानी होना, लज्जित होना, पेंच ढीला होना, कुछ पागल होना, पेंच ढीला मतलब कुछ पागल होना, घाव पर नमक छिड़कना, दुखी व्यक्ति को और दुखी करना, घुटने टेकना, हार मानना, घरों घरों पानी पक पड़ना, लज्जित होना, चांद का टुकड़ा होना, बहुत सुंदर होना, चिकना घड़ा होना, चिकना घड़ा होना, बात का असर न होना, चांदी काटना, अधिक लाभ कमाना, चांदी का जूता मारना, रिश्वत देना, छक्का छुड़ाना, परास्त कर देना, पीठ में छुरा भोंकना, धोखा देना, पाँव बाहर होना, बाहर होना, पाँव बाहर होना मतलब खूब लाभ होना, पांचों उंगली बराबर न होना, एक समान न होना, फूल कर गुफ्फा होना, कुप्पा होना, फूल कर कुप्पा होना मतलब प्रसन्न प्रसन्न होना होगा। फूला ना फूला ना समाना, फूला ना समाना का मतलब अत्यंत प्रसन्न होना, रंगे हाथे पकड़ना, मौके पर पकड़ लेना, लोहे के चने चबाना, कठिन कार्य करना, लीपा पोती करना, छिपाने का प्रयास करना, श्री गणेश करना, प्रारंभ करना, सफ़ेद हाथी बांधना, अलाभकारी अलाभकारी कार्य करना, सफ़ेद हाथी बांधना, सफ़ेद झूठ होना, पूर्णतः असत्य, सिर धुनाना, पश्चाताप करना, सोने की चिड़िया होना, अति समृद्ध होना, सांप छछूंदर की गति होना, कि कर्तव्यमूढ़ होना, क्या है कि कर्तव्य विमूढ़ होना, सिर सिर से कफन बांधा, प्राणों की परवाह ना करना, बंदर धुरकी देना, डराना, बीड़ा उठाना, प्रण करना, बगुला भगत होना, पाखंडी होना, थूक कर चाटना, कही बात से मुड़ जाना, थाली का बैंगन होना, सिद्धांतहीन होना, दांत खट्टे करना, पराजित कर देना, दाल न गलना, काम न बनना। उसके बाद है दांत काटी रोटी होना, गहरी मित्रता, दांत काटी रोटी होना मतलब गहरी मित्रता, दाग लगाना, कलंक लगाना, बाल की खाल निकालना, सूक्ष्म विवेचन करना, सूक्ष्म विवेचन करना, बगले झांकना, निरत, निरुत्तर होना। भीगी बिल्ली बनना, डर जाना। भूत सवार होना, पूरी तरह कार्य में जुट जाना। भैंस के आगे बीन बजाना, प्रभावित न कर पाना। भेड़ चाल होना, बिना विचार की अनु, अनुगामी होना। मुंह में पानी आना, ललचाना। मिली भगत होना, षड्यंत्र में शामिल होना। माथा ठनकना, आशंका होना। मुंह की खाना, पराजित होना। अब कुछ एमसीक्यू है, इसे हम देख लेते हैं, ठीक है। चलिए, छू मंतर हो जाना, छू मंतर हो जाना मतलब क्या होगा? गायब हो जाना। डोरे डालना मुहावरा का क्या अर्थ है? प्रेम में फंसाना। पत्थर की लकीर होना, पत्थर की लकीर होना मतलब कि हो जाएगा इसमें, पत्थर की लकीर होना मतलब अमिट होना। इनमें से किस मुहावरे का अर्थ क्रोध से जुड़ा नहीं है? नाक रगड़ना, आग बगुला होना, खून खौलना, आंख लाल पीली करना। नाक रगड़ना नहीं होगा क्रोध का, खून खौलना, आगे आंख बगुला करना, सभी हो जाएगा आपका गुस्सा वाला। कीचड़ उछालना मुहावरे का अर्थ क्या है? बदनाम करना। कीचड़ उछालना मतलब बदनाम करना। अब है छः से लेके उनहत्तर तक मुहावरे का अर्थ बताइए। माथा ठनकाना, अनिष्ट आशंका होना। माथा ठनकाना मतलब अनिष्ट आशंका होना। लाल पीना होना, क्रोध, क्रोध करना। अंधी खोपड़ी, अंधी खोपड़ी का आपका हो जाएगा मूर्ख। क्या होगा? मूर्ख हो जाएगा अंधी खोपड़ी का। नेक्स्ट है ठिकरा फूटना। ठिकरा फूटना का मतलब होता है किसी के सिर पर झूठा दोष लगाना। कोयले की दलाली में मुंह काला, कोयले की दलाली में मुंह काला मतलब बुरे काम में बुराई मिलना। कपटी मित्र, कपटी मित्र के लिए आपका हो जाएगा आस्तीन का सांप, है ना, आस्तीन का सांप। उल्लू सीधा करना, अपना काम निकालना। खून पानी होना, खून पानी होना का मतलब हो जाएगा ए, कोई असर ना होना। गाल बजाना, गाल बजाना का मतलब होता है डिंग हाँकना। उल्टी गंगा बहाना, उल्टी गंगा मत, मतलब होता है परंपराओं के विपरीत कार्य करना, परंपराओं के विपरीत कार्य करना मतलब उल्टी गंगा। आम के आम गुठली के दाम, आम के आम गुठली के दाम, इसका अर्थ हो जाएगा दोहरा लाभ। आम खाकर गुठली नकली वस्तु देना, नकली वस्तु हो जाएगा। दोहरा लाभ क्या होगा? आम के आम गुठली के दाम, सही सही है, दोहरा लाभ ही होगा। टका सा जवाब देना, टका सा जवाब देना का हो जाएगा आपका साफ इनकार कर देना। कलेजा ठंडा होना, संतोष होना, कलेजा ठंडा होना मतलब संतोष होना। आंखें चार होना, आंखें चार देखा देखी होना। कमर कसना, धृष्ट निश्चय कर लेना। घाट घाट का पानी पीना, घाट घाट का पानी पीना, मारा मारा फिरना। अंगारों पर लोटना, दुख सहना, अंगारों पर लोटना मतलब दुख सहना। बात का धनी, बात का धनी मतलब हो जाएगा वायदे का पक्का।
आंखों का तारा होना, आंखों का तारा होना का अर्थ हो जाएगा प्रिय होना। आंखों का तारा मतलब प्रिय होना। घी में के दिए जलाना, घी का दिए जलाना मतलब हो जाता है इसमें प्रसन्नता व्यक्त करना। छाती पर सांप लोटना, छाती पर सांप लोटना मतलब ईर्ष्या होना। कपटी लोग मित्र के, कपटी लोग मित्र के निर्धन होने पर मन फेर लेते हैं, इसका अर्थ हो जाएगा आंखें बदलना। अपने पिता के प्रति अपशब्द सुनकर कौन ऐसा बेटा होगा जो क्रोध से लाल न हो जाए, इसमें इसका मतलब हो जाएगा आंखों से खून उतर जाना, आंखों से खून उतर जाना। थाली में बैंगन होना, थाली में बैंगन होना होगा जिसका अपना कोई विचार ना हो। गत बनाना, गत बनाना का अर्थ होगा दुर्दशा करना। पासा पलटना, पासा पलटना का हो जाएगा अतिशीघ्र बदनामी होना, पासा पलटना अतिशीघ्र बदनामी होना। नेक्स्ट है गागर का सागर भरना, गागर का सागर भरना मतलब हो जाएगा इसका, इसका हो जाएगा थोड़े शब्द में बड़े भाव का विचार प्रकट करना। और ये प्रश्न आपसे पूछा गया है S D F S O का एग्जाम में। और अभी बहुत सारे क्वेश्चंस ऐसे हैं जो क्वेश्चन एग्जाम में पूछे गए हैं। मुझे तो लगता है ना कि डायरेक्ट क्वेश्चन यहाँ से आ जाते हैं एग्जाम में, इसलिए प्लीज़ आप लोगों से रिक्वेस्ट है ज़रूर इस बुक को आप लोग कंप्लीट कीजिएगा। पाप काटना, पाप काटना का हो जाएगा पीछा छूटना। रोटियां तोड़ना, रोटियां तोड़ना का हो जाएगा रोटियां तोड़ना बिना मेहनत किए परे परे खाना, बिना मेहनत का परे परे खाना। सिट्टी पिट्टी गुम होना, सिट्टी पिट्टी गुम होना का मतलब होगा भय से होश हवारा हवास उड़ जाना, भय से होश हवास उड़ जाना। चलता पुर्जा होना, चलता पुर्जा होना का मतलब हो जाएगा चालाकी से काम लेना। काठ की हड्डी, काठ की हड्डी का मतलब हो जाएगा अस्थायी चीज, अस्थायी चीज। दम खींचना, दम खींचना का मतलब होगा सांस रोकना। दिल पक जाना, दिल पक जाना का हो जाएगा दिल पक जाना का अत्यंत प्रेरित होना। नौ दो ग्यारह होना। रफ्फू चक्कर होना, निशाना बन जाना, निशाना लगाना, तो हाँ रफ्फू चक्कर हो जाना मतलब भाग जाना, ये भी एक मुहावरा ही बन जाता है। ढपोर शंख, ढपोर शंख का मतलब होता है बेवकूफ़। जौहर खुलना, जौहर खुलना भेद का पता लगाना। डोरे, डोरे पर लगाना, डोरे पर लगाना का हो जाएगा सीधी राह पर लगना, सीधी राह पर लगाना। अंगारों पर पैर रखना, अंगारों पर पैर रखना का हो जाएगा जानबूझकर खतरे का काम करना। पौ बारह होना, पौ बारह होना का मतलब हो जाएगा, पौ बारह होना का मतलब इधर दिया हुआ है बहुत लाभ होना, है ना। छक्के छुड़ाना, छक्के छुड़ाना हो जाएगा हारना। गूलर का फूल होना, गूलर का फूल होना मतलब इसका अर्थ बनता है लापता होना।
समुद्र मंथन करना, समुद्र मंथन करना मतलब कि कठोर परिश्रम करना। लूट में चरखा नफा, लूट में चरखा नफा का मतलब हो जाएगा घोर परिश्रम के बाद अल्प लाभ, यानी बहुत मेहनत करने के बाद बहुत कम लाभ होता है। नाक का बाल होना, नाक का बाल मतलब नाक का, नाक का बाल का होना मतलब हो जाएगा अत्यंत प्यारा होना। कलेजे पर सांप लौटना, ईर्ष्या या दुख से मन बेचैन होना, अपने पाप करके पुण्य करने का ढोंग रचना, ढोंग रचना ये हो जाएगा आपका नौ सौ चूहे खाकर बिल्ली हज को चली। ये सब सुनते होंगे आप लोग अगल बगल में। अंग अंग ढीला होना, अंग अंग ढीला होना का मतलब हो जाएगा बहुत थक जाना। अंगारे उगलना, अंगारे उगलने का अर्थ होगा क्रोध में कठोर कठोर वचन कह देना। ईंट से ईंट बजा देना, ईंट से ईंट बचा देना मतलब नष्ट कर देना। कलई खुलना, कलई खुलना का मतलब होगा कलई खुलना का भेद खुल जाना। कान भरना, चुगली करना या चुगली खाना। सीधे मुंह बात ना करना, सीधे मुंह बात ना करना का होगा नाराजगी प्रकट करना। तीर मारना, बड़ा काम करना। छाती पर मूंग दलना, छाती पर मूंग दलना होगा अधिक परेशान करना। मिट्टी पलीद होना, मिट्टी पलीद होना इसका हो जाएगा आपका मिट्टी पलीद होना का अर्थ हो जाएगा मिट्टी पलीद, मिट्टी पलीद का हो जाएगा हालात या इज्जत खराब होना, हालत या इज्जत, हालात नहीं, हालत या इज्जत खराब करना। बंगले झांकना, बगले झांकना का मतलब होता है, बगले झांकना का मतलब उत्तर न दे सकना। पानी पानी होना, लज्जित होना। अंगूठी का नग होना, कीमत का अंदाज़ा लगाना, अंगूठी का नग होना। ऑप्शन नंबर इसका आंसर हो जाएगा चौंसठ का एक, बहुत कीमती होना। ठीक है। कदम लड़खाना, लड़खड़ाना, कदम लड़खड़ाना का मतलब होगा टिक न पाना। दो नाव पर पैर रखना, दो नाव पर पैर रखना मतलब होगा कि दो जगह दो जगह रहना, डूब जाना, दो विरोधों की बात करना गलत। दो नाव पर पैर रखना का सीधा मतलब आप ये समझ रहे हैं कि एक समय दो काम, एक समय में दो काम को करना है ना। चोर पर मोर, चोर पर मोर क्या हो जाएगा? चोर पर मोर का अर्थ हो जाएगा आपका एक दूसरे से ज़्यादा धृत। जी जान पर खेलना, जी जान पर खेलना का अर्थ हो जाएगा आ, सब कुछ बलिदान करना, सब कुछ बलिदान करना। आस्तीना का सांप होना, आस्तीना का सांप होना हो जाएगा विश्वासघाती होना। अब है सत्तर से उनहत्तर में दिया है कि निम्नलिखित प्रश्न में दिए गए वाक्यों में बोल्ड भाग में कुछ ना कुछ त्रुटि है, उसके शुद्ध रूप में नीचे के विकल्प से ज्ञात कीजिए। यदि बोल्ड भाग में कोई गलती न हो तो अपने उत्तर के रूप में डी अर्थात कोई सुधार आवश्यक नहीं है को अंकित करें। चलिए देखते हैं। माली तुरंत पके और मीठे फल वृक्षों से तोड़ लेता है।
इसमें जो त्रुटि है वो दिया है पके और मीठे फल, पके और मीठे फल, पके और मीठे फल, इसमें त्रुटि है। समाज एवं देश के बहुमुखी विकास के लिए तन मन धन से प्रयत्न करना केवल मात्र कागजी योजनाओं से कोई लाभ नहीं होगा। इसमें त्रुटि आपका मिलेगा, इसमें जो त्रुटि दिया हुआ है, दिया हुआ है मात्र कागजी योजनाओं, मात्र कागजी योजनाओं, ये त्रुटि है। बढ़ती महंगाई के कारण देसी घी खरीदने की सार्थकता लोगों में नहीं रह गई। इसमें त्रुटि आपको देखने को मिलेगा, कोई सुधार आवश्यक नहीं है क्योंकि ये बिल्कुल सही है। बैठक कक्ष केवल महिला के उपयोग के लिए है, बैठक कक्ष, इसमें आपका जो त्रुटि है वो है कोई सुधार आवश्यक नहीं है, सभी सही है। सभी घायल भर्ती किए गए तथा ध्यान रखा गया, सभी घायल भर्ती किए गए तथा उसका ध्यान रखा गया, इसमें आपका भी कोई त्रुटि नहीं है, डी होगा आंसर। पचहत्तर में दिया है कि वह वकील हमारा मुकदमा सही ढंग से लड़ने की अपेक्षा हमें खेल खिला रहा है। इसमें जो त्रुटि है वो परेशान कर रहा है, परेशान कर रहा है। जो व्यक्ति गिरगिट गिरगिट की तरह रंग बदलता हो वह किसी का सच्चा मित्र नहीं हो सकता। तो इसका यहाँ पे जो अर्थ बनता है सेवेंटी सिक्स में वो बनता है कि अविश्वसनीय होना, है ना, अविश्वसनीय होना मतलब कभी कुछ बोल रहा है कभी कुछ बोल रहा है, विश्वास नहीं किया जा सकता। जब अपने ऊपर पड़ी तो अद्भुत वीरता का प्रदर्शन करते हुए उसने कालिय दमन कर डाला। तो इसका अर्थ निकल के आता है आपका कि अत्याचारी का विनाश करना, अत्याचारी का विनाश करना। राम अपने पिता की आर्थिक स्थिति से बेपरवाह था, किंतु जब उसे अपने कर्तव्य का बोध हुआ तो उस पर घरों पानी पड़ गया। तो इसका जो निकलेगा बहुत शर्मिंदा होना, क्या हो गया, बहुत शर्मिंदा हो गया। घरों पानी पड़ गया मतलब बहुत शर्मिंदा हो गया। मैंने एक बार उन्हें अपना अतिथि बनाकर टक्कर खाई है, किंतु फिर भी वह गलती मैं नहीं करूँगा। तो इसमें हो जाएगा आपका, इसमें जो निकल के आता है वो आएगा नुकसान उठाना, है ना, नुकसान उठाना। भीष्म प्रतिज्ञा का अर्थ, भीष्म प्रतिज्ञा का अर्थ होगा दिखने मात्र की प्रतिज्ञा, दिखने मात्र की प्रतिज्ञा, सॉरी एक मिनट गलत बोल दिए, धृष्ट, इसका हो जाएगा आपका धृष्ट प्रतिज्ञा, है ना, धृष्ट प्रतिज्ञा। चलिए ये हो गया। अब आप आता है लोकोक्तियाँ। लोकोक्तियाँ एक तरह से मुहावरे की ही तरह होता है, ये भी थोड़ा बहुत का इसमें फ़र्क होता है। लोकोक्तियाँ जिसको गांव वगैरह में कहावत बोलते हैं, कहावत ऐसी कही हुई बात जिसमें जीवन के अनुभवों को संक्षिप्त या विलक्षण ढंग से व्यक्त किया गया हो और वह समय की कसौटी पर खरी उतरती हो। कहावत को सूक्ति, सुभाषित और लोकोक्तियाँ भी कहते हैं। सूक्ति, सुभाषित या लोकोक्तियाँ भी कहते हैं। कहावतें हमारे सांस्कृतिक विरासत है। हमारे जो पूर्वज लोग हैं वो बहुत ज़्यादा कहावत का यूज़ करते थे। आप अगर पहले वाले लोग जो दादाजी लोग होंगे उनसे अगर बात कीजिएगा ज़्यादातर वो कहावत का यूज़ करते हैं। और ये इतिहास में किन्हीं विशिष्ट घटनाओं एवं परिस्थितियों से उपज कर भाषा के माध्यम से देश और काल में दी जाती है।
कहावतें समाज का भाषाई इतिहास होती है, अतएव इनका प्रयोग प्रयोक्ता की संस्कृति एवं ऐतिहासिक सजगता का द्योतक होता है। कहावतें ढली ढलाई वक्रताएं हैं जो अपने स्थिर अर्थ के बावजूद भी वक्ता के मनोभाव को चमक के साथ प्रस्तुत करती है। तो इसे लोकोक्तियाँ कहते हैं और इस प्रकार लोकोक्तियाँ के पीछे कोई घटना या कथा होती है और उसके निकली बात लोगों की जुबान पर चढ़कर कहावत बन जाती है। मुहावरे वाक्यांश होते हैं पर लोकोक्तियाँ वाक्य होती है। मुहावरे और लोकोक्तियाँ में क्या फ़र्क है देख लीजिए। मुहावरा वाक्यांश होता है लेकिन लोकोक्तियाँ वाक्य होता है। मुहावरा समान अर्थ छोड़कर विशेष अर्थ देते हैं लेकिन लोकोक्तियाँ मूल अर्थ संकेतात्मक हो जाता है एवं निष्कर्ष स्वरूप अनुभव में जीवन से जुड़ा अर्थ सामने आता है। ठीक है, तो यही इतना सारा इसमें फ़र्क है। जैसे देखिए, आ बैल मुझे मार, जानबूझकर झगड़ा मोल लेना, आगे नाथ न पीछे पघा, पूर्ण स्वतंत्र होना, अपना हाथ जगन्नाथ, अपना अपना किया हुआ काम लाभदायक होता है। अब पछताए होत क्या जब चिड़िया चुंग गई खेत। इसका मतलब ये हुआ कि पहले सावधानी बरती ही नहीं तो अब पछता के क्या फ़ायदा। आगे कुआं पीछे खाई, मतलब कि सभी ओर से विपत्ति है, अब कहीं भी जाओगे विपत्ति में ही फंसोगे। ऊंची दुकान फीका पकवान, मतलब मात्र का दिखावा। उल्टा चोर कोतवाल को डांटे, जो दोषी होगा वो आप ही के तरफ और भटकेगा, जो खुद दोषी होगा लेकिन वो दोष आप पे लगाएगा। उंगली पकड़ कर पहुंच पक, पहुंचा पकड़ना, मतलब धीरे धीरे साहस बढ़ जाना। अकल बरी या भैंस, मतलब कि शारीरिक शक्ति की तुलना में बौद्धिक शक्ति की श्रेष्ठता होना, अकल बरी या भैंस। आम के आम गुठलियों के दाम, दोहरा लाभ होना। अपने मी अपने मुँह मियाँ मिट्ठू बनना, मतलब आत्म प्रशंसा करना। आंख का अंधा गांठ का पूरा धनी मूर्ख, आंख का अंधा गांठ का पूरा धनी मूर्ख। अंधेरी नगरी चौपट राजा, मूर्ख राजा के राज्य में अन्याय होना। उल्टे बांस बरेली को विपरीत कार्य करना। उत्तर गई लोई क्या करेगा कोई, इज्जत जाने पर भय कैसा, मतलब उतर गई लोई क्या करे कोई, इज्जत जाने पर भय कैसा, मतलब इज्जत जब चली जाती है तो डरना किस बात का। उधो का लेना ना माधो का देना, मतलब ना किसी से कोई संबंध रखना ना रख, मतलब कोई भी संबंध किसी से ना रखना। ऊँट की चोरी निहुरे निहुरे, इसका मतलब होता है बड़ा काम लुक छुप छिप कर नहीं होता है। एक पंथ दो काज, एक काम से एक काम से दोबारा दूसरा काम। एक थैली के चट्टे बट्टे। समान प्रकृति वाले, एक म्यान में दो तलवार, एक स्थान पर दो समान वस्तुएं या व्यक्ति एक साथ नहीं रह सकते। अपनी करनी पार उतरनी, जैसा करना वैसा भरना। अंधा तीतर आधा सॉरी आधा तीतर आधा बटेर, बेतुका मेल, है ना। अधजल गगरी छलकत जाए, मतलब थोड़ी विद्या या थोड़े धन को पाकर वचाल हो जाना। अंधों में काना राजा, अंधों में काना राजा मतलब अज्ञानियों में अल्पज्ञ की मान्यता होना।
अपनी अपनी टफली अपना अपना राग, इसका मतलब होता है वैचारिक भिन्नता होना। एक मछली सौ तालाब को गंदा करती है, इसका मतलब होगा कि एक खराब व्यक्ति सारे समाज को बदनाम कर देता है। एक हाथ से ताली नहीं बजती, झगड़ा दोनों ओर से होता है, इसका अर्थ होता है। एक तो करेला दूजे नाम चढ़ा, सॉरी एक तो करेला दूजे नीम चढ़ा, इसका मतलब होता है दुष्ट व्यक्ति में और भी दुष्टता का समावेश होना। नाम बड़े दर्शन छोटे, यानी कि प्रसिद्ध के अनुरूप गुण न होना। भागते भूत की लंगौटी सही, जो मिल जाए वही काफ़ी है। मान न मान मैं तेरा मेहमान, जबरदस्ती गले पड़ना। सिर मुहारते ही ओले, सिर मुहारते ही ओले पड़े, मतलब कार्य प्रारंभ होते ही विघ्न आना। हाथ कंगन को आरसी क्या, मतलब प्रत्यक्ष को प्रमाण की क्या जरूरत, हाथ कंगन को आरसी क्या। होनहार वीरवान के होत चिकते पात, इसका मतलब होता है जो होनहार व्यक्ति होता है उसका बचपन से ही देख के पता चल जाता है। बंद से अच्छा बदनाम बुरा, यानी बदनामी बुरी चीज है। मन चंगा तो कठौती गंगा, यानी कि शुद्ध मन से भगवान प्राप्त होते हैं। एक अनार सौ बीमार, कम वस्तु चाहने वाले अधिक। एक बूढ़े बैल को कौन बांध भूस दे, मतलब कि अकर्मण्य या फिर यानी वृद्ध कोई कोई नहीं रखना चाहता है ना, मतलब ऐसी चीज़ें कोई नहीं रखना चाहता है। कभी नाव गाड़ी पर कभी गाड़ी नाव पर, मतलब समय पड़ने पर एक दूसरे की मदद करना। खोदा पहाड़ निकला चूहिया, कठिन परिश्रम का तीक्ष्ण परिणाम। खिसियानी बिल्ली खंभा नोचे, अपनी शर्म छिपाने के लिए व्यर्थ का काम करना। खग जाने खग ही की भाषा, मतलब समान प्रवृत्ति वाले लोग एक दूसरे को समझ पाते हैं। गंजेरी यार किसके दम लगा खिसके, मतलब मतलबी यार स्वार्थ साधने के बाद साथ छोड़ देते हैं। गजेरी यार किसके दम लगा के खिसके। नेक्स्ट है गुड़ खाए गुलगुल्ले से परहेज, ढोंग रचना। घर की मुर्गी दाल बराबर, मतलब अपनी वस्तु का कोई महत्व ना देना। घर का भेदी लंका ढावे, मतलब घर का शत्रु अधिक खतरनाक होता है, जैसे रामायण में आपने देखा होगा, है ना। घर राम, अगर घर रामायण में जैसे रावण का घर का अगर उसका खुद का भाई सपोर्ट नहीं करता तो उसकी मृत्यु कभी नहीं होती। घर खीर तो बाहर भी खीर, मतलब अपना घर संपन्न है तो बाहर भी अपना घर अगर संपन्न है तो बाहर आपको सम्मान मिलता है। ओखली में सिर दिया तो मसूलों से क्या डरना, मतलब जब जानबूझकर आप प्राणों को संकट में डाल रहे हैं तो फिर उससे क्या डरना। अंगूर खट्टे हैं, मतलब वस्तु न मिलने पर उसमें दोष निकालना। कहाँ राजा भोज कहाँ गंगू तेली, बेमेल एकीकरण। काला अक्षर भैंस बराबर, यानी कि अनपढ़ आदमी के सामने, मतलब अनपढ़ इसको बोल सकते हैं। कोयले की दलाली में मुंह काला, बुरे काम से बुराई मिलना। काम का ना काज का दुश्मन अनाज का, बिना काम बैठे बैठे खाना। काठ की हड्डियां बार बार नहीं चढ़ती, इसका मतलब हुआ कपटी व्यवहार हमेशा नहीं किया जा सकता।
का बरखा जब कृषि सुखाने, का बरखा जब कृषि सुखाने, मतलब काम बिगड़ने पर सहायता व्यर्थ होती है। चिराग तले अंधेरा, अपना दोष स्वयं दिखाई नहीं देता। चोर की दाढ़ी में तिनका, अपराधी व्यक्ति सदैव संसाकित रहता है। क्या रहता है? संसाकित रहता है। चमड़ी जाए पर दमड़ी न जाए, इसका अर्थ होता है कंजूस होना। नीम हकीम खतरे जान, अल्प ज्ञान खतरनाक होता है, मतलब कम ज्ञान खतरनाक होता है। दूध का दूध पानी का पानी, ठीक ठीक न्याय करना। बंदर क्या जाने अदरक का स्वाद, मतलब गुणहीन को गुण गुण की पहचानता नहीं होती है। पर उपदेश कुशल बहुतेरे, दूसरे की उपदेश देना सरल है। चोर चोर मौसेरे भाई, एक स्वभाव वाले। जल में रहकर मगर से बैर, स्वामी से शत्रुता नहीं करनी चाहिए। जाके पाँव न फटी बिबाई सो, क्या है यहाँ पे देखिए, जाके पाँव न फटी बिबाई सो, सो क जाने पीर पराई, मतलब भुक्त भोगी ही दूसरे का दुख जान पाता है। मतलब जो चीज़ आपके ऊपर बीतती है अगर वो सेम चीज़ सामने वाला पर बीतती है तो आप उस, उसकी दर्द को ज़्यादा फील करते हैं। थोथा चना बाजे घना, मतलब ओछा आदमी अपने महत्व का अधिक प्रदर्शन करता है। उसके बाद है छाती पर मूंग दलना, कोई ऐसा काम होना जिससे आपको वो दूसरे को या फिर दूसरे को कष्ट हो। दाल भात में मूसल चंद, यानी व्यर्थ में दखल देना। धोबी का कुत्ता ना घर का ना घाट का, इसका मतलब हुआ कहीं ना कहीं का ना रहना। नेकी और पूछ पूछ, बिना कहे ही भलाई करना, है ना। अब चलिए अब आपका एमसीक्यू की बारी आती है। इसमें लग, लगभग जो है आपका वही सेवेंटी या एटी जो है एमसीक्यू दिया हुआ है, फटाफट इसे भी कर लेते हैं। नाई की बारात में ठाकुर ही ठाकुर, इसका अर्थ हो जाएगा कि नेता के बिना संगठन। घोड़ा घास से यारी करे तो खाए क्या, घोड़ा घास से खा दोस्ती कर लेगा, मतलब रोजगार में दोस्ती नहीं होती है, है ना। काला अक्षर भैंस बराबर, अर्थ है काला अक्षर भैंस बराबर मतलब निरक्षर होना। कहाँ राजा भोज कहाँ गंगू तेली, इस, इसका सही अर्थ हो जाएगा आपका आसमान व्यक्ति की सॉरी असमान व्यक्ति की तुलना नहीं करनी चाहिए। एक तो करेला उस पर नीम चढ़ा का सही अर्थ क्या होगा? एक तो करेला उस पर मतलब एक तो वो ऑलरेडी क्या था, एक तो वो ऑलरेडी बुरी संगत से था और बुरा बन गया। हथेली पर सरसों नहीं जमती, हथेली पर सरसों नहीं जमती मतलब काम के लिए समय चाहिए, जब चाहो तभी काम नहीं हो। अंधा तीतर सॉरी आधा तीतर आधा बटोर, मुझे अंधा ही पढ़ा जा रहा है बार बार। आधा तीतर आधा बटेर का मतलब होता है दो कामों में एक का भी न होना।
अंधी पीसे कुत्ता खाए, अंधी पीसे कुत्ता खाए, कमाए कोई खाए कोई। घर का जोगी जोगना आन गांव का सिद्ध, इसका अर्थ हो जाएगा घर की ज्ञानी को सम्मान नहीं, घर की ज्ञानी को सम्मान नहीं। तेली का तेल जले मसालची का दिल जले, इसका अर्थ हुआ कि एक को खर्च करते हुए देख दूसरा परेशान होना। पैर फैलाकर सोना, पैर फैलाकर सोना मतलब निश्चिंत होकर सोना। अंधे के हाथ बटेर लगना, अंधे के हाथ बटेर लगना मतलब होता है भाग्य से कोई वस्तु मिल जाना। ढाग के वही तीन पात होना, ढाग के तीन पात होना, इसका अर्थ हो जाता है सदा एक सा। मेढक को जुकाम होना, मेढक को जुकाम होना अनहोनी होना। तबेले की बला बंदर के सिर, तबेली की बला बला बंदर के सिर, किसी अप, का अपराध दूसरे के सिर। कुम्हार अपना ही घड़ा सराहता है, इसका अर्थ होगा कि अपनी बनाई वस्तु सबको अच्छी लगती है। गए थे रोजा छुड़ाने नमाज परी गले, तो इसका अर्थ होगा गए रोजा छुड़ाने नमाज परी गले, इसका अर्थ हो जाएगा आपका कि उपकार करने के बदले में स्वयं दुख भोगना पड़ रहा है। गंगा गए गंगा दास, जुना गए जमुना दास, इसका अर्थ हो जाता है आपका कि जिसका कोई दृष्ट सिद्धांत नहीं होता है। नेक्स्ट, धोबी का कुत्ता घर का ना घाट का, धोबी का कुत्ता ना घर का ना घाट का, इसका सही अर्थ बनेगा कि निकृष्ट व्यक्ति को, को कहीं भी आदर नहीं मिलता। काठ का हड्डी चढ़े न दूजे बार, काठ का हड्डी चढ़े न दूजे बार का अर्थ हो जाएगा कपट का फल अच्छा नहीं होता है। काला अक्षर भैंस बराबर, इसका मतलब होता है अनपढ़ या फिर अशिक्षित व्यक्ति। हंसुए के ब्याह में खुरपी का गीत, हंसुए के ब्याह में खुरपी का गीत, इसका अर्थ हो जाएगा असंगत बातें करना। जाके पाँव न फटे बिबाई सो क्या जाने पीर पराई, इसका मतलब हो जाएगा कि जिसके ऊपर बीतती है वही जानता है। असरफी की लूट और कोयले पर छाप, ये होगा बहुमूल्य वस्तु को नष्ट होने देना और तुच्छ की सुरक्षा करना। असरफी की लूट और कोयले का छाप। जस दुल्हा तस तनी बारात, क्या होगा? जस दुल्हा तस बनी बाराता बाराता, इसका अर्थ हो जाएगा कि संगठन से ही कार्य सिद्ध होता है। अपनी डफली अपना राग, अपनी डफली अपना राग का मतलब होगा अपना अपना दुखरा रोना, अपना दुखरा रोना, ऑप्शन सी हो जाएगा। चार दिन की चांदनी फिर अंधेरी रात, इसका मतलब हुआ थोड़े दिनों का सुख। कोई ईर घाट तो कोई बीर घाट, इसका मतलब ये हुआ कि तालमेल न होना।
भीगी बिल्ली बनना, भीगी बिल्ली का अर्थ हो जाएगा दीनहीन होकर सहम जाना। समुद्र मंथन करना, धृष्ट प्रतिज्ञा करना, कठोर परिश्रम करना, इसका हो जाएगा कठोर परिश्रम करना। विश्वास सबसे बड़ी चीज है, इस कहावत का अर्थ क्या है? विश्वास सबसे बड़ी चीज है, इस कहावत का अर्थ हो जाएगा, इसका अर्थ हो जाएगा मानो तो देव नहीं तो पत्थर। दांत काटी रोटी कहावत का अर्थ है, दांत काटी रोटी का अर्थ होगा घनिष्ठ मित्रता। लोकोक्तियां का अर्थ बताइए। आए थे हरि भजन को ओटन लगे कपास, इसमें हो जाएगा कि तुच्छ कार्य करना। भैंस के आगे बीन बजाए भैंस रही पगुराए, कहावत का अर्थ क्या होगा? इसका अर्थ बनेगा कि भैंस के आगे बीन बजाए भैंस गए पगुराए, मतलब मूर्ख के सामने गुणों का वखान करना। आग लगने पर कुआं खोदना, आग लगने पर कुआं खोदना मतलब ये हुआ कि विपत्ति आ जाने पर उसका निराकरण करना। हथेली पर सरसों नहीं जमती, इसका अर्थ हो जाएगा हथेली पर कि कोई कार्य झटपट नहीं हो सकता। तेल देखो तेल की धार देखो, तेल देखो तेल की धार देखो, इसका अर्थ होगा रुख पहचानना। तन पर नहीं लता पन पान खाए अलबता, क्या होगा? तन पर नहीं लता पान खाए अलबता, इसका अर्थ बनेगा आपका कि झूठा दिखावा करना। गुड़ चखाए गुलगुल्ला से परहेज, गुड़ गुलगुल्ला से परहेज मतलब किसी व्यक्ति से प्यार करके उसके व्यवहार से घृणा करना। नेक्स्ट, कोई ईर घाट तो कोई वीर घाट, ये रिपीटेड हो चुका है। तालमेल ना होना, जहाँ न पहुँचे रवि वहाँ पहुँचे कवि, इसका अर्थ ये होता है कि कवि के लिए कुछ भी आज्ञ अगम्य नहीं है। अपने अपना हाथ जगन्नाथ, इसका अर्थ बनेगा कि अपने सामर्थ्य पर दृष्ट विश्वास करना। फटे में पाँव दफ्तर में नाव, फटे में पाँव दफ्तर में नाव मतलब कि दूसरे के झगड़े में पड़कर गवाही देने की कठिनाई झेलनी पड़ती है। जहाँ न पहुँचे रवि वहाँ पहुँचे कवि, ये भी रिपीटेड है, कवि के लिए कुछ भी अगम्य नहीं है। आसमान से गिरा खजूर में अटका, आसमान से गिरा खजूर में अटका का अर्थ होगा किसी काम के बनने में अनेक बाधाएं उपस्थित हो जाना। दुविधा में दोनों गए माया मिली न राम, इसका अर्थ होगा कि अनिश्चित की स्थिति में व्यक्ति दोनों ओर से हानि उठाता है। अंधा पावे आंखें तो पतियाए, अंधा पावे आंखें तो पतियाए, इसका अर्थ होगा कि अवशिष्ट की प्राप्ति होने पर विश्वास का जमा जमना। उत्तर गई लोई तो क्या करेगा कोई, इसका अर्थ होगा कि बेशरम का कोई कुछ नहीं बिगाड़ सकता। कमावे धोती वाला उड़ावे टोपी वाला, इसका अर्थ होगा कि परिश्रमी लोग कमाते हैं और शौकीन उसे खर्च करते हैं। अरहर की टट्टी गुजराती ताला, अरहर की टट्टी गुजराती ताला का मतलब होगा अनमोल साधन जुटाना। काला अक्षर भैंस बराबर, अनपढ़ होना। एक तवे की रोटी क्या छोटी क्या मोटी, एक तवे की रोटी क्या छोटी क्या मोटी, इसका अर्थ होगा सब लगभग एक समान होना।
चोर की दाढ़ी में तिनका तिनका, चोर की दाढ़ी में तिनका मतलब अपराधी सदा शंका से घिरा रहता है। कहने से कुम्हार गधे पर नहीं चढ़ता, इसका अर्थ होगा कि हठी मनुष्य किसी का कहना नहीं मानता, जिद्दी जिसको बोलते हैं। आँख का अंधा नाम नयन सुख, आँख का अंधा का नाम नयन सुख मतलब गुण के विपरीत नाम। काठ की हड्डी बार बार नहीं चढ़ती, काठ की हड्डी बार बार नहीं चढ़ती मतलब होगा छल कपट का व्यवहार हमेशा नहीं चलता। एक तो चोरी दूसरे सीना चोरी, इसका अर्थ बनेगा अपराधी होकर उल्टे अकड़ दिखाना। ऊंट को निगल लिया और दुम को हिचके, ऊंट को निगल लिया और दुम को हिचके, इसका मतलब ये हुआ कि बड़ी विपत्ति को स्वीकार करना, साधारण बात पर संकोच करना। घड़ी में तोला घड़ी में मासा, घड़ी में तोला घड़ी में मासा का अर्थ होगा घड़ी में तोला घड़ी में मासा, जरा सी बात पर खुश और नाराज होना। का बरखा जब कृषि सुखाने, इसका अर्थ बनता है कि काम बिगड़ने पर सहायता व्यर्थ है। टूट चाप नहीं चुरे रिसाने, जुड़े रिसाने, ये बनता है आपका कि नुकसान हो जाने पर क्रोध करना व्यर्थ होता है। डूबते का तिनके का सहारा, डूबते का तिनके का सहारा मतलब आपत्ति के समय थोड़ा सहायता भी बड़ी होती है। एक तो करेला दूजा नीम चढ़ा, इसमें हो जाएगा कि एक बुराई पर दूसरी बुराई। अपना घर दूर से सूझता है, अपना घर दूर से सूझता है मतलब अपने मतलब की बात कोई नहीं भूलता। कोयले की दलाली में हाथ काला, कोयले की दलाली में हाथ काला मतलब बुरी संगति से बदनामी मिलती है। नई नायन बांस का नहन्ना, नई नायन बांस का नौहन्ना, इसका मतलब बनेगा कि नए शौक को पूरा करने के लिए अजीब काम करना। जर का जोर पूरा है और अब अधूरा है, जर का जोर पूरा है और अब अधूरा है, इसका अर्थ है कि धन में जब धन में सब कार्य सिद्ध करने की शक्ति है। धन। बिल्ली को पहले ही दिन मारना चाहिए, मतलब ये कि भय का शमन शुरू में ही कर लेना चाहिए। एक हाथ से ताली नहीं बजती, यानी एक ओर से झगड़ा नहीं हो सकता। एक अनार सौ बीमार, एक अनार सौ बीमार मतलब इसका अर्थ बनेगा कि किसी वस्तु की पूर्ति कम है लेकिन मांग उसका ज़्यादा है। जल में रहकर मगर से बैर, जल में रहकर मगर से बैर का मतलब कि आश्रयदाता को शत्रु नहीं बनाया जा सकता। भागते भूत की लंगोटी भली, भागते भूत की लंगोटी भली मतलब जो मिल गया वही बहुत है। ये आपका हो गया लोकोक्तियाँ मुहावरा। अब आता है युग शब्द, युग युग्म शब्द एवं अनेकार्थक शब्द, यानी कि जो दो शब्द होते हैं, मान लीजिए जैसे सूत है और सूत, तो ये दोनों सूत लिखने का भी तरीका थोड़ा सा अलग होता है और मतलब भी इसका अलग होता है।
तो कह रहा है कि युग्म शब्द एवं अनेकार्थक शब्द, युग्म शब्द एवं एका-, एकार्थक शब्द में देखेंगे सबसे पहले क्या होता है युग्म शब्द। ये क्या होता है कि हिंदी के अनेक शब्द ऐसे हैं, हिंदी के अनेक शब्द ऐसे होते हैं जिनका उच्चारण प्रायः समान होता है किंतु उसके अर्थ क्या होते हैं, अलग होते हैं। इन्हें हम युग्म शब्द कहते हैं। यहाँ ऐसे युग्म शब्दों की सूची अनेक अर्थ एक साथ ही दी जा रही है, जैसे कि प्रोनाउंसिएशन एक जैसा होगा और उसका अर्थ सेम होगा। ये शब्द आपको यहाँ पे दिया गया है, कुछ हम देख लेते हैं, ठीक है। जैसे देखिए सूत और एक है सूत, तो एक सूत का मतलब, ये सूत का मतलब धागा होगा और ये सूत का मतलब बेटा होगा। सन, सन का मतलब साल होता है और ये सन का मतलब पटुआ होता है। समान, समान के मतलब, समान का मतलब होता है सौ मान, समान का मतलब होता है तरह बराबर, या फिर सामान का मतलब होता है सामग्री, सामान। स्वर मतलब आवाज, स्वर्ण मतलब सोना, शुल्क मतलब फीस या फिर टैक्स, या फिर शुक्ल मतलब शुक्ल मतलब उजला। हरि विष्णु, हरि हरे रंग के। अथक मतलब बिना थके हुए, और अकथ, अकथ मतलब जो कहा ना जा सके। अध्ययन, अध्ययन मतलब पढ़ना और अध्यापन मतलब पढ़ाना। अधम मतलब होता है नीच और अधर्म मतलब होता है पाप, अधर्म मतलब पाप। अली, अली मतलब सखी और अली मतलब भौरा। आवास, आवास मतलब होता है रहने का स्थान और आभास मतलब होता है झलक या फिर संकेत। जगत संसार और एक जगत मतलब होता है कुआं का चबूतरा। नारी स्त्री और नारी नब्ज। निशान झंडा, निशान झंडा और एक निशान मतलब चिन्ह। पानी, पानी का जल और पनी, पनी का मतलब हाथ। प्रणाम का मतलब नमस्कार और प्रमाण, प्रमाण मतलब सबूत। पवन मतलब हवा और पावन मतलब पवित्र। पथ मतलब रास्ता और पथ्य मतलब आहार या फिर रोगी के लिए पंथ, पंथ सुनते होंगे गांव वगैरह में। पौत्र, पौत्र मतलब होता है पोता और पोत मतलब होता है जहाज। प्रण मतलब प्रतिज्ञा और प्राण मतलब जान। वली बलिदान, बलि वीर। आकर, आकर मतलब होता है खान और आकार, आकार मतलब होता है रूप या सूरत। इत्र मतलब सुगंधित चीज और इतर मतलब दूसरा, इतर मतलब दूसरा। उपल, उपल मतलब पत्थर, उत्पल मतलब कमल। उपकार, उपकार का भलाई हो जाएगा और अपकार का बुराई होगा। कुल, कुल का होगा वंश या फिर सब और एक कुल का मतलब होगा किनारा। कंगाल, कंगाल मतलब भिखारी और कंकाल मतलब ठठरी, ठठरी। कर्म मतलब काम, भवन मतलब महल। देखिए कर्म मतलब काम और एक क्रम मतलब होता है सिलसिला। भवन मतलब महन, महल और भुवन मतलब संसार। भारतीय भारत का और भारती मतलब सरस्वती। मूल, मूल मतलब जड़ और मूल्य मतलब कीमत।
मद, मद मतलब आनंद होता है और मध मतलब होता है शराब। मणि, मणि मतलब एक रत्न और मणि मतलब सांप। रंक गरीब और रग रंग वर्ण। रग, रग मतलब नस होता है और राग मतलब लय। कृपन, कृपन मतलब कंजूस, कृपान मतलब कटार। कर मतलब हाथ या फिर टैक्स। और कारा मतलब जेल, कारा मतलब जेल। पवन मतलब हवा, पावन मतलब पवित्र। किला, किला का गढ़ होगा और किला मतलब खुट्टा या फिर गड़ा हुआ होगा। छत्र, क्षत्रिय और छत्र मतलब छाता। छात्र, छात्र मतलब क्षत्रिय संबंधी और ये छात्र मतलब विद्यार्थी होता है। अब है ग्रह, ग्रह में नक्षत्र और गृह मतलब घर। चीर मतलब पुराना और एक चीर मतलब आपका कपड़ा होगा। द्वीप मतलब टापू और द्वीप मतलब हाथी। तरंग मतलब लहर और तुरंग मतलब घोड़ा। लक्ष्य उद्देश्य और लक्ष्य लाख। वसन, वसन कपड़ा होगा। अब व्यसन पूछे तो बुरी आदत। शब मतलब रात, शब मतलब रात और सब, सब मतलब रात और शव, शव पूछे तो लाश। अली मतलब सखी और अली मतलब भौरा। अंश मतलब कंधा, अंश मतलब कंधा और अंश मतलब हिस्सा। अंगना मतलब घर आंगन और अंगना मतलब स्त्री। अन्न मतलब अनाज और अन्य मतलब दूसरा। अनिल मतलब हवा, अनल मतलब आग। अंबु जल और अम्ब माता आम। दार मतलब पत्नी या फिर भार्या। द्वार, द्वार मतलब दरवाजा। उसके बाद है दीन, दीन का होगा दिवस और इस दीन का मतलब होता है गरीब। दाई, दाई मतलब देने वाला या फिर जवाब दे। और एक होता है दाई मतलब नौकरानी। देव, देव मतलब देवता और दैव मतलब भाग्य। द्रव, द्रव का हो जाएगा रस पिघला हुआ और एक द्रव होगा पदार्थ। नीर, नीर मतलब घोंसला या फिर खोता और एक नीर का मतलब होगा पानी। नगर, नगर मतलब शहर और नागर मतलब चतुर व्यक्ति। नशा मतलब मद और निशा मतलब रात। सर, सर तालाब होगा और सर मतलब तीर होगा। तालाबे सौ के साथ अगर सर, सर लिखा हो तो तीर। सूर, सूर मतलब होगा अंधा और एक सूर मतलब हो जाएगा देवता। ठीक है, अब आपका दिया हुआ है यहाँ पे अनेकार्थक शब्द, है ना। जब एक शब्द से अनेक अर्थ निकले, जब एक शब्द से अनेक अर्थ निकले तो उसे अनेकार्थक शब्द कहते हैं। विशेष स्थिति में प्रसंग, पात्र, स्थान इत्यादि के कारण एक ही शब्द के अर्थ बदल जाते हैं, उसे हम अनेकार्थक शब्द कहते हैं। जैसे जलज, जलज का हो जाएगा कमल, मोती और मछली, कमल, मोती, मछली। अज, अज का बकरा, दशरथ का पिता। ईश्वर, परमात्मा, स्वामी। भूत का प्रेत, बीता हुआ कल। पतंग, पतंग का पक्षी, गुंडी, सूर्य।
फल, फल का होगा मेवा, नतीजा। बाल, बाल मतलब बालक या फिर केस। मधु, शहद, मदिरा, बसंत ऋतु। लक्ष्य, लक्ष्य निशाना या फिर उद्देश्य। पयोधर, बादल या फिर स्तन। अर्थ, अर्थ का मतलब मतलब या फिर धन। तात, तात पिता, भ्राता, मित्र। कृष्ण, काला, देवकी का पुत्र। नव, नया और नौ। निशाचर, राक्षस या उल्लू। द्विज, द्विज का हो जाएगा ब्राह्मण, दांत, पक्षी, द्विज का। कर्ण, कान, कुंती का पुत्र। काम, कार, वासना, वासना। ग्रहण, लेना या पकड़ना, ग्रहण मतलब लेना या पकड़ना। धन मतलब घना, घना बादल। वर्ण, वर्ण का हो जाएगा वर्ण का अक्षर, रंग, चार वर्ण ब्राह्मण, जो चार वर्ण वाला ब्राह्मण होता है वो। नेक्स्ट है अक्र, अक्र मतलब आग या सूर्य। काल, काल का हो जाएगा समय या फिर मृत्यु, काल का समय और मृत्यु दोनों होता है। उसी तरीके से अंतर, अंतर का हो जाएगा भेद, भेद या फिर मध्य। जलधर, जलधर का हो जाएगा सागर, बादल। अंबर, अंबर का आकाश, वस्त्र। अर्थ, अर्थ का मतलब या फिर पैसा भी होता है। उत्तर का जवाब या फिर उत्तर दिशा। और, और का दूसरा अधिक। फिर है कल, कल का होगा मशीन, बीता हुआ कल, आने वाला कल। कर, कर का होगा हाथ, टैक्स या फिर किरण, कल का। हरि, हरि मतलब विष्णु, बंदर और सुर, हरि सभी के लिए होगा। सारंग, सारंग सांप, मोर, हरि, हरिन, घोड़ा। हिरन होना चाहिए ना, हरिन लिखा हुआ है। सारंग हरिन भी हो सकता है, मैं भी पता नहीं। गुरु, गुरु का भारी, अध्यापक या फिर श्रेष्ठ, ये भी होगा। उसके बाद है वाम, वाम का बया, स्त्री, उल्टा। वर, वर का दूल्हा या फिर श्रेष्ठ। रस, रस का हो जाएगा स्वाद, आनंद या फिर जल। अरुण का लाल रंग, सूर्य का सारथी अरुण। दंड का डंडा, सजा। दल, समूह या फिर सेना। कनक, सोना, धतुरा, सोना, धतुरा। पत्र, पत्र मतलब चिट्ठी या फिर पता। गुण, रसी, विशेषता। पद, पैर, स्थान, पदवी। अंक का गोद नंबर, गोद नंबर। अंग, अंग का भाग, शरीर का हिस्सा। उसके बाद है नग, नग का होगा पहाड़, सूर्य या फिर रत्न। नग का पहाड़, सूर्य या रत्न। अब यहाँ पे आपका एमसीक्यू आता है, एमसीक्यू दिया हुआ है, इसे एमसीक्यू देख लेते हैं। ज़्यादा प्रश्न नहीं होगा इसमें, लमसम लगता है वही सत्तर के आसपास है। एक से चार शब्द के युग्म अर्थ क्या करना है, देखिए एक से चार शब्द युग्म के सही अर्थ भेद का चयन कीजिए।
सबसे पहले दिया है अंश, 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 इसका सही अर्थ बनेगा अंश का, अंश का मतलब कंधा और अंश का मतलब हिस्सा हो जाएगा। अभय उभय, अभय उभय का निर्भय और दोनों हो जाएगा, निर्भय और दोनों, उभय का दोनों और अभय का निर्भय। अनिल अनल, अनिल अनल का हो जाएगा हवा और आग। अन्य अन्न अन्य, अन्य अन्य, इसका होगा अनाज और दूसरा। हर शब्द का अर्थ क्या होगा? तो हर शब्द का अर्थ शिव होगा। क्या होगा? शिव। सैंधव का सही अर्थ इनमें से छांटिए। तो सैंधव का सही अर्थ हो जाएगा आपका घोड़ा। क्या होगा? घोड़ा। इनमें से सारंग किस अर्थ को व्यक्त नहीं करता है? सारंग बाण को नहीं बताता है, बाण को। सैदव का अर्थ है, सैदव का अर्थ है घोड़ा, सैदव मतलब घोड़ा। नेक्स्ट है नाइन नंबर प्रश्न, मुद्रा शब्द में कौन सा अर्थ इनमें से नहीं है? मुद्रा, क्रोध नहीं होगा मुद्रा। इनमें से कौन सा शब्द हरि का अर्थ नहीं है? तो हरि का अर्थ इसमें से नहीं है भ्रमर। अवधि शब्द का अर्थ है अवध की भाषा। नीचे दिए गए विकल्प में से छेपक, छेपक शब्द का सही तात्पर्य चयन कीजिए। छेपक का, तो छेपक का हो जाएगा किसी ग्रंथ में अन्य व्यक्ति द्वारा जोड़ा गया भाग छेपक कहलाता है। नीचे दिए गए विकल्प में चीवर शब्द का सही तात्पर्य चयन कीजिए। चीवर, चीवर हो जाएगा बौद्ध भिक्षु का वस्त्र, चीवर। नीचे दिए गए एक वाक्य दिया गया है, उसमें एक काला शब्द है, काले छपे शब्द का अर्थ बताओ। वह मनुष्य कृधन्य है, वह मनुष्य कृधन्य है, इसमें हो जाएगा आसान फरमाम, क्या है? आसान फरामोश है। क्या है? आसान फरामोश है। वह मनुष्य कृधन्य मतलब आसान फरामोश है। नीचे दिए गए चार विकल्प में से सही युग्म धर्म का चयन कीजिए। इसमें दिया हुआ है भौरा सखी, अली और अली का भौरा, अली का हो जाएगा भौरा और अली का सखी हो जाएगा। फिजूल खर्ची शब्द का समानार्थी शब्द बताइए। फिजूल का, फिजूल का अपव्यय हो जाएगा। कुंजर का अर्थ होता है, कुंजर का अर्थ होता है हाथी। कुंजर का अर्थ क्या होता है? हाथी होता है। निम्नलिखित शब्द का सही अर्थ पांच वैकल्पिक अर्थ में चुनिए। अनुशीलन, अनुशीलन का हो जाएगा, अनुशीलन का हो जाएगा सतत अभ्यास। निम्नलिखित शब्द का सही अर्थ पांच वैकल्पिक अर्थ में से चुनिए। इसमें सही अर्थ आपका निकलेगा स्वजन, स्वजन हो जाएगा। निम्नलिखित शब्द में पांच अर्थ दिए गए, उस शब्द को चिन्हित कीजिए जो मूल शब्द का अर्थ का बोधक हो। मूल शब्द का तो कंचन हो जाएगा। व्यापक शब्द का समानार्थी क्या होगा? विपुल हो जाएगा व्यापक का समानार्थी विपुल। तुनीर शब्द का समानार्थी तुनीर का, तुमिनीर का समानार्थी निसंग होगा। अनुज्ञा शब्द का समानार्थी हो जाएगा अनुमति, अनुज्ञा का अनुमति। आंदोलन का समानार्थी उद्वेलन होगा, उद्वेलन। अब 25 से 35 में प्रत्येक शब्द में चार वैकल्पिक अर्थ दिए गए हैं, सही उत्तर का चयन करना है।
आज्ञा का क्या होगा? आज्ञा का हो जाएगा आदेश। उपकुल, उपकुल का हो जाएगा, उपकुल का होगा कुल समीप। एहिक, एहिक का हो जाएगा, एहिक का आपका आंसर हो जाएगा इहलोकस्थ, इहलोकस्थ। अलघु, अलघु का होगा दीर्घ। आश्रय का स्वीकरण, स्वीकरण। केतु, केतु का होगा झंडा। पिशुन, पिशुन का होगा चुगलखोर, पिशुन मतलब चुगलखोर। तनु, तनु का क्या होगा? तो तनु का इसमें से जो हो जाएगा थर्टी टू, तनु का ये होगा आपका शरीर। धाता, धाता का बनेगा विष्णु। शारंग, शारंग का हो जाएगा मोर, शारंग का मोर। धरती, धरती का होगा अचला। अब है छत्तीस से सैंतीस शब्द में उपयुक्त अर्थ होगा विस्मित, विस्मित का अर्थ होगा, विस्मित का अर्थ हैरान। और द्रव, द्रव जो है इस द्रव का मतलब होगा द्र आधा व य, इस द्रव का अर्थ हो जाएगा आपका, इस द्रव का अर्थ होगा धन। नेक्स्ट है अड़तीस से इकतालीस में जो दिए गए हैं उसमें समानार्थी शब्द का चयन करना है। इसके लिए चार विकल्प प्रस्तावित हैं, उचित विकल्प का चयन करें जो अंडरलाइन किया है उसका। ईश्वर मानव का सृजन कर, करके वंदनीय हो गया, ईश्वर मानव का सृजन करके वंदनीय हो गया, इसका आपको सही आंसर बताना है। तो इसमें सही आंसर आपका हो जाएगा थर्टी एट का, वो होगा वंदनीय उत्पत्ति हो जाएगा। जीवन के निर्माण में नियति का महत्वपूर्ण स्थान होता है, तो इसमें होगा आंसर आपका भाग्य, नियति मतलब भाग्य। जीवन में उन्नति चाहते हो तो परिश्रम करो, इसमें आपका बनेगा अग्रसर। ज्ञान, ज्ञान का भंडार, भंडार अथा होता है, ज्ञान भंडार होगा यहाँ पे, ज्ञान का भंडार अथा होता है, इसमें हो जाएगा ज्ञान, ज्ञान नहीं होगा ज्ञान होगा। अनुस्वार क्या है? तो अनुस्वार आपका अनुनासिक होगा, क्या होगा? अनुनासिक। तैंतालीस से पैंतालीस शब्दों का सही अर्थ वाले विकल्प का चयन करें। अतिवृष्टि, अतिवृष्टि का सही अर्थ हो जाएगा अत्यधिक वर्षा होना। अनुमति का सही अर्थ है, अनुमति का सही अर्थ होगा किसी कार्य, किसी कार्य की आज्ञा देना। अन्योन्याश्रित, अन्योन्याश्रित का अर्थ होगा एक दूसरे पर आश्रित होना। नेक्स्ट है छियालीस से अड़तालीस किस शब्द का अर्थ अन्य तीन के अर्थ से भिन्न है, यानी कि विषम अर्थ वाले शब्द को छांटना है। मानव, मनुज, अनुज, आदमी, इसमें जो अलग होगा वो अनुज अलग हो जाएगा। बिटप, विपदा, दुम्र, तरु, इसमें से विषम शब्द है आपका विपदा, संकट होता है। समीर, वयार, अनिल, अनल, इसमें से अलग आपका हो जाएगा, इसमें से जो अलग शब्द दिया हुआ है, एक मिनट, इसका जो आ, समीर, वयार, अनिल, अनल, इसमें से जो डिफरेंट है आपका वो हो जाएगा डी, अनल, अनल अलग है। अब है 49 टू 53 प्रश्नों में प्रश्न स्थान पर एक शब्द दिए गए हैं, प्रत्येक प्रश्न के नीचे चार विकल्प दिए गए हैं। उन विकल्पों में से उस विकल्प का चयन करें जो प्रश्न स्थान पर दिए गए शब्द का समानार्थी हो, यानी समानार्थी शब्द आपको बताना है। कुंदन, कुंदन का सही अर्थ यहाँ पे निकल के आता है सोना। मनोज, मनोज का हो जाएगा कामदेव। कर, कर का हो जाएगा हाथ। अरी, अरी का होगा शत्रु। हुतासन, हुतासन का हो जाएगा 53 में हुतासन का डी, अग्नि। अब है चौवन से पचपन में सही अर्थ क्या है? प्रेषण का सही अर्थ, प्रेषण का सही अर्थ है प्रेषित करना या फिर भोजन। उच्च श्रृंखल, उच्च श्रृंखला का सही अर्थ होगा क्रम रहित बंधन न मानने वाला, स्वेच्छाचारी। पचपन से साठ निम्नलिखित पांच प्रश्न में से जो शब्द दिया गया है उसी आशय के शब्द समूह का चयन करें। हिताकांक्षी, हिताकांक्षी का अर्थ होता है आपका भलाई चाहने वाला। वर्ज, वर्ज का सही मतलब निकल के आ गया निषिद्ध। नेक्स्ट है रसास्वादन, रसास्वादन, रसास्वादन में हो जाएगा आपका किसी रस का उपयोग करना, किसी रस का उपयोग करना। रमणीय, रमणीय का हो जाएगा मनोहर। अतुलनीय, अतुलनीय का होगा जिसकी तुलना न हो सके। 61 टू 62 किस शब्द का अर्थ तन्य सॉरी अन्य तीन शब्दों से बिल्कुल भिन्न है। 60 से 61 से 62 में देखना है कि किसका मतलब अलग है। अबला, नारी, महिला, बला, तो इसमें अलग हो जाएगा वला, बला मतलब होता है मुसीबत। गृह, गे, घर, भुवन, इसमें से अलग हो जाएगा आपका भुवन, भुवन अलग हो जाएगा। नेक्स्ट है तिरसठ से सड़सठ में बोल्ड में छपे शब्दों के पर्याय के लिए चार विकल्प दिए गए हैं, उचित विकल्प चुनिए। दूसरे में दोष देखने से अपना अभिमान पुष्ट होता है, इसका सही अर्थ होगा गर्व होता है, है ना। संसार में तरने का एक सुंदर उपाय श्री राम की शरण होता है, इसका सही अर्थ उद्धार होता है कि संसार में उद्धार के लिए एक सुंदर उपाय राम का चरण है। कर्क शावनी से कलह का जन्म होता है, इसका अर्थ बनेगा कि झगड़ा। हवा, हवा एक ऐसा झोंका आया कि शाख शाख चरमरा उठी, इसका मतलब होगा अनिल। घर पर मिट्टी के चूल्हे होते हैं, घर पर मिट्टी के चूल्हे होते हैं, इसमें हो जाएगा मृतिका। नीचे शब्द दिए गए हैं उसमें प्रत्येक के चार वैकल्पिक अर्थ दिए गए हैं, उपयुक्त अर्थ का चयन कीजिए। तन्मय, तन्मय का क्या अर्थ होगा? तो तन्मय का हो जाएगा लवलीन, लवलीन। और मनोज, मनोज का अर्थ हो जाएगा कामदेव। ये भी आपका हो गया। अब आता है अपठित गद्यांश, तो गद्यांश में हम नहीं देखेंगे, बाकी डिफिनीशन कर लेते हैं, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि गद्यांश को पढ़ के आप लोग जो है इजीली इसका क्वेश्चन आंसर आप लोग बना सकते हैं।
गद्यांश यहाँ पे देख सकते हैं, आपको एक छोटा सा गद्यांश दिया रहेगा, इसको पढ़ना रहेगा और इसमें से ही रिलेटेड क्वेश्चन आपको दिया रहेगा, उसको बनाना रहता है। तो गद्यांश क्या होता है इसे हम जानते हैं और उसके क्वेश्चन को स्किप करेंगे क्योंकि ये आपका वहाँ पे अलग स्टोरी दे दिया जाता है। कभी-कभी आपको करंट अफेयर से एक स्टोरी उठा के दे दिया जाता है, तो ये यहाँ से डायरेक्ट नहीं आता है क्वेश्चन, है ना। तो अपकट अपगठित जो सॉरी अपठित है ना, अपठित गद्यांश जो होता है अपठित, और वो हम देख लेते हैं थोड़ा सा, एक तो देख लेते हैं, बाकी आप लोग उसको कर लीजिएगा। तो एग्जाम में आएगा ऐसे प्रश्न तो बहुत ईजी होता है इसको करना, इसमें कोई परेशानी नहीं होती है। सबसे पहले क्या होता है अपठित, देखिए किसी अनुच्छेद, अवतरण या पाठ को पढ़कर परीक्षार्थी ने उसे कितना समझा या जानने के लिए जो परीक्षण किया जाता है उसे हम पाठ बोधन या फिर अपठित गद्यांश कहते हैं। मतलब कोई स्टोरी को आप पढ़ें, उसको आप कितना समझे, है ना, तो उससे समझ के बताने के लिए जो है इसको लाया जाता है। और ऐसे प्रश्न में एक अवतरण होता है, अवतरण के नीचे उससे संबंधित प्रश्न दिए जाते हैं जो कि आपके वस्तु मतलब वस्तु ऑब्जेक्टिव प्रश्न के रूप में होता है। तो ये तो उसकी बेसिक बातें हैं। देखिए पाठ बोधन के लिए समान अनुदेश क्या है ये देख लीजिए। सबसे पहले सर्वप्रथम काम क्या कीजिएगा कि मूल अवतरण को कई बार एकाग्रतापूर्वक पढ़कर उसके मूल भाव को अच्छी तरह से समझ लेना चाहिए। सबसे पहले अगर टाइम है एग्जाम में तो एक काम कीजिए, इसको लास्ट में बनाइए, ठीक है। उस समय में क्या होगा कि उस समय अगर क्योंकि उसकी आराम से बनाना होता है, अगर टाइम है तो आप अच्छे से पढ़ के कीजिए, नहीं तो एक दो बार उसको पढ़िए और क्वेश्चन टिक कर लीजिए, ठीक है। अच्छी तरह समझ लेना चाहिए। दूसरा, अवतरण की मूल भाव, महत्वपूर्ण विचार और विशिष्ट शब्दों को रेखांकित कर लेना चाहिए। इससे सही उत्तर खोजने में क्या होगा, आसानी होगा, यानी सुगम्यता रहेगी। तीसरा, ध्यान रखें कि प्रश्नों के उत्तर मूल अवतरण में ही विद्वान है, अतएव उनके उत्तर अवतरण में ही खोजे जाएं, बाहर नहीं। तो इसका उत्तर आप उसी में खोजेंगे, बाहर से नहीं उत्तर करेंगे, अपने मन से कुछ भी नहीं लिखेंगे। सामान्यतः प्रश्नों के क्रम में ही अवतरण में उनके उत्तर विद्वान रहते हैं, अतः प्रश्नों का क्रम में ही उत्तर खोजना सुविधाजनक होता है। वस्तुनिष्ठ प्रश्नों के लिए चार विकल्प दिए जाते हैं, इनमें एक ही विकल्प सही होगा, शेष विकल्प उसके निकट अथवा भ्रमात्मक जो होते हैं वो मतलब आपको भरमाने के लिए दे दिया जाएगा। प्रत्येक विकल्प पर विचार करके देखें कि उनमें से किसके अर्थ संगति संबंधित प्रश्न के साथ बैठती है। इस प्रकार सही विकल्प ही आपका सही उत्तर होगा। ध्यान रहे कि आपका चयनित उत्तर अवतरण पर ही आधारित होना चाहिए, जो कि हम आपको पीछे भी बताए हैं। नेक्स्ट रूल है कि किसी भी प्रश्न के उत्तर में अपनी ओर से कुछ भी ना जोड़े। शीर्षक सदैव केंद्रीय भाव के आधार पर निर्धारित करना चाहिए। शीर्षक केंद्रीय भाव के आधार पर। शीर्षक यथासंभव सरल, संक्षिप्त और उसके मूल भाव को व्यक्त करने वाला होना चाहिए। जैसे देखेंगे यहाँ पे दिया हुआ है ये आपने पढ़ लिया। एक गद्यांश हम आपको बता देते हैं, ठीक है। इसके लिए सबसे इजी चीज़ ये होगा कि सबसे पहले आप एक बार क्वेश्चन को पढ़ लीजिए कि क्वेश्चन क्या है, शिक्षा का उद्देश्य क्या है, छात्रों को एक सुयोग्य मानव बनाने का दायित्व किसका है, मेरा पेट हाउ में मेरा पेट हाउ मैं न देऊँ काऊ व्यवस्था से आशा ही है, शिक्षकों का जमकर शोषण कहाँ हो रहा है, उपयुक्त गद्यांश का उपयुक्त शीर्षक क्या है। मैंने पहले क्वेश्चन पढ़ लिया, मैं जैसे बनाती हूँ मैं आपको वैसे बता रही हूँ, ठीक है। तो मैंने पहले क्वेश्चन पढ़ा, अब क्या करेंगे, अब हम गद्यांश को पढ़ेंगे। और गद्यांश को पढ़ने टाइम ये चीज़ ध्यान रखेंगे कि जहाँ मुझे आंसर मिलेगा उस आंसर को हम वहीं पर टिक करते जाएंगे, क्वेश्चन बनाते जाएंगे, ठीक ना। इससे ज़्यादा परेशानी भी नहीं होगा। तो चलिए सबसे पहले यहाँ पे देखते हैं, शिक्षा जीवन के लिए अमूल्य औषधि है। शिक्षा जीवन के लिए क्या है, अमूल्य औषधि है। तो थोड़ा छोटा कर दे ताकि यहाँ से आप लोग क्वेश्चन भी देख पाएंगे, नहीं देख पाएंगे, है ना। तो पहला था शिक्षा का उद्देश्य क्या है, उसके बाद है इसमें से शिक्षा जीवन के लिए अमूल्य औषधि है जो उसे विभिन्न विकारों से मुक्त कर स्वस्थ बनाती है। वर्तमान में शिक्षा के समक्ष विभिन्न चुनौतियां आई हैं। छात्र और शिक्षक के संबंध में उनमें से एक, छात्र और शिक्षा के संबंध में परस्पर प्रेम, विश्वास, श्रद्धा और अवलंबित होने चाहिए, लेकिन आज ऐसा कम देखने को मिल रहा है। अधिकांश छात्र बिना परिश्रम ही अच्छी सफलता आकांक्षा रख रहे हैं। यह अनुचित प्रवृत्ति उनमें कैसे पल्लवित हो रही है। शिक्षक से छात्रों में एक आदर्श प्रस्तुत करने की भाषा की जाती है। जिस प्रकार कुम्हार मिट्टी के घड़े को आकार देता है या मूर्तिकार मूर्ति को बनाता है, चित्रकार अपनी तूलिका से चित्रों को रंग भरता है, उसी प्रकार शिक्षक का दायित्व है कि वह अपने श्रेष्ठ आचरण से छात्रों को अनुशासित, कर्तव्यपरायण, उसके बाद मानवीय संवेदनाओं से युक्त बनाने की प्रेरणा करे। एक आंसर आपको यहाँ से मिलेगा, ठीक है, पहले का। वही समाज का दायित्व है कि शिक्षकों शिक्षाओं के शिक्षकों के प्रति शिक्षा की मूलभूत आवश्यकताओं को दृष्टिगत रखते हुए उसे समुचित धन दिया जाना चाहिए। वर्तमान मेरा पेट हाउ में न देऊँ काऊ व्यवस्था में ऐसा नहीं हो रहा है। राजधानीय सेवाओं में भले ही शिक्षक को उचित वेतन मिल रहा है, लेकिन राजधानी नहीं, राजधीनीय है, राजधीनीय राजधीनीय सेवाओं में भले ही शिक्षक को उचित वेतन मिल रहा है, लेकिन निजी क्षेत्र में संचालित स्कूलों में उनका जमकर शोषण हो रहा है। निजी मतलब इन स्कूलों में सरकारी, इन स्कूलों में निम्न वर्ग के शिक्षक शिक्षा नहीं देते वरन मध्यम वर्ग के शिक्षक भी शिक्षा देने को बाध्य हैं। कौड़ियों में शिक्षकों को धन देने वाले शिक्षण संस्थाओं से कैसे आशा की जा सकती है कि उनके शिक्षक छात्रों को हृदय से एकाग्रचित और शिक्षित कर पाएंगे।
नेक्स्ट पॉइंट है कि निजी क्षेत्र में संचालित स्कूलों में शिक्षिकाओं के, शिक्षिकाओं को व्यापक पैमाने पर भर्ती किया जाता है। अधिकांश निजी स्कूलों में संचालक इन शिक्षिकाओं शिक्षिकाओं को 500 से 1000 रुपये पारिश्रमिक देते हैं। इसके साथ साथ उनका शारीरिक और मानसिक शोषण करते हैं। शिक्षा के मंदिर में ऐसा व्यवहार निंदनीय है। अब आपसे पूछा गया है कि शिक्षा का उद्देश्य क्या है? विकार को दूर करना, विवेक जागृत करना, जीविका दिलाना, ये सभी अर्थ होता है शिक्षा का। छात्रों को एक सुयोग्य मानव बनाने का दायित्व किसका है? एक शिक्षक का होता है कि वो छात्रों को एक मतलब सुयोग्य मानव बनाए। मेरा पेट हाउ में मैं न देऊँ काऊ, व्यवस्था का अर्थ हो, इस जो ये आपका सेंटेंस दिया इसका अर्थ होता है स्वार्थी व्यवस्था, सिर्फ अपने हित में सोचना, है ना। शिक्षकों का जमकर शोषण कहाँ हो रहा है? तो निजी क्षेत्र में शिक्षकों का जो है काफ़ी ज़्यादा शोषण हो रहा है, तो ये हो जाएगा। उसके बाद है उपयुक्त गद्यांश का उपयुक्त शीर्षक क्या है? अब आपसे इसमें से शीर्षक पूछा गया है, तो आपको हम यहाँ पढ़े थे कि जो भी उसकी केंद्र माध्यमिका है उसको आप देख के यहाँ पे जो है उसका आप शीर्षक चयन कीजिएगा, ठीक है। तो शिक्षा एवं शिक्षक, शिक्षकों का दायित्व, शिक्षा के समक्ष चुनौतियाँ, शिक्षा की समस्या, इसमें इजीली आप समझ सकते हैं कि शिक्षा के समक्ष चुनौतियाँ इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो ये गद्यांश बनाने का नियम है, बाकी से स्किप करते हैं, ठीक है। अब है कि गद्यांश में एक फिल इन द ब्लैंक्स वाला भी आता है, एक आता है फिल इन द ब्लैंक्स वाला गद्यांश बनाने के लिए आपको दिया जाएगा। उसमें क्या होता है कि गद्यांश दिया रहता है, उसको खाली रहता है जगह, उसमें से आपको भरना रहता है, ठीक है। तो इसे कैसे बनाया जाता है इसे देख लीजिए। विभिन्न प्रतियोगी परीक्षाओं में प्रायः कुछ प्रश्न अनुच्छेद में रिक्त स्थानों की पूर्ति संबंधी होते हैं। इसके लिए एक गद्यांश या अवतरण होता है जिसमें कई वाक्यों में शब्द लुप्त होते हैं, उसके स्थान पर प्रश्न संख्या अंकित होती है। अवतरण के नीचे प्रश्न संख्या के चार चार शब्द विकल्प रूप में दिए जाते हैं। इन विकल्प में से कोई एक शब्द सही उत्तर होता है। परीक्षार्थियों को उपयुक्त विकल्प का चयन करके उसे क्या करना पड़ता है, भरना पड़ता है। चलिए, इस प्रकार के प्रश्न हल करते समय विषय वस्तु, वाक्य रचना, शब्दों का उचित प्रयोग, समुचित शब्दों का अर्थ, भेद, समानार्थी शब्दों के प्रयोग में सतर्कता, शब्दों के विलोम और मुहावरे, कहावतों आदि के ज्ञान उचित विकल्प ढूंढने में सहायक होता है। ये सभी चीज़ जो है आपको डायरेक्ट आंसर दिलाएगा। तो एक से दस तक में एक गद्यांश है, इसे हम पढ़ते हैं और इसे हम भरने की, फिल इन द ब्लैंक्स करने की कोशिश करेंगे, ठीक है। चलिए, दिया है, छोटा करेंगे तब समझ में आएगा। मनुष्य स्वभावतः मनुष्य स्वभावतः एकाकीपन पसंद नहीं करता है। एकाकीपन परिवार अथवा समाज में रहते हुए भी हमें एक ऐसे व्यक्ति की आवश्यकता की अनुभव होती है जिससे हम हृदय की बातें निसंकोच रूप से कह सके।
पारिवारिक मर्यादाओं के कारण ही पारिवारिक सदस्यों के सम्मुख हम अपने, अब अपने अपने के बाद यहाँ पे आप क्या टिक कर सकते हैं, देखिए अपने डैश वास्तविक रूप में नहीं रख पाते हैं। इसका मतलब ये हुआ कि अपने जो मनोभाव होता है, अपना जो मन, मन की बात होती है उसको हम नहीं रख पाते हैं। तो पहला का आंसर तो डी मनोभाव हो गया, नहीं रख पाते हैं। परंतु हृदय तो परंतु हृदय तो हृदय तो अभिव्यक्ति के लिए सदा अकुल रहता है। अभिव्यक्ति के लिए क्या रहता है, अकुल रहता है। हमारा अंतःकरण जिससे डैश नहीं रहता है, हमारा अंतःकरण डैश नहीं रहता है, इसका यहाँ पे क्या होगा, अनुराग, विराग, दुराव या विहुलाव। तो यहाँ पे आपका हो जाएगा दुराव। हमारा जो यहाँ पे तीसरा नंबर है, अंतःकरण हमारा दुराव नहीं रहता है जिसके सम्मुख खुल सकता है, वही हमारा वही हमारा चौथा में क्या होगा, वही हमारा सुहद क्या हो जाएगा, वही हमारा सुहद, फोर्थ यहाँ पे दो देख दीजिए, सुहद है। ऐसे मित्र प्रयत्नपूर्व बनाए नहीं जाते, ऐसे मित्र क्या होता है, प्रयत्नपूर्ण नहीं बनाए जाते, डैश ही मिल जाते हैं अपने आप या फिर स्वतः मिल जाते हैं। यहाँ पे ऑप्शन देखते हैं, सयास, अनायास, बहु प्रयास या फिर विप्रयास। तो यहाँ पे आपका हो जाएगा अन्यास, क्या हो जाएगा, अन्यास ही मिल जाते हैं, अन्यास ही मिल जाते हैं। हमारा मित्र हमारा ही, हमारा ही मित्र हमारा ही क्या होता है, हमारा ही मित्र हमारा प्रतिरूप होता है। जैसे आप रहोगे दोस्ती वैसे से ही होगी, होता है। विपरीत विचारों वाले मित्र भी, विपरीत विचारों वाले मित्र भी क्या होते हैं, तो विपरीत विचारों वाले मित्र जो होते हैं वो अपवाद, क्या हो, अपवाद है जो मिल जाते हैं, अपवाद होता है। परंतु विचारों और स्थिति की, विचारों और स्थिति की जो होती है वो क्या होती है, समानता होती है। बी हो जाएगा आंसर यहाँ पे, समानता घनिष्ठ मित्रता के लिए अत्यंत आवश्यक है। सामान्यतः दो, सामान्यतः दो, सामान्यतः दो विपरीतता क्या होता है, दो विपरीतता विचारों का टकराव अशांति को ही जन्म देती है। मतलब कि दो, अगर मान लीजिए आपका विचार कुछ है, अगला दोस्त आपका है उसका विचार कुछ है, तो दोनों में उस चीज़ को लेके क्या होगा, विवाद होगा। डैश में दिया जन्म देती है। डैश बढ़ाने वा, बढ़ाने वाले तो रास्ते मिल चलते ही मिल, सॉरी क्या लिखा है, बढ़ाने वाले तो रास्ते चलते ही भी मिलेंगे पर ये स्वार्थ परायण होंगे और उनका सरोकार अपनी सुख सुविधा एवं विलासिता तक सीमित होगा। उपयुक्त मित्र मिलना जीवन का सार्थकता है। तो दस में आप आंसर करेंगे, दस का आंसर हो जाएगा आपका यहाँ पे जान पहचान, है ना, जान पहचान दस में हो जाएगा कि जान पहचान बढ़ाने वाले तो रास्ते मिल, चलते ही मिलेंगे पर स्वार्थ परायण होंगे और उनका सरोकार अपनी सुख सुविधा एवं विलासिता तक सीमित होगा। उपयुक्त मित्र मिलना जीवन की सार्थकता है। तो इस तरीके से आपको जो है ये फिल इन the blanks वाला गद्यांश को आप बना सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे थोड़ा मुझे दिक्कत हो रहा था क्योंकि वो क्वेश्चन अलग था और मुझे गद्यांश इधर पढ़ना पड़ रहा था। अगर एक साथ होता तो पढ़ने में आसानी हो जाता और बनाने में भी। तो थोड़ा सा आप लोग इस चीज़ को आप लोग समझ रहे होंगे और ये सारे लोग बना लेते होंगे, इसमें तो किन्हीं लोगों को कोई दिक्कत नहीं है, है ना। बाकी हम देखते हैं रस को, रस, छंद और अलंकार को देखेंगे, ठीक है। सबसे पहले हम देखते हैं कि जिस अनुभूति मन को तन्मय, हृदय को एकतान, नेत्रों को जल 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 प्लाम्बित, शरीर को पुलकित, पुलकित मतलब खुशी कर देता है, वचन रचना को गदगद कर दे, उसे अलौकिक एवं चमत्कारी आनंद विशेष को रस कहते हैं। रस का क्या मतलब होता है? प्रेम। रस का मतलब होता है प्रेम। रस के चार अवयव होते हैं, रस के चार अवयव होते हैं, अस्थाई भाव, विभाव, अनुभाव और संचारी भाव। क्या होता है? अस्थाई भाव, विभाव, अनुभाव और संचारी भाव। अस्थाई भाव क्या होता है? अस्थाई भाव वो भाव होता है जो आस्वादन होने तक अथवा शुरू से अंत तक रहते हैं, जो अपने आप में विभोर कर देते हैं कि क्षमता रखते हैं, उन्हें अस्थाई भाव कहा जा सकता है। इसका आप बनाएंगे तो इस रस में निष्पादित एवं मूलभूत कारण होता है। अस्थाई भाव मूल ग्यारह है। अस्थाई भाव कुल कितना है? ग्यारह है। अस्थाई भाव कुल ग्यारह। रति, हास, शोक, क्रोध, उत्साह, भय, जुगुप्सा, विस्मय, निवेद, वात्सल्य, भक्ति, ये ग्यारह आपका अस्थाई भाव का उदाहरण है। अगला है विभाव। विभाव क्या होता है? किसी भाव को रस की अवस्था तक जगाने या उद्दीपन करने तत्व का विभाव कहा जाता है। क्या कहते हैं? किसी भाव को रस की अवस्था तक जगाने या उद्दीपन करने वाले तत्व को विभाव कहते हैं। विभाव के दो भेद होते हैं, एक आलंबन होता है, दूसरा उद्दीपन होता है। आलंबन जो होता है, जो विभाव भाव को जगाते हैं उसे आलंबन कहते हैं, और जो विभाव भाव को उद्दीप्त या तेज करने वाले होते हैं उसे उद्दीपन विभाव कहते हैं। जैसे फूलों से सुगंधित एकांत बगीचे में शकुंतला को देखते दुष्यंत के हृदय में रति भाव जागृत होता है। यहाँ शकुंतला आलंबन विभव है, क्योंकि शकुंतला के लिए आप देख रहे हैं, शकुंतला एक आलंबन विभव है। उसी तरीके से आलम सुगंधित एकांत, सुगंधित एकांत बगीचा उद्दीपन विभाव है। इस तरह विभावों के बिना कोई भाव उदित नहीं होता है, विभावों के बिना कोई भाव उदित नहीं होता है। जैसे नायक नायिका को आलंबन कहा जाता है, किंतु वास्तव में नायिका के चित्त में प्रेमोदय होता है। क्या होता है? प्रेमोदय। तो आलंबन नायक होता है। आलंबन कौन होगा? नायक होगा। और जब नायक के चित्त में प्रमोदय होता है, जब नायक के चित्त में प्रमोदय होता है तो आलंबन नायिका सॉरी के चित्त में प्रमोदय होता है तो उसे आश्रय कहा जाता है। क्या कहते हैं? आश्रय। आलंबन के द्वारा आश्रय के चित्त में जो अस्थाई भाव होता है, क्या होता है? अस्थाई भाव उदित होता है, उसे तीव्रता देने वाले तत्व को उद्दीपन कहा जाता है।
चांदनी रात, रिमझिम बरसा, कदली वन, मलय पर्वत, उद्यान, चिड़िया का चहकना, ये आदि उद्दीपन विभव है। क्या उद्दीपन विभव है? तीसरा विभव आपका, तीसरा आता है आपका रस अनुभाव। अनुभाव क्या होता है कि किसी प्रकार की अस्थायी भाव को उदित होने से जो बाहरी लक्षण दिखाई पड़ते हैं उसे अनुभाव कहते हैं। अनुभाव एक बाह्य लक्षण है जिनसे अस्थायी भाव को उदित होने का निश्चित होता है। तो ये अनुभाव आपका क्या है? बाहरी है, इसे दिखावा भी आप कह सकते हैं। चौथा है संचारी भाव। संचारी भाव जो भाव की कुछ क्षणों में रहकर विलीन हो जाते हैं, जो भाव कुछ ही क्षणों में रहकर विलीन हो जाते हैं उसे संचारी भाव कहते हैं। संचारी भाव परिवर्तनशील होते हैं और स्वभाव अस्थायी भाव की पुष्टि भी करते हैं। जैसे प्राचीन आचार्य के अनुसार रस के नौ भेद को प्रचलित किया गया है। इस बात को याद रखिएगा कि प्राचीन आचार्य के अनुसार रस को नौ भेद में प्रचलित किया गया है। श्रृंगार रस, हर्ष, करुण, रौद्र, वीर, भयानक, विभत्स, अद्भुत और शांत, ये नौ रस है प्राचीन आचार्य के अकॉर्डिंग, ठीक है। इसमें से किंतु अब तक कुछ विद्वान वत्सल्य और भक्ति को भी स्वतंत्र रस की कोटि में रख सकते हैं। इस प्रकार अब रस के ग्यारह भेद माने जाते हैं। और एक बात जान लीजिएगा कि सबसे ज़्यादा प्रयोग जो है वो श्रृंगार रस का ही होता है, श्रृंगार रस का। मैं एक और चीज़ बता रही हूँ कि जब क्वेश्चन नहीं समझ में आए, आपके लगे कि अब मेरे पल्ले नहीं पड़ रहा है, मैं इसे नहीं बना पा रही हूँ या फिर नहीं बना पा रहा हूँ, तो फिर क्या कीजिए, वहाँ पे आप श्रृंगार रस का यूज कर सकते हैं, क्योंकि ज़्यादातर जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो श्रृंगार रस से ही होते हैं, क्योंकि ज़्यादातर जो यहाँ पे बनता है वो श्रृंगार रस का ही होता है, ठीक है। अब ऐसा नहीं कि बिल्कुल आता है वहाँ पे भी श्रृंगार रस टिक कर दीजिए, ऐसा नहीं। देखिए सभी रसों में अस्थायी भाव निम्नांकित है, जैसे श्रृंगार, श्रृंगार में अस्थायी भाव रति होगा, है ना, श्रृंगार भाव में रति, हास्य का हास, करुण शोक। वहीं तरह से विभत्स, विभत्स में आप देखेंगे अस्थायी भाव क्या होगा, जुगुप्सा या फिर घृणा, अद्भुत का विस्मय हो जाएगा, शांत का निर्वेद। अब देखेंगे यहाँ पे आपका रौद्र, रौद्र क्रोध हो जाएगा, वीर का उत्साह, भयानक का भय, वत्सलय का वात्सल्य, भक्ति का भक्ति। जैसे यहाँ पे देखिए श्रृंगार रस का उदाहरण, श्रृंगार रस में दिया है खंजन मछु तिरिछे नैननी, तिरछे नैननी, निज पति कहेड तिन्हई सी सनैनी। ये तुलसीदास का जो है, तुलसीदास की की हुई कृति है और ये श्रृंगार रस का है। खंजन मंचू तिरछे नैनी, निज पति कहेड तिनाही सिय सनैनी, ये तुलसीदास की रचना है। अब वीर रस में देखिए, वीर रस में जौ राउर अनुशासन पाऊ, कटुक इव ब्रह्मांड उठाऊ, कांचे घट जिमी डराऊं फोरी, सकहूं मेरू मुलक इव तोरी। ये जो आप देख रहे हैं ये तुलसीदास की रचना है, ये तुलसीदास का लिखा हुआ लाइन है और ये वीर रस का उदाहरण है, वीर रस का।
उसी तरीके से हास्य रस, हास्य रस को देखिएगा तो बर बौरह बरद असवारा, ब्याल कपाल विभूषण छारा, ये भी तुलसीदास का हास्य रस का है। रौद्र रस में ने नृप बालक कालबस बोलत तो ही न संभार, धनुहु शम त्रिपुरारी धनुहु विदित सकल संसार, ये तुलसीदास का है और इस ये भी रौद्र रस है। भयानक रस, धाये विशाल कराल मरकट भालू काल समानते, मनहु छपछ उराही भूतर भूतर वृंद नाना बनते, ये तुलसीदास का भयानक रस का है। अद्भुत रस देखिएगा, अद्भुत रस में है जस जस सुरसा बंदन बढ़ावा, तासु दुगुन कपि रुस दिखावा। उसी तरीके से विभत्स रस पे विभत्स रस है उदर बिदारी भुजा उपारही, गही पद अवनी पटकी भट डराही। करुण रस में देखिए, करुण रस में है प्रिय पति अब मेरा प्राण प्यारा कहाँ है, दुख जलानिधि जलनिधि डूबी का सहारा कहाँ है, करुण रस है। शांत रस है यही कलिकाल न साधन दूजा, योग जग तप योग जग जप तप व्रत पूजा, शांत रस है। और वत्सलय रस में आप देखेंगे तो इसमें हो जाएगा जसोधा हरि पालने झुलावे, हलरावे दुलरावे मल्हावे जोशी सोई कहो कछु गावे, मेरे लाल कौ आओ निंदरिया काहे न बेंगी सो अवे, ये वत्सलय रस का है। और भक्ति रस में है प्रभु जी तुम चंदन हम पानी, जाके अंग अंग बास समानी, ये भक्ति रस का है। तो ये ग्यारह रस आपने देख लिया। अब है रसाभास। रसाभास क्या होता है? जहाँ सामाजिक मर्यादा के प्रतिकूल प्रेमोदय का चित्रण हो, जहाँ सामाजिक मर्यादा के प्रतिकूल प्रेमोदय का चित्रण हो उसे हम रसाभास माना जाता है। जैसे पशु पक्षी के श्रृंगार, चेष्टाओं एवं क्रियाकलापों को जो आचार्य ने रसाभास माना है पशु पक्षी के लिए। भावाभास, भावाभास में देखेंगे कि भावों का जहाँ अनुचित चित्रण होता है, किसका? भावों का, जहाँ भावाभास माना जाता है। करुण भाव को अगर वीर भाव की तरह चित्रित कर दिया जाए तो वह भावाभास का उदाहरण होगा। अब यहाँ पे छंद दिया है। छंद, छंद क्या होता है कि जिस रचना में शब्द की सजावट, मात्रा, प्रवाह, विराम एवं तुक आदि की विशेष नियमों का पालन किया जाए उसे छंदोबद्ध रचना कहते हैं। क्या कहते हैं? छंदोबद्ध रचना कहते हैं। छंद के यति, गति, तुक, मात्रा आदि महत्वपूर्ण अंग है। कौन कौन अंग है? यति, गति, तुंग, मात्रा, ये सभी अंग छंद के हैं। किसी पद्य के पाठ में जहाँ तहाँ थोड़ी रुकावट अपेक्षित होती है उसे यति कहते हैं। क्या कहते हैं? यति। उसके प्रवाह की गति की संज्ञा दी जाती है। उसे पद्य के पाठ में स्वाभाविक प्रभाव अवरुद्ध हो जाए वहाँ समझना चाहिए कि पद्य रचना में मात्रा जनित किसी प्रकार का दोष है। पद्य के अंतिम शब्द, पद्य के अंतिम शब्द या मात्रा की समानता को तुक का मिलाना कहा जाता है। क्या कहते हैं? तुक का मिलना।
छंदों के प्रायः चार भाग होते हैं। छंद के चार भाग होते हैं जिन्हें पाद या चरण कहा जाता है। पद्य रचना या छंद की दृष्टि सृष्टि से सबसे महत्वपूर्ण अंग मात्रा है। क्या है सबसे महत्वपूर्ण अंग? मात्रा। सामान्यतः व्याकरण में उसे ह्रस्व और दीर्घ कहा जाता है। उसी को छंद में लघु या और गुरु कहते हैं। लघु और गुरु। लघु और गुरु के संबंध में निम्नांकित बातें स्मरणीय हैं। वो क्या है देखिए, क में दिया है कि अ, ई, उ और री, इनमें युक्त सभी व्यंजन वर्ण लघु होते हैं। क्या होते हैं? लघु हैं। आ, दीर्घ ई, दीर्घ उ, ए, ऐ, ओ, औ और इनके युक्त व्यंजन वर्ण गुरु होते हैं। ठीक है, अनुस्वार और विसर्ग से युक्त वर्ण गुरु माने जाते हैं। चंद्रबिंदु से युक्त लघु माने जाते हैं। किसी भी संयुक्ताक्षर के पूर्व का वर्ण, किसी भी संयुक्ताक्षर के पूर्व का वर्ण गुरु माना जाता है, किंतु वह संयुक्ताक्षर क और ख के अनुसार लघु और गुरु होता है। उसी तरीके से लघु में एक, लघु में एक, गुरु में दो मात्राओं की गिनती की जाती है। लघु मात्रा का चिन्ह, लघु मात्रा का चिन्ह जो होता है वो विराम चिन्ह होता है और गुरु चिन्ह जो होता है वो एस के आकार का होता है। ठीक है, जिन छंदों में वर्ण गिनने का नियम है, जिन छंदों में वर्ण गिनने का नियम है उनमें स्वर युक्त वर्णों की गिनती होती है, स्वर्ण की गिनती होती है, अर्थात हल या स्वर रहित व्यंजन नहीं गिने जाते हैं। कर्म के दो और मुक्त, कर्म के दो और मुक्त के भी दो वर्ण गिने जाएंगे, जैसे भोजन, करत, बुलावत, राजा। ठीक है, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि टोटल सोलह मात्राएं यहाँ पे दिया है, सोलह मात्राएं हैं। ठीक है, इसमें देखिएगा दिया है कि इस अर्धाली में से भो में ओ, भो में ओ स्वर मिला है जो गुरु है, अतः इसमें दो मात्राएं हैं ज और नौ। भो, भोजन जो है इसमें क्या है, ज और नौ और रहने के कारण ये लघु का एक मात्रा वाले हैं। करत में प्रत्येक वर्ण लघु है, करत में क्या है, प्रत्येक वर्ण लघु है। बुलावत में पहला, तीसरा, चौथा वर्ण लघु है और दूसरा वर्ण गुरु है। राजा में दोनों वर्ण गुरु है, राजा में दोनों वर्ण गुरु है। भोजन में चार मात्राएं हैं, करत में तीन मात्राएं हैं, बुलावत में पांच मात्राएं हैं, राजा में चार मात्राएं, राजा में चार मात्राएं हैं। उसके बाद है इस तरह के एक चरण में सोलह मात्राएं होती है, एक चरण में सोलह मात्राएं होती हैं। अब है छंदों के भेद। छंद के भेद अगर हम बात करें तो मात्रा और वर्ण क्रम के आधार पर छंदों के दो भेद होते हैं। छंद के दो भेद होते हैं, मात्रिक छंद और वर्णिक छंद। मात्रिक छंद होता है कि जिस छंद में केवल मात्राओं की निश्चित संख्या का बंधन होता है, जिस छंद में केवल मात्राओं की निश्चित संख्या का बंधन होता है उसे वर्ण संख्या घट बढ़ सकती है, उसे मात्रिक छंद कहते हैं। लेकिन वर्णिक छंद जो होता है, वर्णिक छंद जिस छंद में वर्ण संख्या और मात्रा क्रम का संयोजन होता है और जहां वर्णों की मात्राएं का क्रम मुख्य होता है उसे वर्णिक छंद कहा जाता है। क्या कहते हैं? वर्णिक छंद।
इसके अलावे बड़े आकार के कुछ छंद ऐसे होते हैं, बड़े आकार के, जिनमें मात्राओं का आधार ना होकर केवल वर्णों की गिनती होती है। इनमें से, इसमें से सामात्रिक सामात्रिक व्यंजन को एक वर्ण माना जाता है, जैसे कम, काम, कामा, तीनों में दो दो वर्ण गिने जाते हैं, तीनों में दो दो वर्ण। मात्रा संख्या एवं वर्ण क्रम के अनुसार छंदों के भेद, मात्रा संख्या या फिर वर्ण क्रम के अनुसार छंदों के भेद। तीन है, एक समछंद है। समछंद जिन छंदों के चारों चरणों में, समछंद वो छंद होता है जिन छंदों के चारों चरणों में मात्रा संख्या या वर्ण क्रम एक समान होता है, उसे समछंद कहते हैं। जैसे चौपाई रोला, जैसे चौपाई रोला। दूसरा है अर्धसम छंद छंद, अर्धसम छंद जिन छंदों में पहले और तीसरे, दूसरे और चौथे चरणों में मात्रा संख्या और वर्ण क्रम समान होता है, उसे अर्धसम छंद कहते हैं। जैसे दोहा, सोरठा। तीसरा है विषम छंद। विषम छंद क्या होता है कि जिन छंदों के चरणों में मात्राओं और वर्णों की संख्या और क्रम में असमानता हो, उसे विषम छंद कहते हैं। जैसे कुंडलिया, क्या है कुंडलिया। अब है प्रमुख छंदों का परिचय। दोहा में क्या दिए, देखिए दोहा है। दोहा वह मात्रिक अर्धसम छंद है। दोहा वह अर्धसम मात्रिक छंद है जिसमें प्रथम और तृतीय चरण में तेरह मात्राएं, द्वितीय और चतुर्थ चरण में ग्यारह ग्यारह मात्राएं होती हैं। देखिए यहाँ पे श्री गुरु चरण सरोज रज निजमन मुकुर सुधार बरनो रघुबर विमल जस जो दायक फलचार। इसके प्रथम और तृतीय चरण में तेरह तेरह मात्राएं हैं। प्रथम और तृतीय चरण में तेरह तेरह मात्राएं हैं और चौथे, दूसरे और चौथे चरण में ग्यारह मात्राएं हैं। एक एक चरण के बीच अल्प विराम है। क्या है? एक एक चरण के बीच अल्प विराम है, है ना। उसी तरीके से सोरठा, सोरठा क्या हो, देखिए सोरठा में दिया है कि एक मात्रिक अर्धसम छंद है। सोरठा एक अर्ध अर्ध सम छंद है जिसमें प्रथम और तृतीय चरण में ग्यारह ग्यारह मात्राएं, द्वितीय और चतुर्थ चरण में तेरह तेरह मात्राएं होती है और इस दोहे का ठीक उल्टा माना मानना चाहिए। जैसे सुनी केबट के बैन प्रेम लपेटे अटपटे, बीसे करुणा ऐन चितई जानकी लखन तन। ये उल्टा रहता है सोरठा में। चौपाई, चौपाई होता है कि चौपाई एक मात्रिक सम छंद है जिसमें प्रत्येक चरण में सोलह सोलह मात्राएं होती है चौपाई में। मातु मोहे दीजिए कछु चिन्हा, जैसे रघुनायक मोहि दिन्हा, चूड़ामणि उतार तब दाऊं, हरस समेत पवन सुत लाऊं। ये क्या है? ये चौपाई है। रोला, रोला देखिए, रोला एक मात्रिक समछंद है जिसके प्रत्येक चरण में 24 मात्राएं होती है, 24 मात्राएं होती है और 11 और 13 मात्राएं पर यति होती है। यथा जो जनहित पर प्राण निछावर है कर पाता, जिसका तन है किसी लोकहित से लग जाता।
उसी तरीके से हरि गीतिका, हरि गीतिका में एक मात्रिक समछंद है जिसके प्रत्येक चरण में 28 मात्राएं होती है और इसमें 16 और 12 मात्राओं यति होती है। अंत में एक लघु और गुरु होता है। जैसे कहते हुए यों वह न उनका भूल सकता वेश है। क्या देखिए, कहते हुए यों वह न उनका भूल सकता वेश है, हे पार्थ प्रण पालन करो देखो अभी दीन शेष है। इसमें क्या है, 28 मात्राएं हैं, 16 और 12 मात्राओं यति होती है। छठा है कुंडलियाँ। कुंडलियाँ जो होती है वो एक संयुक्त छंद है। संयुक्त छंद जो दोहा और रोला दंत के योग से बनता है। एक दोहे के बाद एक रोला छंद रखने से कुंडलियाँ छंद हो जाता है, कुंडलियाँ छंद हो जाता है। और इस छंद के लिए आवश्यक है कि इसका आरंभ जिस शब्द से होता है अंत भी उसी शब्द से हो, तो इसको पहचानना आसान है। दूसरा आवश्यक बात यह है कि दोहा के अंत का चरण रोला के आरंभ के अंश में दोहरा दिया जाए। यहाँ पे आप देखिएगा, लाठी में गुण बहुत हैं सदा रखिए संग, गहिरो नंद नारा जहाँ तहाँ बचावे अंग। उसके बाद है तहाँ बचावे अंग, झपटी कुत्ता को मारे, दुश्मन दवागीर होए तिन्हू को झारे। कह गिरधर कविराय सुनो हो सुनो हो धूर के बाटी, सब हथियारनी छड़ी हाथ में लीजे लाठी। ये देखिए अंत शुरू हुआ था लाठी से और अंत भी लाठी से हुआ। उसी तरीके से सवैया, सवैया क्या होता है कि एक वन वृत्त है। सवैया एक वन वृत्त है जिसमें चार समान चरण होते हैं और प्रत्येक चरण में 22 अक्षर होते हैं, 22। इसके कई भेद होते हैं। मत्यंगंध क्या है, मतगयंद सवैया का उदाहरण दिया जाता है जिसके प्रत्येक चरण में सात बार, जिसके प्रत्येक चरण में सात बार एक गुरु और दो लघु वर्ण का प्रयोग होता है। दो गुरु वर्ण होते हैं, जैसे देखिए शेष महेश गणेश दिनेश सुरे सुर सुरेशहु जाहि निरंतर गावे, जाहि अनादि अनंत अखंड अछेद अभेद सुवेद बतावे, नारद से सुख व्यास रटे पजी हारे तौ पुनि पार न पावे, ताही अहीर की छोहरिया छछिया भरी छाछ पे नाच नचावे। ये आपका सवैया होता है। एंड नेक्स्ट है मालिनी। मालिनी जो होता है यह एक वर्णिक छंद है जिसमें प्रत्येक चरण में पंद्रह वर्ण होते हैं, पंद्रह, और सात आठ वर्ण यति होती है। प्रपति वह मेरा प्राण प्यारा कहाँ है, दुख जलानिधि डूबी का सहारा कहाँ है। तो इसमें सात आठ वर्ण यति है। तो ये आपका जो है वो कल कंप्लीट हो जाता है। अब हम देखते हैं अलंकार। ये भी बड़ी थोड़ा सा अटपटा टाइप का होता है अलंकार, बट कोई नहीं, आसान हो जाएगा, पढ़िएगा इसे तो। जिस तरह आभूषण से मनुष्य की शरीर की शोभा में वृद्धि होती है, है ना, मनुष्य जब जो ज्वेलरी वगैरह पहन लेता है तो उसकी सुंदरता ज़्यादा हो जाती है। उसी तरीके से अलंकार है शब्दों का, शब्द के लिए अलंकार वही काम करता है।
जिस प्रयोग विशेष के कारण काव्य के शब्द और अर्थ चमत्कारपूर्ण हो जाएं उसे अलंकार की संज्ञा दी जाती है। अलंकार की अगर हम बात करें तो अलंकार तीन तरह के होते हैं, शब्दा अलंकार, अर्था अलंकार, उभय अलंकार। एक तो शब्दला शब्दा अलंकार होता है जहाँ काव्य की शोभा चम चमत्कारिता उसमें प्रयुक्त शब्दों पर निर्भर करती है और उनमें उन शब्दों का स्थान पर उनका पर्यायवाची शब्द प्रयोग करने से चमत्कार नहीं रह जाता, वो शब्द शब्दला अलंकार कहलाता है। जैसे मल्लिकानु मंजूल मिलिंद मतवारे मिले, यह शब्दा अलंकार का सुंदर प्रयोग देखा जा सकता है। कुछ प्रमुख शब्द अलंकार यहाँ परिचय दिया जा रहा है। जैसे देखिए, सबसे पहले अनुप्रास। अनुप्रास क्या है? वर्णों के साम्य को अनुप्रास कहा जाता है। वर्णों के साम्य को अनुप्रास कहा जाता है जहाँ एक ही वर्ण के बार बार प्रयोग के कारण काव्य चमत्कारपूर्ण हो जाता है, उसे अनुप्रास अलंकार कहते हैं। जैसे बाकरगंज, बाकरगंज के बांकीपुर में बनवारी लाल बनिया के बास करता है। अब देखिए बा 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 रिपीट हो रहा है यहाँ पे, तो ये अनुप्रास हो जाएगा। कुलीन, कुलीन में केलीन में कछारन में कुजन में क्यारीन में कलित कलिन विकसन विकसंत है। यहाँ पे भी अनुप्रास अलंकार है क्योंकि एक चीज बार बार रिपीट हो रहा है, ठीक है। ख में है वक्रोक्ति। वक्रोक्ति क्या होता है कि किसी कथन को सुनने वाला यदि दूसरे अर्थ में कल्पना कर लेता है अथवा उस कथन से ही उत्तर ध्वनित हो जाता है, वहाँ वक्रोक्ति अलंकार कहलाता है। जैसे मैं कह रही हूँ कुछ, आप उसका मतलब कुछ और सुन रहे हैं, है ना। किसी ने गोकुल कुलबधु कह न कही सिख दीन, कौने तजी न कुल गली है मुरली सुरलीन। ये हो गया। उसके बाद यहाँ पे दिया है कि जहाँ काकू वक्रोक्ति, जहाँ पे काकू वक्रोक्ति द्वारा यही अर्थ ग्रहण किया जाता है कि गोकुल में सभी कुलवधुएं थी और सबने सबको सीख दी, किंतु कोई कुल मर्यादा का उल्लंघन करने से नहीं बची। उसके बाद तीसरा है यमक। यमक अलंकार जो होता है, सुनने में एक समान शब्दों को बार बार भिन्न अर्थों में जहाँ प्रयोग होता है उसे यमक कहते हैं। यमक, यमक अलंकार उसे कहते हैं जो सुनने में तो एक जैसा हो लेकिन उसका अर्थ अलग अलग हो, समझ गए। जैसे देखिए यहाँ पे दिया है, दीर्घ सांस न ले दुख सुख साई से न भूलही, दई दई क्यों करतू है दई दई सुख कबूली। इसमें आप देख सकते हैं कि दिया है कि जहाँ दई दई का भिन्न अर्थ दो बार प्रयोग हुआ है। पहले दई का अर्थ होता है दैव या फिर भाग्य और दूसरे दई का अर्थ है दिया, है ना। तो यहाँ पे शब्द एक ही है लेकिन अर्थ दोनों का अलग अलग है, तो इसे आप कह सकते हैं कि ये कौन सा यमक अलंकार हो गया। चौथा है श्लेष। श्लेष क्या होगा कि श्लेष एक समान अर्थ होता है, चिपकाना, चिपकना, चिप चिपकना है, सॉरी चिपकना, जहाँ एक ही शब्द का एक ही से अधिक अर्थों का प्रयोग होता है उसे श्लेष अलंकार कहते हैं। जैसे
चिरजीवो जोरी जुड़े क्यों न स्नेह गंभीर, को घटी ये वृषभानुषा वो हलधर के वीर। इसमें देखिए वृषभानुषा और हलंदर के वीर में श्लेष है। पहले के दो अर्थ निकालते हैं, वृषभानु की बेटी या राधा, और वृषभ, वृषभ मतलब होता है अनुजा यानी बहन या फिर गाय। दूसरे के भी दो अर्थ निकले हैं, बलदेव के भाई और सांड, बलदेव के भाई और सांड। श्लेष अलंकार में अर्थ की प्रधानता होने के कारण कुछ आचार्य कुछ आचार्य इस, इसे जो है अर्था अलंकार भी मानते हैं। ठीक है, अब है अर्था अलंकार क्या है, देखिए अर्था अलंकार जहाँ शब्दों के अर्थ के कारण काव्य में सौंदर्य और चमत्कार दिखाई पड़ता है वह अर्था अलंकार होता है, और उस सौंदर्य के लिए एक शब्द के बदले उस पर्यायवाची शब्द का प्रयोग करने से वह चमत्कार ज्यों का त्यों बना रहता है। ठीक है, उदित उदयगिरी मंच पर रघुबर बाल पतंग, बिकसे संत सरोज मुख हर के लोचन भृंग। इसमें देखिए रूपक अर्था का अलंकार है। क्या है? रूपक अर्थो अलंकार है। और अर्था अलंकार के कई रूप में काव्य प्रचलित हैं, इनमें से कुछ प्रमुख है। देखिए उपमा, इसका उपमा में देखिएगा कि क्या है कि समान धर्म दो पदार्थ का उपनाम है। समान धर्म वाले दो पदार्थ का उपमान उपमेय रूप में कथन करने को उपमा अलंकार कहते हैं। किसी प्रसिद्ध वस्तु की समानता के आधार पर जब किसी व्यक्ति के रूप, गुण, धर्म का वर्णन किया जाता है तो उसे उपमा अलंकार कहते हैं। और इसके चार अंग हैं, उपमान, उप, उपमान, उपमेय, वाचक, साधारण। दूसरा इसमें देखेंगे उपमा के बाद उपमान। उपमान इसमें देखिए इसका चार जो आपने पढ़ा उसमें देखिए उपमान क्या होता है। उपमान जो होता है जिस प्रसिद्ध वस्तु के उपमा दी जाती है, जिस प्रसिद्ध वस्तु की उपमा दी जाती है उसे उपमान कहते हैं। उपमेय, जिसकी उपमा दी जाती है उसे उपमेय कहते हैं। वाचक, समानता को प्रकट करने वाले शब्द को वाचक कहते हैं। और साधारण धर्म, जिस गुण क्रिया आदि की समानता जहाँ दिखलाई जाती है उसे साधारण धर्म कहते हैं। जैसे चंद्रमा सा सुंदर मुख है, चंद्रमा सा सुंदर मुख में चंद्रमा आपका उपमान है, चंद्रमा उपमान है, मुख उसका उपमेय है, वाच या फिर वाचक है। सुंदर उसका साधारण है, सुंदर उसका साधारण धर्म है, है ना। यहाँ जहाँ इन चारों अंगों का स्पष्ट उल्लेख होता है वहाँ प्रणोपमा अलंकार होता है, प्रणोपमा उपलंकार। और जहाँ एक से अधिक अंग लुप्त रहते हैं वहाँ लुप्तोमा अलंकार होता है। तो इस चारों में से अगर एक कोई लुप्त होगा तो उसे हम क्या कहेंगे, तो उसे कहा जाएंगे लुप्तोमा अलंकार। ठीक है, अब देखिए यहाँ पे ख में क्या दिया है। अब है रूपक। रूपक क्या होता है? रूपक जहाँ उपमान और उपमेय, जहाँ उपमान और उपमेय अभिमन कथन हो, अर्थात जहाँ और गुण की अत्यधिक समानता के कारण उपमेय में उपमान का आरोप कर अभेद स्थापित किया जाए उसे रूपक अलंकार कहते हैं, रूपक अलंकार कहते हैं। जैसे देखिए उदित उदयगिरी मंच पर रघुबर बाल पतंग, बिकसे संत सरोज मुख हर के लोचन भृंग। यहाँ पे मंच, रघुबर, मुख, लोचन जो उपमेय है।
उनको उदयगिरी, बाल पतंग, सरोज और भृंग उपमानों से अभिमन्यु प्रकट किया गया है, तो ये आपका रूपक हो गया। अब है उत्प्रेक्षा। उत्प्रेक्षा जहाँ प्रस्तुत वस्तु की संभावना अप्रस्तुत से अप्रस्तुत से की जाती है उसे उत्प्रेक्षा अलंकार कहते हैं। जैसे राम सियाय सुंदर प्रतिछाही, जगमाता मणि खंभन माही, मनहु मदन रति धरी बहुरूपा, देखत राम बियाह अनूपा। यहाँ पे राम जानकी की परछाई की संभावना कामदेव और रति के विविध रूपों में की गई है। जहाँ जनु मानो मनो मनहु ज्यों आदि का प्रयोग उत्प्रेक्षा अलंकार मानना चाहिए, उत्प्रेक्षा अलंकार। उसके बाद है अतिशयोक्ति। अतिशयोक्ति क्या होता है कि किसी बात को इस तरह बढ़ा चढ़ाकर कहना कि जिससे लोग मर्यादा या सीमा का उल्लंघन हो जाए, उसे अतिशयोक्ति अलंकार कहते हैं। यह कई प्रकार के होते हैं। प्रकृति वस्तु के बदले उपमानों का कथन करके यथा अद्भुत एक अनुपम बाग है। उसके बाद देखिए जुगल कमल पर गजवर क्रीड़त तापर सिंह करत अनुराग। ये सूरदास का सूरदास का दोहा है और इसमें दिया है कि जुगल कमल पर गजावर क्रीड़त तापर सिंह करत अनुराग, जहां राधिका के अंग प्रत्ययों के लिए केवल उपमानों कथन उपमानों का कथन किया गया है। यहाँ राधिका के अंग प्रत्यंगों के लिए केवल उपमानों का कथन प्रयोग किया गया है। यदि अगर आदि के प्रयोग से यथा यदि चंद्रमा निस, निस, निष्कलंक निष्कलंक हो जाए तो उसके मुख की समता दी जा सकती। किसकी मुख की समता दी जा सकती है। रॉ में आपका अन्योक्ति है। अन्योक्ति क्या होता है कि जहां उपमान के वर्णन के माध्यम से प्रस्तुत उपमेय मतलब प्रस्तुत का वर्णन किया जाए वहां अन्योक्ति अलंकार होता है। और प्रशंसा अलंकार भी इसे कहा जाता है अन्योक्ति को। यहाँ एक तरह समझ लीजिए कि प्रशंसा की बात की जाएगी। जिन दिन देखे वो कुसुम गई सुबिती बहार, अब अली रही गुलाब में अपत कटीली डार। यहाँ अली मतलब भ्रमर होता है के माध्यम से एक ऐसे गुनी की ओर संकेत किया गया है जिसका आश्रयदाता पत्रहीन शाखा या धनहीन हो गया है। चौ में है आपका मानवीकरण। मानवीकरण होता है कि जहाँ जड़ प्रकृति पर मानवीय भावनाओं क्रियाओं का आरोप हो वहाँ मानवीकरण अलंकार होता है। जैसे लो यह लतिका भी भर लाई मधुमुकुल मधुमुकुल नबल रस गागरी। यहाँ लतिका में मानवीय क्रियाओं का आरोप है और अतः यहाँ मानवीकरण अलंकार है। कौन अलंकार है? मानवीकरण। छह में क्या है? छह में है उपमेयोपमा। उपमेयोपमा में उपमेय और उपमान को एक दूसरे का उपमान उपमेय के रूप में कथन करना उपमेय उपमा अलंकार कहलाता है। देखिए यहाँ पे इसका दोहा क्या दिया हुआ है। तब मुख सम शशि सोहत है, अरु सोहत है शशि सो मुख तेरो।
यहाँ मुख और शशि को एक दूसरे का उपमेय उपमान बनाकर कथन किया गया है, ठीक है। नेक्स्ट है अन्वन्य उपमा। क्या है? अन्वन्य उपमा। यहाँ एक ही वस्तु का उपमेय और उपमान रूप में कथन किया जाए, एक ही वस्तु का, जहाँ अन्य अन्य व्योपमा अलंकार होता है। जैसे देखिए, हे सुखदायक प्रेम निधि, जग में तो भले और बुरे सब हो सब ही हैं, दीन दयाल और दीन प्रभु, तुमसे तुम ही हमसे हम ही। यहाँ पे आपका एक ही भगवान के लिए ये सारी बात कही गई है। उसी तरीके से यहाँ पे देखिएगा प्रतिवस्तुपमा, क्या है? प्रतिवस्तुपमा, जहाँ उपमेय और उपमान के समान धर्म का भिन्न शब्दों में दो वाक्य में कथन किया जाता है, धर्म समान होना चाहिए, वहाँ प्रतिवस्तुपमा अलंकार होता है। कौन सा अलंकार होता है? प्रतिवस्तुपमा अलंकार होता है। जैसे देखिए दोहा, चटक न छाड़त घटत हूँ, सज्जन नेह गंभीर, फीको परे न वरु फटे, रंग्यो चोल रंग चीर। यहाँ पे क्या हो रहा है कि उपमेय और उपमा समान धर्म को बता रहा है, है ना, इसीलिए ये आपका प्रति वस्तु उपमा हो जाएगा। एक है अंतर्न्यास। अंतर्न्यास में आपका आता है कि जहाँ समान कथन का किसी विशेष कथन द्वारा अथवा विशेष कथन का समान कथन द्वारा समर्थन किया जाए, उसे अर्थार्थ न्यास अलंकार कहते हैं। जैसे बरे न हुजे गुनन बिनु, विरदन बराई पाए, कहत धतूरे शो कनक, गहनो गढ़ो न जाए। यहाँ पे क्या हो रहा है कि समान अर्थ है, समान अर्थ है, कथन भी उसका समान ही है। तो अगर जिसमें आपका सामान्य कथन और विशेष कथन द्वारा विशेष कथन और समान अर्थ समर्थन किया जाता है, उसको अर्थोन्यास अलंकार कहते हैं। और यहाँ पूर्वार्थ में सामान्य कथन करके उत्तरार्थ में विशेष उदाहरण द्वारा उसका समर्थन भी किया गया है। उसके बाद है व्यतिरेक। व्यतिरेक क्या होता है कि जहाँ उपमान की अपेक्षा उपमेय का ही उत्कर्ष दिखलाया जाए, उसे व्यतिरेक अलंकार कहते हैं। जैसे राधा मुख को चंद्र सा कहते हैं माती रंग, निष्कलंक है यह सदा उसमें प्रकट कलंक। यहाँ पे देखेंगे तो यह उपमेय राधिका के मुख का उत्कर्ष उपमान चंद्रमा की अपेक्षा दिखलाया गया है। अब है विरोधाभास। विरोधाभास होता है जहाँ स्थूल दृष्टि के विरोध प्रकट हो, किंतु दूसरे अर्थ से उसका विरोध विरोध का परिहार हो जाए, वो विरोधाभास अलंकार कहलाता है। वैसे ये सब आपके एग्जाम में आने के लिए नहीं है, ये सब नहीं आता है। अनुरागी चित्त की गति, अनुरागी चित्त की गति, गति समझे नहीं होए, जोय जोय बुरे श्या रंग के तोय तो उजलू होए। यहाँ स्थूल दृष्टि से तो काले रंग में डूबने से उज्जवल होना विरोध सा जाना जान पड़ता है, किंतु कृष्ण प्रेम में अनुरक्त होने से मन का स्वच्छांतर होता होता जाना अर्थ ग्रहण से विरोध का परिहार हो जाता है। ये अर्थ जो आपका है, मतलब जो ये दोहा आपने पढ़ा उसमें क्या विरोध का भाव आ रहा है, है ना।
अब है आपका स्वभावोक्ति। स्वभावोक्ति आपको स्पष्ट हो रहा है कि स्वभाव की बात कर रहा है। जहाँ बच्चा, जानवर आदि के रूप या प्रकृति का हूबहू वर्णन किया जाए उसे स्वभावोक्ति अलंकार होता है। शोभित कर नवनीत लिए घुटरून चलत रेणु तनु मंडित मुख दधि लेप किए, तो ये स्वाभाविकती हो गया। निदर्शना, निदर्शना क्या होगा देखिए, दृष्टांत के रूप में, दृष्टांत के रूप में किसी कार्य को करके दिखलाना निदर्शना कहलाता है। जहाँ किसी कार्य की उपमा दृष्टांत के रूप में दिखलाई जाती है उसे निदर्श, निदर्शना अलंकार कहते हैं। जैसे देखिए एग्जाम्पल में दिया है, कहाँ अल्प मेरी मति, कहाँ अल्प मेरी मति, कहाँ काव्य मत गूढ़, सागर तरीबो उडुप शौ, चाहत हो मति मूढ़। यहाँ पे अल्पमति वाले के लिए ग्रंथ रचना के प्रयास की उपमा उडुप, उडुप अर्थात मतलब होता है घरनाई या फिर घरे की नाव से समुद्र पार करने वाले की चेष्टा दी गई है। तीसरा अलंकार आपका आता है उभय अलंकार। उभय अलंकार वो अलंकार होता है जहाँ काव्य में शब्द एवं अर्थ दोनों प्रकार का चमत्कार दिखलाई पड़ता है। तरनी तनुजा तट तमाल तरुवर बहु छाए, झुके कुल सौ कुल परसन नहित मनहु सुहाए। इसमें आप देख सकते हैं ये प्रथम चरण में तो की अनेक बार आवृत्ति होने से वृत्त्यानुप्रास और द्वितीय चरण में उत्प्रेक्षा, उत्प्रेक्षा है। क्यों? क्योंकि तो का जो है वो आवृत्ति हुआ यानी बार बार रिपीट हुआ है। दोनों की स्वतंत्र स्थिति, इस प्रकार यहाँ शब्दा अलंकार और अर्था अलंकार की सृष्टि है, अर्थात यहाँ वह अलंकार बन सकता है। अब एमसीक्यू है, यहाँ पे इसे देख लीजिए। यहाँ पे रस, छंद और अलंकार तीनों को हमने देखा है, तो तीनों से बीस बीस क्वेश्चन करेंगे, ज़्यादा नहीं करेंगे, ठीक है। निम्नलिखित प्रश्न की दी गई पंक्तियों में, निम्नलिखित पंक्तियों में से प्रयुक्त रस के सही भेद का चयन कीजिए। मेरे तो गिरधर गोपाल दूसरे ना कोई, जाके सिर मोर मुकुट मेरी पति सोई। तो इसमें जो आपका हो जाएगा श्रृंगार रस होगा। कौन सा रस होगा? श्रृंगार रस होगा। अटपटी उलझी लताएं, डालियों को खींच लाएं, पैर को पकड़े अचानक, प्राण को कसले कपाए, शाप भी काली लताएं। इसमें आपका है विभत्स, विभत्स रस है, विभत्स रस। प्रिय वो मेरा प्राण प्यारा कहाँ है, दुख जल निधि में डूबी का सहारा कहाँ है। इसमें जो रस है वो आपका करुण रस है। कौन सा करुण रस है? देख समस्त विश्व सेतु से मुख में, यशोदा विस्मय सिंधु में डूबी। इसमें जो रस आपका दिख रहा है ये रस है आपका अद्भुत रस, अद्भुत रस है। पांचवा है हिमाद्री तुंग श्रृंग से प्रबुद्ध शुद्ध भारती, स्वयं प्रभा समुज्ज्वला स्वतंत्रता पुकारती। इसमें रस का प्रयोग किया गया है, वीर रस है, वीर रस। मज्जा मांस रुधिर पतनारे, सुनी मिचली कस होए निहारे। उपयुक्त में कौन सा रस है? तो इसमें रस है विभद रस। जग असार संकट पुनिमता नाना, विकल विरक्त चित्त साधु समाना। इसमें कौन सा रस है? तो इसमें जो रस का प्रयोग है वो है शांत रस।
करी चिक्कार घोर अतिधावा बदनु पसारी, गगन सिद्ध सूर त्रास्ती हाहा हेति पुकारा। इसमें रस है आपका भयानक रस है, हाहा पुकारा भयानक रस है। हाँ राम हाँ प्राण प्यारे, जीवित रहूं किसके सहारे। इसमें जो रस आपका है इसमें करुण रस है, करुण रस। निर्जन नटी नटी पुनि लजियावे, छीन रिसाई छीन सैन बुलाए। इसमें आपका दिख रहा है संयोग श्रृंगार, संयोग श्रृंगार है, ठीक है। इसको क्लियर हो गया। आप देखते हैं हम दस दस ही करेंगे, ज़्यादा नहीं करेंगे क्योंकि प्रश्न आपको इससे नहीं आएगा, प्रश्न नहीं आएगा। बाकी आप ये भी चलिए कर ही देते हैं, क्यों आप लोगों के मन में ये रहे कि आप स्किप कर दिए, चलिए हम कर ही देते हैं, ठीक है। जो तुम्हारी अनुशासन पावो कदुक इव ब्रह्मांड उठावे, काचे घट जिमी डारो फोरी, सकहूँ मेरी मुसक जिमी तोरी। इसमें जो रस है वो रस प्रयोग किया गया है वीर रस। बारह में है अति मलिन वृषभानु कुमारी, अतमुख रहित उरध नहीं चितवत, ज्यों गत हो थकित जुआरी, छूटे चिकुर बदन कुम्हिलना जो, नालिनी हिस्कर की मारी, नालिनी हिस्कर की मारी। इसमें जो रस का प्रयोग हुआ है वो रस है आपका विप्रलव श्रृंगार। कौन सा है? विप्रलव श्रृंगार। अखिया हरि दर्शन की भूखी, कैसे रहे रूप रस रांची, ए बतिया सुनी रुखी। इसमें रस आपका प्रयोग किया गया है वियोग श्रृंगार रस, वियोग श्रृंगार रस पुकारना होता है इसमें। किलक अरे मैं नेह निहारू, इन दांतों पर मोती वारू। ये वत्सल्य रस है। विभत्स रस का अस्थायी भाव क्या है? तो विभत्स रस का जो अस्थायी भाव हो जाएगा वो जुगुप्सा होगा। क्या होगा? जुगुप्सा। आचार्य भरत ने सर्वाधिक सुखात्मक रस किसे माना है? तो आचार्य भरत ने सर्वाधिक सुखात्मक रस जो माना है ये हास्य रस को माना है। सर्वाधिक प्राचीन संप्रदाय कौन है? तो सबसे प्राचीन संप्रदाय रस है। नेक्स्ट है शांत रस का अस्थायी भाव क्या है? तो शांत रस का अस्थायी भाव निर्वेद है। करुण रस का अस्थायी भाव, करुण रस का अस्थायी भाव हो जाएगा आपका सॉरी एक मिनट, हाँ करुण रस का अस्थायी भाव आपका हो जाएगा शोक। क्या हो जाएगा? शोक। बीस में है सात्विक अनुभाव कितने हैं? सात्विक अनुभाव कितने हैं? तो सात्विक अनुभाव हो जाएंगे आठ। कितने हैं? सात्विक अनुभाव आठ हैं। भक्ति रस का स्थापना किसने किया? तो रूप रूप गोस्वामी ने भक्ति रस का स्थापना किया। काव्य शास्त्र में हास्य के कितने भेद माने जाते हैं? तो काव्य शास्त्र में जो है छह भेद माने जाते हैं, छह हास्य के। आचार्य भरत ने कितने रसों का उल्लेख किया है? तो आचार्य भरत ने जो रस का प्रयोग किया वो आठ रस है। रस सिद्धांत के आदि प्रवर्तक कौन है? तो भरत मुनि है रस सिद्धांत के आदि प्रवर्तक भरत मुनि। रौद्र रस का अस्थायी भाव क्या है? तो रौद्र रस का अस्थायी भाव क्रोध है। कवि बिहारी मुखद किस रस के कवि हैं? कवि, कवि आपका श्रृंगार रस के हैं।
संचारी भावों की संख्या क्या है? तो संचारी भाव की संख्या तैंतीस है। काव्य शास्त्र के अनुसार रसों की सही संख्या कितनी है? तो नौ है। आलंबन तथा उद्दीपन द्वारा आश्रम के हृदय में अस्थायी भाव जागृत होने पर आश्चर्य में जो चेष्टाएं होती है उन्हें क्या कहते हैं? तो उन्हें कहते हैं अनुभाव। विस्मय अस्थायी भाव किस रस में होता है? विस्मय अस्थायी भाव जो होता है यह आपका अद्भुत रस में होता है। अस्थायी भाव की कुल संख्या कितनी है? तो नौ है अस्थायी भाव की कुल संख्या नौ। जुगुप्सा बीभत्स रस का अस्थायी भाव है जुगुप्सा। श्रृंगार रस का अस्थायी भाव क्या है? तो श्रृंगार रस का अस्थायी भाव पूछा गया है तो ये हो जाएगा रति। काव्य के आस्वादन से जो आनंद प्राप्त होता है उसे क्या कहते हैं? तो उसे कहते हैं रस। रस कहते हैं। रस कितने अंग होते हैं? तो रस के अंग होते हैं ये पूछा गया है, तो रस के चार अंग होते हैं। काव्य के आस्वादन से जो आनंद प्राप्त होता है उसे क्या कहते हैं? तो रिपीटेड प्रश्न है, उसे रस कहा जाता है। नेक्स्ट है, सर्वश्रेष्ठ रस किसे माना जाता है? तो सर्वश्रेष्ठ रंग श्रृंगार रस को माना जाता है। रस के कितने अंग होते हैं? तो रस के चार अंग हैं। काव्य के कितने रस माने जाते हैं? तो काव्य के नौ रस हैं। करुण रस का अस्थायी भाव क्या है? शोक है करुण का। अब है आपका छंद। छंद के प्रत्येक पंक्ति को क्या कहते हैं? तो छंद के प्रत्येक पंक्ति को चरण कहते हैं। क्या कहते हैं? चरण। कुंडली छह चरण वाले छंद को कहते हैं। इसके प्रत्येक चरण में कितनी मात्राएं होती है? तो कुंडली छह चरण वाले छंद को कहते हैं और इसके प्रत्येक चरण में जो मात्राएं होती है वो चौबीस होती है। छंद को सर्वप्रथम उल्लेख कहाँ मिलता है? तो छंद का सर्वप्रथम उल्लेख ऋग्वेद में मिलता है। किसमें? ऋग्वेद में। चौबीस चौबीस मात्राएं की दो पंक्तियां वाले छंद क्या कहते हैं? तो चौबीस चौबीस वाले को दोहा कहा जाता है। छंद की रचना किसके द्वारा होती है? तो छंद की रचना गणों के समा, स, समायोजन से होता है छंद की रचना। चरणों की मात्रा यति और गति के आधार पर छंद कितने प्रकार के होते हैं? तो छंद जो होते हैं वो सम, विषम और अर्धसम होते हैं, तीन प्रकार के। मैथिली शरण गुप्त जी की काव्य से उन्हें कौन से छंद प्रिय होने के प्रमाण मिलते हैं? तो मात्रिक और सम छंद का प्रिय प्रिय था इनका। छप्प छप्पम सॉरी छप्पे छप्पे किस प्रकार का छंद है? छप्प जो है ये विषम छंद है। एक से छब्बीस वर्ण वाले छंदछय को क्या कहते हैं? तो एक से छब्बीस वर्ण वाले छंदछय को कहा जाता है दंडक। नहीं सॉरी दंडक नहीं कहते, उसे साधारण छंद कहते हैं, साधारण छंद कहते हैं। शिल्पगत आधार पर दोहे से उल्टा छंद है। शिल्पगत आधार पर दोहे से उल्टा छंद जो होगा उसे कहा जाता है सोरठा। चारों चरण में समान मात्रा वाले छंद को क्या कहते हैं? तो चारों चरणों में समान मात्रा वाले छंद को कहा जाता है मात्रिक समछंद, मात्रिक समछंद। दोहा और रोला के संयोग से बनता है। तो दोहा और रोला के संयोग से बनता है
कुंडलियाँ। दोहा छंद में यति कहाँ होती है? तो दोहा छंद में यति 24 मात्रा के बाद होती है। कोई भी छंद किसमें विभक्त रहता है? तो कोई भी छंद दोनों में विभक्त रहता है, दोनों में, चरणों में और यति में, दोनों में विभक्त रहता है। प्रवाह लाने प्रवाह लाने के लिए छंद की पंक्ति में ठहरना कहलाता है, ठहरना उसे कहते हैं रोला। जो जो आप छंद पढ़ते हैं तो पढ़ने के ब्रेक लेते हैं कुछ सेकेंड का, तो उसमें उसे रोला कहा जाता है। क्या कहते हैं? रोला कहा जाता है। नेक्स्ट है कि जिस छंद के प्रत्येक चरण में सोलह सोलह मात्राएं और अंत में गुरु होता है उसे क्या कहते हैं? तो उसे कहा जाता है आपका चौपाई। क्या कहते हैं? चौपाई। तेरह ग्यारह मात्राओं पर यति और चार चरण युक्त छंद जो है उसे कहा जाता है दोहा, दोहा कहते हैं। नेक्स्ट नेक्स्ट है किस किस छंद का प्रथम एवं अंतिम शब्द एक सा होता है? तो ये होता है आपका प्रथम और अंतिम शब्द जिसका एक होगा उसे वो हो जाता है आपका कुठलिया। क्या है? कुंठलिया। हिंदी कविता में स्वच्छ छंद छंद रचना का सूत्रपात निम्नलिखित में से किसने किया था? तो रचना करने वाले जो थे उनका नाम है सूर्यकांत त्रिपाठी निराला। इन्होंने हिंदी कविता में स्वच्छ छंद रचना का सूत्रपात किया था, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला। निम्नलिखित में मात्रिक सम छंद का कौन सा उदाहरण है? निम्नलिखित में मात्रिक सम छंद का कौन सा उदाहरण है? तो इसमें आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर, आंसर हो जाएगा इसका सी, चौपाई। तो इसमें बीसी रहने देते हैं, ज़्यादा यहाँ से प्रश्न नहीं पूछा जाएगा, बेसिक ही पूछा जाएगा। वैसे प्रश्न बहुत सारा है तो वीडियो फालतू का लंबा हो जाएगा। अब चलिए, अब लास्ट है आपका अलंकार, इसे भी देख लेते हैं। अलंकार में बहुत सारा प्रश्न है, इसमें भी हम बीसी देखेंगे, जो ज़्यादा जरूरी था उसमें आपको हम बता दिए। निम्नलिखित प्रत्येक प्रश्न में दिए गए वाक्य में प्रयुक्त अलंकार के भेद का चयन कीजिए। गर्व करु रघुनंदन जिन मन महा, देव आपन मूर्ति सी के छा। इसमें आपका अलंकार, सॉरी, इसमें जो आपका अलंकार का यूज हुआ है वो अलंकार है डी, प्रतीत है। क्या है? प्रतीप, प्रतीप अलंकार का यूज हुआ है। कौन सा अलंकार का यूज हुआ है? प्रतीप अलंकार का। नेक्स्ट, अति मलिन वृष भानु कुमारी, अधोमुख रहित उरध नाही, चितवन ज्यों गत हारे तखित जुआरी, छूटे चिकूरे बदन कुम्हलानो, ज्यों ज्यों नालिनी हिमकर की मारी। इसमें कौन सा अलंकार का यूज हुआ है? तो उपमा का है। चरण कमल बंदो हरिराई, इसमें आपका हो जाएगा, इसमें जो चरण कमल बंदो हरिराई, इसमें आपका यूज हुआ है रूपक, रूपक हो जाएगा। ज्यों ज्यों बूढ़े सश्याम रंग त्यों त्यों उज्जवल होए, इसमें प्रयोग है विरोधाभास का। नहीं पराग नहीं मधुर मधु, नहीं विकास यही काल, अली कली ही शौ विद्यो आगे कौन हवा, हवला हवाल। तो इसमें जो यूज हुआ है वो है आपका इसमें किसका यूज हुआ है? अन्योक्ति का यूज हुआ है, अन्योक्ति अलंकार का। पीपर पात सारिश मंडोला, पीपर पात सारिश मंडोला, इसमें जो अलंकार है वो अलंकार उपमा है। बाधा था विधु को किसने इन काली जंजीरों से, मनी वाले फनियों का मुख क्यों भरा हुआ हीरो से। ये लाइन बहुत अच्छा है और इसका अति अतिशयोक्ति हो जाएगा। चरर मरर खुल गए अरर रविस्फुटों से, चरर मरर खुल गए अरर रस्फुटों से, इसमें हो जाएगा आपका अनुप्रास। दीपा दीप सा ही जल रहा है, कह दो तुम्हें कैसे बुझाऊं, पूर्णोपमा हो जाएगा, पूर्णोपमा अलंकार। बिटपी बिटपी बधी पड़ी रह गई मोह के पास में, इसमें हो जाएगा आपका श्रुतुन्याप्रास। क्या होगा? श्रुतुन्यायप्रास अलंकार। ठीक है, तो इसको रहने देते हैं। बाकी अभी हम पीडीएफ आपको देंगे तो वहाँ से आप लोग जो है इसको पढ़ पढ़ के बना लीजिएगा। बाकी अब कुछ आपके इम्पोर्टेंट है जिसमें कि हिंदी के प्रसिद्ध उपन्यास और उसके लेखक है, इसे देखते हैं और वीडियो को एंड करेंगे। काकली उपन्यास, काकली उपन्यास के लेखक आचार्य जानकी वल्लभ शास्त्री हैं, जानकी वल्लभ शास्त्री। गबन, गोदान, निर्मला और सेवा सदन के लेखक प्रेमचंद्र हैं। टेढ़े मेढ़े रास्ते चित्रलेखा, टेढ़े मेढ़े रास्ते और चित्रकला के लेखक भगवती शरण वर्मा हैं। तितली और कंकाल, तितली और कंकाल के लेखक जयशंकर प्रसाद हैं। त्यागपत्र के लेखक जैनेन्द्र कुमार हैं, त्यागपत्र के लेखक जैनेन्द्र कुमार हैं। दिल्ली का दलाल पांडे बेचन शर्मा उग्र की रचना है, पांडे बेचन शर्मा उग्र की रचना दिल्ली का दलाल है। देहाती दुनिया शिव पूजन सहाय की रचना है देहाती दुनिया। पतितों का देश रक्षापुरी वेनी रक्षा वृक्ष बेनीपुरी की रचना है पतितों का देश। प्रेत और छाया इलाचंद्र जोशी का रचना है प्रेत और छाया इलाचंद्र जोशी का। बलचनमा, बलचनमा नागा अर्जुन की रचना है। बाणभट्ट की आत्मकथा लिखे हैं डॉक्टर हजारी प्रसाद द्विवेदी बाणभट्ट की आत्मकथा। मृगनयनी झांसी की रानी लक्ष्मीबाई वृंदावन लाल वर्मा का रचना है। मैला आंचल फणीश्वरनाथ रेणु का है मैला आंचल। राम रहीम राजा रधि रधि कर्मन प्रसाद सिंह की रचना है। सूरज का सातवां घोड़ा डॉक्टर धर्मवीर भारती का है सूरज का सातवां घोड़ा। परीक्षा गुरु श्री श्रीनिवास दास का है, लाल लाला श्रीनिवास दास की परीक्षा गुरु रचना है। त्रिवेणी किशोरी लाल गोस्वामी की रचना है त्रिवेणी। चंद्रकांता देवकी नंदन खत्री की रचना है चंद्रकांता। गुप्तचर गोपाल राम गहमरी की रचना है गुप्तचर। नूरजहां, नूरजहां के लेखक हैं गंगा प्रसाद गुप्त। लीलावती के लेखक हैं किशोरीलाल गोस्वामी, किशोरीलाल गोस्वामी। अंगूठी का नगीना ये किशोरीलाल गोस्वामी की ही रचना है, अंगूठी का नगीना लीलावती। उसके बाद है अधखिला फूल, ये अयोध्या सिंह उपाध्याय की रचना है अधखिला फूल।
सेवा सदन, प्रेमाश्रम, रंगभूमि, निर्मला, कर्मभूमि, ये सभी प्रेमचंद्र की रचना है। सेवा सदन, प्रेमाश्रम, रंगभूमि, निर्मला, कर्मभूमि प्रेमचंद्र की रचना है। देहाती दुनिया शिवपूजन सहाय की है, देहाती दुनिया। शराबी पांडे बेचन शर्मा उग्र की रचना है, शराबी पांडे बेचन शर्मा की। इरावती जयशंकर प्रसाद की इरावती है। परख, सुनीता और त्यागपत्र, ये जैनेन्द्र की रचना है, परख, सुनीता और त्यागपत्र। तीन वर्ष, तीन वर्ष और भूले बिसरे चित्र, ये दोनों भगवती शरण वर्मा का रचना है। नदी के द्वीप अज्ञ का है, नदी का द्वीप और अपने अपने और अजनबी, ये तीनों रचना अज्ञ का है। सन्यासी, जहाज का पक्षी ईला चंद्र जोशी का है। देशद्रोही यशपाल की रचना है, देशद्रोही और झूठा सच दोनों यशपाल की रचना है। गिरवती दीवारें और गर्म राख, गिरवत गिर सॉरी गिरवती नहीं है, गिरती दीवारें, गिरती दीवारें और राख, ये दोनों उपेंद्र नाथ अश्वक की रचना है। अमृत और विष अमृतलाल नागर की है। पुनर्वा, पुनर्वा आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी की रचना है। मुर्दा का टीला रंगे राघव की रचना है, मुर्दा की टीला। उसके बाद है दुख मोचन, दुख मोचन के लेखक नागा अर्जुन है। मैला आंचल फणीश्वरनाथ रेणु का है। नीला चांद शिवशंकर प्रसाद का है, नीला चांद शिवशंकर प्रसाद। पानी की प्राचीर रामदरस मिश्र की है। गुनाहों का देवता धर्मवीर भारती का है, गुनाहों का देवता। सारा आकाश राजेंद्र यादव की रचना है, सारा आकाश। बहती गंगा शिव प्रसाद मिश्र रुद्र की रचना है, बहती गंगा। डाक बांग्ला कामेश्वर कमलेश्वर का है, कमलेश्वर का है डाक बांग्ला। उसके बाद है सुबह दोपहर शाम, कमलेश्वर का ही है डाक बंगला, सुबह दोपहर शाम भी इन्हीं का है। काली आंधी भी कमलेश्वर की ही रचना है। राग दरबारी और आदमी का जहर दोनों श्रीलाल शुक्ल की रचना है, राग दरबारी और आदमी का जहर। जुगलबंदी किस गिरिराज किशोर की रचना है। अब हिंदी के प्रसिद्ध नाटक एवं नाटककार को देखिए। अम्बपाली नेत्रदान रामवृक्ष बेनीपुरी की नाटक नाटककार हैं इनके नाटक के अम्बपाली और नेत्रदान के रामवृक्ष बेनीपुरी। आधे अधूरे मोहन राकेश की नाटक है, आधे अधूरे। चंद्रगुप्त, अजातशत्रु, दुर्ब्रस्वामिनी ये जयशंकर प्रसाद का नाटक है। भोर का तारा और कोणार्क जगदीश चंद्र माथुर का नाटक है। लोहा सिंह नाटक रामेश्वर सिंह कश्यप का है। सत्य हरिश्चंद्र भारतेंदु हरिश्चंद्र का सत्य हरिश्चंद्र, भारत दुर्दशा और अंधेरी नगरी ये सभी भारतेंदु हरिश्चंद्र की नाटक है। विशाख, अजातशत्रु, कामना, एक घूंघट ये सभी आपका जयशंकर प्रसाद की नाटक है, एक घूंघट। प्रतिशोध जो नाटक है ये हरिकृष्ण प्रेमी का है, हरिकृष्ण प्रेमी का प्रतिशोध और रक्षाबंधन ये दोनों हरिकृष्ण प्रेमी का है। आहुति भी हरिकृष्ण प्रेमी का है। प्रतिशोध, रक्षाबंधन, आहुति हरिकृष्णा प्रेमी का है।
सिंदूर की होली सन्यासी, सिंदूर की होली और सन्यासी दोनों लक्ष्मी नारायण मिश्र की नाटक है। सबसे बड़ा आदमी भगवती शरण वर्मा की नाटक है। मत्स्य गंगा उदय शंकर भट्ट की नाटक है, उदय शंकर भट्ट की। बादल की मृत्यु ये डॉक्टर रामकुमार वर्मा की है, बादल की मृत्यु। भोर का तारा जगदीश चंद्र माथुर का है, भोर का तारा। अंधा कुआं लक्ष्मी नारायण लाल का नाटक है। आषाढ़ का एक दिन मोहन राकेश का नाटक है, आषाढ़ का एक दिन। शशि गुप्त सेठ गोपी गोपी गो, गोविंद दास का है, शशि गुप्त सेठ गोविंद दास का। नया समाज क्रांतिकारी उदय शंकर भट्ट का है। बकरी, बकरी जो है वो सर्वेश्वर दयाल सक्सेना का है। रेशमी टाई, चरुमित्रा, दीपदान ये रा, राम कुमार वर्मा का है नाटक। और समस्या का अंत उदय शंकर भट्ट का है। अब है प्रसिद्ध काव्य पुस्तकें और उसके रचनाकार, इसे देखते हैं। आंसू कामायनी, आंसू कामायनी के हो जाएंगे जयशंकर प्रसाद। आर्यावर्त के मोहनलाल महतो वियोगी हैं, आर्यावर्त के मोहनलाल वियोगी। विनय पत्रिका और रामचरितमानस, वियोग पत्रिका और रामचरितमानस के जो हैं वो तुलसीदास हैं। कौन है? तुलसीदास। उसके अलावे आप देखेंगे कुरुक्षेत्र, उर्वशी और रसीमार्थी, ये सभी जो हो जाएगा रामाधारी सिंह दिनकर की है, कुरुक्षेत्र, उर्वशी और रसीमरथी। गुंजन, लोकायतन, चिदम्बरा, सुमित्रानंद पंत का है गुंजन, लोकायतन, चिदम्बरा। तुलसीदास पंडित सूर्यकांत त्रिपाठी निराला का है तुलसीदास। दीपशिखा और यामा, ये महादेवी वर्मा का है दीपशिखा और यामा। पद्मावत मल्लिक मोहम्मद जायसी का है। पृथ्वीराज रासो चंद वरदाई का है। प्रिय प्रवास अयोध्या सिंह उपाध्याय या फिर हरिऔश का है, हरिऔश का प्रिय प्रवास। प्रेम माधुरी भारतेंदु हरिश्चंद्र का है, प्रेम माधुरी भारतेंदु हरिश्चंद्र। सतसई बिहारी बिहारी लाल का है। मधुशाला डॉक्टर हरिवंश राय बच्चन का है मधुशाला। रामचंद्रिका केशव चंद्र का है, किसका है? रामचंद्रिका केशव दास का, केशव दास का। उसके बाद है रास पंचध्यायी और भंवर गीत, ये नंददास का है, नंददास का। कौन? रास पंचध्यायी और भंवर गीत नंददास का है। साकेत, यशोधरा, भारत भारती मैथिली शरण गुप्त का है। सूरसागर सूरदास का है, सूरसागर। हल्दी घाटी श्याम नारायण पांडे का है। हिम किरीटिनी क्या है? हिम किरीटिनी मक्खनलाल चतुर्वेदी का है। महापुराण पुष्पदंत का है, पुष्पदंत का है महापुराण। पृथ्वीराज रासो चंद्रवरदाई का है। गोरखवानी, गोरखावानी संपादक हैं इसके पीताम्बरम दत्त वडध्याल, बडध्यावल गोरखवानी के। ज्ञानबोध के मलुक दास हैं, ज्ञानबोध के मल्लुक दास। मृगावती कुतुबन की है, कुतुबन की है मृगावती। मधुमालती मंझन, मधुमालती मंझन। चित्रावली उस्मान का है, चित्रावली उस्मान। ज्ञानदीप शेख नबी, ज्ञानदीप शेख नबी। भरत मिलाप ईश्वरदास का है, भरत मिलाप ईश्वरदास। दोहावली और गीतावली, दोहावली और गीतावली गोस्वामी तुलसीदास का रचना है। कवि रत्नाकर सेनापति की है, कवि रत्नाकर सेनापति का। हनुमान नाटक हृदय राम का है, सूरसागर सूरदास का और साहित्य लहरी सूरदास का। भब्बर गीत नंददास का है, भब्बर गीत नंददास। प्रेम वाटिका रसखान का है, रसमंजरी नंददास का, रसमंजरी नंददास का। रस विलास माउनन, मा, माउन, मन ऊनन है, मनुनन होगा। श्रृंगार लहरी जगन्नाथ दास रत्नाकर का है श्रृंगार लहरी। बापू, बापू के रचयिता हैं सियाराम शरण गुप्त। रेणुका रामधारी सिंह दिनकर की है। अनामिका निराला, कुकुरमुत्ता निराला की है, कुकुरमुत्ता, अनामिका परिमल, तीनों आपका निरा, निराला की है। पल्लव, पल्लव सुमित्रानंद पंत की है। संध्या गीत, संध्या गीत महादेवी वर्मा की है संध्या गीत। मधुबाला हरिवंश नारायण, हरिवंश राय बच्चन का है मधुबाला। आत्मजयी कुंवर नारायण का है आत्मजयी। साई में धूप दुष्यंत कुमार का है। हल्दी घाटी और जौहर श्याम नारायण पांडे का है, श्याम नारायण पांडे का हल्दी घाटी जौहर। चांद का मुंह टेढ़ा गजानन माधव मुक्ति का बोध होता है। सतपुरा के जंगल भवानी प्रसाद मिश्र का है सतपुरा के जंगल। अंधा युग कनुप्रिया धर्मवीर भारती का है। उसके बाद नेक्स्ट है आपका साहित्यकारों के लोकप्रिय उपनाम। उपनाम आप देखिएगा, अज्ञ किन्हें कहा जाता है तो अज्ञ के नाम से सरिस्तानंद, हीरानंद, वत्सानंद को अज्ञ कहा गया है। कवि रत्न कहा गया है पंडित सत्यनारायण को कवि रत्न, कवि रत्न पंडित सत्यनारायण। मैथिली शरण गुप्त, चंद्रधर शर्मा गुलेरी, चंद्रधर शर्मा गुलेरी, सुभद्रा कुमारी चौहान। देखिए सबके लास्ट में नाम लगा के याद करना बेस्ट तरीका है ये। रीजन कि आपको उसका उपनाम याद करना ही नहीं पड़ेगा, लास्ट में उसको लगा दीजिए और याद रहेगा। डायरेक्ट यहाँ से याद कीजिए। मैथिली शरण गुप्त, चंद्रधर शर्मा गुलेरी, सुभद्रा कुमारी चौहान, सुभद्रा कुमारी चौहान, मल्लिक मोहम्मद जायसी, मल्लिक मोहम्मद जायसी, रामाधारी सिंह दिनकर, आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी, आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी, पंडित सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, पंडित सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, गोपाल सिंह नेपाली, गोपाल सिंह नेपाली, सुमित्रानंद पंत, केदारनाथ प्रभात, केदारनाथ मिश्र प्रभात, जयशंकर प्रसाद, डॉक्टर हरिवंश राय बच्चन, रामवृक्ष बेनीपुरी, रामवृक्ष बेनीपुरी, मक्खनलाल चतुर्वेदी, मक्खनलाल चतुर्वेदी, भारतेंदु हरिश्चंद्र।
गुरुदत्त सिंह भूपति, गुरुदत्त सिंह भूपति, भुवनेश्वर मिश्र माधव, पंडित जगन्नाथ दास रत्नाकर, पंडित जगन्नाथ दास रत्नाकर, सैयद गुलाब नबी रसलीन, सैयद गुलाब नबी रसलीन, अब्दुल रहीम खान खाना, अब्दुल रहीम खान खाना, फणीश्वरनाथ रेणु, फणीश्वरनाथ रेणु, मोहनलाल महतो वियोगी, मोहनलाल महतो वियोगी, डॉक्टर श्याम सिंह शशि, डॉक्टर श्याम सिंह शशि, पंडित जानकी बल्लभ शास्त्री, आचार्य रामचंद्र शुक्ल, आचार्य रामचंद्र शुक्ल, माया प्रसाद स्नेही, रामाज्ञा द्विवेदी समीर, रामाज्ञा द्विवेदी समीर, डॉक्टर शिवमंगल सिंह सुमन। उसके बाद है नेक्स्ट अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध, अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध, जयशंकर प्रसाद, जयशंकर प्रसाद। ठीक है, तो ये आपका जो मेन कृति था वो कंप्लीट हो गया और आपका जो है फाइनली ये बुक यहाँ पे, तो फाइनली ये बुक कम्प्लीटली आपका जो है वो एंड हो चुका है। देख सकते हैं यहाँ पे प्रसिद्ध रचना एवं रचनाकार तक था, कंप्लीट हो गया है। जो भी हमसे मिस्टेक हुआ होगा प्रोनाउंसिएशन में, क्योंकि हिंदी के वर्ड थे, कुछ हिंदी में कुछ अलग अलग वर्ड थे जो हो जाता है प्रोनाउंसिएशन में, तो उसके लिए हम आपसे क्षमा चाहते हैं। कोशिश करते हैं कि वेस्ट करें, बट प्रोनाउंसिएशन हिंदी का शब्द होता है तो थोड़ा बहुत हो जाता है। बाकी आप लोग हमारी फीलिंग को समझ रहे होंगे। तो उम्मीद करते हैं कि आज का जो वीडियो था वो आप सभी के लिए हेल्पफुल रहा होगा। और वीडियो अगर पसंद आए तो ज़रूर लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए होंगे सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।